नमस्कार, Pinnacle Online Coaching Classes में आपका स्वागत है और अब हम डिसक्स करने वाले हैं Chemistry के कुछ MCQs, हर वी सुब बिना समय गवाए चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रेश्ण है, the main constituents of biogases, biogas आप सबको अंदाजा होगा, biogas का एक और नाम होता है, gober gas जो कि हम biogas के जितने भी plants हैं, वहाँ से हमें biogas मिलती हैं, उसके अलावा वहाँ पे जो भी हम waste materials डालते हैं, वो as a manure वहाँ पे इकटी हुजाते हैं, जो हम हमारे खेतों में यूज कर सकते हैं बाद में तो question जो है, वो यह है, कि जो biogas में जो जो gases हैं, जिन जिन gases का मिश्रन होता है, उनमें कौन कौन सी gases हैं, तो इसके लिए सबसे आपको पता होना चाहिए कि biogas के constituents क्या क्या हैं, तो यहाँ पे हैं carbon dioxide, methane और H2S और इसके अलावा थोड़ा बहुत amount में moisture यानि की नमी, जिस हम H2O से एक बार के लिए लिए लिख सकते हैं, तो यह जो gases यहाँ लिखी हुई हैं, यह सारी biogas के constituents हैं, now question is, कि इसका main constituent क्या है, मुख्य घटक क्या है, तो इसके मुख्य घटक में जो आएगा, वो आता है, methane, that is option B, अब अगर आप question को ध्यान से देखेंगे, तो आपक oxygen नहीं है, यह सबसे common error होती है, इसलिए आप देखेंगे कि यहाँ पर पहला option भी क्या है, oxygen, तो first question हुआ, second question की और बढ़ते हैं, second question is, aspirin is chemically known as, aspirin सब को पता होगा, headache के लिए बहुत common tablet है, जो सब लोग बहुत commonly use की जाती है, लेकिन question यहाँ पर यह है, कि उसे chemically क्या बोल जाता है, तो अगर आपको aspirin के formula का थोड़ा बहुत अंदाजा होगा, तो आप इस question को आसानी से कर सकते हैं, और aspirin एक common topic है, इस पे बहुत बार question आता है, हो सकता है आपको इसका chemical formula भी पूछा जाए, तो यहाँ है aspirin का chemical formula जिसमें एक carboxylic group होता है, जो की है COOH और बाकि इ COCH3, तो यह जो हमारा aspirin है, उसका chemical formula है, और एक जो important चीज है वो सबको पता होती है, कि aspirin जो है, वो एक salicylate या salicylic acid है, और इसका जो short form है, इसे short form में हम कहते हैं, ASA, acetyl salicylic acid, जो की है option C, तो aspirin क्या है, ASA, acetyl salicylic acid, question number 3 के तरफ पढ़ते हैं, the most abundant element in the human body is, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए, कि जो मानव शरीर है, जो human body है, उसमें अलग-अलग elements जो है, वो कितने-कितने percentage में पाये जाते हैं, अब इस जैसा ही एक मिलता-जलता question है, जिसे भी हम यहीं solve कर लेते हैं, जिसमें ये पूछा जाता है, कि सबसे जादा बहुत स carbon होगा, hydrogen होगा, nitrogen होगा, calcium होगा, और phosphorus होगा, अब अगर आप question में देखेंगे, अभी जो question है हमारा उसमें, तो maximum जो option है वो इन ही elements में से है, तो अब हमें पता होना चाहिए, कि ये जो हमारे पास सारे elements है, इन में से maximum या most abundant कौन है, तो आपको याद रखना है, कि oxygen जो है, वो almost 65% हमारी body का बनाता है, तो most abundant element या फिर सबसे जादा मात्रा में पाया जाने वाला element कौन सा हुआ, oxygen, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option D, question number 4 की तरफ बढ़ते हैं, question number 4 है, a mixture of water and alcohol can be separated by, यानि कि हमारे पास एक मिश्रन है, जिसमें हमारे पास water है, जल है, और उसके साथ साथ हमारे पास alcohol है, यानि कि कोई OH group वाला compound है, इन दोनों को अगर हमें separate करना है, तो हम filtration, evaporation, decantation और distillation, इन में से कौन सा जो process है, इन से हम इने separate कर सकते हैं, तो हम one by one सब के बारे में बा अगर liquid, इन दोनों का अगर कोई मिश्रन हो, उससे अगर हमें separate करना हो, तो हम किसे ही use करेंगे, filtration को, लेकिन water और alcohol यहाँ पे तो दोनों ही substances हमारे पास क्या है, liquid है, तो filtration क्या होगा, यहाँ सही answer नहीं होगा, second है evaporation, जब भी हम water cycle study करते हैं, तो उसमें हम हमेशा evaporation की ब जाते हैं, उसे हम कहते हैं evaporation, पर ऐसा करने से जो हमारे पास दो liquids है, वो दोनों separate नहीं होगे, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे में mix हो जाते हैं, next हमारे पास जो process है, वो है decantation, decantation एक नया term हो सकता है, तो हमें पता होना शाहिए कि अगर हमारे पास दो ऐसे liquids है, जो एक process है distillation, जिससे हम water और जो alcohol है उसको separate करेंगे, और यह जो process है, इसके अदर सबसे important point जो होता है, वो है boiling point का difference, यह दोनों अलग-अलग boiling point पे जो है, boil हो जाएंगे और उसके बाद में हम उनको separate कर सकते हैं, और अगर जादा अगर हमें accurate answer इसका बताना हो, तो वो होगा कौन स distillation, fractional distillation, अब बात करते हैं, question number fifth की, acid rain जो है, is caused due to pollution of atmosphere, तो acid rain एक बहुत common term है, सबने सुना होगा, कि जो ताज महल का संग मरमर पत्थर है, उसमें जो black discoloration, जो उसका रंग थोड़ा-थोड़ा काला पढ़ने लगा है, उसका एक important reason बताया जाता है, acid rain क्यों, क्योंकि उसक नदी situated है, वहाँ पे कुछ industries established हैं, जिनके वज़े से pollution atmosphere में बहुत बढ़ गया है, तो हमें बताना है, कि किस तरह के pollution से, या फिर उस pollution में, ऐसे कौन से chemical जादा होगे, तो acid rain होगा, तो अगर हम बात करें इसकी, तो acid rain का सबसे important cause क्या होता है, जो हमारे industries हैं, आस-पास, मह से एक तो sulfur dioxide और एक nitrogen oxide ये दो gases जो है, वो बहुत जादा amount में वहाँ पे release होती है, फिर क्या होता है, इन दोनों के बीच में आपस में chemical reactions होती है, जो atmosphere में और gases present है, जैसे water present है, oxygen present है, इनके साथ react करके और जादा acidic substances का formation होता है, तो main जो अगर हम reason आप यहाँ देख पाएंग ये तो वो है, एक तो sulfur के oxides और एक है nitrogen के oxides, तो अब हम options चेक करते हैं, oxides of carbon, carbon के oxides का यहाँ कोई जिक्र नहीं है, carbon oxide acid rain के लिए responsible नहीं है, nitrogen के oxides हैं और sulfur के oxides भी है, तो इसका सही answer कौन सा होगा, option B, अगरे question के तरफ बढ़ते हैं, which of the following is biodegradable, अब दो terms आती हैं हमारे पास एक आता है, biodegradable और दूसरा आता है, non-bio degradable, biodegradable substances वो हैं, जो हमारे bacteria और जो बाकी microorganisms हमारे soil में present होते हैं, वो उसको naturally, उसको degrade कर देते हैं, यानि उसको छोटे-छोटे टुकडो में break down कर देते हैं, उसका time duration कितना भी हो सकता है, वो अलग substance पे depend करते हैं, और non-bio biodegradable हो होते हैं, जो just form उनका manufacture हुआ है, हमेशा उसी form में रहने वाले हैं, यानि कि वो छोटे-छोटे टुकडो में कभी भी उनका break down नहीं होगा, जैसे एक important example, plastic, इसलिए उसको reduce करने पे इतना जोर दिया जाता है, हमसे पूछा है, biodegradable, तो usually जो भी हमारे kitchen से जो भी waste release ह होता है, जो हम kitchen से vegetables वगरा के waste है, उसके लावा paper वगरा है, यह सब हमारे biodegradable में आकर, लेकिन यहाँ पे बाकी जो है, DDT, aluminum, जो एक heavy metal का example है, plastic, यह सब जो है, वो biodegradable नहीं है, तो यहाँ पे correct answer कौन सा होगा, option A, क्योंकि हमसे biodegradable का example पूछा गया है, अगली question की तरफ बढ़ते हैं, the greenhouse effect is produced due to the presence of excess amounts of, जो greenhouse gas effect है, वो नीचे कुछ gases का नाम दिया है, उन gases में से कौन सी gas का जब जादा concentration होगा, या फिर कौन सी gas के उपस्तत होने से greenhouse effect जो है, वो होता है, उसके लिए हमें जानना जरूरी है, greenhouse gases कौन कौन सी है, यानि कि जो greenhouse gas, greenhouse effect कौस करेंगी, तो उसके लिए हमारे पास greenhouse gases जो है सबसे important, या फर जो main main है, उन्हें हम discuss कर लेते हैं, carbon dioxide जो है, methane है, nitrous oxides है, chlorofluorocarbons है और उनके अलाओ कुछ और gases भी है, सबसे यह है हमारे पास सारी greenhouse gases, अब हम options मैच कर लेते हैं, कौन सा यहाँ पर दिया हुआ है, sulfur dioxide ये greenhouse gas नहीं है, nitrogen dioxide जो है, वो एक greenhouse gas नहीं है, nitrous oxide है, greenhouse gas, तो आपको options बहुत ध्यान से पढ़ने हैं, फिर आता है हमारा carbon monoxide, carbon monoxide फे वो भी एक greenhouse gas नहीं है, carbon dioxide ग्रीन हाँस गैस है, और last option है methane, जो की एक greenhouse gas है, तो correct answer कौन सा होगा, option D, ठीक है, अब बढ़ते हैं हम अगले question की तरफ, जो है question number 8, an element that does not occur in nature but can be produced artificially, यानि हमें किसी ऐसे element का नाम बताना है, ऐसे तत्व को इनमें से select करना है, जो प्रकृती में तो नहीं पाया जाता है, लेकिन हम उसका formation कर सकते हैं artificially, यानि कि कुछ chemical reaction से, तो अगर आप options देखेंगे, तो आपको एक अंदाजा लगेगा कि यहाँ पे करें तो इनमें सबसे important होती है uranium की reactions, uranium की उपर जब हम neutrons की bombarding करते हैं, neutrons को जब उसके उपर डाला जाता है nuclear power plants के अंदर, तो यह usually हमारा convert होता है plutonium के अंदर, तो अगर आप यहाँ देखोगे, तो plutonium क्या है, हमारा एक radioactive element भी है, जो कि हम artificially form करते है nuclear reaction से, इसके अलावा अगर आप और examples जानना शाह होगे, तो neptunium उसका एक example है, curium एक example है, इन्हीं जो artificially बनाए जाने वाले elements है, उनका, americum एक और हमारा पास element है, तो अगर हम options देखें, तो uranium तो naturally exist करता है, और uranium को हम plutonium में convert करते हैं, nuclear reactions में, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option C, वरते question number 9 की तरफ, chloroform can be used in, chloroform अगर हम बात करें, तो analgesic वो होते हैं, जिससे pain relief होता है, यानि की analgesic को जब भी कोई pain होगा, तब हम जो medicine देते हैं, उसको relief करने के लिए, ठीक होने के लिए, उन्हें कहते है, analgesic, anesthetics होते हैं, जैसे operations के पहले, या फिर जैसे sun path करने के लिए हम जिन दवाईयों को use करते हैं, वो होता है, anesthetic, शुरुवात में, chloroform जो है, वो as an analgesic भी used किया जाता था, पीडा हार और शुरी की form में, लेकिन उसके कुछ side effects होते हैं, वो बहुत harmful है, इसलिए उसे at present cable anesthetic के form में, यूज किया जाता है, तो उसका correct answer कौन सा होगा, option B, चलते हैं, अगले question की तरफ, the manufacture of iron, from iron ore involves the process of, यहां पे बात हो रही है, metallurgy of iron की, तो सबसे पहले iron की ore की बात कर लेते हैं, F2O3 एक common ore है, जो हम iron का use करते हैं, और iron की manufacturing के लिए, अगर आपको जहां पे iron की manufacturing होती है, उसका अगर कभी भी आपसे नाम पूछा जाए, तो यह भी एक single answer question है, तो उसका answer होगा, blast furnace, यह इसका नाम होता है, important है, तो आप इसको याद रखें, blast furnace, अब पूछा है कि वहां किस तरह की reactions होती है, यानि कि इस blast furnace में किस तरह की reactions है, तो अगर आप कभी इसकी metallurgy पढ़ें, या फिर अगर आप directly याद रखना चाहें, तो blast furnace में जो reactions होती है, वो होती है, reduction reactions, यानि और यहां पे जो सबसे main reducing agent है, वो कौन होता है, carbon monoxide, चीक है, तो जैसे options हमें दिए है, oxidation, reduction, fractional distillation, तो correct answer कौन सा होगा, option B, that is reduction, यानि कि यहां पे noonan प्रक्रिया होती है, question number 11 की तरफ बढ़ते हैं, which of the following is caused by the higher concentration of nitrogen and phosphorus, यानि कि यह प्रशन है, कि अगर हमारे environment में nitrogen और phosphorus जो है, इनकी concentration अगर बढ़ जाती है, तो नीचे दी हुई कौन सी process जो है, वो जादा जल्द होगी, तो eutrophication अगर आपको नहीं पता, तो eutrophication होता है, जो lakes है हमारे, या जो aquatic ecosystems हैं, उनकी aging की process को कहते हैं, और अगर आपने कभी से पढ़ा होगा, तो इसका एक important reason होता है, कि वहाँ पे जो water present है, उसके अंदर अगर nitrogen की और phosphorus की amounts बढ़ जाती है, तो उसकी वज़ा से, इसकी जो process है, इसके अगर आप rate देखोगे, जितनी जल्दी ये process होता है, वो बहुत बढ़ जाता है, तो इनमें से correct answer कौन सा होगा, option A, जोड़ी है, eutrophication, question number 12 की बात करते है, earth's atmosphere is an envelope of gases extending to a height of, अगर आप earth की बात करोगे, तो earth और earth की बाहर हम बहुत सारी layers की study करते हैं, strat stratosphere हो गया, trophosphere हो गया, इस तरह की 5 layers present होती हैं हमारे पास, तो पूछा गया है कि ये जो layers है, जो envelope form करती है, हमारे earth की बाहर, इसकी height जो है, वो कहां तक extend करती है, तो ये extend करता है, 200 km तर, तो correct answer कौन सा होगा, 200 km, जो की earth की surface से measure किया गया है, बात करते है, question number 13 की, in its reaction with silver nitrate, it shows, silver nitrate की जो reactions है, उनमें silver nitrate जो है, वो किस तरह की property को show करता है, तो silver nitrate जो है, अगर आप बात करेंगे, silver nitrate is agno3, जिसमें अगर आप oxidation जो है, oxidation states जो है, उनसे आप आसानी से बता कर पाएंगे, यहाँ पे oxidation होगा या reduction होगा, तो यहाँ पे जो silver iron है, उसकी tendency होती है, zero oxidation state मे जाने की और no3 की presence जो है, उसकी वजह से इसका जल्दी reduction हो जाता है, तो इसका correct answer, खुद का reduction अगर हुआ है, silver iron का, तो इसके against में अगर दूसरा जो भी हमने use किया है, उसका क्या होगा, खुद का reduction, उसका oxidation, तो इसकी property होगी, वो कौन सी होगी, oxidizing property, तो correct answer कौन सा होगा, इ Now, question number 14, question number 14 है, the main source of carbon monoxide is, carbon monoxide, जो है CO, उसका सबसे important source क्या होता है, तो जितने भी हमारे automobiles हैं, जितने भी हमारे पास vehicles हैं, उनके अंदर हमारे पास बहुत सारी combustion reaction होती है, जहां पर जो fuel है, उसका oxidation होता है, और वहां से जो सबसे important pollutant release होता है, वो होता है, carbon monoxide, तो अगर हम options की बात करें, तो automobiles को industrial process में नहीं, मतलब, categorize करेंगे, fuel combustion में भी नहीं, transportation, transportation यहां पर correct option होगा, जिसके वज़े से, जो carbon dioxide की concentration हैं, वो हमारे atmosphere में add होती है, next जो हमारे पास question है, वो है कि aerosols के बारे में, aerosols सबने term सुनी होगी, अब पूशा है कि aerosol क्या है, तो aerosols जो होते हैं, इनके सबसे पहले हम इनको example से समझेंगे, इसके सबसे common example जो होता है, fog, dust, fog यानि की जो हमारी धुन्द होती है, धुन्द में हमारा जो atmosphere है, उसके अंदर water की जो droplets है, वो present होती है, तो in short अगर हम इसको समझना चाहें, कि solid particles जो है, वो air में जब suspended होते ह उसे हम कहते है, aerosols, अब water के लिए कई बार question आता है, कि water जैसे liquid form है, तो completely जो fog जो है, उसके अंदर, वो almost solid parts में present होता है, उसके अलावा जैसे कि dust की अगर हम बात करें, तो dust की particles हैं, जोकि solid है, और वो हमारे atmosphere में पूरी तरह present होते है, इसी तरह अगर आप बात करो, smoke है, smoke भी aerosol का example है, तो यहां पर अगर हम बात करें, तो microbes की बारे में हम बात नहीं कर रहे है, हमारा जो aerosol का definition है, वो है कि हमारे कोई भी अगर solid particles हैं, वो अगर air के अंदर present है, तो pollutant gas नहीं है, तो यह तो gas in gas हो जाएगा, तो यह भी correct answer नहीं है, तो correct answer होगा, इसका option A, question number 16 प तो correct answer philosophers bowl के लिए हमारे पास होगा zinc oxide, अब usually ऐसे questions में जो है, आपको exact याद रखना पड़ता है, क्योंकि जैसा आप देख सकते हैं, सारे options के अंदर zinc available है, और zinc oxide को भी philosophers bowl क्यों कहा गया है, यह जो इसका reason है, वो पहले के कुछ reasons से linked है, तो उस reasoning में हमें जादा नहीं जाना ह हमें याद रखना है कि philosophers bowl किसे कहते हैं, zinc oxide को, so option C जो है, वो इसका correct answer है, question number 17 के अगर हम बात करें, तो synthetic detergents जो हैं, वो किन से बने हुए होते हैं, तो दो चीज़े हैं जनको हम comparison से study करते हैं, हमेशा जो कि हैं, soaps और detergents, और soaps के अंदर जो सबसे important या फिर सबसे common example जो हम study करते हैं, वो एक तो sodium stearate ही है, तो sodium stearate का जो detergents में होना, यानि कि यह तो option गलत होगा, उसके अलावा एक और अगर हम option यहाँ eliminate करते हैं, हो है sodium palmitate, sodium palmitate भी है, जो कि एक soap का example है, अब हमारे पास दो options बचते हैं, तो sodium salt, जो sulfonic acids की होती हैं, और जो carboxylic acids की होती हैं, हम हमें इनमें से separate करना है, कि synthetic detergents में हम इनमें से किसे यूज करें, तो जो sulfonic acid के salts होते हैं, बेंजीन, बेंजीन आ गया, तो हमें aliphatic और aromatic का differentiation हो जाएगा, यानि कि इनमें rings present होगी या नहीं होगी, तो correct answer क्या होगा, इसका sodium salts of benzene, sylphonic acid, तो option B यहाँ पे correct है, next है question number 18, the sewage obtained from water closets and urinals is known as, यानि कि, जो sewage है, यानि कि, जो sewage को हम easy भाशन में कह सकते हैं, जो कच्रा है, जो शौच घर और पिशाब घर से निकलता है, उसे आप किसमें include करेंगे, sanitary waste में, industrial waste में, garbage में, या salage में, तो यहाँ पे आपको confusion हो सकता है, एक sanitary waste में और एक salage क कि अंदर, तो हम यहाँ study कर लें, कि sanitary waste में हम include करते हैं, जो भी human activities है, या फिर जो भी ऐसी processes से, जो भी waste आ रहा है, जो human द्वारा करी गई है, मनुश्रा द्वारा करी गई है, वहाँ से जो भी waste आएगा, उसे हम include करेंगे, sanitary waste के अंदर, और जो सलेज है, सलेज के अंदर जो भी हमारा bathroom से जो भी हमारे पास कच्रा निकलता, यानि की जैसे की, जो भी हमारे sinks हैं, उसके अलावा showers है, जैसे जो कपडे वगरत होने से, जो साबून का पानी निकलता है, नहाने से जो पानी हमारी घर के बाहर निकलता है, वो सारा आता है, सलेज में, लेकिन जो toilet का waste वो कभी भी हम सलेज में इंक्लूट नहीं करते हैं तो यह एक important चीज जो है वो आपको याद रखनी है इसे एक difference की वज़े से यहाँ जो correct answer होगा वो कौन सा होगा sanitary waste तो sanitary waste में चाहिए वो washroom से associated कोई waste हो या फिर bathroom से associated हो किसी भी तरह का हो अगर वहाँ पर human का involvement है तो वो कैसा होगा sanitary waste Question number 19 है maximum permissible concentration of total hardness in drinking water अब हम water में हमेशा बात करते हैं hardening की, softening की तो इसी तरह अगर हम बात करें कि पीने योग्य जो जल है उसके अंदर जो hardness है जो कठोरता है उसका maximum कितना concentration हो सकता है तो 200 जो है वो इसका एक दम correct answer है जो से आपको directly याद रखना है तो अगर हमारे पास ऐसा water है जिसके अंदर जो hardness है अगर वो 200 से जादा है यानि कि उसे नहीं दीना चाहिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ electrical fuse is unalloyal fuse की काफी बार सुना होगा आपने कि जब भी जो हमारा electricity supply है वो एक limit से जादा बढ़ जाता है और अगर किसी भी एक अगर जो भी electric device है हमारे घर में उसके उपर अगर जो load है वो अगर increase हो जाता है तो हमारा fuse जो होता है वो simple एक wire होता है जो की जल जाता है जित तो उस वक्त कहा जाता है घरों में usually की fuse उड़ गया है तो fuse का purpose क्या है कि कोई भी हमारा जो electric device है वो जले न क्योंकि उससे फिर उसका damage हो सकता है उस device का तो हमारे पास हमारा जो main aim होगा वो ये है कि जैसे भी थोड़ी भी light बढ़ जाए तो जल्दी उसका जो melting point हो वो हमेशा कम हो तो इसमें सबसे common जो example है जो हमें use किया जाता है वो हम use करते है तिन और लेड का तो correct answer इसका कौन सा होगा ए question number 21 है the chemical used for cloud seeding for artificial ranges cloud seeding जो है वो है कृत्रम भर्षा यानि कि हम artificially कुछ ऐसे changes कर रहे हैं जिनकी वज़े से हम बारिश करवा सके तो उनमें हम ऐसा कौन सा chemical है जिसका use करेंगे तो इसके लिए आपको याद रखने है कुछ chemicals जो कि हैं AGI silver nitrate जिसे हम कहेंगे potash sorry not nitrate iodide silver nitrate है potassium iodide है उसके अलावा dry ice जो आपको कभी-कभी अलग से question में मिल सकता है कि dry ice क्या होती है तो solid carbon dioxide को dry ice कहते हैं तो यह 3 सबसे important शीज़ें जो आपको याद रखनी है artificial range के लिए जो use किये जाते हैं तो यहाँ पर अगर आप option देखोगे तो iodide का option है हमारे पास silver iodide जो की correct answer है बढ़ते हैं अब अगली question की तरफ जो है question number 22 tetraethyl lead जो है वो क्या है उसके बारे भी हमें कोई एक ऐसी important शीज़ होगे जो यहाँ पर options में दे हुई होगे वो हमें पता करनी है तो tetraethyl lead के बारे में सबसे important शीज़ जो आती है वो हमारे automobiles में आती है जो की ही यह काम करता है as an anti-nock compound तो हमें पता होना चाहिए कि anti-nock compounds क्या होते हैं इनके बारे में जो सबसे important शीज़ बताई जाती है anti-nock compounds के बारे में वो यह है कि यह जो engine है हमारा जो भी automobile है उसके engine की knocking को कम गड़ देते हैं जिसके वजह से उसकी efficiency जो है वो बढ़ जाती है तो यहाँ पे TEL tetraethyl lead के बारे में जो correct answer है वो क्या होगा कि यह एक anti-nock compound है question number 23 के बात करते हैं silvery जो paints होते हैं यानि कि जो silver color होते हैं यानि कि यहाँ silvery से मतलब है जो उनके अंदर थोड़ी चमक होती है जो shine होती है उनके अंदर जो main constituent क्या है अब जैसे question से लग रहा होगा silver की बात कर रहा है तो शायद silver ही होगा ag होगा silver powder आप answer tick करना चाहोगे पर silver powder इसका answer नहीं है अब आपने पढ़ा होगा कि metals की property होती है कि वो lustrous होते यानि उनमें एक तरह की चमक होती है लेकिन अगर हम बात करें powder form की जब metals को powder form में convert किया जाता है तो aluminium में ही एक ऐसा element है जो अभी भी यानि की चमक हमें provide करेगा जो अभी भी lustrous होगा इसलिए जो भी हमारे silver repains होते हैं उनके हंदर सबसे important जो constituent है जो सबसे मुख्या घटक है वो कौन होगा aluminium powder और silver powder नहीं होगा या आपको याद रखना है अगली question की तरफ बढ़ते है which one of the following is a greenhouse gas यहाँ पे जो examples दी हुए है इन में से कौनसी ऐसी gas है जो एक greenhouse gas है तो greenhouse gases हमने थोरी दिर पहले ही discuss करी थी हमारे पास कौन कौनसी gases है carbon dioxide है methane है chlorofluorocarbon है nitrous oxide है और कुछ और gases है तो हम बात करते है nitrogen nitrogen अकेली जो है वह एक greenhouse gas नहीं है Nitrous oxide जरूर है helium यह एक inert gas है यह एक greenhouse gas नहीं है carbon dioxide यह भी एक greenhouse gas नहीं है greenhouse gas जो है वह कौन सी है sorry carbon dioxide यह greenhouse gas है carbon monoxide नहीं है तो correct answer कौन सा होगा option show और sulphur dioxide जैसे आप देख सकते हैं एक greenhouse gas नहीं है Question number 25 की तरफ बढ़ते हैं Which of the following is a method or process of disposing of solid waste which cannot be reused or recycled यहां बात हो रही है ऐसे हमारे पास जो ठोस अप्शिष्ट पदार्थ हैं जिनको ना तो हम वापस use कर सकते हैं और ना ही उनको recycle करके हम कुछ और ऐसे चीज़े बना सकते हैं तो उन्हें अगर हमें dispose करना हो तो उनके लिए हम कौन सी process का use करेंगे Landfills की बात करें तो सबसे पहले आपको clear होना चाहिए कि यह process कौन सा है तो landfills जो है जैसे कि बहुत सारे हमारे पास land में ऐसे areas हैं जो मतलब कुछ जिनका surface थोड़ा नीचे होता है वहाँ पर यह जो waste है जिनको ना हम reuse, recycle कर सकते हैं इनको वहाँ fill कर दिया जाता है और बहुत सारे सालों तक छोड़ दिया जाता है धीरे उस पर कुछ pressure maintain किया जाता है जिससे धीरे धीरे वो settle हो जाते हैं अभी भी degrade तो नहीं होते हैं पर यह एक तरीका है उनके लिए incineration या फिर भसमी करन के अगर हम बात करें तो उनको जला करके राख में convert कर दिया जाता है उस process को हम कहते है incineration और pyrolysis और gasification के अगर हम बात करें तो इनमें भी क्या होता है high temperature के उपर उनको heat किया जाता है और उनसे फिर ये भी एक process है मतलब उनके लिए तो वो solid base जिनको ना हम वापस use कर सकते हैं ना उनका recycling हो पाती है उनके लिए ये सारे process हम use करते हैं तो यहां correct answer कौन सा होगा option D question number 26 की अगर हम बात करें 26 question laughing gas के बारे में है जो सब ने सुनी ही होगी laughing gas के बारे में हमें बताना है कि उसके chemical formula के बारे में या chemical nature की बात करी गई है कि वो nitric oxide है, nitrous oxide, nitrogen trioxide या pentoxide है तो जो laughing gas है वो होती है nitrous oxide ना कि nitric oxide तो इस तरह के options में आपको बहुत जादा ध्यान देना होगा क्यूंकि जलबाजी में थोड़ी सी अगर आप 2 second बचाने के चक्कर में एक negative marking ना कर दें बढ़ते हम अगले question की तरफ question number 27, ozone layer जो सबको पता है अपर parts of atmosphere में present होती है, serves as a protective shield against harmful मतलब क्या ऐसी harmful चीज है जिसके against जिसके विरुद जो ozone layer है वो एक कवच की तरह act करता है और हमें protect करता है तो यह बात सबको पता है कि जो ultraviolet rays है sun की light की अगर हम spectrum की study करते हैं तो हमें अलग-अलग तरह की light होती है, ultraviolet lights होती है, infrared भी होती है, visible भी होती है, बहुत तरह की होती है लेकिन ozone का जो main function है वो है हमें ultraviolet radiation से बचाना, तो correct answer इनमें से कौन सा होगा, solar ultraviolet radiation, solar यानि की sun से हमारे पास ultraviolet light आ रहे हैं वो बढ़ते हैं अगली question की तरफ, silver halides are used in photographic plates, अब आप पूछेंगे कि photographic plates क्या होती है तो at present तो हमारे पास photographic के लिए बहुत सारी चीज़े हैं लेकिन जस ताइम पर इतनी discovery नहीं हुई ते उस ताइम पर photographic plates का use किया जाता था और जो photographic plates होती है, उनमें क्या होती है, हम कुछ light sensitive chemicals को use करते हैं जिनमें से एक important example हमारे पास जैसे important example अभी नहीं, इनमें हम कुछ sensitive chemicals का use करते हैं और यह जो chemicals होते हैं, for example हमने X मान लिया, इनसे हम emulsions का formation करते हैं और फिर उन पे sunlight का, not sunlight, किसी भी तरह की light का exposure दिया जाता है, उसके बाद में जो हमारे photographic plate होती हैं, उस पे अलग-अलग जितनी भी amount में light absorb करी है, उस हिसाब से वो opaque हो जाती, यानि कि वो light को absorb करके हमें एक जो picture है, picturization करवाती है, तो यहाँ question यह है कि जो silver के halides हैं, उनको हम क्यों use करते हैं, इसले use करते हैं, क्योंकि जब भी उसके उपर light डाली जाएगी, उसके बाद में उसका reduction हो जाएगा, और वो property हमें यहाँ पे use आएगी, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option C, question number 29 है, wax used for making candle is chemically a mixture of, mom बत्ती बनाने के लिए जो mom का use किया जाता है, उसका chemical nature क्या है, तो hydrocarbons होते हैं, यह तो हम में से maximum लोगों को पता होगा, लेकिन अगर हम बात करें कि जो हमारे alkanes होते हैं, जो जिनमें single bond present होते हैं, उनका हम एक और ना कहीं, आपको paraffin wax जो है, वो भी उसके अधर नाम मिल जाएगा, तो वो भी wax जो है, वो हम यहां use करते हैं, अब alkane भी कहीं हो सकते हैं, aliphatic, aromatic, तो इसका correct answer जो है, वो कौन सा होगा, aliphatic hydrocarbons, यानि कि जो straight chain वाले hydrocarbons हैं, जो में कोई भी rings वगरा नहीं present होती है, उसे हम use कर करते हैं, candle के formation के लिए, question number 30, the gas involved in bhopal incident was, जो bhopal incident था, bhopal gas tragedy थी, जो में एक gas का leakage हो गया था, उस gas का आपको नाम बताना है, और वो gas कौन सी थी, वो gas थी, methyl isocyanide, तो correct answer कौन सा होगा, option D, question number 31, की बात करते हैं, alcohol prepared by the distillation of wood, जो wood का distillation है, उससे नीचे दी हुई, कौन सी alcohol का preparation होता है, तो अगर हम बात करें, एक एक alcohol की बात करते हैं, तो जो propile alcohol है, वो एक side product की form में develop होता है, जब हम methyl alcohol का formation करते हैं, किस-किस को use करके, carbon monoxide और hydrogen को use करके, तो यहां कहीं भी wood की कोई बात भी नहीं हुई है, तो propile alcohol इ है, इसके दो और नाम जो है, अगर आपको वो भी पता है, तो भी आप एक question जो है, सीधा attempt कर सकते हैं, जो कि हमारे पास है, एक तो wood alcohol है, और दूसरा है इसका methyl alcohol, तो wood alcohol से हमें पता चल रहा है, कि इसका कुछ link है wood से, तो यहां पे, जब हम wood का distillation करते हैं, oxygen की absence में, यानि क यह pyrolysis, उस समय जो alcohol बनती है, वो कौन सी है, methyl alcohol, तो correct answer कौन सा हो गया, option B, question number 32 कि अगर हम बात करें, photo oxidation process is initiated by, photo का मतलब जो हमेशा होता है, वो होता है light से, और उसके बाद है, मतलब light की presence में कोई oxidation reaction हो रही है, तो उसको initiate कौन करेगा, obviously उसको light की ज़रूरत होगी, तो यहा correct answer कौन सा होगा, option B, यानि उस process को शुरू करने के लिए हमें light की ज़रूरत पड़ेगी, अगला प्रिशन है, ultraviolet radiation striking the earth is due to the depletion off, यानि कि यह ऐसा कह रहे है कि जो हमारी earth है, उस पे जो ultraviolet radiation आ रही है, वो किस वज़े से आ रही है, हम सब जानते हैं कि हमारे पास एक ozone layer है, उस ozone layer का अगर depletion हो रहा है, अगर वो कहीं से भी वो अगर पतली पढ़ रही है, कम पढ़ रही है, तो वहां से ultraviolet radiation हो हमारे पास अंदर पहुंच सकती है, और अगर हम मानें कि यह एक ozone hole है, तो ultraviolet radiation वहां से एंटर करेंगी, earth पे पहुंच जाएंगी, तो कौन हो हमें ultraviol radiation से प्रटेट कर रहा है, वो है ozone, तो करेक्ट आउंसर यहां पे कौन सा होगा, option C, अगर ozone चली जाती है, तो ultraviolet radiation अर्थ पे आएंगी, question number 34 है, major gaseous pollutant of the thermal power station, जो thermal power station है, तापी यह उर्जा सईयंत्र है, उनमें ऐसा कौन सा pollutant है, ऐसी कौन सी pollutant gas है, जो सबसे जादा amounts में वहां से release होती है, options है हमारे पास H2S, ammonia, nitrogen oxide and sulfur dioxide, तो यहां जो correct answer है, वो है हमारा sulfur dioxide, जो सबसे जादा amounts में release होता है, thermal power station से, next question है, the process of removing calcium and magnesium from the hard water, अब यह चीज़ हम पढ़ते हैं, कि जो hardening होती है, water की, वो कुछ calcium salts और कुछ magnesium salts की वज़े से होती है, तो अगर हम hard water से इन दोनों को remove कर दें, तो इस process को हम क्या कहेंगे, उस process में होगा, क्या जो hard water है, वो soft water में convert हो जाएगा, तो उसे हम क्या कह सकते हैं, softening, water softening, तो correct answer इसका होगा, option T, question number 36 है, the tip of the math stick contains, तो math stick के बारे में काफी बार कभी tip के बारे में पूछा जाता है, कभी कुछ के बारे में पूछा जाता है, तो जो math stick है, और ये उसका tip है, question है हमारा कि ये जो tip है, उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें present होती है, तो यहाँ पे answer आप जो tip करेंगे, तो होगा potassium chloride, पर potassium chloride ही क्यों, तो math stick का जो glass है, वो powdered form में present होता है, किस form में? powdered form में, तो ये इसके constituents है, इन में से जो oxidizing agent है, उसका सबसे common example जो हमारा है, potassium chloride, तो correct answer तो आप एक कर देंगे, chloride, sorry, it's not potassium chloride, उसके अलावा अगर आपको पूछा जाता है, जो match box है, match box के side में अगर आप देखते हैं, तो यहाँ पे हमारे पा friction की वज़े से वहाँ पे lightening होती है, अगर उसका कभी भी आपको पूछा जाता है, तो उसका correct answer कौन सा होगा, red phosphorus, तो ये दो चीज़े हैं, वो आप हमेशा याद रखें, तो यहाँ पे correct answer कौन सा होगा, potassium chloride, जो कि एक oxidizing agent है, बात करते हैं question number 37 की, match the source in column B with the product of column A, ये matching का question है question A में हमारे पास कुछ है, question B में हमारे पास कुछ sources है, हमेने match करना है, formic acid, formic acid जो है, जो ants होती है, जो चीज़े होती है, उनके अंदर present होता है, इसलिए कभी भी अगर आपको चीज़े खा जाती है, तो आपको swelling आ जाती है, फिर वहाँ पे आपको खुछली भी होती है, इन सब का reason कौन है, formic acid, अगर यही question आप से पूछा जाता है, इस तरह से, कि जो ants है, जो चीज़े हैं, उनके खाने की वज़े से redness या swelling क्यों होती है, तो उसका आंसर में क्या होगा, formic acid, second है citric acid, citric acid है, सब को पता है, जो इतने भी खटे fruits है, citrus fruits है, उन सब में citric acid present होता है, तो A को हम match करेंगे, C के साथ, यानि कि 3 के साथ, B को हम match करेंगे citric acid को A के साथ, यानि 1, तो first सही नहीं है, सही answer इसका कौन सा होगा, option B, matching equation आपको बहुत carefully match करने होते हैं, next is commercial sodium bicarbonate is known as, अब आपको यहाँ options दिख रहे होंगे, washing soda, baking soda, तो यह usually जो है, कभी-कभी confusing हो ज कि दोनों ही sodium के salts है, तो washing soda जो है, उसका हमारा जो example है, वो होता है, Na2CO3, और जो baking soda है, उसका example है, हमारा, sorry, उसका जो chemical formula है, वो है NaHCO3, हम बात कर रहे हैं, sodium bicarbonate की, यानि की, उसका हमें पूछना है, formula क्या है, तो वो हमारा होगा, baking soda, जो की है, option B, बात करते है, question number 39 की, an emulsifier is an agent to which, emulsifier क्या होता है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए, कि emulsion क्या होता है, emulsion होता है, दो liquids का mixture, अब usually ऐसा होता है, कि वो एक दूसरे के अंदर, वो घुदरशील नहीं होते हैं, इसका example आप ले सकते हैं, जैसे kerosene oil है, kerosene oil को अगर आ आप water में mix करेंगे, तो ये एक emulsion का example हो सकता है, इसी तरह, जैसे आप किसी भी और तरह की oil को water में mix करेंगे, तो oil हो हमेशा उपर एक layer का formation कर लेता है, और नीचे जो हो water present होगा, तो ये कुछ common examples है, emulsions के, अभी जो emulsions जहें, वो stable नहीं होते हैं, उनकी stability के लिए हम जिन substances को use करेंगे, उन्हें हम कहते हैं emulsifier, जैसे question में भी समझा रहा है, कुछ खुद इस term में भी समझा रहा है, कि ये जो है, वो emulsion को बनने में help करेंगा, उसको stabilize करेंगा, तो correct answer कौन सा होगा, इसका option A, बढ़ते हैं next question की तरफ motor, motor जो है, is a mushroom of what, गारा, पानी, बालू, इनक के साथ हम किसको और मिश्रण करेंगे, कि जो गारा, हमारा जो मोटार है, वो complete हो जाए, तो answer अगर हम इसका देखें, तो slaked lime जो है, उसको जब हम पानी और जो बालू है, उसके साथ में mix करेंगे, तो जो बनेगा, वो complete हो जाएगा, गारा, तो हमारा जो मोटार है, उसके हमारे पास कौन-कौन सी चीज़े आती है, water आती है, sand आती है, और उसके अलावा जो third चीज है, जो lime है, वो आता है, हमारा slaked lime, quick lime आपको नहीं लिखना है, यही question आपके पास motor या फिल, lime motor के नाम से आता है, question, तो यहाँ पे सही option कौन सा है, option A, question number 41 है, which of the following substances is, is high D plastic, यानि कि इन में से सबसे जादा लचकदार, जो लचीला पन या लचकदार substance जो है, वो कौन सा पदार्थ है इन में से, तो अगर हम बात करें, quards की, mika की, abrak की, granite और clay की, तो इन सब में से आप clay हम day to day life में भी देखते हैं, तो इन में से सबसे जो elasticity, या फिर जो plasticness है, वो सबसे जादा किसमें दिखते हैं, clay के अंदर, वो correct answer कौन सा हो जाएगा, option D, question number 42 है, the national chemical laboratory, जो इंडिया की national chemical laboratory, वो कहां situated है, एकदब direct question है, आपको याद रखना है, वो पूने में situated है, correct answer is option D, question number 43 है, an atomic clock is based on the transitions of, atomic clock जो है, उनके अंदर हम कुछ ऐसे elements का use करते हैं, जिसकी वज़ जो सबसे accurate timing होती है, वो हमें atomic clock से बदा चलती है, और इसका correct answer जो है, जो सबसे commonly used element इसमें है, वो कौन सा है, cesium, जो आपको याद रखना है, question number 44 है, carbon monoxide, एक inflammable gas है, which of the following is also inflammable, अब आप English में जो आप इसको पढ़ेंगे, तो कभी-कभी आपको inflammable मिलता है, कभी-कभी आपक inflammable मिलता है, तो इन दोनों जो, जो यह names है, इन में confused नहीं हो, दोनों एक ही है, यानि कि इन में से हमें jewelan shield gas बतानी है, इन्होंने एक example कुद ने दिया है, जो कि है carbon monoxide, और एक example हमें बताना है, यहाँ जो भी options है, उन में से जो jewelan shield gas, उनका example है, वो कौन सा है, hydrogen, तो correct answer कौन सा होगा, option T, question number 45 है, which one of the following metals does not react with water to produce hydrogen, metals दिये वह हैं आपको यहाँ पे कुछ, और इन में से हमें बताने है कि कौन सा ऐसा metal है, जो water के साथ react नहीं करेगा, और hydrogen का formation नहीं होगा, क्योंकि common reaction है कि metal और water जब react करते हैं, तो water का formation होता है, लेकिन यह question है, वो based है, हमारी जो reactivity series है, जो अभीकरिया की हमारे पास एक क्रम है उसके उपर, उस अभीकरिया के क्रम की अगर हम बात करें, तो वहाँ पे कुछ common चीज़े हैं, जो हम usually याद रखते हैं, जो potassium, sodium और lithium है, वो hydrogen से उपर situated हैं उसके अंदर, तो यह सारे जो हैं, वो आराम से react करेंगे water के साथ, और उससे hydrogen gas का formation होगा, लेकिन जो cadmium है, वो यह reaction kundi नहीं कर पाएगा, तो यहाँ answer कौन सा होगा, option B, question number 46 है कि ozone किसका बना होता है, तो ozone को आप अगर कभी भी उसका chemical formula पढ़ते हैं, तो हम उसको O3 की form में represent करते हैं, यानि इसमें केवल 3 oxygen atoms present हैं, जिनकी bonding different है, उसका question नहीं ह यहाँ पर simply हमें बताना है कि उसमें कौन होता है, तो correct answer कौन सा है, option B, सिर्फ oxygen है उसमें और कोई element नहीं है, question number 47 है, one of the constituents of tear gases, tear gas यानि आसू gas, इसके हमें इसके हमें इसके बताने हैं, यह जितनी भी named gases है, laughing gas, tear gas, यह सारी बहुत important है, इसके constituents बहुत important है, तो जो tear gas है, उसस जिससे आँखों से हमारे पानी आएगा, नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है, मूँ और जित जो हमारे फेफडे हैं, lungs, उसको भी इस इरिटेट करती है, तो इसका एक सबसे important constituent होता है, जो कि है, chloropicrin, यह आपको सीधा याद रखना है, तो correct answer कौन सा होगा, इस अगला question जो है, the function of sedimentation tank in sea waste treatment is, sea waste treatment, जो है, जो sea waste treatment plants में किया जाता है, वहाँ पे हमारे पास अलग-अलग तरह के tanks प्रेजन होते हैं, उन tanks के नाम दो तरह से दिये जाते हैं, एक उनके अंदर जो भी processes हो रही है, जो भी उनके अंदर क्रिया हो रही है, उसके नाम पर और दूसरे न के अंदर वो यह होता है, वो होता है, फिल्ट्रेशन का process, फिल्ट्रेशन जैसे कि एक छलनी की तरह से हम छलनी लगाते हैं, वहाँ पे अलग size की, जिससे कि जो plastic waste है, bottles वगेरा है, papers या फिर जो size में बड़ा जो कच्रा होता है, वो सारा filter होके वहीं रह जाता है, और जो water उसके अंदर थोड़े बहुत जो कंकर पथर, dissolved, जो कंकर पथर होते हैं वो, और जो भी dissolved जो भी है, excreta या फिर जो भी waste वो उसके साथ में, second हमारे पास container में जाता है, जिसे हम कहते है, sedimentation tank, तो जैसा मैंने कहा, कि उसके अंदर होने वाली process के नाम के basis पे भी, जो tank का नाम रखा गया है, तो sedimentation tank के अंदर कौनसी process होगी, sedimentation, और sedimentation हम नहीं सबको पता है, कि उसके अंदर जो water या फिर जो भी sewage है, उसको long हम अगर duration के लिए रखते हैं, तो जितना भी कूडा करकट होता है, बहुत सारा जैसे धूल, मिट्टी है, कंकर, पत्थर, जो उसमें, हम filter नहीं कर पाये थे, वो सारा नीचे deposit हो जाता है, तो इस tank में कौनसी process होगी, sedimentation, अब हम options देखते हैं, disinfect the sewage, disinfection या फिर उसके अंदर जो भी keet present है, keet वहाँ उपस्तर, उनको हटाने के लिए तो हमने अभी तक कुछ किया ही नहीं है, water content को भी हमने नहीं हटाया है, air rate, या को remove कर दिया, और वो कैसे remove हुआ है, अगर process पूछा जाए, तो process होगी, sedimentation, तो correct answer यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, option D, चलते हैं अगले question की तरफ, the two metal ions that cause hardness to water, water की hardness एक important point है, जोसे हम बार बार discuss करते हैं, और hardness के लिए हमारे पास दो metals है, जो सबसे important होते हैं, वो है, calcium और magnesium, इनके दोनों की अलग-अलग salts हैं, जो की responsible होते हैं, water की hardening के लिए, उसकी कठोरता के लिए, तो correct answer अगर हम देखें, यहाँ पे तो कौन सा होगा, option A, चलते हैं अब last question की तरफ, substances used as an antifreeze in radiators of automobiles, जो हमारे वाहन हैं, उनके जो radiators हैं, उनके अंदर हम जो antifreeze की तरफ, बहुत सारी ऐसी countries होती हैं, जिनके अंदर जो हमारा है, जो temperature regularly माइनस में रहता है, और जैसा कि हम सबको पता है, water के लिए, जो freezing point है, वो zero degree Celsius है, यानि कि अगर temperature zero degree Celsius हो जाता है, तो water किस में convert हो जाएगा, ice के अंदर, water और water काफी सारे fluids का constituent होता है, काफी सारे fluids ले present होता ह तो radiators में हम जो fluid use कर रहे हैं, अगर हम शाहते हैं कि उसमें ice का formation ना हो और अगर वो बरफ में convert ना हो, तो हम वहाँ पे कुछ ऐसे substances add करेंगे, जो उसका melting point है, उसे और reduce कर देगा, और negative में ले जाएगा, जिस वजह से जो भी हमारा automobile है, जो भी हमारा वाहन है, उसके चलने में कोई भी हमें परेशानी नहीं होगी, तो सब हमें यहाँ पे पूछा है antifreeze का example, तो methyl alcohol यानि की CH3OH और जो water है, इन दोनों का combination जो है, यह सबसे commonly use किया जाने वाला एक antifreeze है, अब हम options की तरफ देखते है, ethyle alcohol नहीं है, हमें याद रखना है methyl alcohol, तो correct answer कौन सा हो और the liquid waste from kitchens and baths of the residents are known as, तो हमने सीवेज के बारे में पढ़ा है, और सीवेज के बारे में अलग अलग तरह से questions पूछे जाते हैं, जैसे उनके टैंक्स के बारे में, टैंक्स में कैसी कैसी processes हो रही है उनके बारे में, और सीवेज के अंदर जो अलग अलग waste के लिए जो हमने terminology करी हुई है उनके बारे में, तो यहां बात करी गई है कि जो हमारी रसुई है और जो सनान घर है, वहां से निकलने वाला जो अप्शिष्ट है, उसे हम क्या कहेंगे, तो अगर मैं आपको बताओं, तो दो जो हमारी terms है, वो बहुत important है, जिनमें एक है, जूटर नहीं है, एक है सलेज, जो की है मैला पानी और यह किसी तरह की होती है सीवेज, तो अगर हम कहें इन दोनों में difference क्या है, तो सीवेज तो किसी भी तरह का अप्शिष्ट है, जो की मानव या फिर मानवों से related जो कोई भी activity है, उनके द्वारा किया जाने वाला जो कोई भी कार्य है, उ जो बाथरूम्स है, उनसे निकलने वाला जो liquid waste है वो, और उसके allows में kitchen waste को भी include कर सकते हैं, पर यहां पर जो important चीज है, वो यह है कि इसके अंदर जो toilets से निकलने वाला waste है, जो solid waste है, वो कभी भी इसमें include नहीं किया जाएगा, तो question को देखते हुए, यहां पर जो correct answer होगा वो कौन सा होगा, option C, तो यहां correct answer है C, जो है solid, बढ़ते हैं अगले question की तरफ, which of the following metals form an amalgam with other metals, अब यह amalgam जो term है, यह बहुत ही important है, यह आप काफी जगर देखेंगे, amalgam के लिए पूछा है कि यह जब हम ऐसा कौन सा metal है, मान लीजे कोई एक metal है, उसको हम कौन से दूस मिश्रधातू बनती है, उसे हम amalgam कहते हैं, वैसे तो question काफी सरल है, जो mercury है हमारा, mercury को जो हम बाकी metals के साथ मिलाते हैं, और वो जो एक मिश्रधातू बनती है, उसे हम कहते है amalgam, तो सही answer इसमें कौन सा होगा, option B, अब इस amalgam से ही related एक और चीज है, जो हम याद अगर आपको पूछा जाता है, कि जो silver, चांदी और जो पारा है, इसका amalgam जो है, वो सबसे जादा कहां इस्तेमाल किया जाता है, तो जो हमारे दात है, dentistry, जो dentist लोक है, वो सबसे जादा इसको use करते हैं, जैसे fillings बगेरा के लिए, तो आप इसके लिए याद रखेंगे, जो एक सवाल है, बढ़ते हैं, अगले प्रशन की तरफ, the isotopes used for the production of atomic energy is, isotopes आप सबको पता होगे, जैसे की, और यहाँ प्रशन हमारा है, कि ऐसे कौन से isotopes हैं, जिनको atomic energy को बनाने के लिए काम में लिया जाता है, तो इसी question में आप कभी-कभी confused भी हो सकते हैं, first option में और second option म तो अगर आप ऐसे question में प्रशन को जरूर ध्यान से पढ़ें, अगर आपको पूछा जाता है कि uranium का कौन सा isotope है, जो सबसे जादा या प्रचूर मात्रा में जो हमारे पर्यावरण में पाया जाता है, तब तो आपका सही answer कौन सा होगा, 238 यानि कि जो pre-dominant है हमारे atmosphere में, और अगर आपको पूछा जाता है कि atomic energy जो भी हमारे nuclear power plants हैं जिनमें fusion reaction, fusion reaction, अलग-अलग तरह की reactions हम पढ़ते हैं, उसके लिए कौन से isotope को यूज किया जाएगा, तो उसका answer हमेशा कौन सा होगा, uranium 235, तो यहां correct answer कौन सा है, option A, अब हमें एक हलका सा discussion कर लेते हैं, isotopes के ब difference मिलता है कि इनका जो atomic number है, इन सब isotopes का जो atomic number है, वो सब क्या होगा, same होगा, लेकिन जो आप उपर difference देख रहे हैं, 1, 2 और 3 के अंदर, वो इनका क्या है, mass number, और mass number जैसे आप देख पा रहे है, hydrogen के isotopes के अंदर mass number होता है, इनका different, तो यह आप एक additional चीज जो आपको question की form म दे सकते हैं कि आप इन में से चार्ट लिए कि कौन isotope है, तो यह हो गई isotope की definition, चलते हैं अब अगले question की तरफ, which of the following is not a nucleon, इन में से जो दिया हुआ है, उन में से ऐसा कौन है, जो कि एक nucleon नहीं है, नूकलियोन अगर हम देखें, तो nucleon होता है, proton और neutrons जो हैं, इनको हम nucleon के नाम से जानते हैं, लेकिन जैसे आप electron और positron को देखें, तो electron होता है, उसे हम represent करते हैं, E और एक negative charge से, और positron है, उसे हम represent करेंगे, E और एक positive charge से, जो positron है, वो electron का anti-particle होता है, यानि उसके एकद positron है, अगर आपको ये पूछा जाता है, कि इसके अंदर कौन-कौन पाए जाएंगे, तो वो होगा proton or neutron, लेकिन जैसे हम इस question को देख पा रहे हैं, तो इस question का जादा सही answer है, वो कौन सा होगा, positron, यानि की option D, चलते question number 55 की तरफ, beryllium sulfate जो है, वो less soluble होता है, बाटर में Thank you, इसी तरह का एक question है, जो आप से पूछा जा सकता है, कि beryllium oxide और beryllium sulfate के उससे comparable से पूछा जाता है, पहले हम समझ लेते हैं, beryllium sulfate का, तो beryllium sulfate अगर हम इसका chemical formula में आपको बताऊं, तो ये complex compound है, या फिर मैं कहूं, यहाँ पे water भी बीच में present होता है, तो ये जो formula आपको दिख रहा है, ये beryllium sulfate का जो एक formula है, अब यहाँ पे जो beryllium है और जो sulfate है, इन दोनों की बीच में, जो bond present है, सबसे पहले तो वो कौन सा है, ionic bond, ionic bond एक strong bond है, और इसको dissociate करने के लिए, इस bond को तोडने के लिए, हमें बहुत जादा energy supply करनी पड़ेगी, पहल वो energy, जो हम इसके dissociation के लिए use करेंगी, वो हमें बहुत जादा amount में चाहिए होगी, तो यहाँ पे अगर options को देखा जाए, तो थोड़े बहुत सब satisfy करते हैं answer को, लेकिन ऐसे questions में हमें उस option के लिए जाना होता है, जो सबसे main reason हो या तो, या फिर उन options में से, जो सबसे सही answer हो, तो जो inflammable energy का option है, अगर हम energy के यहाँ पे parameters देखते हैं, कितनी energy release होई, या फिर कितनी responsible है उसके solubility के लिए या कितनी नहीं है, तो उसमें सबसे जादा जो proportion होता है, वो होता है, inflammable energy का, जवलनशील उर्जा का, इसी रहे यहाँ सही answer कौन सा होगा, option A, बढ़ते हैं अ period of materials, of prehistoric period, यानि कि पुराने जमाने में, जो metals पाये जाते थे, या फिर जो भी elements हमें मिलते थे, उनको पहचानने के लिए, जब हम radio activity का use किया करते थे, radio activity को जब use किया जाता था, तो उस system का नाम क्या है, जैसे आपको radio activity पता चल रही है, तो इसका, यहाँ पे सही answer होगा इसका carbon dating, और carbon dating का ही एक और नाम जैसे यहाँ radio activity यूज की जा रही है, तो हम दोनों words को use करकि radio carbon dating भी use कर सकते हैं, तो carbon dating और radio carbon dating एक ही चीज है, जहाँ पे जो carbon की radio activity है, carbon भी radioactive forms मिलता है, उस radio activity को as a base, या as a reference मान कर, हम बाकी जो भी हमारे पास elements हैं, जो भी हमारे पास अग कारे में हम decide करते हैं, जो भी हमारा system है, इसका क्या नाम है, carbon dating या फिर radio carbon dating जिससे हम age calculate करेंगे, तो correct answer यहाँ पे कौन सा हो गया, option C, next question है, cement is made hard with, यहाँ पे जो maximum questions है, वो आपके previous years exam में पूछे गए हैं, और उनके आस-पास के questions को भी हम discuss करेंगे, तो आप बहुत ध्यान से पढ़ते रहे हैं, इनको cement जो है, उसे hard कैसे बनाया जाता है, अब अगर हम बात करें, जो cement है, उसके अंदर हम काफी सारी process पढ़ते हैं, जैसे setting of cement, तो cement जो है, उसके अंदर जैसे ही हम पानी को मिलाते हैं, वैसे ही cement की setting हो होना शुरू हो जाती है, setting एक chemistry के term है, जिसक hydration reaction यानि की water का add होना, इस hydration की वज़े से क्या होता है, जो cement के अलग अलग जो हमारे compounds हैं, जो भी उसके अंदर constituents हैं, उनके अंदर interlocking हो जाती है, और interlocking होने की वज़े से यहां पे hardening बढ़ जाती है, तो अगर reason आप से पूछा जाए, तो हो है interlocking, और उसके लिए reactions कौन hydration हो रहा है, तो correct answer कौन सा होगा, hydration अब, अगर आप ध्यान से नहीं पड़ेंगे, तो शाइद dehydration option भी टिक कर देंगे जलबाजी में, लेकिन आपको याग रखना है, कौन कौन सी reactions है, एक है hydration और एक है dissociation of water, अगला question है, which among the following is a carbohydrate, कार्बो हाइडरेट क्या होता है, जो हमार LD हाइड जो हमारे ketones हैं, उनके poly hydroxy derivatives होते हैं, ये तो होगी हमारे carbohydrate की definition, अब, carbohydrate सब को पता है, glucose है, fructose है, sucrose है, lactose, ये सब जो है common examples है, carbohydrate के day to day life में, हम ये सुनते ही रहते हैं, अब अगर हम options में देखें कि कौन सा carbohydrate है, तो जो simple sugars जिनके माने अभी नाम बताएं, उनमें से तो कोई भी यहां mention नहीं है, अब अगर हम बात करते हैं, nylon की, तो nylon एक polymer है, और उसके अंदर जो polymer में भी कौन से unit repeat हो रही है, तो ये एक amide का polymer है, तो polymers की हम बात नहीं कर रहे हैं, अभी carbohydrate पूशा है हम नहीं, जिसमें भी amide का, amide जो functional group है, वो carbohydrate में नहीं होता है, second अगर हम बात करते हैं, केन शुगर की, तो केन शुगर की अगर बात की जाए या फिर जो शुगर केन से भी हमें जो शुगर मिलती है, उसी को हम केन शुगर को अगर देखा जाए, तो यहां पे ये एक carbohydrate का example है, और इनमें कौन-कौन से carbohydrate present होगी, तो उसके correct answer कौन-कौन है, यहां है, और hydrogen peroxide is H2O, को यह किसी भी तरगार, ना कोई polymer है, ना कोई carbohydrate है, बढ़ते हैं, अगले question की तरफ, in which of the following states maximum iron ores are found, तो iron की metallurgy पे again एक question है, कि जो iron ores है, या फिर जो हमारे लोह के अशक है, इन में से maximum concentration में, कौन सी अवस्था में यह पाए जाते हैं, तो अगर हम कहीं Fe2 O3, Fe3, O4, इन सबके अलग-अलग नाम है, लेकिन दो जो बहुत important नाम है, जो आपको याद रखने है, वो है hematite और magnetite, Fe2, O3 जो है, उसे हम जानते है, hematite के नाम से, क्योंकि जैसे इस question में आपको formula दिया है, हो सकता है, कि आपको formula की जगर, जो इनके common names है, वो दे दिये तो आपको इन नाम की भी जानकारी होनी चाहिए, और अब हम बढ़ते है question की तरफ कि इन में से hematite और magnetite या फर बागी भी जो दो options है, उन में से सबसे जादा concentration में कौन मिलता है, तो वो है हमारा Fe2, O3, तो यहां correct answer कौन सा होगा, या तो आप formula याद रखे, Fe2, O3 और उसक आपने पढ़ा होगा कि एक प्रमानू जो है उसके अंदर जो दो electron present होते हैं, उनके जो चारो quantum number है, वो कभी भी एक जैसी नहीं होती, अब नीचे कुछ rules के नाम दिये, अब आपको बताने है कि इन में से कौन सा rule है, जिसका यह statement है या फर जो इस statement को प्रूव करता है, तो जो हम उनका electronic configuration पढ़ते हैं, जब उनमें हम electrons के filling करते हैं, तो हो इस rule के according, यह कहा गया है, कि जैसे यह हमारा जो P orbital है, for example, या फिर कोई भी अगर आप orbital ले, उसके अंदर सबसे पहले जो electrons के filling होगी, वो सब में single single filling होगी, और उसके बाद में pairing होगी, जैसे चार electron आपको द एक एक electron आजाएगा, उसके बाद में हम pairing शुरू करेंगी, इसी को आप इस तरह से भी कर सकते थे कि पहले इन दोनों में pairing, फिर इन दोनों में pairing, लेकिन यह representation गलत होगा, उसी चीज़ को prove किया था, होंस ने, तो क्या जो question में statement दिया हुआ है, उसे हंस rule ने prove किया, नहीं, तो हंस rule इसका answer नहीं है, second चलते हैं, exclusion principle of Pauli, तो यह जो principle था, इन्होंने ही इस चीज़ को prove किया था, कि कोई भी दो electrons जो है, जैसे इस orbital के, यह जो दो electron है, इनके चारो quantum number कभी भी सेम नहीं होगे, quantum number आपने पढ़ा होगा, principle quantum number है, orbital quantum number है, spin quantum number है, तो इसमें एक important statement और जो आ quantum number सेम है, तो कौन सा है, एक quantum number जो अलग होगा, तो spin quantum number तो उन दोनों का अलग होगा ही, क्योंकि एक का plus half होगा, और दूसरे का minus half, तो correct answer यहां पे कौन सा है, V है, और बाकि जो दो principles है, उम्में जैसे ऐोगेड्रोस law है, वो gases के लिए है, वहां पे electrons की कोई बात ही नहीं की जा रही है, और uncertainty principle जो हिंजनबर्ग है, वो भी इस से related नहीं है, तो यहां correct answer हमारा कौन सा हुआ, option B, चलते हैं अगले question की तरफ, commercial nitric acid is colored because it contains dissolved, पूछा गया है कि जो commercially nitric acid होता है हमारे पास, या फिर जो व्यापारिक nitric oxide है, nitric amal है, उसमें रंग क्यों होता है, वो colored क्यों होता है, इसा कौन सा substance है, उसके अंदर जो उसे रंग दे रहा है, तो अगर हम बात करें, nitrogen की gases के अंदर, nitrogen की oxides के अंदर, यह बहुत important है, और हमेशे discuss किया जाता है, कि nitrogen dioxide जो है, वो एक reddish brown, orange, इस तरह का कुछ आपको terms मिलेंगी, reddish brown color की gas होती है, और इसी gas की वज़े से, जो हमारा nitric acid है, जो commercially used किया जा रहा है, व्यापार के अंदर, उसका color कैसा होता है, उसका कुछ, यानि वो colorless नहीं होता है, तो यहां correct answer कौन सा होगा, option C, चलते हैं next question की तरफ, fertilizers having high nitrogen content is, ऐसे कौन से fertilizer है, जिनके अंदर nitrogen का content जो है, वो जादा होता है, तो nitrogen content जिनमें जाद होता है, वो कौन से होता है, हमारे ammonium nitrates, तो correct answer कौन सा हो गया, option C, ammonium जैसे की हम बात करें, NH4 plus iron है, तो यहां भी nitrogen present है, उसके अलावा, जो nitrate iron है, उसके अंदर खुद nitrogen present है, तो अगर इस question को तो आप common sense से भी solve करेंगे, तो भी सही होगा, okay, urea जो है, उसको fertilizers में use किया जा चली, अगले question के तरफ बढ़ते है, where does the oxygen that keeps us alive come from, अब हम सब जानते हैं कि oxygen के कितने concentration atmosphere में है, oxygen बहुत सारी process के लिए बहुत जरूरी है, और उनमें से सबसे जादा जरूरी है हमारे जिन्दा रहने के लिए, हमें जीवित रखने के लिए, तो वो oxygen कहां से आता है, तो एक प्लांट्स जो है, वो photosynthesis की process जो है, उसको पूरी करते हैं, और photosynthesis करने की वज़े से, जो भी हमारा खाना है, यानि जो glucose है, वो हमें मिलता है, और oxygen हमें मिलता है, पर अगर आप options देखेंगी, तो आपको photosynthesis या इस तरह से किसी process का नाम नहीं पता चलेगा, यानि कि अब chemical reaction में क्या होता है, प्लांट्स जो है, वो carbon dioxide और जो water है, उसको convert करते हैं, glucose और oxygen में, और किसकी presence में, एक यहां पर presence होती है, sunlight की, और दूसरा जो pigment है, प्लांट्स के अंदर, जो green pigment है, उसकी presence में, अब आपके पास, अब आप options अगर चेक करेंगे, तो आपको carbon dioxide भी देखे ऐसी situations में, जो है, chemical reactions हमें thoroughly study करनी होती है, और ऐसा पाया जाता है, कि जो oxygen है, उसका formation जो है, वो water से होता है, water जो है, वो कुछ electrons का gain, उसमें कुछ और chemical reactions होती है, और finally oxygen का formation होता है, चलते हैं, अगले question की तरफ, the gas used for artificial fruit ripening of green fruits, यानि कि जो कच्छे फल हमारे पास है, उन्हें अगर हमें पकाना है, मतलब मान लीजे कि ये कोई फल है, जिसे खुद अगर naturally वो पकता है, तो उसे 20 दिन लगेंगे, पर आजकल जैसे advancement इतना हो गया technology में, मान लीजे, आपको वही चीज चाहिए, दो दिन के जिसे हम कहते हैं ethylene, और ethylene को है, हमने chemical form में बना लिया है, और जो हमारे कच्छे फल है, उनके उपर हम उसे डालते हैं, जिसकी वज़े से उसकी जो पकने का समय है, वो कम हो जाता है, तो यहाँ पर correct answer कौन सा होगा, हमें नाम बताना था, उस chemical का जो की है ethylene, यानि कि य लेका होगा, कि fertilizer, जो हम बाहर से खरीद के लेकर आते हैं, एक तो होती है, जो हमारी खाद होती है, जो हम गोवर या फिर घर पे, जिस तरह के वी waste होते हैं, उन सब को मिलाकर के, जो earthworms वगएरा की help से बनाई जाती है, और जो artificial जो है, यानि की बाहर से जो हम fertilizer लेकर के आत nitrogen, एक है phosphorus, फिर है हमारा potassium, तो ये तीन elements जो है, वो fertilizer के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपून होते हैं, तो correct answer कौन सा हो गया, nitrogen हो गया, potassium हो गया, और phosphorus, तो correct answer कौन सा है यहाँ पे, option B, आपको याद रखना है, सिर्फ NPK, अगला question है, which of the following metals pollutes the air of a city, having large number of automobiles, यानि की आपको एक बार के लिए मान लेना है कि एक city है, जिसके अंदर जो वाहन है, जो गाडियों की संख्या है, वो बहुत जादा है, तो वो जो जो भी हमारे vehicles है, वो ऐसी कौन सी gas को release करेंगे, जो कौन सी gas सबसे जादा amount में release करेंगे, जो वह pollution करवाएगा, गयास या फिर किसी भी अदर अरका element, तो अगर हम बात करते हैं, जब vehicles की, automobiles की, तो जो lead होता है, जो सीसा है, वो सबसे बहुत तरह की अलग-अलग जगह पर यूस किया जाता है, automobiles की machinery के अंदर, उसके अलावा, तो इसी लिए जो सीसा है, lead है, वो responsible है, automobiles से सबसे ज़ादा निकलने वाली धातू, जो हमारे वातावरन को प्रदूशित करती है, वो कौन सी है, option C, यानि की lead, अगला question है, what is the chemical name of washing soda, पिछली बार भी हमने बात करे थी, कि जितने भी named gestion के chemical formula है, named gases है, named reactions है, यह सब के mystery में हमेशे बहुत important होती है, और हमेशे इ baking soda को हम साथ साथ पढ़ेंगे, washing soda के formula में और baking soda के formula में क्या difference है, तो baking soda का जो chemical formula है, वो है हमारा NaHCO3, और जो washing soda है, उसका जो chemical formula हमारे पास है, वो क्या है, Na2CO3, अब इन दोनों के नाम आपको पता होना चाहिए, कि इन में से कौन सा sodium carbonate है, कौन सा जो है, sodium bicarbonate, तो sodium carbonate है, Na2CO3, यानि की washing soda, जो हमें question में पूछा गया है, इसके यहाँ पे सही answer कौन सा होगा, option A, sodium carbonate, अगला है, an atomic pile is used for, atomic pile जो है, बहुत सारी ऐसे चीज़ें होती है, जो उनके कुछ पुराने टाइम पे कुछ और नाम हुआ करते थे, और at present उन नेम्स को हमने modify कर दिया गया है, या उन्हें हम use नहीं करते हैं, तो इसी तरह से हमारे पास है atomic pile जिसे हम आज कल आपने नाम सुना होगा, nuclear reactor, अब अगर आपसे पूछा जाए nuclear reactor तब तो आप आसानी से बता देंगी, लेकिन ऐसा question हम पूछेंगी नहीं, जो आप आसानी से बता दें, तो इसी लिए जो atomic pile ह है, वो nuclear reactor का ही पुराना नाम है, और nuclear reactor में क्या होता है साब जानते हैं, यहाँ पे जो भी nuclear reactions होती है, वो यहाँ initiate होती है, वो आगे बढ़ती है, जो भी उनकी results है, वहाँ तक पहुछती है, तो क्या मैंने बताया कि एक्सप्रीज के production में काम आती है, नहीं, यह काम आती है है, nuclear fission reaction, जो है nuclear reaction में ही आगे types है, fission reaction, fusion reaction, तो atomic pile है, उसे हम use करते हैं, fission reactions के लिए, तो correct answer कौन सा हो गया हमारा, option B, अगला question देखी, अगला question है, which of the falling gases is present under pressure in soft rings, अब soft rings याने कि जह हमारी cold rings है, वो आपने देखी होगी, हमेशा अगर आप उसको थोड़ी से अगर उसमें movement दे देते हैं, जो भी हमारी cold ring की bottle है, तो उसमें बहुत ज़ादा ज़ाग बन जाते हैं, या फिर वो कई बार तो ooze out होके बाहर भी निकर जाते हैं, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यह जो हमारी soft rings हैं, इनके अंदर बहुत ज़ादा pressure के अंदर, जब इनकी packaging हो रही होती है, तो वहाँ बहुत ज़ादा pressure के अंदर, इनके अंदर एक gas add करी जाती है, सवाल वही है कि कौन सी gas हो, तो carbon dioxide gas जो है उसे, उसके अंदर हम under pressure डालते हैं, और carbon dioxide जो उसमें present होती है, वो dissolved form में present होती है, यानि कि जो हमारा cold drink है, जो soft drink है, उसके अंदर वो dissolved है, और इसको एक च taste होता है, हमारा slightly acidic, acidic भी हो नहीं, जो मतलब खराब तरस है, वो इसके taste को जो है, वो enhance करता है, इसका main मकसद ही है, तो correct answer कौन सा है, carbon dioxide को add किया जाता है हमारे soft drinks में, next है question number 70, the substance which does not expand on going from liquid state to solid state, हमें एक ऐसे substance का नाम बताना है, जिसको जब हम liquid state से solid state में convert करते हैं, तो उसका expansion नहीं होता हो, तो water के ये जो example है, वो सबसे simple होते हैं, जब भी कभी states की बात आए, तो liquid जो है, वो water हम usually देखते हैं, solid form में जब water convert हो जाता है, उसे हम ice कहते हैं, तो बात करी गई है कि किसके अंदर expansion नहीं होता है, तो यहाँ जो options ये गए हैं, उनमें से हम बात करते हैं, type metal की, type metal क्या हो print देखते हैं, उसके लिए कुछ alloys का use किया जाता है, अब होता क्या है, जब वो printing process चल रही होती है, उस वक्त जो ink है या जो dye है, वो liquid state में होती है, और कुछ टाइम बाद जब हमारे पास books आते हैं, तब वो state में नहीं होती है, तब तब वो solid form में convert हो जाती है, तो अगर ह और ये expansion की वज़े से ऐसे कुछ आपको या फिर ये आपस में fuse भी हो जाएंगे, तो कुछ समझ रहीं आएगा, इसलिए कि characteristic property, एक important property होती है, tight metals की, कि उनके अंदर हम जो alloys use करते हूं, जो usually किस के होते हैं, lead के होते हैं, antimony के होते हैं, tin के होते हैं, एक additional question और हो गया, और expansion जो है, वो नहीं होता है, तो correct answer कौन सा है, option D, चलते हैं, अब अब next question की तरफ, the advantages of detergents over soap, ये question काफी बार repeat किया जाता है, detergents और soups का जो advantages है, वो सबसे जादा ये है, कि जो hard water है, उसके अंदर जो हमारे soaps है, जो साबुन है, हमारे hard water के अंदर, जो है, वो अच्छे से क काम नहीं कर पाती है, और जो detergents है, उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता है, कि water, जो है, वो soft है, या उसमें hardness है, वो बराबर अपना काम करते हैं, तो अगर हम options देखें, तो detergents are soluble in water, तो soluble होना सिर्फ उसका advantage नहीं होता, क्योंकि water, अगर आप simply water को होगे, तो हम उसे hard water न मतलब नहीं है, आगे जो बात है, कब जाग जाग जादा produce करेंगे, वो hard water में जादा जाग produce करेंगे, जो कि हमारे soaps, जो है, जो साबुन है, वो नहीं कर पाते हैं, तो यह क्या हुआ हमारा detergents का advantage, तो correct answer क्या हो गए यहाँ पे, option C, अगले question की तरफ चलते है, the fundamental particles present in the nucleus of an atom, अब यहीं question अगर आपको पूछा जाए, तो जैसे मैं importance बता रही हूँ आपको बार बार कि आपको question ध्यान से क्यों पढ़ना है, और उसमेंसे जो एक key जो गढ़ होता है, उसे आप हमेशा इस तरह से encircle कर लें, तो आपका question जो है, कभी भी उसमें negative marking नहीं होगी, तो जैसे अब आपको पूछा गया है, nucleus जो है, उसके अंदर कौन-कौन से fundamental particles present है, तो atom के बार में जब भी हम study करते हैं, उसके हम यही कहते हैं, कि उसका nucleus है, उसमें हमारे protons present होते हैं, और neutrons present है, और atom के nucleus के बाहर जो shells present होती है, उसमें हमारे electrons situated होते हैं, जतना भी, जिस shell में ज सिर्फ पूछा जाए कि fundamental particles आपको बताने है, atom के, और यह जो nucleus term है, अगर यह नहीं दी जाए, तो इसी का answer क्या हो जाएगा, हमारा electron भी होगा, proton भी होगा, और neutron भी होगा, लेकिन यहां क्योंकि सिर्फ nucleus का पूछा है, तो सिर्फ nucleus के पूछने पे electron नहीं होगा, answer हमारा क्य की तरफ बढ़ते हैं, bleaching actions होता है, bleaching जो भी beauticians के पास, अगर आप जाते होगे, तो वहाँ पर भी आपको present पता होगा, bleaching के बारे में आपको सुना होगा, कि कुछ जो colored substances होते हैं, कुछ colored surface है, अगर आपको वो color पसंद नहीं आ रहा है, और अगर आप उसको colorless करवाना चा ozone, दोनों के बारे में, जैसे यहाँ हम question पर focus करते हैं, यहाँ हमें पूछा गया है किसके बारे में, sulfur dioxide के बारे में, कि sulfur dioxide का जो bleaching action हो किस वज़े से होता है, तो बात अगर हम करते हैं, तो sulfur dioxide जो है, उसका जो bleaching action हो होता है, उसकी reducing property की वज़े से, और ozone का जो हमारा bleaching action हो हो Oxidation process की वज़े से दोनों मैंने साथ में इसलिए बताएं ताकि आप comparison से याद रख सकें क्योंकि जो SO2 है वहाँ पे nascent hydrogen जो है उसकी help से reduction process होती है और ozone सब को पता है कि यह जब भी react करेगा एक nascent oxygen और एक oxygen का molecule जो है उससे form करेगा और nascent oxygen जो है यह oxidation करती है तो ozone या तो आप सीधा याद रखें O से ozone और O से oxidation और sulfur dioxide की है reducing property की वज़े से तो यहाँ जो correct answer हुआ वो कौन सा हुआ option D reducing property next question है the long range potential of nuclear energy in India depends on the reserves of यानि कि ऐसी कौन सा हमारी nuclear energy जो प्रमानू उर्चा है वो जो depend करती है वो ऐसा कौन से element जो है कि जिसके भंडार हमारे पास जैसे amount में present होंगे उस पर depend करेगा तो जादा तर अगर आपको ऐसे questions में अगर आप कुछ randomly अगर answer करना भी चाहें तो nuclear energy के जो maximum questions होते है वहाँ पर reactions usually uranium से शुरू होती है और uranium का भी कौन सा isotope जो हम बात कर चुके uranium 235 बाकि जो भी है thorium है uranium है radium है यह सारे जो elements है वो not uranium sorry plutonium radium और thorium यह सब जो है uranium की reactions में जब उनमें alpha emissions होते हैं beta emissions gamma emissions तो उनमें ही बीच में बनते हैं लेकिन यह सारे nuclear energy जो है वो किस पर dependent है वो हमारे dependent है सिर्फ और सिर्फ uranium के उपर तो correct answer कौन सा हो गया option B next question is which of the following gases will effuse out of the football bladder most quickly तो मान लीजे कि football bladder है उसके अंदर हमने air जो है वो pump करी है अब हमने normal air pump करे तो उसमें जो भी air की constituents है वो सारे बहां पे भी होंगे जैसे hydrogen की कुछ concentration oxygen nitrogen तो इनमें से कौनसी air होगी जो सबसे जली bladder से बाहर निकल रहेगी तो वो होगी हमारी कौनसी gas व क्यों होता है क्योंकि hydrogen ही इनमें से सबसे हलकी है तो सबसे जली कौन निकलेगी hydrogen तो correct answer हमारा कौन सा हो गया option B next question है which of the following alkali metals has the highest specific heat तो alkali metals जो होते हैं जो हमारे periodic table में जो first situated है जिसके अगर हम बताना चाहें कौन कौन से hydrogen है lithium है sodium है potassium है rubidium है और cesium है periodic table अगर आप देखेंग तो आपको ये sequence मिलेगा अब इनमें से आपको बताना है कि किसकी जो specific heat है वो सबसे जादा है तो जो periodic tables है उनके trends आपको याद रखने चाहिए कि left to right जाने पर ये trend किस तरह का होता है top to bottom आने पर हमें क्या देखने को मिलता है तो अगर हम specifically बात कर रहे है present specific heat की तो जैसे-ज कैसे हम top to bottom आएंगे वैसे-वैसे क्या होगा जो specific heat है वो decrease होगी यानि जब हम hydrogen से सीजियम की तरफ आ रहे हैं तो क्या हो रहा है specific heat जो है वो decrease हो रही है और हमसे पूछा क्या है कि highest specific heat किसकी है तो highest वाला यहां पे कौन होगा lithium तो options अगर आप देखते हैं तो पहले हम ध्या correct answer यहां पे कौन सा हो जाएगा option d जो है lithium next 10 which of the following substances all carbon atoms are quaternary in nature अब यह आपको usually देखने को मिलता है secondary carbon या फिर tertiary carbon quaternary carbon तो quaternary carbon हम कब कहेंगे जब एक carbon है उसकी चारों valencies जो है वो occupied होती है अब वो कोई भी atom हो सकता है उनके पास में hydrogen हो सकता है carbon nitrogen कुछ भी पर उसकी नहीं होनी चाहिए graphite के अगर हम बात करे graphite में sp2 hybridization होता है और यहां पे एक valency जो है वो free होती है diamond जो है tetrahedralis की जो shape बोलते हैं और यहां पे sp3 hybridization होता है carbon का चारों जो carbon atoms है वो occupied होते हैं यानि की quaternary होंगे 4 degree होंगे तो सही answer यहां पे कौन सा हो गया diamond that is option b next question है which of the following is a natural dye of question simple सा है अगर आपको natural dye पता है तो आप बता देंगे natural dye में आप एक example है वो याद रखे elizarin जो है वो एक natural dye है natural dye उनको कहेंगे हम उन dyes को जो plants है plants के अलग-अलग substances है उनसे हम extract करते हैं और artificial dye जो हम अलग chemical activities से बनाएंगे तो crystal violet, aniline blue और phenophtalyn जो है यह natural dyes नहीं है लेक next question है the ratio of pure gold in 18 karat gold इस अब आपने सुना होगा 24 karat gold, 22 karat gold, 18 karat gold तो हमारा question है कि 18 karat gold के अंदर जो pure gold है उसका कितना concentration होता है तो यह बात हम discuss करेंगे कि जो 18 karat gold होता है उसमें हम कैसे explain करेंगे कि उसमें 18 जो है वो तो हमारे gold का अगर हम ratio बताएं तो 18 parts जो है वो गोल्ट कि होंगे और 6 parts जो है वो किसी और element के होंगे तो अगर हम इसमें percentage calculate करते हैं तो gold हमारा कितना हुआ 3 is to 1 यानि 3 parts gold के है और 1 part कोई और element के यानि pure gold कितना है 75% तो correct answer यहां पे कितना होगा option B और अगर हम 24 karat gold की बात करें तो इससे 100% इसमें gold माना जाता है यह purest form है जो gold है उसक तो यह हमारा question होगे है जिसका answer सही कौन सा है option B next question number 80 diamond is harder than graphite because if diamond or graphite में सबसे एक important चीज अगर आपको उसके hybridization पता है उनकी sheeps पता है उनकी अगर आपको chemistry पता है तो आप उसके किसी भी question का answer आराम से दे सकते है graphite के अदर जो hybridization है वो sp2 है diamond में sp3 है और एक चीज जो हम usually प arrangement है वो layers की form में present होता है और layers की form में present होने की वज़े से क्या होगा अगर आप एक तरफ से pressure apply करेंगे तो यह layers एक के उपर एक move कर जाती है इसलिए graphite वो soft होता है जैसे आपने pencil का graphite देखा होगा वो एक shiny और soft सा material होता है और भही diamond बहुत hard है तो यहाँ पे जो main difference है वो किस में diamond के अंदर जो है वो tetrahedral arrangement हो graphite में layered arrangement होने की वज़े से तो यहाँ पे पहला option जो है difference in layers of atom tetrahedral structure of atom तो यहाँ पे correct answer कौन सा होगा different in difference in layers of atom okay बढ़ते हैं अगले question की तरफ what is the element required for solar energy conversion solar energy conversion जैसे it present जो है solar energy जो एक renewable energy का form है यानि की sun से जो हमें energy मिल रहे है उसका amount बहुत जाद है तो हम उसे कितनी भी amount में बना के अलग-अलग तरह से use कर सकते है solar energy बहुत जाद है इसकी importance बढ़ रहे है तो हमें किसी ऐसे element का नाम ब एक ऐसा material है silicon के अगर हम बात रहे silicon ही क्यों हो हम semi-conductors जो है उनका use करते है usually और जिन में से सारी properties cost effectiveness और बाकी जितनी भी properties हमें required होते हैं उसके according जो silicon है वो सबसे ज्यादा suitable है यहां use करने के लिए तो correct answer कौन सा हो जाएगा option C अगर आप बाकी options देखते हैं तो बाकी options में आपको जो दिये हैं वो semi-conductors भी नहीं है तो से लिए सही answer कौन सा है option C now question number 82 which of the following type of coal has the lowest proportion of volatile matter volatile matter यानि कि जो वाश्प सील सामगरी है यानि कि जो gas में easily convert हो जाए उसका जो proportion है उसका जो concentration उसकी मात्रा जो है वो सबसे कम कौन से form में होती है तो आपको यह पता होना चाहिए कि बहुत सारे बहुत वर्ष्यों तक जब हमारा जो जो यह substances है वो layers में एक दूसरे के नीचे बनते रहते हैं तब इनमें conversion होता है जिसमें सबसे पहले जो coal का formation होता है वो होता है और पीट के अंदर जो है अगर हम बात करें जो hydrocarbons है यानिकी जो algae, lichens वगेरा उनका concentration जो है वो जादा होता है फिर पीट जो है वो convert होता है हमारी lignite के अंदर उसके बाद में lignite convert होता है हमारा bituminus के अंदर और finally bituminus से formation होता है anthracite का तो जैसे जैसे पीट से anthracite का formation होता है वैसे वैसे जो water का concentration है वो decrease होगा और जो coal का concentration है वो increase होगा अब हमसे पूछा है कि इन में से volatile matter या फिर water वाटर भी वास्प शील है उसका concentration सबसे कम किसमे है सबसे कम किसमे होगा anthracite में और anthracite को हम hard coal के नाम से भी जानते हैं तो आप याद रखें anthracite के hard coal एक ही चीज़ है या correct answer कौन सा हो जाएगा option D चलते हैं अब हम next question की तरफ जो है question number 83 saccharin is made up of saccharin अगर आपको पता हो saccharin एक artificial sugar का example है artificial sugar हमें बनाने की क्यों जरूरत पड़ी क्योंकि ये जो है ये sugars जो है वो हमारी जो sugar अगर हम बात करें से करें की तो ये अगर देखें कि टोलूइन फिन और प्रोपेन और ब्यूटेन में से कौन मिलेगा तो एक compound है जिसको आपका नाम है वो याद रखना है और इस compound में आपको टोलूइन मिलेगा तो टोलूइन जो है वो सीधा आपको सैकरें में नहीं मिलेगा पर वो जो substance है जो क्या है और्थो टोलूइन सलफोनेमाइड जो है उसके oxidation से जो है हमारे सैकरें का formation होता है तो जैसे कि इस substance में toluene है तो इसलिए हम कह सकते हैं कि saccharine जो है वो किससे बना हुआ है toluene से या फिर थोड़े substituted toluene से बात करते हैं अब हम next question की PVC PVC सबने सुना होगा polyvinyl chloride जो उसका full form है जो polymers है उनके अंदर अगर आप उसके नाम को भी एक बार ध्यान से देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसके अंदर जो monomers हैं वो कौन से हैं जैसे हमने PVC देखा polyvinyl chloride poly यानि कि इसके आगे जो नाम दिया गया है वो बहुत जादा बार repeat होने वाला है और उसके बहुत जादा बार repeat होने से क्या होगा PVC का formation होगा तो आपको आगे क्या लिखा हुआ दिख रहा है आगे है vinyl chloride यानि इसका जो individual unit है जो बहुत बार repeat होने वे बनाएगी जिसके बहुली करण से हमें PVC मिलेगा वो कौन है विनाएग फ्लोराइड तो correct answer कौन सा हो गया हमारा option B अगला question जो है वो है LPG LPG liquefied petroleum gas जिसका full name है एक hydrocarbon है जिसके अंदर कौन कौन सी जो दो hydrocarbons का mixture होता है एक hydrocarbon खुद एक hydrocarbon है लेकिन इसमें अलग-अलग तरह की alkenes का mixture होता है तो इसका correct answer है propane और butane जिसके अंदर हमारे तीन carbons present होते हैं और butane वो hydrocarbon जिसमें हमारे चार जो है carbon present होते हैं और इसका जो या इसके formula's हो जाएंगे propane में तीन carbon present और butane में चार carbon और इन दोनों के addition से जो hydrocarbon मना हुआ है वो ही हमारा कौन है LPG, liquefied petroleum gas जिसका आजकर बहुत जादा use किया जाता है vehicles में भी हम LPG को use करने लगे हैं चलते है next question की तरफ, next question है which of the following vegetable oil does not contain essential fatty acids तो आपको पहले पता होना चाहिए कि essential fatty acids होते क्या है essential fatty acids वो fatty acids होते हैं जो मनुष्य मानव का जो शरीर है जो body है उसमें वो required होते हैं उनको मतलब उनका जो भी nutrition है उनके खाले पीने में वो जरूरी होते हैं लेकिन वो जो है हम हमारी body के अंदर उनको नहीं बना सकते हैं इसे लिए जैसे कोई माले जी एक fatty acid है एक्स नाम का वो हमें चाहिए है तो वो हमें हमारी diet में, हमारी फल में, fruit में उसे add करना पड़ेगा तो जो नीचे हमारी examples दिये हैं उनमें जो sunflower oil है वो एक ऐसे oil का example है जिसके अंदर essential fatty acids present नहीं होते हैं अगला question है, equation number 87 The metallic constituents of hard water are, hard water के जो metallic constituents हैं वो कौन-कौन है? अब दो चीजें जो सबको याद रहती हैं वो यह है कि magnesium और calcium के ions जो हो hard water में present होते हैं अब जो तीसरी चीज है question यहाँ पर उसी पर frame किया गया है क्योंकि magnesium और calcium आपको option A में भी मिलेगा और option C में भी मिलेगा अब question is कि यहाँ पर tin होता है या फर यहाँ पर iron होता है तो correct answer क्या है? इसका option C है क्योंकि वो जो water में hardness है वो mainly तो calcium और magnesium की वज़े से होती है पर उसमें से एक छोटा सा हिस्सा जो है वो iron की वज़े से भी होता है ठीक है चलते है next question की तरफ the pH of human body इस pH सबको पता होगा जो हमारा acidic strength है basic strength उसमें जो हम usually बताते हैं कि अगर pH range हमने जो दीव वी है वो 0 to 14 तक है हमारी इसमें जो 7 अगर होता है जसे हम कैटेग्राइज करते हैं उसे हम neutral कहते हैं और 7 से पहले के जतने भी numbers है वो हमारे acidic pH की तरफ आते हैं और 7 के बाद वाले जो 14 तक वाले हैं वो हमारे basic में आते हैं तो blood जो है usually अगर नहीं याद रहता है तो जो body fluids है वो usually थोड़े alkaline की तरफ shifted होते हैं उसमें भी अगर आपको ना याद रहे तो blood जो है वो alkaline होता है slightly 7 अगर neutral है तो 7 के आगे वाले जो digits है यान buffer होता है जिसकी वजह से वो उसको जो है वो एक basic strength प्रवाइड करता है तो correct answer यहाँ पर कौन सा हुआ है strength में option B Question number 89 की तरफ चलते है which of the following imparts deep blue color to the glass अपने देखे होंगे glass के अंदर बहुत अलग-अलग color glasses भी होते हैं तो उसके अंदर glass में ऐसे कुछ हम substances को add करते हैं जो उसको color impart करते हैं अब कई बार क्या होता है एक ही substance की अलग-अलग concentration पे वो अलग-अलग color भी देता है तो अगर आ तो सही answer कौन सा होगा इसका option D अगला जो question है question number 90 which of the following fibers catches fire least अब यहां पे कुछ fibers दीए में जैसे nylon है cotton है rayon है terricot है जो हमारे clothes होते हैं जो कपड़े होते हैं उनमें usually इनहीं मेंसे कोई fibers होते हैं कोई ratio होता है जैसे कि कपास हुआ, rayon हुआ, terricot हुआ, nylon हुआ तो अगर हम देखें तो cotton जो है वो सबसे कम आग पकड़ता है और देखा जाए तो cotton जो है वो prevent करता है वो आग नहीं लगने देता है इसलिए उसको रसोयों में usually आप जो भी बरतन नहीं से और जो कपड़े देखेंगे छोटे मोटे वो आपको usually cotton के मिलते हैं ताकि हम chances कम क कर सकें आग लग जाने के तो correct answer कौन सा हो जाएगा यहां option B जो cotton के रेशे हैं कपास के रेशे हैं वो आग कम पकड़ते हैं next question है which of the following is used as a filler in the tire of rubber जो हमारे rubber के tires होते हैं वहिकल्स में जो हम यूज करते हैं उसके अंदर as a filler जो है उसको कौन-कौन यूज किया जाता है तो यहां जो option दिये वे carbon का ही कोई form होगा आपको दिख रहा होगा सब carbon की forms है carbon black coal coal graphite इनमें से जो carbon black है उसको एक यूज किया जाता है और उसके साथ में amorphous silica को भी कभी कभी हम use करते हैं किसके लिए use करते हैं as a filler in tires ठीक है यहां हमारे पास जो option दिया हुए वो black carbon का है carbon black तो correct answer कौन सा होगा यहां option a question number 92 है which of the following alloys used to make magnet magnet को बनाने के लिए कौन सा जो substance है उसका use किया जाता है तो वो substance जो है वो हमारा है l nico a l n i c o यहां थोड़ा spelling error है a l n i c और यह नाम जो है वो अपने आप में आपको बता रहा है कि यहां पर कौन कौन present होगा l nico a l से कौन सा element है आपके periodic table में aluminium n i से कौन है आपके पास nickel और c o से हम किसे represent करते हैं cobalt को तो यह जो तीन elements है इन तीनों का जो मिश्रद हातू है जो इनका alloy है उसे हम किसके formation में use करत यहां पर कौन सा हो जाएगा option c next जो हमारा question है milk tastes sore when it is left open for some time जो दूद है दूद को अगर आपको समय के लिए खुला छोड़ दोगे तो उसके बाद उसका स्वाद जो है खटा हो जाता है स्वाद खटा होने की यहां पर वजर पूछी गई है कि ऐसा क्यों होता है तो यहां पर क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि दूद को खुला छोड़ने पर अगर ऐसे कोई bacteria उसमें एंटर कर जाएं या फिर कई बार कहते हैं कि खटा हाथ लग जाता है तो उस त्रेम क्या होता है वहां पर जो है milk जो है दूद जो है वो लैक्टिक आसेड पर अगर आपको एसे question ना पूश कैसा पूछा जाए कि जो हम दही जमाने के लिए जो एक छोटा amount जो है वो दही का ही उसमें डालते वो क्यों डालते हैं तो वहां पर भी हम क्या चाहते हैं कि लाक्टिक आसेड बने और जो छोटा थोड़ा हमने दही लिया है उसमें हमारे पास लाक्टिक acid correct answer है हमारा option A question number 94 है the polymerization of which of the following is used for the manufacturing of polythene industry in industry polythene जो है ये name जो हो थोड़ा short form है इसी का जो सही नाम था वो था polyethylene polyethylene यानि कि यहां पर जो ethylene है वो बहुत बार repeat होगा और उसके वज़ा से हमारे पस किसका formation हो जाएगा polythene का यानि जो हमारे प्लास्टिक है materials is responsible for the depletion of ozone layer जो ozone layer है उसके depletion के लिए सबसे ज्यादा कौन responsible है तो वैसे तो हम जानते हैं कि जो greenhouse gases है हरित gases है उनकी वज़े से जो ozone layer है जो हमारा ozone परत है वो धीरे धीरे पतली होती जारी लेकिन greenhouse gases में भी सबसे ज्यादा important कौन है हमारे chlorofluorocarbons chlorofluorocarbons usually अगर आपको पूछा जाए कहां कहां यूज के जाते हैं तो जो हमारे air conditioners है ACs है और जो हमारे fridge है refrigerators है इनके अंदर CFCs का बहुत यूज किया जाता था जो कि हमारे ozone परत जो है उसकी मुटाई को कम कर रहे हैं तो correct answer यहां कौन सा है option C हम सब जानते हैं कि हमारा जो waste है उनके अंदर nitrogen form में ही हमारा waste होता है और nitrogen में भी main कौन सा होता है uric acid finally जो हम excreta होता है हमारा जो भी हम body से बाहर अप्शिष्टों को निकालते हैं उनमें हम nitrogen को uric acid के form में निकालते हैं तो correct answer कौन सा हो जाएगा यहां पर option C question number 97 है cloud is a colloidal dispersion of cloud यानि कि यहां पर कुछ दो चीज़ें involved होगे dispersion है dispersion सबको पता है कि यहां पर एक dispersion medium है उसके अंदर water की droplets present है और उससे हम क्या कहते हैं cloud कहते हैं अब options देख लेता है कौन कौन से सही है air in a dispersion medium of water dispersion medium usually वो होता है जिसके concentration जादा है तो अगर आप देखो यह अगर मान लो आप एक cloud है तो इसके अंदर obviously air की concentration जादा है न तो यह क्या होता है यहां water drops जो है वो कम amount में है और dispersion medium जो है वहां पर कौन है air है जिसके अंदर हमा हमारी water की droplets जो है वो इस तरह से dispersed है तो correct answer यहां कौन सा हो जाएगा हमारा option D question number 98 है which of the following is the petroleum wax petroleum wax का example बताना है हमें जो paraffin wax है यहां पे petroleum wax का एक example है तो correct answer यहां पे कौन सा हो गया option C question number 99 है which variety of coal contains recognizable traces of original plant material तो जब थोड़ी देर पहले हम discuss कर रहे थे coal के बारे में तो हमने discuss किया था कि पहले peat होता है peat से lignite का formation होता है जहां से bitumen और वहां से anthracite और जो organic plant material है यानि की coal का formation कैसे होता है जैसे एक धरती है जहांबे पहले कुछ तरह के plants present थे कुछ animals यहांबे present थे अब धीरे-धीरे कुछ चाहिबाले इनकी death हो जाती है और यहीं जो है यह हमारे जमीन पे यहां पे जमने शुरू हो जाते है पिर यहां पे और धूल इकटी हो जाती है फिर कुछ और जो लोग इस तरह से हमारे धीरे-धीरे करके यह coal में convert होता है तो peat जो है वो सबसे प जो हम discuss करेंगे वो है कि iron जो है उसका purest form कौन है iron की metaller जी आप देख रहे होंगे बहुत important है इसे काफी सवाल पूछे जाते हैं तो iron के पास हमारे बहुत सारे form है जैसे cast iron है pig iron, wrought iron और steel iron और iron के अंदर जो impurity होती है वो किसकी होती है हमारे पास carbon की तो ऐसा भी हो सकता है क आपको impurity की concentration पूछ लें तो पहले तो आप याद रखेंगे कि purest iron का form जो वो wrought iron है ऐसा क्यों है क्योंकि जो impurity है यहाँ जो carbon है यहाँ उसकी concentration 0.25% से जादा नहीं होती है और जो सबसे जादा concentration मिलती है हमारे carbon की या फिर जो सबसे impure form है वो कौन सा होता है cast iron जिसमें 2-5 percent जो है वो carbon present होता है तो यह carbon की concentration को देखते पर आप बता सकते हैं कि सबसे pure form या फिर सबसे शुद्ध रूप कौन सा है लोहे का raw iron या फिर पिटवा iron तो correct answer यहाँ पर कौन सा हो जाएगा option D बारे में कि charcoal जो है उसको हम पानी में मिला करके किस चीज के treatment में यूज करते है या फिर जब उसे treatment में यूज किया जाता है तो वो किस तरह से function क्या होता है उसका क्या वो absorbent की तरह add करता है adsorbent की तरह add करता है वो शोशक होता है या अधी शोशक होता है तो आपको इन दोनों के बीच में difference पता होना चाहिए तो सबसे simple difference में आपको बताना चाहूँए ज आपको दिखेगा कि जो पूरी चौक है वो अंदर तक जाकर के उसकी जो surface से पूरी आपको नम दिखेगी तो अगर जो है किसी भी substance के particle किसी चीज के अंदर तक पहुंच जाते हैं यानि कि उसकी पूरी surface को अपने जैसा बना देते हैं उससे हम कहते है absorption शोशक इसी तरह अ चीज है उसके अंदर तक नहीं पहुंच पाई है तो उसे हम कहते है absorption absorption यानि केवल surface पे वो चिपकी हुए तो charcoal जो है उसका काम कुछ ऐसा ही है उसका काम होता है हमारा absorption अधी शोशन और अगर हम बात करें अगर तो यह जैसे की poison वगेरा जो है कई बार जहरीले पदार्ट लोग तो उन सब के लिए charcoal उसे इस्तेमाल किया जाता है देखते हैं अब अगला question कौन सा है next question है एक chemical reaction भी हुई है जिसमें reaction है zinc plus 2 जिसके अंदर 2 electron add होने के बाद में zinc convert हो गया है zinc solid में और इसकी oxidation state जो है या फिर अगर आप इसका plus 2 charge से यहाँ पे balance उपर किये क्या हो गया है zero तो question आपका पूछा है कि जो reaction है क्या आपको इसमें oxidation देख रहा है reduction redox reaction तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जो redox प्रतीक्रिया होती है उसके अंदर oxy current और जो reduction है अब चयन है यह दोनों reactions एक साथ होती है यानि अगर हम देखें कि A और B अगर आप कोई दो elements किनी की भी अगर आप reaction करवाते हैं और अगर यह convert होते हैं किनी और substances में small A या small B इनकी oxidation state अगर change होती है तो अगर कोई एक substance का oxy current हुआ है तो दूसरा वाला जो है उसका उसी reaction के अंदर अपचयन होगा यानि reduction होगा तो यह एक ही इसमें substance है जो plus two oxidation state से zero state में चला गया है त reduction हुआ है उसका correct answer कौन सा होगा option B question number three की देखते हैं question number three है कि जो sodium vapors है sodium vapor के जो lamps है वो yellow color के क्यों glow करते हैं या फिर यही question आपको यह भी पूछा जा सकता है कि जो हमारी street lights होती है उन में जो आपको color देखने को मिलता है वो कुछ yellow color जैसा होता है तो वो yellow Q होती है तो sodium vapor labs में हम क्या करते हैं जहां कहीं भी light क energy की या फिर electric current बगएरा की बात आती वहाँ पर electrons का oxidation या फिर जो भी हम metal यूज कर रहे हैं वो अपनी excited state में ज़रा जाता है कुछ energy को absorb करके तो मान लेते हैं कि sodium में कुछ energy absorb करी और sodium जो है वो excited state में चला गया और जिस energy जितनी energy जिस wavelength की energy sodium हमने absorb करी होगी उसी के equivalent वो light emit करेगा और उस zone में जो भी color होगा जिस भी wavelength की light होगी वो color visible होगा और यही reason है कि sodium जो light emit करता है वो हमारी जो visible radiations होती है विप ग्यॉर जो है हमारा उसमें जो yellow वाली जो हमारी wavelength है उस wavelength की light जो है sodium emit करता है तो यहां पर अगर आप options देखोगे तो आप देखोगे कि बी option जो है वो सही है एक बार देखते हैं emission जो है excess energy का जो sodium atom ने absorb करी थी जिसकी वजह से वो excited state में चला गया था वो हमारे कौनसे spectrum में आती है yellow spectrum में ठीक है बढ़ते हैं अगले question की तरफ galvanized iron जो है is made by coating iron with question हमारा है कि हमारे पास iron है iron को हमें किस चीज से coat करना है कि उसका galvanization हो जाए यानि कि ये iron के बाहर हमें किसी एक element की परत बनानी है और ये परत हम क्यों बना रहे हैं क्योंकि हम iron को protect कर रहे हैं rusting से जंग लगने से तो ये जो surface है अगर ये zinc की बनाई जाती है तो ये जो पूरा process होता है उसकी surface बनाने का इसे हम क्या कहते हैं galvanization तो correct answer यहाँ पे कौन से यूज करते हैं carbon black को या तो यूज किया जाता है वहाँ पे या फिर एक और हमारे पास लेकिन question में जो हमारे पास option दी हुए हैं अगर आप देखोगे coal कोक और graphite तो ये सारी शीजें जो हैं वो कभी भी जो हमारे rubber tires हैं उनके अंदर filler के form में use नहीं करी जाती है तो options को देखते हुए यहाँ पे जो correct answer है वो हमारा कौन सा होगा option A यानि की carbon black अगले question की तरफ चलते हैं अगला question है ozone depleting pesticides के बारे में कीट नाशकों के बारे में पूछा है कि नीचे कुछ आपको कीट नाशक दी हुई है उनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी कीट नाशक है जो ozone depleting है जो हमारी ozone की परत है उसकी मूटाई को कम कर रहा है तो options में अगर आप देखोगे तो हम आपको बताना चाहेंगे कि जो मिथाइल ब्रॉमाइड है CH3BER ये एक पेस्टिसाइड है ये कीट नाशक है लेकिन 2005 जो वर्ष था उसके अंदर मिथाइल ब्रॉमाइड को जो है यूएस में बैन कर दिया गया था क्यों बैन कर दिया गया था क्योंकि ये एक ozone depleting कीट नाशक है ओजोन ओजोन की परत की मोटाई को ये कम कर रहा है तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा option C option C अब है अगला question quads की बारे में quads किसका बना हुआ होता है तो वैसे तो silicon और oxygen के जो atoms होते हैं उनकी repeating units होती हैं उससे quads का formation होता है लेकिन अगर हम बात करेंगी calcium sulfate silicate sodium sulfate और silicate तो SIO जो है वो तो silica बन गए हमारा silicate है उसके साथ में usually जो हम आयन यूज करते हैं वो हमारा होता है कौन sodium इसलिए इसका correct answer कौन सा होगा option D sodium silicate next time हमारे पास question number 107 milk of magnesia एक suspension है एक निलंबन है लेकिन आपको बताना है इसका chemical formula तो हम पहले भी बात कर चुके हैं कि जितने भी named reactions है named वाले molecules हैं उनके formula और उनका general नाम जो है वो आपको याद होना चाहिए इस तरह का एक या दो सवाल आपको परिक्षा में अवश्य मिलेगा तो milk of magnesia से इतना तो पता चल जाता है हमें कि magnesium का कुछ compound होगा पर हम options देखते हैं तो सब में ही magnesium है इसलिए आपको याद होना चाहिए कि जो magnesium hydroxide है MgOH whole twice उसी को हम कहते हैं milk of magnesia कौन सा option सही होगा option C next question है oxidation process के time पे electrons पे क्या फरक पड़ता है तो हम एक बार भी जान लेते हैं कि oxidation में क्या हो रहा है और reduction में क्या हो रहा है तो यहां मैंने chemical reaction लिखी है जिसमें हमने convert किया है x plus 2 उसमें 2 electrons को add करके हमने x में convert किया है और दूसरी जो हम chemical reaction ले रहे हैं यहां पे वो हम इसके opposite लेंगे कि x जो है वो हमारे convert हो रहा है x plus 2 के अंदर और 2 electrons जो है वो release हो रहे है अब हमें यहां पे समझना चाहिए जो है हमारा oxidation state से क्योंकि सबसे simple जो है वो ही रहता है समझने के लिए अगर oxidation state जो है वो left से right side जाने पे अगर कम हो रही है यानि कि वहाँ पे क्या हो रहा है reduction वहाँ पे कमी आ रही है oxidation state के अंदर charge जो charge है उसी को हम oxidation state कह रहे हैं तो plus 2 से 0 में जाना यानि यहां कमी हो रही है तो यह reaction किसका example है सबसे पहला तो reduction का अब यहां क्योंकि बात करी गई है electrons की तो electrons की अगर हम बात करें तो electrons यहां पे क्या हुए है x plus 2 कुछ था उसमें हमने दो electron उसको दे दिये है यानि कि यहां पे electrons का lab हुआ है electron gain किये गए है तो reduction reaction के अंदर electrons जो है उनका gain किया जाता equation तो हमारे ही solve हो गया एक दो चीज़े और देख लेते हैं reduction reaction जो है उसके अंदर hydrogen का addition होता है जो यहां पे नहीं मिलेगा आपको पर ऐसे सवाल भी आते है oxidation reaction अगर आप देखेंगे तो वही है opposite है इसका zero oxidation state थी यहां पे zero से plus two में चला गया बढ़ोतरी हुई है बढ़ोतरी हुई है तो यह किसका example है oxidation reaction का oxidation reaction में अगर हम और बताना चाहें तो यहां पे oxygen का addition होता है और यहां पे electrons की अगर हम बात करें तो electrons यहां पे क्या हो गए electrons निकल गए है यानि यहां पे हमें नुकसान हुआ है electrons का तो यह हमारा question हो गया जहां पे correct answer कौन सा है option b next है box side box side आपने काफी सुना होगा पूछा गया है कि यह कौन सी धातू या फिर किसका ओर है कौन से metals है उसका तो box side जो है aluminum का सबसे important ओर होता है तो correct answer यहां पे कौन सा हो गया option a अगला question है कि नीचे आपको कुछ carbon है उनके अलग-अलग forms दिये हुए है coal की coal बनने की प्रक्रिया हमने पिछले सवालों में भी कुछ में पड़ी थी उनमें आपको बताना है कि carbon का जो प्रतीशत है वो सबसे जादा किसमे होगा तो देख होगा कोल बनते वक्त कोला बनते वक्त जो सबसे आखरी स्टेज होती है उसके अंदर जो carbon है उसका percentage सबसे जादा होता है और हमें मालूम है कि सबसे last में कौन बनता है anthracite और sequence इसका अगर हम कहें तो sequence सेम ऐसी दिया हुआ है सबसे पहले पीट होता है पीट से लिगनाइट बनता है लिगनाइट से bitumen और bitumen से anthracite तो correct answer यहां पे कौन सा हो गया option A जो क्या है anthracite next question है soap जो है soap को हम कैसे बनाते है caustic soda जो है उसको हमने उबाला है उसको किसके साथ उबाला है यह आपको बताने तो सबसे पहले तो सवाल है कि भाईया यह caustic soda क्या है कि अगर आपको पता होगा तब तो आप question को solve कर दोगे और नहीं पता होगा तो आप question solve शायद नहीं कर पाएंगे, तो caustic soda के उपर हम चलते हैं, तो caustic soda जो N-A-O-H है हमारा, उसे हम कहते हैं caustic soda, अब आपको याद रेना चाहिए अगे से caustic soda क्या है, अब यहाँ साबून के बनने की प्रक्रिया की बात हो रही है, कि तो साबून के बनने की जो reaction होती है उसे हम कहते है saponification, saponification क्या है वो अभी क्रिया जिसके द्वारा साबून को बनाया जाता, अब कैसे बनाया जाता है, एक simple सी reaction है, हमने कुछ fats लिए है, fats की हम reaction करवाएंगे या तो NaOH, caustic soda के साथ या फिर आपकी OH के साथ भी करा सकते हैं, इस से एक तो आपके पास क्या होगा, एक साबून का बना होगा, साबून आपको मिलेगा और उसके साथ में आपको glycerol मिलता है, तो यह जो chemical reaction है, यह आपकी saponification है, क्योंकि सवाल में आपको NaOH है, वो बता दि fat, चलते हैं अगले question की तरफ, नीचे आपको कुछ, आपको example दिये हैं, इनमें से आपको बताना है कि इनमें से शुद्ध पदार्थ कौन से, हम एक से एक option देख लेते हैं, iron, iron के बारे पे हमने कई तरह के iron पढ़े थे, raw iron पढ़ा था, हमने cast iron पढ़ा था, लेकिन सब में हमने क्या पढ़ा था कि इनके अंदर जो carbon है, carbon impurity की form में present होता है, अप्षिष्ट के form में present होता है, और कोई भी लोहा ऐसा नहीं था, जो 100% शुद्ध हो, तो लोहा तो इसका example नहीं होगा, air की अगर हम बात करें, air तो वैसे ही बहुत सारी gases का मिश्रण है, mixture है, कई तरह क gases का आप सब जानते हैं, oxygen है, carbon dioxide है, nitrogen की oxides है, sulfur की बहुत तरगें, तो ये भी क्या है, शुद्ध नहीं है, ब्रास अगर हम बात करें तो ब्रास एक alloy है, इसी के साथ discuss कर लेते हैं कि ब्रास किस का alloy होता है, तो आपको याद रखना है, copper और zinc के alloy को, इनकी मिश्रद हातों को, हम क्या कहते हैं, ब्रास या पीतल, last में हमारा बचता है carbon dioxide, carbon dioxide gas अगर है, तो उसमें CO2, CO2, CO2 ही मिलेगी, तो ये एक शुद्ध पदार्द का example है, तो correct answer कौन से हो गया, option A, अगले प्रिशने की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पे आपको कुछ सवाल ये है, कि जो nuclear reactors हैं हमारे प्रमानु भठिया हैं, उनके अंदर moderator, मंदक की रूप में किसे यूज़ किया जाता है, तो आपको questions पढ़की सर्च में आ गया होगा कि moderator या मंदक का काम क्या होगा, तो nuclear reactors में जो हमारे neutrons होते हैं, उनका बहुत important rule होता है, जो fusion reaction है, सब में हमें neutrons दिखते हैं, तो neutrons जो speed है, उसको कम करना बहुत जरूरी होता है, वरना तो वहाँ पे कुछ विसपोर्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अन्होनी हो सकती है, उसके लिए हम मंदकों का इस्तेमाल करते हैं, और मंदकों में आप देखेंगे कि काफे सारे options आपको यहाँ पे दिए हुए, graphite जो है उसको हम यूज करते हैं मंदक की तरह, तो आपको याद क्या रखना है, option B, जो कि क्या है, graphite चलते हैं अब हम अगले सवाल की तरफ, अगला सवाल है आपका question number 114, एक सेकेंड, अगला question है, अगला question है हमारा कि जो हमारे fossil organism है, या फिर जो हमारे जीवाश में वाले जीव है अगर हमें ये जानना है कि वो कौन सी कितनी एज है उनकी, या फिर कितने सालों पहले वो धर्ती पे थे, तो ये सब जानने के लिए हम कौन से method का, कौन सी तक्नीक का इस्तेमाल करते हैं, तो अगर हम बात करें, रेडियो कार्बन डेटिंग की हम पहले भी बात कर चुके है कि यहां पे जो रेडियो एक्टिव कार्बन है हमारे पास, रेडियो एक्टिव कार्बन की सहायता से, अगर कोई भी फॉसिल है हमारे पास, कोई भी और हमारे पास, किसी भी चीज़ के अगर हमें एज जाननी है, तो रेडियो एक्टिव कार्बन की मदद से, रेडियो एक जो है वो है the process by which milk is converted into curd जो हमारा दूद है दूद से जब दही का बनना होता है कर्ड का बनना होता है तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं इस प्रक्रिया को कहते हैं fermentation और जो एक और सवाल हमने पीछे discuss किया था वो आपको शायद आगया होगा कर्ड में कौन सा acid होता है लैक्टिक एसिड और मिल्क को कर्ड में convert करने वाले किसी भी तरह को कोई bacteria या फ़र कोई भी ऐसा जो disease कर सके उसे ना छोड़ें तो यहां पर उसको ठीक उसको हम संभालने के लिए उसे 100 degree Celsius से कम temperature पर जो है हम उसे क्या करते हैं उसको काफी देर तक रखते हैं ताकि उसमें किसी भी तरह की कोई disease causing organism ना बचे इसी तरह जो वर्नलाइजेशन है बसंती करन है इसमें क्या होता है जो हमारी seeds है जो बीज है उनको हम ठंडे temperature पर रखते हैं यानि कि कम temperature पर उनको काफी दिनों तक रखा जाता है तो यह हमारे सवाल के बाकी options भी हमने देख ली है जल्दी से चलते हैं अगले question की तरफ बात हो रही है ब्रॉंज की यह कांसे जो है वो किन-किन elements का मिश्रत हातु है तो थोड़ी देर पहले ही हम ब्रास को discuss कर रहे थे अब हमारे पास आया है bronze दोनों के words में थोड़ा सा ही difference है तो आप भूले नहीं और दोनों के अंदर जो copper है वो common है तो अब बात आती है कि difference क्या है अगर आपको ना याद रहे परिक्षा में अगर कभी आप भूल भी जाएं तो याद रखें कि bronze में Z है लेकिन zinc जो है वो इसके साथ नहीं है वो ह 10 तो correct answer जैसा आप देख सकते हैं कौन सा होगा यहां option C अगले प्रशन की तरफ चलते है नाचरल सोर्च जो है वो हाइड्रोकार्बन का कौन कौन है तो नाचरल सोर्च जो हाइड्रोकार्बन के तीन important natural sources होते है एक तो जो natural हमारी gas होती है वो होता है जो coal है हमारा कोईला भ एक हाइड्रोकार्बन के सबसे important natural sources होते हैं यह तीन अब अगर आप options में देखेंगे तो आपको दिखेगा कि इन तीनों में से कोई option है ही नहीं तो जैसा मैं आपको पहले बता रही थी कि आपको other names याद होने चाहिए तो petroleum का ही दूसरा नाम होता है crude oil कच्छा तेल तो सही यह answer यहां कौन सा होगा आप तो सबको याद आ गया होगा कौन सा होगा option A अगले question की तरफ जल्दी से बढ़ते हैं हम radioactive disintegration जो है यानि कि uranium का radioactive जो प्रतक करण है यानि उसका जो टूटना है तो उसमें uranium टूट रहे टूट रहे टूट रहे लेकिन पूछा है कि last में कहां ज atomic number 206 यह last हमारा product होता है जहां जाकर के जो reaction है वो रुख जाती है और यहां पर disintegration जो बात हो रही है प्रतक करण इसमें बीच में कौन कौन से substance release होगा अगर आपको पूछा जाए तो कभी alpha particle कभी beta particle और कभी gamma radiations जो है यह निकलती रहती है तो correct answer कौन सा मिला आपको option D अगल प्रशन है हमारा which of the following is used in making smoke bombs smoke bombs को बनाने में क्या काम में लिया जाता है तो अभी तो बहुत तरह के colored smoke bombs भी आ रहे हैं जैसे आपने देखी होंगे वो कुछ छोटी से device होती है उससे colorful जो है वो धूँआ smoke type निकलता रहता है उसी को हम कह रहे है smoke bombs लेकिन smoke bombs में कौन सी चीज करेंगे usually वो यूज करेंगे जो जलती कम हो और जिनसे धुआ ज्यादा निकलता हो तो इनके लिए जो पहले के हमारे smoke bombs से उसमें हम carbon का इस्तेमाल किया करते हैं तो correct answer कौन सा होगा यहाँ पर option D अभी जो colored वाले उनमें तो काफी अलग-अलग चीज़े यूज करी जाती है पर जहाँ question को focus कर रहा है वो हम options से पता कर सकते हैं कि यहाँ पे पहले वाले smoke bombs की बात हो रही है next हमारे पास है कि German silver जो है वो किस-किस का alloy है तो again एक named आपके पास एक alloy आ गया है अब आपको बताना है तो German silver जो है वो होता है हमारे पास zinc, copper और nickel इन तीनों से बनी हुई मिश्रथा तो options आप match कर सकते हैं वो option सही answer होगा क्या option C सही है हाँ एकदम सही answer है इसका option C आगे है वह 121 question पर यह metal is exposed to the atmosphere for some time में एक metal है उसको हमने कुछ देर के लिए वातावरण में खुला छोड़ दिया है अब यह कह रहे है हम कि जो metal है इसका एक carbonate जो है वो इस metal के ऊपर आकर चिपक गया है और वो जो carbonate है वो green color का है यानि इस पर coating होगा यह तो इसी metal का carbonate बना होगा तो metal का पूछा है तो यहां आपको पता होना चाहिए कि कौन सा ऐसा metal है जिसका जो carbonate है वो green color का होता है तो कुछ important ही होगा इसी दिए आपको पूछा गया है तो जो copper metal है copper metal का जो carbonate है वो green color का होता है तो यहां पे correct answer कौन सा होगा copper जिसका carbonate कैसा है green color का बढ़ते हैं अग rechargeable और non rechargeable batteries आपने पढ़ी होंगी, rechargeable batteries वो जो mobile phone की battery की तरह हैं, उनको हम बार बार चार्ज कर सकते हैं, फिर यूज में ले सकते हैं और फिर से charge कर सकते हैं, इन rechargeable batteries को हम torches में भी यूज करते हैं, electric shavers यानि जितनी भी चीज़ों को आप चार्ज करके फिर इस्तेमाल करते हैं, उन सब में हम रिचार्जबल बैटरीज यूज कर रहे हैं, अब सवाल ये है कि इनके अंदर जो एलेक्टरोड्स हैं, वो किस-किस चीज की बने हुए होती हैं, तो अगर आप एक आइडियल रिचार इनमें से कौन है, जो कि एक सूपर कूल लिक्विड, अतीशीतित द्रव का एक्जाम्पल है, तो सूपर कूल लिक्विड जब भी आप ग्लास को पढ़ते हैं, हमेशा सबसे पहली लाइन यही आती, वैसे आप ग्लास को जब देखोगी, तो आपको ऐसा लगेगा, कि वो सॉलिड की देखने पर जितनी भी हम सॉलिड और लिक्विड की प्रॉपर्टीज को पढ़ते हैं, उन सब को फॉल्व करता है, पर आपको यह याद रखना है, कि जो हमारा ग्लास है, वो एक सॉलिड नहीं है, वो एक लिक्विड है, और लिक्विड भी कैसा सूपर कूल, यानि कि उसकी बहुत जादा cooling करी गई है जिसके बाद वो liquid बना है अती शीतित द्रव्य है वो एक तो correct answer कौन होगा इसमें option C बाकी option अगर आप देखो तो mercury तो room temperature पर ही liquid रहता है teflon जो है यह एक polymer है इसके बारे में हम super cool जैसा तो कुछ नहीं पढ़ते हैं और ice cream जो है वो सर्फ cool होती है super cool जैसा कोई option उसमें नहीं है अगला प्रशन है कि जो metals होते हैं हमारे जो धातूइं है वो good conductors होती है अच्छी की चालक होती है क्यों होती है तो जब भी अभी conduction की बात आती है या फिर electricity flow की बात आती है electricity की प्रवाह की बात आती है तो सबसे important वहाँ पे जो होता है वो होते है electrons और electrons अब आप कहोगे कि सब metals के पास ही है electrons तो कुछ ही जो है वो जादा अच्छी conductor होती है कुछ कम होती है ऐसा क्यों कि जरूरी है वहाँ पे free electrons का होना सबसे बाहर वाली जो shell है उसमें अगर free electrons present है तो वो एक अच्छा conductor होगा औ आप options देख सकते हैं तो correct answer कौन सा हो जाएगा इसका option C क्योंकि इन में free electrons present है अगला question है आपको पहला metal बनाना है जो मनुष्य द्वारा इस्तेमाल किया गया था तो सब मनुष्य द्वारा इस्तेमाल किया जाने बाला सबसे पहला जो metal सा वो कौन सा था copper question 126 है कि which of the falling is used to remove rust stains जो अगर जंग के धबे अगर आपके कपड़ों पे लग जाते हैं तो आप उसे किसकी मदद से हटाएंगे तो आपको अगर अगली बार कभी ऐसा होगी घर पे डांट पढ़ रही हो कपड़ों पे जंग लग गया हो तो आप अपनी घर पे अपनी माताओं को भी बता सकत हैं कि रस्ट को हटाने के लिए माताजी आप अग्जैलिक अशिड का इस्तेमाल करिए उसके अलावा अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी और हो तो आग्जैलिक असड एक ऐसा एसा है जो लौणरी के अंदर बहुत जादा इस्तेमाल किया जाता है अब सवाल यह है कि acid आखिर ऐसा क्या करेगा कि जंग जो हो हट जाएगा तो oxalic acid जो है जो insoluble है जो अगुलनशील हमारा rust था उसको ये soluble बना देगा गुलनशील बना देगा और ऐसा होने से क्या होगा जो rust है वो हमारा पानी में मिल जाएगा और जो कपड़े की सतर है उससे हट जाएगा तो माता का काम आसान तो correct answer कौन सा हुआ यहां पर option C अगला जो सवाल है वो है which of the following is chiefly present in LPG जो हमारा LPG है liquefied petroleum gas वो हम सब जानते हैं कि hydrocarbons का एक mixture होता है अब अगर आपको usually हमने पिछली बार यह पढ़ा था कि इसमें propane और butane दोनों present होता है अभी भी हम यही कहेंगे कि इसमें propane और butane दोनों present है लेकिन अगर आपको यह अलग-अलग options में दिये हूँ और आपको एक ही options सही बताना हो तो आप वो बताएंगे जिसका percentage जो है एक alkane है अगला है हमारे पास कि नीचे आपको कुछ options दिये हुए हैं उनमें से कौन सा ऐसा non-metal है पहला non-metal होना चाहिए और दूसरा वो liquid होना चाहिए room temperature के ऊपर यानि कि अगर आपको उसको आपके सामने रख दिया जाए तो वो आपको solid state में ना मिलकर कैसा मिलेगा liquid तो यह question कभी कभी confusing हो जाता है क्योंकि सबको लगता है कि bromine जो है वो भी एक liquid है और mercury भी तो liquid है परशुक्र है अपने options में mercury नहीं है तो अगर आपको mercury दे भी दिया जाए तो mercury जो है mercury क्या है इन में से metal कौन है और non-metal कौन है यह आपको पहचानना होगा तो bromine जो है वो हमारा non-metal है और mercury जो है वो हमारा metal है और दोनों ही कैसे है liquid तो correct answer कौन सा हुआ यहाँ option c अगला है which of the following compounds is commonly used as an antiseptic यहाँ कुछ examples दिये हैं आपको इनको जो mouth washers है हमारे और जो toothpaste है उनके अंदर रोगानु रूधक रोगानु रूधक रूधक में किसे यूज किया जाता है तो सबसे common example होता है ने सेल आपने बहुत सारे ads देखे होंगे टूथपेस्ट के कोलगेट के जिनमें एक सवाल हमेशा किया जाता है कि क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है तो ऐसा क्यों पूछ रहे है वो पागल दोड़ी है जो बार बर ऐसा पूछ रहे है क्योंकि बहां कुछ काम होगा NACL सब जानते है हमारा table sort होता है तो इसकी एक प्रॉपर्टी होती है जो आज से आप याद रखेंगे रूगानु रूधक होता है तो करेक्ट आंसर यहां कौन सा हुआ option D next year question है हमारा वो है which one of the following is used to restore the color of old oil painting काफी तरह की paintings है मान लो आपके घर में कोई oil painting पड़ी है उसका color जो है वो दिन पर दिन काला पड़ता जा रहा है लेकिन आप चाहते हैं कि वो जैसे पूबसूरत पहले थी वैस्ती वापस हो जाए तो आप कौन से chemical का use करेंगे तो chemistry है वो आपके day to day life में use होने वाले सारे सवालों को cover करती है तो मैं आपको बताना चाहूंगे कि जो hydrogen peroxide है H2O2 है हम उसका इस्तेमाल करेंगे अब आप मुझे पता है यही सवाल करेंगे कि hydrogen peroxide को हम क्यों इस्तेमाल करेंगे तो यहाप एक चीज है जो आपको याद रखनी ह है कि अगर कोई painting है वो lead oxide की बनी हुई है तो hydrogen peroxide है वो सबसे ज़्यादा useful होगा क्यों होगा मैं आपका जवाब देने ही वाली हो हमारे atmosphere में hydrogen sulfide नाम की gas present है जो हमारे paintings के अंदर जो lead oxide present है उसको यह convert कर देगा किस में sulfide में lead के sulfide में और sulfide जहां कहीं भी आपको दिखे उस हमारी painting में जो lead oxide था जो खुबसूरत रंग था वो काला पढ़ रहा है वो tarnish हो रहा है तो हमने क्या किया हमने H2O2 का इस्तेमाल किया जो इसे वापस convert कर देगा lead के oxide में और हमारी जो painting है वो वापस रंग बिरंगी और खुबसूरत दिखेगी तो correct answer कौन सा हो गया यहां option B अब आप शायद भूलेंगे नहीं कि हमने H2O2 को क्यों use किया अगला प्रशन है milk जो है वो एक natural किसका example है आपको दिया हुआ है कि क्या हो एक solution है emulsion है mixture है suspension है तो मैं आपको बता दू milk जो है वो एक emulsion का example है अब आप पूछेंगे emulsion क्या होता है दो अगुलनशील liquids है अग मिल्क में कौन से दो ना घुलने वाले substances हैं तो उसके अंदर मिल्क में fat भी present होता है और बाके liquid अगर आपको उसको milk कहना चाहे तो milk ठीक है water कहना चाहे तो water ठीक है यह दो liquids का emulsion है sorry तो correct answer कौन सा होगा option B question number 132 है table salt NaCl के बारे में कि NaCl जो है वो बारिश के मौसम में गीला क्यों हो जाता या वो नमी क्यों पकड़ लेता है तो NaCl में कौन कौन होते है पहले हम देख लेते Na plus होता है और Cl minus होता है जिसे हम कैसे लिखते है NaCl की form में तो इन दोनों नहीं कुछ किया होगा जिसके है और वो अशुधियां किसकी होती है Magnesium Cluride की क्योंकि ऐसा होता है कि इन दोनों की properties जो है वो एक जैसी होती है तो कई बार इनको अलग-अलग करना मुश्किल होता है तो इसी तरह यह थोड़ी बहुत अशुधियों के form में हमारे नमक में भी present होती है तो यह जो MgCl है य जने कि जो भी जल या जो भी नमE इसका आसपस दिखाई देती है उसको सब को यह Евsarm कर लेता है और पानी को अगर यह अगर यह एप्जौब कर रहा है तो कैसा दिखेगा नम दिखेगा आपको इसलिए हमारा जो नमक है वह नम पढ़ जाता है नमी आ जाती है उसमें सרद is used as a lubricant in heavy machines. जो हमारी भारी भरकम machines हैं, उनकी अंदर lubricant, स्नेहक की रूप में किसे इस्तमाल किया जाता है? इस्तमाल यहां पर किया जाता है graphite को, क्यों यूज किया जाता है graphite को? ग्रिफाइट बहुत ही soft है, उसके अलावा जो इसकी layered structure जिसकी बात हम काफी बार कर चुके हैं, जो layered structure है, इनके बीच में हमारे पास जो weak wonder wall force होते हैं, weak wonder wall force की वज़े से ये एक दूसरे के ओपर slip होती रहती हैं, तो यानि कि ये वहाँ पर friction जादा नहीं होने देंगी, उसक ये correct answer हमारा कौन सा हो ग्रिफाइट, हमने reason-based का explain कर दिया है, अगला प्रिशन है तो anode in a dry cell, अगर आप एक dry cell की बात करो, शूशक cell की तो जो anode होता है, उसमें anode और cathode अलग-अलग हैं, और usually जो एक अगर आप एक बोलेंगे, reference के form में अगर एक dry cell लेते हैं, तो anode उसम का cathode बना हुआ होता है, carbon का, और जो electrolyte used होता है, वहाँ पे वो usually होता है, aluminum chloride का, ठीक है, अब यहाँ पे आप पूछोगे कि इसकी structure कैसी होती है, तो usually एक box shaped का होता है, जिसमें center में हमारे पास एक carbon की rod होती है, जो किस तरह से add करे, cathode की, तो सीधा आप याद रखे, C for carbon and C for cathode, question के लिए हमारा correct answer कौन सा हो जाएगा, option C, जो कि क्या है, zinc, अगला question है, which of the following is used to iodized common salt, जो हमारा common salt है, साधारल नमक जो है, उसका अगर आपको iodination करना है, उसमें iodine अगर आपको add करना है, तो आप किसे use करेंगे, तो उसमें iodine add करने के लिए, हम use करेंगे potassium iodate को, potassium iodate का chemical formula क्या है, KIO3, potassium iodide को नहीं, potassium iodate, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, milk जो है, एक colloidal system है, किस का, colloidal system में भी कौन सा colloidal system है, milk, एक immersion का example है, और milk के अंदर, जो fat है, वो dispersed होता है, water के अंदर, क्योंकि fat की मातरा कम होती है, और water, जो वो प्रचूर मातरा में होता है, fat concentration कम है, तो correct answer कौन सा होगा, option B, fat जो है, वो water में dispersed है, question number, अगला question जो है, enzyme हमें बताना है, जो glucose को ethyl alcohol में convert कर देता है, तो ये enzyme जो है, ये जो हमारी yeast थी, उससे लिया गया था, सबसे पहले discovered enzyme भी यही था, और ये enzyme कौन सा है, हमारा zymase, और zymase के अंदर ये glucose को ethyl alcohol में convert कर देता है, fermentation reaction का भी example है, alcohol formation के लिए reaction काफी use की जाती है, तो correct answer है, यहाँ पे zymase, अगर आप पूछे मुझे से invertase किसका example है, तो invertase वो example है, जो sucrose पे act करता है, और उसको glucose और fructose में तोड़ देता है, maltase जो है, वो हमारा maltose, जो हमारे पास carbohydrate है, उसको तोड़ने का काम कर इसी तरह है, diastase, तो correct answer जो question का है, हमारा वो कौन है, option C, zymase, बात करें, अगर हम silk fiber की, तो एक silk fiber, एक रेशम का धागा है, रेशम का धागा क्या है, carbohydrate होता है, fat, protein या cellulose, तो हमेशा याद रखे, एक protein का example होता है, silk fiber, which of the following is not a precious or semi-precious stone, कीमती या अर्धी कीमती पत्थर नीचे जो दिये वे, उनमें से कौन नहीं है, तो इनके examples तो आपको याद करने पड़ेंगी, उसमें explanation का कुछ भी नहीं है, तो जो pearl है, हमारा जो मूती है, उसे हम precious, कीमती या अर्ध कीमती, जो हमारे पत्थर है, उनमें हम उसको include नहीं करते हैं, और शेफायर, नीलम, र electrons in the same orbital they have, पहले भी हमने बात करी थी, एक बार कि जो poly का principle था, उसके बात करते वग, मान लीजे आपको P orbital के अंदर 4 electrons को भरना है, तो हमने क्या कहा था, सबसे पहले हम सब में एक-एक electron को रखेंगी, और उसके बार में हम उसकी pairing शुरू करेंगी, अब सबाल यह आता है, कि जैसे यह P orbital है, P के बार में आपको पता होगा कि P के तीन टाइप होते हैं, PX, PY, PZ, कोई भी हो सकता है, PX और कोई भी PZ हो सकता है, मान लीजे कि PX में दो electron present है, तो इन दोनों electron के अंदर एक ही orbital वालों के spin की अगर हम बात करें, तो क्या उनका spin same होगा, opposite होगा या आप डाइग्राम पर भी ध्यान देंगे, तो इनको इस तरह से इनका जो सर के ऊपर जो arrow है, उनको हम इने opposite represent कर रहे है, अगर एक का spin plus half है, तो दूसरे का spin क्या होगा, minus half, तो correct answer क्या हुआ, option B जो की है, opposite spin, question number 141 है, galvanization के बारे में, galvanization जो है, हम पहले भी, मैं समझा चू जो है, iron के ऊपर हमें coating करनी, iron को protect करना है, तो मैंने paint कर दिया, इसको zinc से, अब zinc जो है, वो iron को zinc लगने से बचाएगा, और इस process को हम कहेंगे galvanization, तो आपको याद रखना है, कि zinc के ऊपर हम iron लगा रहे हैं, या iron के ऊपर zinc लगा रहे हैं, तो हमें iron बचाना है, तो iron की surface को cover करेंगे न, तो correct answer क्या होगा, deposition of zinc on iron, iron के लोहे के सितह पर zinc को लगाना, अगला सवाल है, which among the following metals provide amphoteric oxide, amphoteric oxide जो है, उससे आप क्या समझते हैं, यानि कि acidic या basic जो है, अब एक होते हैं, जो acidic oxide है, एक होते हैं, जो basic है, अब कुछ oxide जैसे होते हैं, जो में दोनों की properties होती ह हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, amphoteric, अभय धर्मी, अभय जहां भी आता है, amphi जहां कहीं भी आता है, मार जो बात हो रही है, वो दोनों properties होती हैं, तो जो aluminium है, aluminium के oxides amphoteric होते हैं, अब अगर आपको मैं एक दूस एक्जैंपल और बताना शाह हूँ, अगर आप याद रखना यानि कि जतने भी हमारे पास oil present है, वो कौन सा ऐसा organic compound है, जिससे उनकी discovery हुई है, तो वो सब कौन है, hydrocarbon, जानि कि directly या indirectly वो hydrocarbon से ही बनी हुए होते हैं, अगला सवाल है हमारा कि atomic number जो carbon का है, वो कहा गया है कि 6 है, और उसका mass number जो है, वो 12 है, हमें बताना है कि उसके अंदर कितने proton है उसके nucleus के अंदर, तो जितना atomic number होता है, कोई भी हम element अगर है, उसे हम represent करते हैं, उसके atomic number से और उपर आता है, उसका mass number, तो atomic number जितना होता है, उतने ही उसके अंदर protons होते हैं, तो जैसा यहां अगर 6 दिया गया है, तो यहां पे protons की संख्या कितनी होगी, 6, तो correct answer यहां पे क्या हुआ, option A, अगला सवाल है, कि atom bomb की discovery किसने करी थी, सीधा याद रखने का सवाल है, J, Robert, Offenheimer, जो थे, उन्होंने सबसे पहले atom bomb के खोज करे थी, और correct answer कौन सा है, option B, अगला सवाल है, the major harmful gases emitted by automobile vehicle which cause air pollution, यानि हमारे जितने भी वाहन है, वो ऐसे कौन सी harmful, कौन सी खानी कारट, gas जो है, उसको हमारे, जो environment है, उसमें नकालते हैं, जो हमारे लिए, बहुत ही, नुकसान दायक हो सकती है, तो एक बार पहले हमने बात करी थी, एक metal की, जो उसमें present ह होता है, तो metal अगर आपको पूछा जाए, तो वो कौन था, lead और अगर पूछा जाए कि कौन सी gas है, जिसका emission हो रहा है, तो वो कौन सा होगा, carbon dioxide, यानि की option C, जो कि एक important greenhouse gas भी है, अगला सवाल है, कि जो lead storage batteries होते हैं, sorry, acid है, lead storage batteries के अंदर जो acid का इस्तमाल किया जाता है, व अगर यहां पर जो acid use किया जाता है, वो है हमारा sulfuric acid, तो correct answer कौन सा होगा, option D, बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ, अगला सवाल है, कि कौन सी gas है, वो bread की swelling के लिए responsible है, अब आपने bread को देखा होगा, तो आपने देखा होगा, उसमें छोटे छोटे आपको pores दिखाई दे हैं, अब आपको यह सवाल भी उठता हुगा, कि ऐसे pores क्यों होते हैं, कि तो bread का जो formation है, bread को जब हम बनाते हैं, वहाँ पर भी actually fermentation reaction हो रही होती है, और fermentation reaction में जो निकलने वाली gas है, वो है CO2, जब इसके आटे को गूंथा जाता है, और फिर जब bread बनाई जाती है, और fermentation reaction हो है, उस टाइम पर CO2 gas जो है, वो यहाँ से निकलना चाहेगी, और CO2 gas जब बाहर निकलती है, तो पीछे जो हमारे pores रह जाते हैं, वो ही हमें bread की अंदर गढ़्धियों की तरह दिखते हैं, तो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर carbon dioxide gas को निकलना था, अगला सवाल, What is the most commonly used substance in fluorescent tubes, fluorescent tubes जो हैं, प्रती दीखती shield tubes जो हैं, उनकी अंदर कौन सा ऐसा पदार्थ है, जो use करना एकदम सही रहेगा, तो अगर मैं आपको बताओं कि mercury के जो vapors हैं, वो तो यहाँ पे होते ही होते हैं, Mercury के vapors के साथ हमें additional जो हैं, हमारी noble gases आप कहिए, या फिर inert gases जो हैं, उनमें से कोई एक gas होगी, तो आप सबसे पहले तो आपको match करना है, mercury vapor किसमें है, आपके किसमत बढ़िया है, यहां सिर्फ एक ही option में mercury vapor है, तो आगे, तो correct answer जो है, question number 149 का वो कौन सा है, option C, जिसमें आरगन हमारे पास एक noble gas है, आरगन के इलावा यहां पे xenon भी हो सकती थी, कोई और gas भी हो सकती थी, बट important क्या है, mercury vapor, चलते हैं, आज की last question की तरफ, जो hamburger effect है, उसका दूसरा नाम यहां पूछा गया है, तो अगर आपने कभी circulatory system पढ़ा होगा, RBCs के बारे में पढ़ा होगा, तो वहां पे electrolyte balance करने के लिए bicarbonate ion का और chloride का जो movement होता है, उसका नाम है chloride shift, या फिर hamburger effect, तो correct answer यहां पे कौन सा होगा, option C, तो यह होगए हमारे constituent of chlorophyll is, यानि कि chlorophyll में कौन सी धातू है, जो उसके साथ में उसका जो बाकी content है, उसके साथ पाई जाती है, तो इसका सही जवाब होगा, magnesium, यहां पे जैसे आप options देख सकते हैं, तो आप manganese और magnesium में confused ना होँ, iron B, Fe, plus 2 form में होता है, लेकिन हमारा जो सवाल है, उसको देखते हुए जो correct answer होगा, वो कौन सा होगा, option D, magnesium, अगला question देखते हैं, carbon random के बारे में पूछा है, कि carbon random जो compound है, उसका chemical formula अगर आपको पता है, तो आप equations सही कर देंगे, लेकिन अगर guess करेंगे कि carbon या calcium का कोई compound होगा, तो यह गलत होगा, carbon random जो है, वो silicon और carbon का एक compound होता है, जिसका chemical formula है, SIC, यानि की silicon carbide, carbide form है, carbon form में नहीं, यहाँ पर oxidation state जो है, वो अलग होगी, और यह हम क्यों discuss कर रहे हैं, इसलिए है, क्योंकि यह एक semi conductor device के form में use किया जाता है, लेकिन हमारा जो सवाल था, उसके chemical formula तक ही था, तो सही answer इसका कौन सा हो जाएगा, option C, SIC, following acids is used for etching glass, अब आप पूछेंगे कि यह etching glass क्या होता है, यानि की नकाशीदार glass, जो glass है हमारा, अगर glass के उपर आपको अलग-अलग तरह की नकाशी करनी है, कोई design बनानी है, कोई कला का रूप उसे देना है, art अगर है, तो उसके लिए हम etching करते हैं, और उसके लिए हमें जरूरत होती है acids की, तो हम आप पूछेंगे कि कौन सा acid यूज़ किया जाता है, तो सबसे जादा यूज़ किया जाने वाला acid है, हमारा option number C, यानि की HF, तो यह answer हो गया इस question का, आगे बढ़ते हैं, आपको पूछा गया है corrosion के example, संक्षारण के example पूछे हुए हैं, तो rustic of iron जो हम सभी पढ़ते हैं, जंग लगना लोहे के उपर, rustic सब जानते हैं, जो कि corrosion का ही एक example है, उसी तरह से आपको दो important examples और भी दिये हुए हैं, पहला है चान्दी के उपर, जो चान्दी का कालापन है, काफी दिनों तक चान्दी, अगर atmosphere में छोड़ दी जाते हैं, अगर आप उस पर कुछ भी नही जो है, वो black color का होता है, इसी तरह copper जो है, copper का green color की हो जाता है, क्योंकि copper के corrosion के बाद में यहाँ पर carbonate, copper के carbonate और hydroxide का formation होता है, जिस वज़ा से copper के उपर जो coating है, वो green color की हो जाती है, तो तीनों ही example क्योंकि corrosion के हैं, तो यहाँ पर correct answer कौन सा होगा, आपका option D, जो की है, all of the above, अगला question है, कि जो सूरज है, जो सूरज है, उसका जो nuclear fuel है, उसका परमाणू इंधन कौन है, helium है या hydrogen है, यूरेनियम तो देखो नहीं है, क्योंकि जब हम sun की reactions पढ़ते हैं, या फिर nuclear reactions जब हम पढ़ते हैं, तो उसमें जिक्र हमारा hydrogen और helium का आता है, तो sun की जो energy है, nuclear fuel वो hydrogen है, जो की regularly helium में convert होती रहती है, और कौन सी nuclear reaction होती है, यहाँ पर nuclear reaction जो होती है, fusion reaction, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option B, hydrogen, अगला सवाल है, C11 L-methyl methionine जो है, वो किसमें यूज किया जाता है, तो अगर हम पूशें आप से, कि ये जो है, हमारे कुछ medical equipment है, जिसके अंदर य compound है, इसको यूज किया जाता है, brain tumors के लिए और जो parathyroid gland है, हमारी जो thyroid gland के पास में present होती है, उसकी imaging के लिए, तो आपको याद रखना है, इस compound का use है, tumors, tumors भी कौन से, जो brain के अंदर present है, वो और parathyroid gland ग्रंथी है, उसकी imaging के लिए, अगला है कि genetic material, जो है, genetic material याने की DNA या फ present है, उसकी जो discovery थी, वो किस ने करी थी, तो Griffith जो थे, Frederick Griffith, उन्होंने genetic material की discovery करी थी, और उन्होंने चूहे के ऊपर कुछ experiments करे थी, तो correct answer है, वो कौन सा होगा, option D, अगला सवाल है, radioactive dating के बारे में, जिसका नाम हम पहले भी काफे बार बात कर चुके, radio carbon dating भी इसको हम कहते ह है, तो हम किस चीज के लिए यूज करते हैं, टेकनीक हम यूज करते हैं, जो हमारी चटाने हैं, जो rocks हैं, उनकी आयू निकालने के लिए, तो correct answer कौन सा होगा, option A, composition के लिए से नहीं यूज किया जाता है, तो radio carbon dating में, हम carbon जो है, उसका radioactive compound है, radioactive जो है, carbon उसको use करते हैं, उसक maximum percentage in human body, human body के अंदर maximum percentage में इनमें से कौन सा element पाया जाता है, तो oxygen जो है, वो 65% मनाता है, human body का, तो correct answer यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, option D, अगला सवाल है, which among the following stage is suitable indicator when solution of sodium carbonate is mixed with sulfuric acid, यहाँ पे indicator की बात हो रही है, सूचक की बात हो रही है, और यहाँ पे जो आपको reaction दी है, वो है sodium carbonate के बीच में और sulfuric acid के बीच में, हम जानते हैं, कि sodium carbonate जो है, वो एक weak base है, और H2SO4 sulfuric acid जो है, वो एक strong acid है, एक strong अमल है, तो अ अगर आप इनकी reaction देखेंगे, तो यहाँ पे काफे बार पूछा भी जाता है, कि इस reaction के अंदर कौन सी gas जो है, वो evolve होती है, तो यह जो chemical reaction है, उसके byproducts होंगे, एक तो sodium sulfate का formation होगा, Na2SO4, उसके साथ में जो gas यहाँ जो निकलती है, वो है carbon dioxide, जो के bubbles appear होंगे, और उसके अलावा जो बनता है, वो है water, अब लेकिन सवाल हमारा chemical reaction का नहीं है, सवाल है indicator का, suture का, तो आपको reaction पता होगी, और आपको पता होगा कि उसमें किस-किस का use किया हुआ है, तो हम बता सकते हैं, तो जब भी कोई reaction weak base और strong acid के बीच में होती है, और आपको पता लगाना, या फिर वहाँ पे अगर आपको indicator यूज करना है, तो हम उसमें यूज करते हैं, methyl orange को, और अगर इसी sequence को आप उल्टा कर दें, यानि कि अगर आप एक weak acid को use करेंगे, और strong base को use करेंगे, तो हम उसमें use करेंगे phenophyllin, क्योंकि हमारे question में weak base और strong acid है, तो हमारा correct option कौन सा होगा, option D जो की है, methyl orange, अगला question है, isobars के बारे में कि isobars कौन सी रेखाएं होती हैं, और वो कौन कौन सी ऐसे स्थानों को जोड़ती हैं, जिनके अंदर कुछ समानता हो, तो समान pressure वाले अगर दो points हैं, तो graph में उनको जोडने वाली जो line हैं, हम उने कहते हैं, isobars, तो समानता वह हैं, अगर आपको atomic number और mass number अगर देखता है, तो वो elements जिनका mass number सबका same होता है, वो सारी elements आते हैं, isobars के category के अंदर, हम बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ, अगला सवाल जो है, which one of the following elements is a metalloid, तो सबसे पहले हम जानते हैं, कि metalloid क्या होता है, धातु पक्षी क्या होता है, metalloids वो होते हैं, जिनके जो भी properties हैं, वो metals और non metals के बीच की होती हैं, यानि इनकी properties ना तो पूरी तरह metal से मिलती हैं, ना पूरी तरह non metals से मिलती हैं, अब metalloids के कुछ जादा examples नहीं है periodic table में, तो वो आपको पता होने जाए कुछ important examples के हम बात कर लेते हैं, boron, silicon है, germanium जो है arsenic जो है, ये सारे कुछ common metalloids हैं जो आपको पूछे जाएंगे, इनके अलावाले शायद आपको ना पूछे जाएं, तो options में देखकर हम बता सकते हैं कि arsenic जो है, वो एक metalloids का example है, अगला question है कि theory of mutation जो है, उत्परिवर्तन का सिधान्त जो है, वो किस ने दिया था, option कौन सा है, डीवरीज, बाकि अगर आप option देखेंगे, तो जैसे Robert Hook है, इन्होंने cell की discovery करी थी, पास्चर भी जा है, वो mutations से संबंदित नहीं है, तो correct answer इसलिए इस प्रशन का कौन सा होगा, option A, चलते हैं, अब हम अगले प्रशन की तरफ, most suitable vessel for storing concentrated sulfuric acid, concentrated sulfuric acid कि अगर आपको कोई मात्रा पूछे कि इसके अंदर sulfuric acid कितना present होगा, तो 98%, 98% जो sulfuric acid अगर होता है, तो हम उसको concentrated sulfuric acid कहते हैं, और जो concentrated sulfuric acid है, इसके बारे में इनको store करने के लिए हमें glass vessels की जरुरत परती है, और glass vessels जो है, उनको भी हम airtight उनकी packaging करते हैं, ऐसा क्यूं होता है, क्योंकि ज जितना भी नमी अगर present है, इसके आसपास बातावरन में, उसको ये ले ले लेता है, क्योंकि ये hygroscopic होता है, और उसके बाद में जो chemical reaction होती है, उसके अंदर बहुत जादा amount में heat produce होगी, जिसकी वज़े से आसपास के जो substances हैं, उनका नुकसान हो सकता है, तो हम चाहेंगे कि जो moisture है, वो कभी भी H2SO4, sulfuric acid के contact में ना आए, और अगर आपने sulfuric acid को copper या aluminum vessel में store किया है, तो वहाँ पर तो वैसे ही chemical reaction हो जाएगी, और कुछ नए substance का formation हो जाएगा, तो correct answer यहाँ पर कौन सा होगा, option C जोकी है, glass vessel, अगला सवाल है, what is the element that is the highest percentage of composition of earth, बात चाहें body की बात करो, अगर आपको दोनों में ही पूछा जाता है, कि सबसे जादा percentage में कौन सा element मिलता है, तो दोनों ही case में correct answer जो होगा, वो कौन सा होगा, oxygen, तो correct answer यहाँ पे कौन सा है, option B, और अगर आप earth की बात करो, human body के अंदर जो oxygen का percentage है, वो है almost 65%, और अगर earth की हम बात करें तो earth के अंदर almost 45% जो है, वो oxygen का होता है, तो correct answer कौन सा हो गया, यहाँ, option B, अगला question है, आपको virus के बारे में पूछा है, कि virus का chemical composition, तो virus को हम एक simple diagram से समझ सकते है, virus जो है, उसको इस तरह से show किया जाता है, और इसके बाद यहाँ पे इसके अंदर attach होने के लिए, इस तरह स कुछ structures होती है, ठीक है, यहाँ पे जो virus है, उसका genetic material present होता है, तो यह हो गया genetic material जो DNA भी हो सकता है, या फिर RNA भी हो सकता है, लेकिन दोनों नहीं होगी, कुछ virus में DNA होता है, कुछ में RNA होता है, और यह बाहर जो हमने structure बनाई है, पूरी, यह पूरी बनी हुई होती है, protein की, जाए वो नीचे adhesive इसकी surface हो, या फिर इसकी body हो, यह green color के जो marked structures है, यह है इसका protein, तो जो virus है, वो सिर्फ दो ही चीज़ों का बना हुआ होता है, और वो दोनों चीज़े क्या है, एक है उसका genetic material और दूसरा है protein, तो अब हम option देख लेते हैं, protein और lipid नहीं, lipid virus में नहीं present हो protein जो है, वो एकदम सही answer है, यानि यहाँ पर answer कौन सा हो जाएगा, option B, अगला जो सवाल है, a polymeric substance used to make parachute, parachute बनाने के लिए कौन से polymer का use किया जाता है, पराशूट हम सब जानते हैं, कि इसका हम use करेंगे, तो इसके रिए सबसे एक important जो property होगी, वो होगी, light weight, यानि इसका वज ऐसी चीज़ जो कि हवा में almost उडने का काम कर रही हो, तो अगर आप सारे इन में से बात करोगे, polymeric substances की, बहुल की पदार्थों की, तो इन में से जो rayon है, rayon जो है, वो एक ऐसा substance है, जिसको हम use rayon नहीं है, sorry, इन में से जो viscose है, viscose का use अगर हम करेंगे parachute बनाने के लिए, तो parachute जो है, वो strong भी बनेगा, उसके अलावा lightweight भी होगा, इसलिए rayon, viscose, cotton और teraline इन में से हम use करते हैं viscose का, यानि correct answer कौन सा है यहां पर, option B, चलते हैं अगले question की तरफ, अगला question है कि drinking soda जो है, वो किस तरह का होता है, वो अमली है, क्षारी है, उदासीन है, या फिर oxy कारक है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारा जो drinking soda है, उसका formula क्या है, तो drinking soda किस तरह से बनाया जाता है, जो water है, उसके अंदर high pressure के उपर, जब carbon dioxide जो है, gas, वो add कर दी जाती है, तो इससे formation होता है, हमारे पास H2CO3 का, और H2CO3 जो है, वो acidic in nature होगा, तो इसलिए जो drinking soda है, वो भी कैसा होगा, acidic, तो correct answer यहाँ पर कौन सा है, option B, यानि कि amalir, जो पीने वाला soda है, उसका nature होता है, amalir, अगला प्रशन है, कि जो cathode है, lead storage batteries के अंदर, जो कि एक reversible, sorry, rechargeable battery का example है, उसके अंदर cathode कौन सा होता है, और anod कौन सा होता है, तो यह तो usually याद यह जा anod कौन है, तो यहाँ पर जो anod होता है, वो बना हुआ होता है, lead का, और जो cathode होता है, वो बना हुआ होता है, lead oxide का, तो आप question के according अपना answer देंगे, अगर cathode पूछा गया है, तो कौन सा answer होगा, lead oxide, यानि कि option number C, अगला जो सवाल है, वो है, which one of the following is radioactive, नीचे जो options दे हुए आपको उन में से कौन सा radio धर्मी है, तो cesium, platinum, strontium और thorium, इन सब में से जो thorium है, वो एक radioactive element का example है, इसे लिए correct option आपका कौन सा हो जाएगा, option D, next question की तरफ बढ़ते हैं कि heat resistant जो variety है, glass की, glass की बहुत सारी varieties है, हर variety का जो feature है, वो अलग होता है, लेकिन वो glass जो heat resistant हो, उश्मा रोधी हो, वो होता है, हमारा flint glass, तो इसको आप याद रखे कि flint glass जो है, वो heat को cross नहीं करने देगा, उसके लिए वो resistance प्रिद्यूस करेगा, तो correct answer यहां हो गया, हमारा option C, आगे चलते हैं, among the following iron ores, the highest percentage of iron content is found in, अब यहां पर दो तरह की सवाल होते हैं, पहला तो यह सवाल आता है, iron ores के बारे में कि कौन सार जो है, वो सबसे जादा मात्रा में धर्ती पर पाया जाता है, hematite और magnetite ही होते हैं, दोनों के अंदर options, और दूसरा यह होता है, कि दोनों में से जो iron content है, वो किस में जादा होता है, अभी बात हो रही iron content की, सबसे पहले तो मैंने जैसे आपको बताया था, आपको इनके chemical formulas पता होने चाहिए, hematite का formula है Fe2O3, और magnetite का formula है, वो है Fe3O4, तो iron content अगर आप यहां से formula से भी calculate अगर करो magnetite कान सा होगा यहां पर, magnetite, और जो दूसरा question था, कि किस का amount जो है, वो earth पे जादा है, वो हम पहले solve कर शुकी है, बढ़ते हैं, अब हम अगले सवाल की तरफ, जो है pasteurization के बारे में, पास्तूती करण के बारे में है, कि पास्तूती करण क्या होता है, तो जो milk है, milk के क्योंकि high temperature के उपर, अधिक तापमान के उपर, जब आप किसी भी substance को heat करोगे, तो उसके जितने भी सूक्ष्म जीवी है, उनकी death हो जाती है, death होने का मतलब है, कि वो जो भी disease, अगर उनके पास किसी चीज़ का carrier है, तो वो आगे उसको नहीं पहुँचा पाएंगे, तो अ सही answer होता है, इसका 100 degree Celsius से जादा, लेकिन पास्टराइजेशन के अगर हम बात करें तो वहाँ पे हम temperature लेंगे 62 to 63, तो अगर आप options देखोगे, तो heating milk to about 62 degree Celsius है, cooling की तो हम बात ही नहीं कर रहे है, तो heating की बात है, तो हम milk को कितने temperature पे heat करेंगे, 62 degree Celsius से उपर, यानि 62 से कम नह होना चाहिए, जादा तो 72 भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है, तो correct answer इसका कौन सा है, option B, next question जो है, aluminium के purification के बारे में, तो aluminium की metallurgy में जो हम study करते हैं, box side से जब हम aluminium को extract करते हैं, तो aluminium को हम purify करते हैं, electrolysis method से, तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, option C, और इससे हमें ultra pure aluminium जो है, उ electrolysis जो है, वो एक महंगी process है, जहाँ पे जो economy है, उसका जादा requirement होती है, इसलिए, extraction के बाद में, जो aluminium की cost होती, वो usually आपको बाकी, जो भी extraction है, iron वगेरा, उनसे जादा मिलेगी, लेकिन question हमारा electrolysis तक ही था, तो correct answer यहाँ पे कौन सा है, option C, next question है, जो impure camphor है, जो कपूर है उसको हम किस तरह से purify करते हैं, तो कपूर जो है, उसके एक property होती है, कि वो directly solid से gas state में convert हो जाता है, और solid से gas state में conversion की जो process है, उसे हम कहते हैं, sublimation, और यही process है, इसको हम use करते हैं, इसके purification के लिए, और अगर आप options देखेंगे, तो इसका correct answer कौन सा होगा, option A, sublimation, जिसस हम कपूर का शुद्धी करन करेंगे, बढ़ते हैं, अगले प्रशन की तरफ, greenhouse effect के बारे में सवाल है, greenhouse effect कौन सी gas से होता है, तो nitrogen जो है, वो greenhouse effect नहीं करती है, nitrous oxide करती है, second is carbon dioxide, तो carbon dioxide एक important greenhouse gases है, carbon monoxide एक greenhouse gas नहीं है, और nitrogen dioxide भी नहीं है, तो correct answer इन में से जो होगा, वो carbon dioxide है, और इनके अलावा, जो ozone gases हैं हमारी वो हैं हमारे पास, methane है हमारे पास, chlorofluorocarbons है हमारे पास, इसी के साथ हम बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ, जो है type metal जो है, जो printing press के लिए यूज किया जाता है, उसमें कौन कौन सा alloy होता है, तो type metal की हमने पहले भी बात करी थी, यहा प्रिंट करने के बाद में हम चाहते हैं कि जैसा alphabet हमने उसको liquid state में print किया है, solid state में भी वो वैसा रहना चाहिए, उसमें expansion होने से कोई disturbance जो है alphabets में वो नहीं होना चाहिए, इसलिए हम यहाँ पे use करते हैं, जो alloy है, वो है lead और antimony का, यानि की option B जो है वो correct option होगा, that is lead and antimony अगला question है, वो है sore taste जो होता है, coca cola का, वो क्यों होता है, ऐसा कौन सा substance जो है, वो उसमें present है, जिसकी वज़े से उसका स्वाज जो है, वो थोड़ा खटा होता है, तो phosphoric acid जो है, वो specially add गिया जाता है, कुछ soft drinks के अंदर, ताकि उसका जो taste है, वो different हो, इसलिए जो correct answer होगा और उसके खटे taste की जो वज़े है, वो कौन सी होगी, phosphoric acid यानि की option B, अगला सवाल है, वो है scattering के बारे में, scattering of light है, सबसे पहले तो scattering होता क्या है, scattering है, कि जैसे atmosphere के अंदर, बहुत सारे हमारे छोटे छोटे particles present है, कुछ dust particles है, कुछ water droplets है, तो light की range अब एक particle पर पढ़ती है, उस light की range वहां से दूसरे particle पर पहुंच जाती है, reflection process है, किसी भी और से, फिर किस third particle पर पहुंच जाती है, और इस तरह से जितने particles हैं, उनके बीच में, जो light rays है, वो travel करती रहती है, तो यानि कि सबसे important चीज़ ये है, कि अगर कोई भी solution है, किसी भी तरह का, उसके अंदर, अगर scattering होगी, प्रकीरन होगा, तो वहां पे बहुत सारे particles जो हैं, उनकी requirement होगी, तो electroplating जो है, वो एक photographic का method है, electrolysis, एक simple method है, इसमें cathode और एनॉर्ड होता है, जिसके अंदर हम electric current produce करते हैं, और अलग-अलग substances जो है, उनका अलग-अलग तरह से हम study करते हैं, लेकिन जो colloid solution है, colloidal solution के अंदर बहुत सारे particles present होते हैं, उन particles की help से जो colloidal solution है, वो scattering भी show करेगा, scattering यानि कि जो light अगर आप उस पे डालेंगे, तो वो सारी अलग-अलग दिशाओं में बिखर जाती है, तो correct option यहां पे कौन सा होगा, option D, जो कि है colloidal solution, अगला है कि जो iodized salt होते हैं, वो solution क्यों जरूरी है, तो जो हमारी thyroid gland है, वो जो hormone produce करती है, T3 और T4 या फिर आपने सुना होगा thyroxin, जो कि T4 का नाम होता है, तो इनके formation के लिए thyroid को जरूरी होता है iodine, तो अगर आपने iodine का सेवन नहीं किया है, तो iodine का सेवन नहीं करने पे आपको जो disease होगी, वो कौन सी होती है, goiter, तो जरूरी है कि आप iodized नमक खाएं, और iodized नमक फाइनली हमें किस के लिए जरूरी है, thyroid की functioning के लिए, तो correct answer कौन सा है, option सी, तो अगर आप शाहते हैं आपको goiter ना हो, तो आप iodized नमक का सेवन करें, अगला सवाल है कि जो acid drain है, जिसकी वज़े से जो वनस्पत atmosphere में जो बाकी gases present है, carbon dioxide वगएरा या water वगएरा, उनसे react होने के बाद में acidic अलग-अलग substances का formation कर लेते हैं, यानि amalia substances बना लेते हैं, अब उनमें sulfuric acid भी होता है और nitric acid भी होता है, लेकिन जो वनस्पतिया हैं, उनमें nitric acid के वज़े से ज़्यादा नुकसान नहीं होता है, क्यों नहीं होता है, क्योंकि nitric oxide जो है, वो nitrogen की दूसरे forms में convert हो जाता है, जमीन पे पहुँशने के बाद में, जो की plants उनके लिए useful होगा, लेकिन इसी तरह से जो sulfuric acid है, वो उनके लिए useful नहीं होगा, और उनको नुकसान पहुँच रहेगा, इसलिए correct answer, nitric acid और sulfuric acid में से present नहीं होता है, अगला सवाइल जो है, डाइमंड के बारे में, जो हीरे होते हैं, वो इतने जादा चमकदार और आकशक क्यों होते हैं, आपने अगर कभी देखा होगा हीरा, तो उसमें बहुत जादा चमक होती है, तो actually होता क्या है, कि डाइमंड जो है, बहुत सारी सतर हो आपको light वहाँ पे collide करती हुई दिखेगी और दूसरी direction में जाती हुई दिखेगी, इस process को हम कहते हैं, internal reflection, आंतरिक परावर्तन, तो आंतरिक परावर्तन की वज़े से diamond जो है, वो इतने चमकदार होते हैं, तो बहुत जादा, यानि की multiple, विभिन सतही परिवर्तनों की परिजर्वेटिव के तरह यूज किया जाने वाला सबसे common substance कौन सा होता है, तो जो हमारा नमक salt, जो साधा नमक है वो और जो benzoic acid है, ये दू एक्जामपल्स है, जो हमारे normally आपको रसोई घर में भी मिल जाएंगे, जनि हम preservatives के तरह यूज करते हैं, common salt तो आपको मिल ही ज का option D, अब आगे अगला जो सवाल है, वो पूछा गया है, catalyst के बारे में कि catalyst जो substance है, कौन सा substance होता है, catalyst की property पूछी है, और options में आपको दिखेगा rate of reaction, यानि पूछा है कि catalyst को use करने से, उत्प्रेरक को use करने से, जो rate of reaction है, अभी क्रिया की दर है, वो बढ़ती है या कम होती है, तो catalyst जो होते हैं, वो दो तरह की होते हैं, positive catalyst भी होते हैं और negative catalyst भी होते हैं, तो ऐसा कहना कि rate of reaction अभी क्रिया की जो दर है, वो हमेशा बढ़ेगी, ये गलत होगा, क्योंकि कुछ catalyst जो है, वो अभी क्रिया की दर को कम करते हैं, और कुछ ऐसे catalyst होते हैं, उत्प्रेरक हो कि जो उत्प्रेरक है वो अभीक्रिया की दर को या तो बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो वो options है वो सबसे ठीक होता तो इसलिए यहाँ पे जो answer होगा वो कौन सा होगा none of these यानि कि यहाँ जो options दिये हुए इनमें से कोई भी statement जो है वो catalyst के बारे में सही नहीं है अगला सवाल है कि which of the following gases is most toxic इनमें से सबसे जादा विशाक्त गैस कौन सी है क्या carbon dioxide है carbon monoxide sulfur dioxide या chlorine तो अगर हम बात करें carbon monoxide की और carbon dioxide की तो इनकी बात करेंगे हम hemoglobin के respect में hemoglobin जो है वो carbon dioxide और oxygen दोनों को carry करता है तो carbon dioxide को जो क्या करता है बाहर भेज देता है और oxygen को हम body के अंदर ले लेता है मान लीजिए कि carbon monoxide जो है वो atmosphere में present है और hemoglobin ने carbon dioxide को अपने साथ ले लिया है यानि कि उसको transfer करने के लिए तो ऐसा होने पर एक compound का formation होता है जोसे carboxy hemoglobin कहते हैं और carboxy hemoglobin जो है वो बहुत ही dangerous होता है क्योंकि ये वापस जो hemoglobin है उसको free नहीं करेगा ये permanently attach हो जाता है hemoglobin के यानि मान लीजिए अगर 10 molecule carbon monoxide के attach हो गए है hemoglobin के तो वो 10 जो hemoglobin है वो अब हमारे किसी भी काम के नहीं रहेंगे लेकिन CO2 जो है वो तो हट जाती है क्योंकि उससे बाहर जानना होता है और oxygen वो carry करना होता है इसलिए हमारे लिए जो सबसे dangerous gas है वो कौन सी होगी carbon monoxide अगला सवाल है कि air जो है उसका major constituent कौन है तो air का major constituent जितनी भी gases है हमारी उनमें से nitrogen की concentration सबसे ज़्यादा होती है तो सही answer इनमें से कौन सा होगा option A जो कि क्या है nitrogen अगला सवाल है the word gene gene जो word है उसको सबसे पहले किसने इस्तिमाल किया था तो जो जो हंसन थे जो हंसन ने सबसे पहले gene word का इस्तेवाल किया था Watson and Crick जो है यह भी DNA से related होता है उन्होंने double helix model दिया था DNA का लेकिन उन्होंने कभी जीन का gene word जो है उसको सबसे पहले use नहीं किया था वो किसने किया था Johansson ने तो correct answer कौन सा हो जाएगा हमारा option D अगला सवाल है कि LM जो है LM जो है वो bleeding को रोक देता है जैसे आपको अगर छोटा मोटा cut हुआ है और आपके पास fit curry अगर आप fit curry लगा लेते तो उससे bleeding रोक जाती है क्यों क्योंकि LM की property होती है कि वो coagulation कर देता है वो guard happen कर देता है और coagulation हो गया मानलो आपको यह cut हुआ ह है महाँ पे अगर जो जितने भी आज़ पास के substances उसको use करके guard happen हो गया वहाँ पे coagulation होके अगर हमने जितना cut हुआ है उसको रोक दिया तो वहाँ से फिर रक्त का जो प्रवाह है वो भी कम हो जाएगा इसलिए यहाँ पे correct answer कौन सा होगा coagulation अगला सवाल है which of the following is not present in german silver german silver जो है यह एक मिश्रधातु है और यह किस-किस से बनी हुई होती है यह बनी हुई होती है copper से, nickel से और zinc से अब अगर आपको यह नहीं पता होगा तो आप ऐसा सोचेगे कि german silver है तो उसमें silver तो होगी ही तो आपको याद ऐसे सवाल में क्या रखना है कि german silver एक ऐसा मिश्रधातु है जिसके अंदर silver जो है वो खुद ही नहीं present है तो कौन सा नहीं है silver यानि option C अगला सवाल है कि एक radioactive substance है वो क्या-क्या emit कर सकता है तो हमने पहले भी बात करी थी हम uranium 235 जो है उसको use करते है और जो uranium 235 है वो एक alpha particle भी निकाल सकता है एमिट कर सकता है बीटा particle भी निकाल सकता है और एक gamma radiation जो है वो भी ये निकाल सकता है alpha, beta, gamma, 3 यानि alpha कर्ण भी इससे emit होंगे, alpha कर्ण भी निकलेंगे, beta particle भी, beta कर्ण और gamma कर्ण भी तो correct answer कौन सा होगा? option D होगा यानि की उप्रोप्त सभी अगला सवाल है which of the following is not biodegradable? कौन सा है जो की biodegradable नहीं है? तो domestic waste जो है घरेलू जितना भी मल है वो जादा तर जो है बायोडीग्रेडेबल होता है क्योंकि उसके अंदर जादा तर जो फलों का कच्रा है, फलों का, सबजेओं का, कागर्स, पत्ते इस तरह की चीज़ें होते हैं जो की biodegradable होता है जो lab detergents है वो बायोडीग्रेडेबल नहीं होते हैं, साबून और जो पत्तियां है पेडों की ये भी बायोडीग्रेडेबल होते हैं, तो हमसे पूछा है क्यों बायोडीग्रेडेबल नहीं है, यानि कि कौन ऐसा है जिसको जो सुक्ष्मजीव है हमारे bacteria है, वो सब उसको चोटे चोटे particles में उसको तोड़ नहीं सकते हैं, तो वो कौन है हमारे lab detergents, अगला सवाल है pasteurization के बारे में कि pasteurization process के अंदर जो दूद है उसको हम कितने temperature पर और कितनी देर के लिए गरम करते हैं, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि 62 या 63 degree Celsius है वो इसके लिए almost जो temperature होत तो correct answer यहां पर कौन सा होगा, 63 degree Celsius और 30 minute के लिए, अगला सवाल है वो यह है कि जो freezer होता है refrigerator का, उसको हमेशा उपर की तरफ ही क्यों लगाया जाता है, तो इसका answer यह होगा कि जो हमारा refrigerator है, वो based होता है convection current के उपर, अब आप पुछेंगे convection current क्या होता है, तो convection current के अंदर ज जादा जरूरी यह है कि होता क्या है कि जैसे मान लेजिए refrigerator है और यहां पर freezer है, तो जितनी भी cooling है वो कौन कर रहा है freezer, और cooling करने के बाद में अगली जो process है वो यह होती है कि नीचे से जो hot air है, उसका transfer उपर होता है और उपर की जो ठंडी हवा है, जो ठंडी जितनी भी है हवा वो आती है नीचे की तरफ, तो ऐसा जो convection current का flow है, यह तभी हो पाएगा जब हमारा जो refrigerator का freezer है, वो कहां होगा सबसे उपर, तो यही वज़़ए है, तो यह जो उपर होना है, इसकी वज़़ए से जो हमारी convection current है, समवहन धारा है, वो आराम से flow कर सकती है, जो उसका nature है उसके according, तो अगर आप सारे options देखोगे, तो इसमें से सबसे correct है, वो कौन सा है हमारा option C, जिसका reason मैंने आपको बता दिया है, air का flow और उसकी direction, अगला सवाल है कि जो chemical name है, common salt का chemical name क्या होता है, तो NACL, जो है sodium chloride, common salt का chemical formula है, sodium chloride, तो correct answer कौन सा हो गया, option A, अगला सवाल है, denature spirit के बारे में, denatured spirit में का एक substance आपको बता दिया गया, यहाँ पे जो कि है ethanol, C2H5OH, जब आपको बताना है कि ethanol को हम किस के अंदर mix करें, कि हमें जो substance मिलेगा, वो होगा denatured spirit, तो ethanol को जब आप mix करोगे, pyridine के अंदर, तो जो substance हमें मिलेगा, उसे हम कहते हैं, क्या? denatured spirit, तो correct answer यहाँ पे है, option D, अगला question है कि सबसे जादा प्रचूर, सबसे प्रचूर मातरा में पाई जाने वाली inert gas, जो है atmosphere के अंदर कौन सी है, तो आरगन है कैसी gas है, सारी noble gases के अंदर, जो हमारा 18th block बनाते है, तो 18th group बनाते हैं, उन में से आरगन जो है, वो atmosphere में सबसे हम समुद्री जल से extract कर सकते हैं, तो magnesium जो है, उसे हम समुद्री जल से extract कर सकते हैं, इसलिए correct answer कौन सा है, इसका option B, हमारा अगला सवाल है कि lead pencils जो होती है, उन में lead की कितनी मातरा होती है, तो lead pencils उसको कहना गलत होता है, क्योंकि यह जो pencils होती है, ग्रिफाइट से बनी वे हो कितना होगा, 0%, तो correct answer कौन सा है, option A, next question है, वो यह है कि water जो है, water is not effective in extinguishing a fire controlled by petrol, मार लीजिए, पेट्रोल की वज़े से कोई आग लगी हुई है, और अगर आप उसके उपर water add करते हैं, तो water जो है, वो वहाँ पे काम नहीं करेगा, तो सवाल यह है कि water वहाँ पे काम क्यों नहीं करेगा, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे कि water और पेट्रोल जो है, यह दो अगुलनशी liquid है, अमिश्रनी यह liquid है, जिनकी वज़े से क्या होगा, पेट्रोल अगर नीचे है, पेट्रोल के उपर अगर आपने पानी आड़ कर भी दिया है, तो दोनों के mixture के अंदर जो पेट्रोल है, वो हमेशा उपर रहेगा, और पेट्रोल उपर रहने से क्या होगा, जो भी आग लगी हुए, वो बाद में भी चलती ही रहेगी, इसलिए आपको पानी जो उसका इस्तिमाल नहीं करना है, जब भी पेट्रोल की वज़े से कोई आग लगी हो, अब पहला option है, flame is too hot for water to cool down, तो flame की hot और cold होने का तो कोई सवाल नहीं है, यहाँ पे, water और पेट्रोल केमिकली रियाक्ट नहीं करेंगी, वो एक दूसरे में घुलेंगे ही नहीं, अगला है कि वो missible होते हैं, तो वो missible नहीं है, वो ermishrania है, तो correct answer जो है, वो option D, कि water और पेट्रोल एक हलका है, और हमेशा उपर की सितह में रहेगा, और जो आग लगी हुए है, वो continuous चलती रहेगी, तो correct answer, correct option है, आपे कौन सा हो गया, D, आखरी सवाल है कि जो helium gas होती है, उसको हम gas balloons में, जो gas के गुबारे होते हैं, उनमें helium gas को यूज़ करते हैं, और hydrogen को नहीं यूज़ करते हैं, तो पहली बात तो यह है कि gas के गुबारे जो होते होते हैं, वो हवा के अंदर उपर से उपर चलते रहते हैं, वो बहुत हमारा जो मकसद होता है कि हम उसको हलके से हलका बनाएं, तो इसलिए तो आप कहेंगे कि फिर तो हमें hydrogen यूज़ करना चाहिए था, क्योंकि helium जो ही करता है, तो इसलिए जादा सेफ के से यूज़ करना है, helium को, और helium भी बहुत जादा भार ही नहीं है, helium का atomic weight 4 ही है, और hydrogen का जो है, वो एक है, तो इसलिए हम helium को भी यूज़ कर सकते हैं, तो correct answer हमारा क्या होगा, इसका reason क्या है, कि helium hydrogen से light तो बिलकुल भी नहीं है, helium जाद carbonate भी नहीं है, hydrogen से non-combustible, यानि कि दहनशील नहीं है, तो यह option जो ठीक है, helium के बारे में जो correct चीज़ बता रहा है, वो है the gas used in artificial ripening of fruits, अब आप कहेंगे कि एक question तो हमने solve कर लिया था, आप फिर से क्यों दिखा रहे हैं हमें एक question, तो मैंने आपको बताया था कि जो एक plant hormone ह है, ethylene, ethylene का जो chemical है, यानि कि ethylene ही जो है, वो plants में release होता है, और यही जो है, उसे हम use करते हैं, artificial ripening के लिए, पर जैसे ही आप options की तरफ कहें, आपने क्या देखा, ethylene तो option में है ही नहीं, तो यहाँ पे जो catch है, इसका question का यह है, कि आपको ethylene का दूसरा नाम पता होना चाहिए, तो ethylene का दूसरा नाम है, हमारा acetylene और acetylene जो है, वो भी हम use करते हैं, यानि दोनों एक ही चीज़ है, तो कोई भी नाम बता दो, artificial ripening के लिए हम कौन use करेंगे, ethylene और acetylene, इसलिए यहाँ पे correct answer कौन सा होगा, option A, अब अगर आप मुझ से इसका chemical formula पूछेंगे तो ethylene का बनाईए, acetylene का बनाईए, chemical formula क्या होगा, एक iron bond होगा इसके बीच में, चलते हैं next question की तरफ, अगला question है कि जो ruby और sapphire है, manik और neelum जो है, यह किसकी oxides होते हैं, तो यह दोनों जो हैं, यह aluminium के oxides होते हैं, तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, option D, अगला सवाल जो है, हो है, the gas which turns into liquid at the lowest temperature among the following, यानि यह gas है, gas को आपको convert करना है, liquid के अंदर, तो कौन सी gas जो नीचे दी हुई है, उनमें से, सबसे कम temperature पे जो है, conversion आपको show करेगी, तो यह common phase changing reactions होते हैं, solid से liquid में convert होना, और liquid से gas में convert होना, और यह जो steps हैं, यह interchangeable होते हैं, यानि दोनों एक दूसरे की तरफ convert होते हैं, यानि solid से हम gas पे भी conversion कर सकते हैं, और gas से solid, तो direct जो solid से gas का conversion होता है, उसको तो हम कहते हैं, sublimation, और इसी तरह बाकी reactions भी हैं, जैसे freezing है, condensation है, तो हम से सवाल में पूछा गया है, कि जब आप convert करोगे, किसी gas को liquid के अंदर, तो उस ताइम सबसे कम temperature किसे चाहिए होता है, तो यहाँ जो आपको options दिये हुए हैं, यह जो process है, सबसे पहले है, क्या है, condensation या फिर liquefication, liquid में conversion यानि liquefication और hydrogen, oxygen, helium और nitrogen, इन में से जो gas है, वो कौन सी होगी, hydrogen, यानि correct answer यहाँ पे कौन सा है, option E, बात करते हैं, अगले question के, अगला question है, gun powder जो है, बारूद के बारे में पूछा है, कि किस किस चीजों का mixture है, कौन सी ऐसे substances हैं, जिनको मिला करते, बारूद का निर्मान किया जाता है, तो अगर आप options देखोगी, या फिर अगर आपको direct answer पता है, तो gun powder जो है, वो तेन चीजों का mission होता है, अब आपको जानना है, कि वो तेन चीजे कौन सी है, तो अगर आप कहीं भी इसको पढ़ते हैं, या search करते हैं, तो usually आपको मिलेगा, कि salt pitter, जो कि जरूर किसी ना किसी, और chemical का common name होगा, उसके साथ में आपको मिलेगा, sulfur और उसके साथ में आपको carbon या फिर charcoal मिलेगा, अब sulfur और carbon जो है, यह तो देखा जाए, तो वो third option में ही, लेकिन आपको पता होना चाहिए, कि salt pitter क्या है, salt pitter जो है, potassium nitrate जो है, उसका common name है, तो इस question में आपको दो चीज़े पढ़ने को मिली, पहला तो gun powder किस-किस का मिश्रन है, और दूसरा salt pitter जो है, वो किसका common name है, तो options को अगर आप मैच करोगी, तो nitrate, surfer और charcoal जो है, उसका बना हुआ होता है, बारूद, जिसे हम पठाकों वगरा में भी use किया जाता है, तो aluminum sulfate जो है, aluminum sulfate का chemical formula क्या होगा, AL2SO4 और SO4 का whole thrice, तो aluminum sulfate जो है, उसी को हम alum नाम से जानते हैं, उसका short name है alum, अब alum को आप किस तरह से use करते हैं, तो एक तो हमने पहले पढ़ा था कि alum को हम coagulation के लिए use करते हैं, जैसे कहीं से भी अगर रखत बहरा हो, आपकी body में कई cut लगा हो, तो उसके उपर हम alum लगा देते हैं, तो alum क्या करता है, वहाँ पर coagulation कर देता है, इसी तरह एक use और है alum का fit curry का, आपने देखा होगा कि जो पानी की टंकियां होती है, उनके अंदर fit curry डाल दी जाती है, अब सवाल ये है कि वहाँ पर उसका क्या use है, तो होता क्या है कि fit curry को जब पानी में डाला जाता है, तो पानी के अंदर मान लीजे, जैसे पानी के bicarbonates हैं, तो उनके साथ में fit curry react करती है और precipitate बना लेती है, precipitate जो हमेशा क्या करेगा, जो आपकी टंकी है, पानी की टंकी उसकी bottom में जाकर उसके एकदम गहराई में जाकर कि वहाँ प fit curry को किसमें यूज करते हैं, पानी के शुद्धी करण में, यानि कि as a purifier for water, अगला जो question है, वो है, sea water can be purified by the process of, यानि मान लीजे कि अगर आपको समुद्रे जल है, अगर उसका शुद्धी करण करना हो, तो आप कौन सी process को यूज करेंगी, वैसे सबसे पहले हम question की बात क कर लेते हैं, फिर से के साथ में एक चीज और बढ़ेंगे, यहां जो आपको process दी हुई है, distillation, evaporation, filtration और fractional distillation, उन में से हम use करेंगे distillation का, ऐसा क्यों? क्योंकि sea water में क्या होता है, आपका जल है, और जल के साथ जो salts है, यानि कि नमक और उसके साथ थोड़े बहुत और जो salt में convert हो जाएगा, vapors में convert हो जाएगा, और पीछे हमारे पास क्या बचेगा, salt, salt को हम निकाल लेंगे और उसके बाद में जो vapors है, उनको वापस हमें convert करना होगा, किसमें water की अंदर, तो इसी तरह से तो हम दोनों को separate कर पाएगे, अगर आपने cable vapors बना करके उसको atmosphere में छ eguification करना होगा, तो vapors को वापस हमें water में convert करना होगा, इससे अगर आप एक better technique मुझसे पूशेंगे, तो मैं आपको इसमें बताऊ नहीं, reverse osmosis, अगर यहाँ पे आपके option में reverse osmosis होता, तो आप हमेशा tick करेंगे reverse osmosis को, ऐसा कि सबसे पहरे तो osmosis process हम पढ़ चुके हैं, क यानि कि यहाँ पे आपके पास क्या है, salt है और water है, और दूसरी तरफ आपने शुद्ध पानी डाला है, यहाँ पे केवल water है, तो अगर आप देखोगे दोनों तरफ, दोनों तरफ में water की concentration आपको जादा कहां मिलेगी, शुद्ध जल के तरफ, तो आपका जो पानी है, व का भी आपने loss करा दिया, लेकिन यह जो process हमने अभी पड़ी है, वो थी सिर्फ osmosis, लेकिन मैंने जो आपको बताया कौन सी process हम यूज करेंगी, वो कौन सी है, reverse osmosis, यानि कि इसमें आपको क्या करना है, जो आपका समुद्री जल जिधर आपने लिया है, वहाँ पे आपको का भाव है, वो कैसे होगा, वो जो समुद्री जल है, उसकी तरफ से शुद्र जल की तरफ होगा, तो finally, यहाँ पे समुद्री जल की जगह आपके पास जो बचेगा, वो क्या होगा, यहाँ पे केवल आपके पास नमक बचेगा, और दूसरी तरफ जो है, वो आपके पास श detergents है, detergents को cleaning करते हैं, जो उनका सफाई का जो कार रहे है, वो कौन से सद्धान पर बेज जाए, यानि कि कौन सी ऐसी property है, जो काम आती है, तो water की एक property होती है, surface tension की, जो जल की सबसे उपर की layer होती है, वो stretched एक membrane की तरह आप करती है, लेकिन जो हमारी detergents है, जो क्या करेंगे, detergents और soups, यह जो surface tension है, इस surface tension को कम कर देते हैं, और इसी वज़े से इनका जो cleaning का action है, वो होता है, तो इसलिए correct answer कौन सा होगा, option B, अगला सवाल है, ethanol के बारे में की, हमें उस ethanol का नाम बताना है, जिसके अंदर water की जो concentration है, वो 5% हो, तो आपको यहाँ पे बहुत सारे options दिख रहे होंगी, जिसमें से आपको पता होना शहिए, सबसे बहले तो की कौन सा alcohol है, वो किसके लिए हम use करते हैं, तो आप मिदसे पूछेंगे कि power alcohol क्या होता है, तो power alcohol, अगर आपने alcohol जो है, उसके साथ में petrol को mix किया है, लेकिन अब important क्या है यहाँ पर कि इनकी concentration क्या है, इनकी concentration होती है 20 is to 80, और अगर आप ratios में बताना चाहें, तो 1 is to 4, ठीक है, तो इसे हम कहेंगे power alcohol, लेकिन जैसा आप इसमें देख सकते हैं, इसमें water के concentration की कोई बात नहीं हुरी, यानि हमारे question के हिसाब से यह option हमारे किसी काम का नहीं है, फिर आती है हमारे पास methylated alcohol या denatured spirit, actually में क्या होता है, कि पहले जैसे alcohol वगएरा है, इथनॉल वगएरा वो labs के अंदर भी होती है, हमारे जैसे chemistry labs हैं उनके अंदर experiments के लिए, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे cases देखे गए जहाँ पे वो ethanol जो थी, उसको उसकी चोरी कर ली जाती थी, या फिर उसका misuse किया जाता था, इसलिए उसके अंदर कुछ poisonous substances मिला दिये जाते हैं, वो poisonous substances कौन से हो सकते हैं, जैसे कि acetone हो सकता है, उनके साथ में methanol हो सकता है, अब आपने पढ़ा होगा कभी-कभी कि जहरीली शराब पीने से कुछ लोग अंधे हो गए हैं, तो यही जो है methylated alcohol या जो denatured spirit है, अगर इसका consumption कर लिया जाता है, तो वो आपकी आँख को effect करता है, इसलिए at present जो है वो government ने labs में pure alcohol supply करने की जगर denatured spirit supply की है, लेकिन अभी भी हमारे सवाल का जवाब नहीं आया, तो last option जो बचता है आपके पास वो है rectified spirit, और यह माना जाता है कि almost 96% pure alcohol होता है, यानि कि इसमें water का concentration कितना बचा, 5 या 4% तो हमारा question का answer आता है अब, कि जो rectified spirit है, उसके अंदर जो पानी की concentration है, वो almost 5% है, या फिर अगर आपको यह भूशें कि इसमें alcohol की concentration कितनी है, तो वो कितनी होगी 95 या 96% तो correct answer कौन सा है, option A, अगला सवाल है immunal के बारे में, कि immunal क्या है, अगर हम बात करें immunal की, तो immunal एक mission है, और एक इस तिस चीज़ का mission है, इसमें हम use करते हैं, aluminum powder, immunal को आप याद रखने के लिए मैं आपको एक trick बता सकते हूं, उसके first और last, अगर आप alphabet को एक साथ लेंगे, तो आपके पास क्या आएगा, aluminum powder, और दूसरे phase में आप उसको पढ़ेंगे, ammonia के जैसे, ammonia का कोई, आपके पास complex होगा, कुछ, आपके पास salt या कुछ भी complex होगा, तो ammonium nitrate, और जो aluminum powder का mixture है, उसको हम क्या कहते है, ammonal कहते है, तो correct answer यहाँ पे अगर आप देखेंगे, तो ammonium chloride नहीं लेना है, हमें ammonium sulfate नहीं लेना है, हमारा answer क्या होगा, aluminum powder and ammonium nitrate, यह गलती से शायद option repeat हो गया, आप यू मान लेजे कि यहाँ पे ammonium nitrate था, ठीक है, तो correct answer आपको याद कर रखना है, ammonium nitrate है, nitrite नहीं है, अगला जो सवाल है, वो है कि which gas does not form the part of atmosphere, यानि कि यहाँ दी हुई जो gases है, हमें से ऐसी कौन सी gases है, जो atmosphere का part नहीं है, तो nitrogen हम पढ़ते हैं, सबसे जादा percentage nitrogen का है, helium जो है, वो जो हमारी noble gases है, उनमें से सबसे जादा percentage में पाई जाती है, helium नहीं पाई जाती है, sorry, आरगन पाई जाती है, helium एक noble gas है, लेकिन chlorine जो है, वो आप कभी नहीं पढ़ते हो, कि chlorine इतना percentage है, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option C, अग अगर आपके पास दो isotonic solutions है, तो उनके अंदर ऐसी कौन सी property है, वो same होगी, क्या उनका vapor pressure same होगा, boiling point, freezing point, osmotic pressure, तो isotonic solutions जो है, उसमें सबसे पहले definition ही, हम उनको define ही इस basis पे करते हैं, कि उनका जो osmotic pressure है, वो same होगा, और osmotic pressure हम कैसे calculate करते हैं, उनके अंदर जो solute है, उसके basis पे, तो अगर आपके पास दो isotonic solutions हैं, तो उनमें same आप क्या बताएंगे, उनका osmotic pressure, यानि correct answer कौन सा होगा, option D, अगला सवाल है, which one of the following is softest, आपको नीचे कुछ option दिये हैं, इनमें से आपको बताना है, कि इनमें से सबसे नर्म कौन होता है, तो अगर आप first, जो alkali metals के आप बात करेंगे, तो कहा जाता है कि alkali metals जो हो soft होते हैं, अब alkali metals कौन से होते हैं, जो first आपके पास group है, यह जो मैं आपको elements लिख रही हूँ, यह आपके सारी जो example हैं, वो alkali metals के हैं, अब alkali metals को softest तो कहा जाता है, मान लिए, लेकिन क्यों कहा जाता है, तो अगर आप इ लिखने को मिलेगा कि इन में से जो last shell है, उसके अंदर आपको हमेशा एक ही electron मिलेगा, और वो एक electron होने की वज़ज़ से क्या होता है, जो यह atom है, इसके nucleus में और सबसे बाहर वाले electron के अंदर जो attraction है, वो काफी कम होता है, इसलिए कैसे होते हैं, soft होते हैं, और sodium जो है वो से काट सकते हैं, तो यहाँ पर correct answer कौन से होगा, option A, क्योंकि इसमें alkili metals में से एक ही example आपको दिया हुआ है, अगला सवाल है कि human blood groups जो है, रक्त समूझ जो है मानव के उनकी खोज किसने करी थी, तो land steiner ने discovery करी थी, ABU blood group जो है हमारा जिसमें हम blood groups बताते हैं, A बताते हैं, B बताते हैं, AB और O, इसके discovery भी land steiner ने करी थी, और RH blood group जो है जिसमें हम RH positive या negative बताते हैं, वो discovery भी किस ने करी थी, land steiner ने, तो correct answer कौन सा है इसका, option A, अगला जो सवाल है वो है, The residue left after extracting juice from sugar beet and sugar cane is called, यानि गन्ने में से जब आप रस निकाल लेते हैं, उसके बाद में जो पीछे आपके पास जो भी बचता है, उसको क्या कहा जाता है, उसे हम खुई कहते हैं, या फिर बेगेसी कहते हैं, और यह अलग अलग आपको जगर इसका और भी आगे यूज होता ह है, बेगेसी का, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हम से सिर्फ इतना ही भूचा गया था, कि जो रेजीडवेर है, जो बाद में बच जाता, अवशेश जो है, उसका नाम क्या है, उसे हम कहते हैं, बेगेसी, अगला सवाल है, कमर्शिल वलकनाइजेशन अफ रबर इन वाल्स, होता है, जो रबर है, उसको हम सलफर के साथ में ट्रेट करते हैं, अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम सलफर के साथ ट्रीग्मेंट करके, क्योंकि ऐसा करने से वहाँ पे क्रॉस लिंकिंग होती है, क्रॉस लिंकिंग यानि की एक दूसरे के बीच में जो फाइबर्स हैं, अलग- यह काफी important होती है आपको पूछा जा सकता है कि इसमें हम किसे use करते हैं तो sulfur का हम इसमें use करते हैं तो correct answer कौन सा होगा option A और ऐसा करने से होता क्या है वहां पे cross linking होती है अगला सवाल है which one of the following is not a radioactive element नीचे जो आपको option दिया हुआ है में इसे आपको बताना है कि कौन सा एक radioactive element नहीं है तो uranium एक radioactive element है फूरी nuclear energy हमारी इस पर based है thorium और radium भी radioactive elements है लेकिन cadmium जो है वो एक radioactive element का example नहीं है यानि हमारे सवाल का सही जवाब है अगला प्रशन जो हम पढ़ेंगे वो है soaps के बारे में साबुन के बारे में साबुन से जो हम कपड़े धोते हैं ये क्यों धोते हैं क्योंकि थोड़े दर पहरे जैसे हम detergents की बात कर रहे थे surface tension उसके अंदर हमने बात करी थी सतही तना है वो कि chemical of soap change तो क्या आपको लगता है कि पानी में गुल जाने के बाद में उसका chemical nature change हो जाता है नहीं क्या वो surface tension को बढ़ाते हैं नहीं वो surface tension को घटा देते हैं तो correct answer इसका कौन सा होगा option D अगला सवाल है कि जो candle है candle में किस-किस चीज का mixture होता है तो candle mixture होता है paraffin wax और stearic acid का तो अगर आप देखेंगे तो bees wax जो है वो आप candle में यूज नहीं करते हैं ये भी तरह के fatty acids का example होता है पर जो candle में specifically हम यूज करते है वो है paraffin wax और stearic acid उसके बाद में जैसे colored candles बनाने तो उसके लिए अलग compounds add हो जाते है पर basic जो दो आपको याद रखने है वो ये दो है अगला आपको जो सवाल पूछा गया है आपको बताने है total number of sigma bonds found in the following compound इस तरह के सवालों में आपको तीन तरह की चीज़ें पूछे जा सकती है पहला आपको sigma bond पूछा जा सकता है दूसर आपको total number of bond पूछे जा सकते हैं तो अगर आप सीधा सीधा देखोगे तो आपको इसके अंदर आप गिनोगे कि ये bonds हैं ये हैं ये हैं पर मैं आपको एक suggestion दोगी कि इस तरह की questions में आप जो भी आपको formula दिया हुआ हुआ उसको split कर लें अगर आप split करेंगे जो आपको structure द triple bond है और फिर इस carbon के साथ एक और hydrogen attached है अब कहीं पर भी आपको अगर single bond दिखता है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं sigma bond की calculation की अगर कहीं भी आपको single bond दिखता है तो वो हमेशा कैसा होगा sigma bond होगा equal bond जहां भी होगा वो कैसा होगा sigma अगर कहीं भी आपको double या फिर triple bond दिखता है तो उसमें से एक bond हमेशा sigma होगा बाकी जैसे double bond है उसमें एक bond और बच गया तो वो कैसा होगा pi और अगर triple bond है तो बाकी बचे हुए 2 bond कैसे होगी pi bond यानि कि pi bond की बात हम सिर्फ तभी करेंगे जब आपके पास कोई double bond हो या फिर आपके पास कोई triple bond हो और total bonds अगर आपसे पूछे चाहें तो sigma और pi दोनों को आप add कर दें क्यूंकि सवाल में हमसे sigma bond पूछे हैं तो हम check कर लेते हैं ये एक sigma bond है single है क्यूंकि 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और एक 11 तो मैंने जब calculate किया मुझे यहाँ पे मिले 11 sigma bond और इसी तरह अगर आप pi bond भी calculate करना चाहें तो double bond में sigma एक हम पहले गिन चुके हैं तो बचे हुए सारे कौन से होता है pi और इसी तरह triple bond में आपको मिलेगे 2 pi bond तो total अगर आप यहाँ पे pi bond calculate करना चाहें तो वो कितने हो गए 4 लेकिन हमसे पूशा क्या है आप यहाँ पे sigma bonds तो correct answer क्या होगा यहाँ option c अगला सवाल है कि 30 degree Celsius जो है उस पे 3 metals जो है वो कौन-कौन से liquid होते हैं अगर हम liquid metal के usual बात करें तो room temperature पे mercury और bromine जो है यह दोनों कैसे होते है liquid होते है metals non metal की बात नहीं हो लिए सिर्फ elements की बात हो लिए लेकिन जो gallium और cesium है यह दो ऐसे examples है जो room temperature से थोड़ा सा temperature बढ़ते ही यह change हो जाते है liquid के अंगर तो 30 degree Celsius क्योंकि अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है एक्वारीजिया के बारे में आपको पूछा है कि इसके अंदर कौन-कौन से दू ऐसी चीज़े हैं जो one is to three के mixture में होती है एक ती एक और तीन अनुपात के अंदर मिलने वाले ऐसे कौन सी दो चीज़ों का मेश्रण है एक्वारेजिया तो एक्वारेजिया के अंदर जो दो चीज़े आपको मिलेंगी वो कौन-कौन सी होगी एक्चन नूत्री मिलेगा आपको याना यह एक पार्ट मिलेगा और जो हाइड्रोग्लूरीक एसिड है उसकी सांदर्जा कित्मी होगी तीन गुना होगी एक्चन नूत्री से इसको एक्वारेजिया या फिर आप पूछेंगे कि इसका क्या काम है तो कुछ एक क्वारेज होते हैं जैसर के गोल्ड है हमारा एयु है उसके एलावा ब्लैटिनम प्लै जो है närде कुछ ऐसे एलेमेंट्संहें जो आसानी से सॉल्य बनायों यह dवनों सॉल्य होते हैं हमारे एक्वारेजिया में तो ऑप्टेंस देखते हैं कंसेंट नाइट्रिक आसर और कंसेंट्रिटिट हाइड्रोग्लॉरिक एक दम सही आंसर आपको इसमें रेश्यो का भी ध्यान रखना है अगर आपको सवाल में वन इस्टो थी बूला है तो पहले नाम उसी का आ इसमें जल वाश्प की अधिक्तम मात्रा कितनी हो सकती है वैसे तो हम सब जानते हैं कि जल वाश्प की मात्रा है वो जगर से जगर अलग-अलग होती है वहां पर कितनी हमेडिटी है कितना इस पे भी डिपेंड करता है लेकिन फिर भी अगर आप इसका जवाब देना चाहो तो maximum जो water vapor content है वो होता है 3 से 4% यानि सही जवाब कौन सा होगा option B अगला सवाल है the amount of chlorine available in water after disinfection is called यानि किटानू शोधन जो है disinfection जो है वो करने के बाद में chlorine की अगर जो मात्रा जल में बच जाती है उसे हम क्या कहते हैं तो किटानू शोधन क्या है यह ऐसी process है जिसको करके हम अगर कोई भी जीवान हो वहाँ पर present है तो हम उनकी death हो जाती है इस वज़े से उसे हम कहते है residual chlorine यानि कि अवशिष्ट chlorine जो पीछे बच जाता है उसे कहते है तो कर एक answer कौन सा होगा यहाँ पर option B अगला सवाल है कि what are the major pollutants of cigarette smoke cigarette smoke जो आपने usually देखा होगा cigarette smoking के लिए मना किया जाता है smoking और drinking को अच्छा नहीं माना जाता है तो उन सब के पीछे कुछ ना कुछ reason है तो cigarette smoke की वज़े से काफे सारी diseases होती है वो अलग और असवक्त जो smoke निकलता है उसके अंदर present होता है carbon monoxide तो यह दो चीज़े हैं जो इसके major प्रदूशक है प्रमुक प्रदूशक और correct answer कौन सा होगा यहाँ पर option B अगला सवाल है nuclear energy जो है nuclear energy एक mineral based energy source है ठीक है तो यह जो mineral based energy source है यह किस किस से derive किया जाता है uranium, thorium, plutonium या फिर सब से तो यह जो mineral based energy source है इसका main source है वो कौन है uranium तो correct answer यहाँ पर कौन सा होगा option A अगला जो सवाल है वो है कि the number of moles of solute present in one kg of solvent is called यानि कि एक kg अगर मान लेज़े आपके पास विलायक है उसके अंदर विलायक मोल्स के संक्या आपको अगर बतानी है तो आप उसे क्या कहेंगे तो दो चीज़े होती हैं एक होती है molality और दूसरी होती है molarity मोललता और मोलरता molarity को अगर हम इसी definition के अंदर अगर आप मुझसे पूछें कि एक लीटर अगर आपके पास विलायक है उसमें अगर मुझे विले के मोल्स के संख्या बतानी है तो मैं उसे कहूंगी molarity और इसी तरह अगर आप मुझसे एक केज़ी की अगर बात करेंगे तो उससे हम क्या कहेंगी molलता यूकि सवाल में बात करी गई है वन केज़ी सॉल्वेंट की तो सही आंसर कौन सा होगा molality इसी तरह अगर आपको इसके formula पूछा जाए तो molality का formula होता है number of moles उसके बाद में आपको बतानी होती है आपको बतानी होती है 1 kg solvent के अंदर ठीक है वो है molality तो यह हुआ हमारा सवाल अगला सवाल जो है वो है zinc sulfide के बारे में जो कुतर के खाते याने की चूहे की जैसे जो चार्वर होते हैं वो सारी rodents में आते हैं और जो zinc sulfide है उसे हम rodenticide की तरह rodents को मानने के लिए यूज़ करते हैं अगला सवाल है कि purest form जो है water का वो कौन सा है तो water का purest form है rain water अब आप कहेंगे कि rain water में तो acid rain और कितनी चीज़े आ जाती है फिर भी आप rain water को pure water क्यों कह रहे हो तो acid rain जो है वो तो अभी का concept है लेकिन अगर आप rain water की बात करें तो ground water जो है उसे भी आप कहेंगे कि उसे कह हैंगे हम तो purest form of water तो उसके अंदर तरह की impurities जो है वो mixed होती है लेकिन जब आप water cycle पढ़ते हैं तो जो भी water है उसका जब evaporation हो जाता है तो जितने भी salts हैं जो भी impurities हैं वो सारी जो है वो earth पे ही रह जाती है और जो fresh water है वो हमारा पहुंचता है atmosphere में और जो clouds का formation कर लेत है तो rain water भी अगर आप ना कहना चाहों तो clouds के अंदर जो water present है वो purest form of water होता है तो correct answer कौन सा होगा option B अगला सवाल है the material used in the manufacture of lead pencils lead pencils के manufacture के लिए हम किसे यूज करते हैं graphite को use किया जाता है इसलिए कहा जाता है कि जो graphite की pencils है उसे कभी भी आप electricity के socket में एंटर करके उसे पकड़ के ना रखें क्योंकि उसके बाहर जो wood present है वो तो एक जो electricity है उसका bad conductor है लेकिन उसके center में जो graphite present है वो electricity का good conductor होता है तो इस वज़े से आपको shock लगने की chances हो सकते है यह additional चीज जो मुझे याद आई तो मैंने आपको बता दी लेकिन lead pencils के अंदर आप ये ना कहें कि उसे lead से बनाया जाता है उसे हम किससे बनाते हैं graphite से अगला सवाल है कि if all the bullets could not be removed from gunshot injury of a man it may cause poisoning by मान अगर कोई इनसान है कोई एक जैसे army में हमारे soldiers हैं उनमें से किसी को bullets से injury हुई है वो gunshot हुआ है और अगर मांगीजे उसमें तीन bullets जो है वो shot की गई लेकिन हम उनको दो ही bullets को निकाल पाए या फिर अगर कितने भी amount एक या दो कितने bullets अगर body में रह गई है तो ऐसी कौन सा element है जिसकी poisoning उसको हो सकती है तो जो bullets होती है bullets के अंदर जो lead है सीसा जो है उसका एक major amount होता है तो bullets अगर रह जाती है तो उसमें lead poisoning होने की बहुत chances होते हैं जिसमें वो हमारे brain को काफी तरह से effect कर सकता है तो correct answer उसका कौन सा होगा option B अगला question है कि जो हमारा gastric juice है gastric rust जो है उसमें कौन सा अमल पाया जाता है तो gastric juice में मिलने वाला acid हमारा कौन सा होता है HCl होता है उसके अलावा इसमें कुछ enzymes present होते हैं लेकिन यहां क्योंकि बाद सर्फ अमल की हो रही है तो correct answer कौन सा होगा hydrochloric acid अगला सवाल है कि which of the following could be used as a fuel in propellant or rockets यानी जो rocket है हमारे उनमें इंधन की रूप में हम नीचे जब यह में उनमें से किसे यूज कर सकते हैं तो इंधन में जब भी हमें कोई चीज यूज करनी होती है तो हमारे पास एक चीज हमें याद रखनी होती है कि हमें एक oxidant यूज यूज करना होता है या फिर हमें एक oxidizer यूज करना होता है और oxidizer के साथ में हम यूजवली यूज करते हैं liquid hydrogen को अब oxidizer oxygen से तो अच्छा कौन होगा और oxygen में भी कौन सा हम यूज करते है liquid oxygen मतलब liquid oxygen और liquid hydrogen जो है उसको हम इंधन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं तो options match कर ले अगर काफी तरह से यूज किया जाता है जितने भी plasters अगर आपको कोई fracture हो जाता है तो उस वक जो plaster आपको लगाया जाता है वहां पे भी plaster of Paris का इस्तिमाल किया जाता है और यहां सवाल है कि यह किसके आंशिक निरजली करन्ट से इसका formation होता है तो gypsum जो है पहले आप क्योंकि यहां पे water molecules कितने है आधा water molecule बचा है इसलिए हम इसको हेमि हाइब्रेट कहते हैं अब यह बना आया हमने किससे है तो हमारे पास gypsum है जिसका chemical formula क्या है CASO4.2H2 इसके पास दो water molecule थे इसका हमने निरजली करन्ट किया निरजली करन्ट में हमने इसका पूर्ण निरजली करन्ट किया है जिसकी वज़े से हमें क्या मिला plaster of Paris POP तो correct answer यहां पे कौन सा होगा option B blue vitriol जो है वो copper sulfate का नाम होता है blue क्यों कहते है उसको क्योंकि वो appearance में उसका color जो हो blue होता है यह भी आपको पूछा चा सकता है अगला सवाल है water can be separated from alcohol अगर माल लीजए आपक यूस करेंगे distillation को क्योंकि पहले हम क्या करेंगे boiling point में जो difference है उनके according उनको boil कर देंगे और उसके बाद में उसका वापस condensation करेंगे तब ही तो हमारे पास दो अलग अलग जगह हमें alcohol और water मिलेगा हम सीधा उसको vapors बनागर कि उसको atmosphere में उडा नहीं सकते हैं तो correct answer कहों सा होगा इसका option c milk sugar पूछा है आपसे milk sugar क्या होते है तो जो हमारा milk है उसके अंदर जो sugar present है यानि जो carbohydrate present है उसे हम क्या कहते है milk sugar और उसका नाम क्या होता है lactose जो की एक monosaccharide है तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा option a अगला सवाल है कि जो petroleum जो है वो किन किन चीजों का mission होता है तो petroleum जो है वो hydrocarbons का mixture होता है तो correct answer क्या है इसमें option b कुछ सवाल है जिनके आपको answer याद रहते हैं होने भी जाए हैं उनकी answer आपको याद अगला सवाल है the gas which is used in filling weather balloons weather balloons को fill करने के तो weather balloon actually क्या है उसको आपको या balloon जो है उसको atmosphere में हम उपर के तरफ छोड़ते हैं तो उसमें आपके पास सब options है कि हम उसमें air fill करें hydrogen या helium अब आपको उसको atmosphere में ही छोड़ना है वायू मंदल में ही छोड़ना है तो वायू मंदल में air तो है अब माल लीजिए आपने जो balloon है उसके अंदर भी air ही fill कर दी त heavy का कुछ matter ही नहीं है next आपके पास जो option है वो है आपके पास helium का और hydrogen का अब आप कहोगे कि air को तो चलो आपने reject कर दिया लेकिन hydrogen और helium जो हैं यह दोनों तो light हैं यह दोनों हलके हैं हमारे air के comparison में तो इन दोनों में सब आप किसी एक को कैसे choose करोगी तो helium जो है वो हमारी ए चाहेंगे कि हमारा balloon जो हम जितनी मेहनत करके हमने भेजा है उसको हम hydrogen या फिर उसमें कोई ऐसा incident हो जिसकी वज़ा से अगर कहीं पर आग लग भी जाए तो आस पास से वो आग पगड़ लिए ऐसा हम नहीं चाहेंगे तो हम किसे use करेंगे helium को तो correct answer यहां कौन सा होगा option A अगला सवाल है कि hydrogen जो है वो atmosphere में हमें नहीं मिलता है क्यों नहीं मिलता है क्योंकि hydrogen जो है वो सबसे हलकी gas है वो air से भी हलकी होती है air में अगर आप बाकी gases को एक बार के लिए भूल भी जाओ तो air में हमारे पास सबसे ज़ादा है nitrogen जिसका atomic weight है 14 और hydrogen का अगर आप hydrogen से ज़ादा तो nitrogen ही हो गया अगर आप average निकालोगे भी तो भी कम से कम आले जिए 10 हो गया air का atmospheric weight तो भी hydrogen कितनी ज़ादा हलकी हो गई तो इतनी हलकी होने की वज़ा से जो earth है earth के atmosphere को ये exit कर जाती है इसे लिए hydrogen जो है उसका concentration बहुत कम मिलता है atmosphere के अंदर तो अगर हम बात करें तो कौन सा option सही होगा कि ये light gas है ये बहुत ही हलकी gas है अगला जो सवाल है वो है कि what is iodized table salt तो iodized table salt जो है यानि NACL जो iodized है उसको आप एक element कहेंगे एक compound कहेंगे एक heterogeneous mixture कहेंगे या फिर एक homogenous mixture कहेंगे सबसे पहले आपको पता होना शाहिए कि ये सब होते क्या है तो element अगर हम बात करें तो pure state में अगर कुछ है उसे हम कहेंगे element जैसे कि मान लीजे कि sodium हुआ, chloride हुआ, potassium हुआ, hydrogen हुआ, ये सब क्या है, element है compound अगर आप बात करें तो ये भी एक pure element ही होता है पर ये 2 या 2 से ज़्यादा elements का बना हुआ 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 जैसे आप केवल अगर NACL की बात करेंगे तो NACL किससे बना हुआ है बुरा, NACL, NACL, NACL लेकिन अगर आप NACL लेखेंगे तो उसके अदर आपको 2 elements में देंगे जो कि है एक sodium और दूसरा है chloride यानि compound जो है वो भी है तो pure लेकिन वो किससे बना हुआ होगा या तो 2 या 2 से ज़्यादा elements ही अब आपके पास आते हैं mixtures, mixtures क्या होते हैं? mixtures होते हैं 2 या 2 से ज़्यादा substances हैं आपके पास उनको आपने mix किया है लेकिन उनका जो mixture है उनका mixture है उसके अगर आप ratios की बात करेंगे तो वहाँ पे कोई भी जो fixed ratio है वो नहीं होता है यानि की उनको कोई एक fixed अनुपात में हमने नहीं मिला है बस हमने दो चीज़े उनको आपस में मिला दिया है अब वो heterogeneous भी हो सकता है और homogenous भी हो सकता है कि iodine को आप हर जगा बराबर मिलेगा हो सकता है कि concentration इदर इदर हो जाए तो इसलिए जो iodized result है वो किसका example होगा heterogeneous mixture का mixture क्यों क्यों क्योंकि दो substance हमने क्या-क्या मिला लिए iodination को आपने जो भी उसके लिए use किया है वो है और उसके साथ में NACL है तो mixture तो confirm होगा यानि homogeneous mixture है अगला सवाल है कि आपको दिये हुए कुछ organic compounds carbonic yogic है इन में से फली ये सुगंद किसकी होती है तो ester जो होते है उनकी खुश्बो fruities में होती है सुगंद उनकी कैसी होती है फली ये होती है तो correct answer इसका होगा option C अगला सवाल है which material is used to make electric heater electric heater या फिर electric bulb का wire है उन सब को बनाने के लिए आप कौन से wire को यूज करते हैं तो वहां पे हम यूज करते है नाइक्रोम के wire को नाइक्रोम के wire को क्यों यूज किया जाता है क्योंकि सबसे पहला तो ये है कि electric जुतनी भी आपके पास device है विध्यू होई चाहिए कि temperature बढ़ने पर ऐसा ना हो कि वो पिघली जाए तो इसका melting point जो है वो जादा होना चाहिए तो नाइक्रोम एक ऐसा substance है इसका melting point high होता है और दूसरा माइक्रोम का use क्या है कि यहां पर जो resistance है जो resistance क्या होता है current में जो रुकावट होती है resistance भी इसका कम है तो soap industry के अंदर जो by product है वो कौन सा होता है यानि कि मान लो आपने साबून बनाया है तो साबून के साथ साथ कौन सा substance बनता है तो जब हमने saponification की reaction पढ़ी थी saponification क्या है soap बनाने की जो process है उसके अंदर हमने देखा था कि साबून के साथ में glycerol का formation होता है तो correct answer इसका कौन सा होगा option B अगला सवाल है कि जो apple का flavor होता है वो किस वजह से होता है तो apple के अंदर जो ethanol है उसकी concentration के according उसका flavor अलग-अलग होगा और इस flavor की वजह भी कौन है ethanol यानि कि option C जो है वो हमारा सही जवाब है अगला सवाल है for determination of age which among the following is carbon dating method used यानि कि age को बता करने के लिए हम carbon dating method यू कि age पता करेंगे क्या पेडों की age भी हम इससे पता कर सकते हैं क्या चटानों की age हम पता कर सकते हैं तो जो जीवाश्म है और जो चटाने है इन दोनों की age जो है वो हम carbon dating जो हमारा method है उससे हम पता लगा सकते हैं तो correct answer कौन सा होगा इसका option D यानि कि एक और दो दोनों अग इसे ही जल के संपर्क में लेकर आए तो उससे बहुत आसानी से जो है colloidal villain बन गया colloidal solution का formation हो गया तो उसे आप क्या कहेंगे तो यहाँ पर दो चीज़े जिन में आप confuse हो सकते हैं और है hydrophobic collide और hydrophilic collide तो यह आपको याद रखना है philic term जहां कहीं भी आती है उसका मतलब होगा जैसे hydrophilic है तो यानि कि यह जल की तरफ आसानी से आकर्शित होगा इसे हम जल प्रीबी या फिर water loving भी कहते हैं इसी तरह hydrophobic जो है उसको हम कहते है water repelling यानि जो जल है उससे दूर भागेगा तो जल्दी से colloidal solution का निर्मान नहीं करेगा न इसलिए यहाँ पे सही ज हीट करोगी तो क्या बनेगा तो जब आप एक aldehyde को और उसके साथ में आप naoh या फिर koh के साथ में जब उसको heat करते हैं और aldehyde भी कैसा होना चाहिए ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर alpha hydrogen नहीं होने चाहिए तो उस वक्त आपकी जो reaction होती है उसे कहते हैं हम kennyzaro reaction जो की एक named reaction है और आपके पास जो substance बनता है वो कौन सा होता है alcohol यानि यहाँ पे आपके पास एक carbon का alcohol बनेगा और इस एक carbon का alcohol को हम क्या कहेंगे methyl alcohol इसे के साथ अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि जब आप concentrated H2SO4 है उसके अंदर dry KNO3 को add करेंगे तो brown fumes जो evolve होती है तो nitrogen का यहाँ कोई oxide है जिसकी brown fumes होती है और वो ही इस gas के अंदर इस reaction में evolve होगा और वो कौन सा है nitrogen dioxide जो की brown colored gas होती है तो correct answer कौन सा है इसका option C next question है हमें एक ऐसे polymer का नाम बताना है एक ऐसे बहूलक का नाम बताना है जिसे आप plastic crockery यानि कि प्लास्टिक की बरतन बनाने के लिए यूज़ में देते हैं तो आपने यूज़वली plastic की plates, काटोरियां वगरा देखी होंगी तो उनको बनाने के लिए हम जो polymer जिस बहूलक क यूज़ करते हैं उसे हम कहते हैं melamin या आपको सीधा याद रखना है कि melamin से हम plastic की बरतन मनाते हैं, correct answer यहां कौन सा हो जाएगा, option D अगला सवाल है आपसे पूछा है कि जो modern periodic table है आधोनिक अवर्थ सारणी जो है उसके अंदर कितने periods हैं तो हम बात कर लेते हैं दोनों periods और groups की तो हमारे पास 18 groups हैं और periods हमारे पास कितने हैं 7 periods हैं तो आपने periodic table देखा होगा इस तरह से तो यहां पे आपको 18 columns मिलते हैं तो जोने हम groups कहते हैं और इस तरह जो आपको मिलते हैं वो हैं हमारे periods जो कि कितने हैं 7 तो correct answer इसका कितना होगा option D अगला है कि आपको डालडा या वनस्पती घी अगर बनाना हो vegetable oil से चीख है वनस्पती तेल से तो आप कौन सी process यूज करते हैं तो इनके अंदर हम जो process यूज क hydrogen gas add करने से क्या होगा जो double bonds और triple bond है उनके टूपने की वज़े से जो valency खाली हो जाती है वहाँ पे hydrogen जाके attach हो जाएगा तो correct answer यहाँ पे कौन सा है hydrogenation यानि की option C आज का आखरी सवाल जो है वो है कि smoke जो है वो कैसे form होता है smoke जो है smoke कैसे बनता है smoke के जब particles हैं वो air के अंद smoke का formation होता है जिस तरह से fog की हमने बात करी थी fog धुन जो है उसके अंदर water droplets होती है gas के अंदर या atmosphere में उसी तरह smoke है तो correct answer कौन सा होगा option E यानि की solid के particles gas में dispersed होते हैं falling chemicals is used in photography यानि की यहां पर आपको कुछ chemicals दिये हुए हैं उन में से आपको बताना है कि photography में हम इन में से किसका इस्तिमाल कर सकते हैं तो usually क्या होता है photography में हम silver के जो hyalides हैं यानि की fluorine, chlorine, bromine इन सब को use करते हैं और उन में से भी जो silver bromide है उसको सबसे जादा यूज किया जात हैं और silver bromide के बारे में एक जिस और जान लेते हैं कि silver bromide जैसे इसके उपर light rays इसके उपर जब गिरती हैं उसके बाद में क्या होता है कि यह जो silver बाद में रह जाता है इसमें क्या होगा silver यहां पे plus one oxidation state में है silver zero oxidation state में convert हो जाता है और بعد में photographic जो है उसके अदर एक उपेक form म रह जाता है तो उस बज़े से इसे हम यूस करते हैं तो यहाँ कौन-कौन से जो compound CMMA से हमारा answer कौन सा होगा? Option B, जो है silver bromide. अगला question है, एक reaction दी है आपको, PbO plus carbon converts into Pb plus carbon monoxide. अब यहाँ पर आपको काफे सारे options दी हैं, सारे reduction, oxidation, oxidizing agent के हैं, तो हम पहले question में देख लेते हैं. जैसे हमने पहले oxidation state से पता लगाया था, तो यहाँ पे Pb plus 2 oxidation state में, oxygen minus 2 oxidation state में, carbon zero oxidation state में, lead zero oxidation state में, carbon यहाँ पे है plus 2 oxidation state में, और oxygen कितने में हैं, minus 2 में. तो अगर आप देखोगे lead और carbon को, तो carbon में क्या हो रहा है? जीरो से plus 2. तो जैसा हमने देखा, oxidation states यहाँ पे carbon से, carbon monoxide में जाने पे oxidation state में, जो conversion हो रहा है, वो क्या हो रहा है? zero oxidation state से plus 2 oxidation state. तो oxidation state अगर बढ़ रही है, chemical reaction में हमने सभी की oxidation state देखी, oxidation state देखने के बाद में, जब हमने carbon की दोनों oxidation states को compare किया, तो हमने क्या देखा? कि carbon की oxidation state, zero से plus 2 की तरफ जा रही है, यानि कि यहाँ पे increment हो रहा है, तो इसे हम क्या कहेंगे? oxidation कहेंगे, यानि carbon का oxidation हो रहा है, carbon का अगर oxidation हो रहा है, तो lead का क्या हो रहा है? reduction, अब हम बात करेंगे कि इन में से oxidizing agent कौन है, और reducing agent कौन है, oxidizing agent और reducing agent हम देखते हैं, जैसे कि carbon के लिए अगर आपको देखना है, तो आपको देखना होगा lead के साथ क्या हो रहा है, अगर lead का reduction हुआ है, तो oxygen क्या है? oxygen है reducing agent, और इसी तरह lead आपका क्या हो जाएगा? oxidizing agent, तो options जो दिये हैं, वो हम देख लेते हैं, PBO, PBO के बारे में दिया हुआ है, कि PBO oxidized हुआ है, तो PBO जो है, minus 2 से zero oxidation state में चला गया है, तो आप देखेंगे, कि यहाँ पे negative, minus 2 नहीं है, sorry, lead का तो plus 2 था ना, plus 2 oxidation state से zero oxidation state में चला गया है, oxidation state कम हुए है, तो यह oxidize नहीं हुआ है, reduce हुआ है, कहा है कि carbon जो है, वो oxidizing agent की तरह काम कर रहा है, तो carbon के वह लिए मैंने क्या होता है, carbon का तो खुद का oxidation हो रहा है, तो वो किस तरह से add करेगा? reducing agent, क्या होती है, जिसके अंदर oxidation और reduction, दोनों reaction present और दोनों हमने यहाँ पे देखी है, तो इसलिए यह option भी क्या होगा, गलत होगा, अगला question है कि sigma bond जो है, और pi bond का comparison किया हुआ है, sigma bond जो है, वो weak होता है, strong होता है, unstable होता है, कैसा होता है, कि sigma bond जो है, वो pi bond से ज़ादा stronger होता है, तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, option A, अगला question है, which one of the following is extensively used for sterilizing water, water के sterilization के लिए, या फिर उसको किटानू रहे करने के लिए, हम कौन से chemical का use करते हैं, तो हमने पहले chlorination पढ़ादा water के बारे में, तो chlorination के लिए हमें direct chlorine या chlorine तो मिलने वाला नहीं है, तो हम उसके लिए use करते हैं bleaching powder को, अब आप पूछेंगे bleaching powder का formula, bleaching powder का formula होता है, CACLO hold wise, और इसको हम कहते हैं calcium hypo chloride, तो हम bleaching powder को use करेंगे, sterilization के लिए, किटानू रहेत करने के लिए, और वहां से हमें जो chlorine थी, वो extract हो जाएगी, तो यहां पर correct answer कौन सा होगा, option A, जो कि क्या है bleaching powder, अगला question है कि higher altitudes के उपर, जो boiling point है liquid का, उस पर क्या फरक पड़ेगा, तो सबसे पहले तो सवाल ये है, कि higher altitudes पे जाने पे, अधिक उचाईयों पे जानने पे क्या होता है, तो एक important चीज जो हम पढ़ते हैं, कि atmospheric pressure जो होता है, दाब की अगर हम बात करें, तो atmospheric दाब जो है, वो कम हो जाता है, और boiling point जो हम calculate करते हैं, तो उसके अंदर atmospheric pressure का भी रोल होता है, तो अगर atmospheric pressure कम हो रहा है, तो boiling point पे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और इसी तरह अगर ये सवाल आपको, sea shore पे या समुदर किनारे पे पूछा जाएगा, तो इसका answer opposite हो जाएगा, क्यों, क्योंकि वहाँ पे atmospheric pressure जो है, वो बढ़ जाता है, सवाल था higher altitudes के बारे में, तो boiling point क्या होगा, boiling point decrease होगा, यानि की option B, अगला सवाल है, which of the following does not have 8 valence electrons, यानि की संयोजग electronों की संख्या 8 जो है, वो किसमें नहीं है, तो यहाँ पे आपको सारी जो gases दे हुई है, वो noble gases दे हुई है, helium, neon, argon और xenon, इसमें से जो helium है, उसमें total number of electrons, जो हैं, वो ही 2 हैं, तो इसमें valence shell में 8 electrons तो होई नहीं सकते, उसके अलावा जितनी भी noble gases होती है, सबके अंदर valence shell में कितने electrons होते हैं, 8 electrons, सही होजग electron कितने हैं, 8, तो सही आंसर यहाँ पे कौन सा होगा, option A, अगला सवाल है, जो cream है, cream gets separated out of milk when it is churned, जब दूद को मता जाता है, तो malay जो है, वो अलब क्यों हो जाती है, कौन सा force ऐसा लगता है उसके उपर, तो जब उसको हम मत से हैं, तो उसमें gravitational force का कोई भी role नहीं होता है, उसमें हम क्या करते हैं, हम कुछ भी ऐसे devices यूज़ करते हैं, जिसमें उससे regular circular motion होता रहता है, तो उस वक्त क्या होता है, जो centrifugal force है, यानि कि जो center से दूर की तरफ जाते हैं, उन force की वज़र से, जो है, malay जो है, वो दूद से अलग होती है, तो यहाँ पर एक सही answer कौन सा होगा, centrifugal force, अगला सवाल है, हैबर्स प्रोसेस के बारे में, हैबर्स प्रोसेस जो है, उसे हम कभ यूज़ करते हैं, और क्या बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो हैबर्स प्रोसेस एक named reaction है, जहाँ पर हम ammonia का formation करते हैं, और जो reaction होगी, वो क्या होगी, N2 प्लस H2 converts into NH3, अगर आपको यह reaction बैलेंस करनी है, तो आप कैसे करेंगी, यह इसकी complete reaction है, एक चीज़ और जो आपसे पूछी जा सकती है, कि यहाँ पर catalyst की तरह किसे यूज़ करते हैं, तो iron जो है, उसे यहाँ पर catalyst की तरह यूज़ करते हैं, तो किसका formation हुआ, ammonia का, और correct answer कौन सा हुआ, option B, अगला सवाल है, which among the following is fool's gold, मूर्खों का सोना किसे कहा जाता है, तो यानि कि ऐसे कोई चीज़ होगी, जो सोने जैसी दिखती तो होगी, पर सोना होगी नहीं, उसी को हम मुर्खों का सोना कहेंगे, तो यहाँ पर आपको काफी options दिए हुए हैं, इन में से एक और होता है iron का, और वो iron का और कौन सा होता है, iron sulfide, यानि की FES2, और इसका एक और नाम है, इससे भी आपको पूछा जा सकता है, यहाँ से हम pyride भी कहते हैं, तो यह जो iron का और है, उसे हम कहते हैं, क्या कहेंगे, fool's gold, तो correct answer कौन सा होगा, option B, अगला जो सवाल है, अगला सवाल देख लेते हैं हम, अगला सवाल है कि, the purity of gold जो है, gold सोने की शुदता, जो हम carrots में express करते हैं, यह सब नहीं है, पूरा जो एकदम से शुद, 100% शुद या फिर purest, सबसे शुद अगर कोई है, वो है, 24 carats, अगला है bucky balls के बारे में, कि bucky balls जो होते हैं, आ basically किसके allotrops होते हैं, allotrops अगर आप बात करें, तो carbon के allotrops हम पढ़ते हैं, और उसके तीन allotrops हम पढ़ते हैं, वो कौन-कौन से हैं, graphite है उसका allotrop, उसके अलावा उसका allotrop जो है, वो diamond है, और last में हमने bucky balls या फिर, football shaped की जो balls थी, वो हमने पढ़ी थी, तो यह सारे किसके allotrops हैं, carbon की, तो सही जवाब कौन सा होगा, option A, अगला जो सवाल है, वो है कि the lusher of the metals is because of, जो metals के अंदर चमक होती है, धातों के अंदर वो किस वज़े से होती है, तो metals के अंदर चमक होती है, वो क्यों होती है, क्योंकि उनके अंदर free electrons होते हैं, और free electrons होने के वज़े से क्या होगा, जो भी light उनके उपर पड़ती है वो उसको absorb करेंगे थोड़ी amount में और बाद में उसको वापस reflect कर देते हैं और हमें जो भी चीज चमकती हुई देखती है या फिर even हम जो भी चीज़ों को देख पाते हैं वो उसी वज़ा से होता है जो light को reflect करते हैं options हम देखते हैं पहला है high density due to closed packing of atoms high density का कोई भी reason या फिर किसी भी तरह से वो चमक से related नहीं होती है high polish, polish करने से कोई चीज थोड़े दिन चमक सकती है पर कभी न कभी तो उसकी चमक कम हो ही जाएगी reflection of light परावर्तन की वज़ा से और परावर्तन भी क्यों क्योंकि उसके अंदर मुक्त electron जो है वो present है तो सही answer कौन सा हो गया option c last option है absorption of light due to presence of cavities absorption of light तो होता है पर चमक जो है वो केवल absorption से कभी नहीं होगी चमक हमेशा किस वज़ा से होगी reflection से परावर्तन से अगला सवाल जो है वो है one of the falling is used to dissolve noble metals noble metals जो है उत्कृष्ट धातू उनको dissolve करने के लिए गलाने के लिए आप इनमें से किसे यूज़ कर सकते है तो सबसे पहले आपको पता होना शाहिए कि noble metals जो है वो कौन कौन है तो आपका जो gold है silver जो है वो platinum जो है इनको हम noble metals कहते हैं क्यों क्योंकि यह जादा reactions नहीं करते हैं लेकिन अगर मान लो आपको इसको dissolve करना है तो हम किसे use करेंगे aqua ragia को aqua ragia में क्या होता है hno3 होता है hno3 के कितने parts होते हैं 1 और hcl के कितने parts होते हैं 3 यह 1 is to 3 ratio में होता है तो सही answer इसका कौन सा होगा option d अगला सवाल है immersion के बारे में कि immersion जो है एक colloid है यह तो इन्होंने बता दिया और एक किस का colloid है तो immersion कहते ही मुझे याद आता है milk की milk की भी नहीं तो अगर आप कह सकते है oil in water की तो इसके अंदर आपको कौन कौन सी दो चीज़े dissolved दिखती है दोनों liquid है oil भी liquid है और water भी liquid है और यह colloid है तो हम इसे क्या कहेंगे liquid in liquid यानि कि यह दोनों जो घुलने वाले substance है वो liquid ही है वो तरल ही है और एक और चीज इनके बा अगला सवाल है कि percentage of carbon जो है steel के अंदर वो कितना प्रतिशत होता है तो हमें बता है steel जो है वो भी हम carbon के, carbon नहीं sorry iron के साथ में extract करते हैं बस इसमें extract नहीं करते हैं iron के अंदर ही कुछ additional properties हम बाहर से include करने के बाल में steel का formation होता है तो iron के अंदर हमने major impurity पढ़ी थी वो थी हर जगा carbon और इसी के साथ हम से पूछा है कि steel के अंदर कितना carbon का percent होता है तो 0.1 से लेकर के 1.5% तक जो impurity carbon की होती है वो किसमें होती है steel में होती है तो सही जवाब इन में से कौन सा होगा option A अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं addition of gypsum to potland cement helps in अगर आप cement में gypsum को add करोगे तो किसमें help करेगा तो cement के अंदर हम जो gypsum को add करते हैं वो specially हम करते हैं कि जो hardening है उसका कठोर या उसकी मजबूत होने की जो time है या फिर जो rate है उसे control करने के लिए अब एक होता है settling time में क्य settling time वो time होता है जिसके अंदर जो cement है वो एक बहुत जादा hard हो जाती है settling time के बाद में खतम होने के बाद में यानि कि वो एकदम से पूरी मजबूती में आ जाती है और अब उसके अंदर कुछ भी plasticity जो है वो नहीं बची है तो gypsum क्या करता है ये जो settling time है इसके duration को बढ़ यानि कि उसे जल्दी से settle नहीं होने देगा तो इसलिए हम जब सम को add करते हैं तो options आप देखोगी तो हम strength पे कुछ नहीं कर रहे हैं strength जो भी होगी वो indirectly होगी हमारा काम है settling time को देखना rapid settling time तो हमें settling time को शीगर नहीं करना है हमें उसे देरी से लाना है उसे हमें बढ़ाना है उसकी duration को तो हम क्या करेंगे सही जवाब है इसका preventing rapid settling of cement यानि शीगर जमने से हमें उसे रोकना अगर है तो हम उसे क्या करेंगे उसमें gypsum डाल देंगे तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option c अगला सवाल है which of the following is a monoatomic gas इनमें से कौन सी gas है जो monoatomic gas है तो हम जानते है oxygen nitrogen N2 form में exist करता है nitrogen N2 में और fluorine F2 में अब बचा neon neon कौन सा है noble gases का example है inert gases का और neon जो है वो monoatomic form में ही exist करता है सही जवाब इसे लिए इसका कौन सा हो जाएगा option b अगला सवाल है carbamide क्या है तो carbamide वो urea का ही दूसरा नाम है NH2CO NH2 अब पूछा के आए कि urea को हम किस तरह से use करते हैं तो यह सवाल तो बहुत ही common है सब जानते हैं अगर आपको थोड़ी बहुत बेगरी culture की जानकारी हो होगी तो यूरिया जो है उसे हम as a fertilizer use करते है fertilizer के बारे मैंने आपको बताया था कि तीन चीज़े important होती है उसमें NPK इसमें से nitrogen जो हमें भरपूर मातरा में यूरिया से मिल सकता है तो हम इसे use करेंगे as a fertilizer अगला सवाल है cement के बारे में cement is formed by strongly heating a mixture of cement का मानलीच अगर आपको न formation होगा तो cement को बनाने के लिए हमें चाहिए होता है एक तो limestone की जरूरत होती है हमें और limestone के साथ में हमें चाहिए होता है clay अब limestone का formula अगर आप मुझसे पूछेंगे limestone क्या है तो limestone है calcium carbonate तो आपकी जो reaction होगी वो क्या होगी calcium carbonate और clay जो है इनको high temperature पे जब heat किया जाता है तो बाकी byproduct के साथ में cement का भी formation होता है तो correct answer इसका कौन सा हो जाएगा option B अगला सवाल है कि 100% pure ethanol जो उसे क्या कहा जाता है तो 100% pure ethanol सबसे पहले उसको achieve करना बहुत मुश्किल है क्योंकि जो भी ethanol हमारे पास होती है उसके अंदर हम regular distillation से यानि कि उसमें जो भी water content है उसको reduce कर करके जो ethanol का concentration उसको बढ़ाते है लेकिन सबसे जादा pure जो alcohol का form होता है हम कहते है absolute alcohol तो सही आंसर इसमें कौन सा होगा option C rectified denatured और power alcohol इन सबकी बात हम पहले कर चुके हैं तो हम यहाँ पे discuss करेंगे सिर्फ option C जो की है पूर्ण शराब 100% शुद इथैनॉल होता है इसमें अगला प्रशन है कि जो oxy acetylene flame है oxy acetylene का एक flame बनाया गया है उसका temperature पू को मिलता है वो मिलता है आपको 3000 से 3400 या 3300 डिगरी celsius तक तो अगर आप इसके आसपास के options यहां देखेंगे तो आपको बिलेगा 3200 डिगरी celsius तो यह तो temperature इसमें कुछ explanation नहीं है या आपको याद रखना है अगला सवाल है कि एक refrigerant है freon नाम का शीतलक है आपको बताना है क कि उसका chemical formula क्या है तो freon जो है उसका chemical formula होता है ccl2f2 यानि कि carbon की जो चार valences है उसमें दो पे fluorine अटाज है और दो पे कौन अटाज है chlorine अटाज है तो chloro-fluoro carbon जो हम कहते हैं chloro-fluoro भी है यहां पे chloro भी है तो यह एक cfc का example है इससे bam भी कर दिया गया था बाद में क्यों क्य greenhouse effect cause करता है अब हम formula देख लेते हैं difluoro-dichloro-methane इसका ठीक answer है क्योंकि इसमें एक carbon है तो हम एक carbon का इसको नाम दे देंगे और साथ में इसके जो भी substituents है functional group है उनके नाम तो option B जो है वो correct है आपको यहाद रखना है ccl2f2 जो है वो freon का chemical formula है अगला सवाल है a balloon filled with helium मानलो तो आपने गुबारा है उसे helium से fill किया है वो air में rise होता है क्यों rise होता है तो यह जो जितने भी rise होने वाले सवाल होते है यह density से related होते है density और density के में भी अगर आप बात करो तो भी आप atomic mass जो है उससे भी कभी कभी इन questions को solve कर सकते हो तो सवाल जो है वो है air और helium के बीच मे तो air और helium में हलकी gas कौन होगी helium का atomic weight तो 4 है अब air आप कहोगी कि यह तो एक gases का mixture है तो इसमें से हम सबसे जो जादा पाई जाने वाली gas है उसको एक बार देख लेते हैं जो कि है nitrogen और nitrogen को आप देखोगे तो उसका atomic mass कितना होता है 14 तो अगर आप बाकी gases को भी इसमें include होगे तो कम से कम 12 या 10 के आज पास तो इसका atomic weight आएगा ही यानि helium जो है वो काफी हलकी है air से और ऐसा होने से क्या होगा कि वो जो है गुबारा जिसके अंदर हमने helium भरी है वो हवा में उड़ेगा सवाल है आपके पास helium less dense होता है air से हाँ एकदम सही बात है और यही आंसर जो है वो हमारा सही है बाकी options जो दिये गए हैं कि weightless होता है upward force लगाती है air यह सारे जो options है वो गलत है यहाँ हम बात करेंगे सिर्फ density की तो सही option कौन सा है यहाँ पे option C अगला है कि जो water है पानी जो है उसके कितनी crystalline phases जो है वो हम जानते है तो हम जो phases usually जिनकी हम बात करते हैं वो हम बात करते है solid की, liquid की और gas की यानि की water की, sorry ice की water की और water vapors की लेकिन जो crystalline phases के अगर हम बात करें तो water की water के कितनी crystalline forms अब तक discover हो चुकी है, वो है 15 इसलिए यहाँ जो सही answer है, वो कौन सा होगा, option C, 15 crystalline phases है, वो discover हो चुकी है, अगला सवाल है which among the following is an organic mineral, यहाँ पर जो दिये हुए examples आपको इनमें से carbonic खनीज कौन है, तो आप carbonic खनीज क्या कहेंगे, वो कोई भी substance जो किसके से बना हुआ होता है, carbon से, hydrogen से, तो अगर आप options देखोगे, amber, hornblend, ignite और enelsim, तो इनमें से जो amber है, वो बना हुआ होता है, carbon और hydrogen से, यानि कि एक hydrocarbon या फिर उसे हम organic mineral कहेंगे अगला सवाल है, जो चर्म शोदन उद्ध्योग है, उनके अंदर कौंसा ऐसा heavy metal है, जो कि टॉक्सिक है और वो उनमें पाया भी जाता है, तो यह जो industries होती है, इनके अंदर पाये जाने वाला जो टॉक्सिक heavy metal है, वो कौंसा है, chromium, तो सही answer कौंसा होगा इसमें, option C, next question है, which of the following, कौंसा ऐसा अंदीची options में से ऐसा है, जिसके अंदर lead जो है, उसका high content होता है, तो जो high octane fuels होते हैं, जितना high content उनमें, जितना high उनका octane number होता है, उतना ही जादा उनके अंदर lead का concentration होता है, तो अगर आप options देखोगी, तो आपको पता चलेगा, कि coal, जो है, coal के अंदर तो lead की कोई concentration नहीं है, cooking gas, जो है, LPG हम यूज करते हैं, उसके अंदर भी lead का कोई content नहीं होता है, यानि सबसे high तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन जो high octane fluids वाले, octane fuels हैं, जिनको हम autobiles में यूज करते हैं, उन्हीं के अंदर lead की concentration ज़ादा होगी, अगला सवाल है, cyclotron के वारे में, cyclotron क्या है, तो cyclotron एक device जो थी discover करी गई थी, जिसमें जो charged particle है, उसको हम यहाँ पे accelerate करते हैं, और charged particle जो है, उसको किसकी presence में accelerate करते हैं, magnetic field accelerate करना, यानि ऐसी मतलब उसके अंदर, इस तरह से हम उसको rotate करते हैं, कि उसका acceleration जो है, speed जो है, time के साथ में बढ़ती रहती है, तो cable charge particle नहीं है, यह charge particle को accelerate करने की एक device है, तो correct answer कौन सा होगा, a particle accelerator, अगला सवाल है, for generation of biogas, यानि बायो गैस का अगर आप नर्मान करना चाहते हैं, तो कौन से materials हैं, कौन सी वो चीज़े हैं, जिनको आप commonly use करेंगे, तो बायो गैस को हम gober gas भी कहते हैं, अगर आपको याद होगा, तो यहां से हम सीधा पता लगा सकते हैं, कि जितने भी जो animal के waste हैं, पशूओं के अपशिष्ट हैं, जादा तर हम उसको use करते हैं, उसके साथ साथ में ऐसा नहीं है, कि आप फसलों के अफशेश वगएरा, या फिर ये सब use नहीं कर सकते, लेकिन main उसके अंदर जो होता है, हमेशा वो कौन होता है, अगला जो सवाल है, वो है raw materials used for the manufacture of glass, अगर मान लो आपको glass बनाना है, glass बनाने के लिए आपको raw materials जो हैं, कच्छे सामगरिया किस किस के जरूरत होगी, तो आपको जरूरत होगी sand की, soda की और limestone की, चुना पथर की, बालू, सोडा और चुना पथर, इन तीनों से हम किसका नर्मान करते हैं, glass का, तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा होगा, option A, अगला सवाल है, वो है which of the following is used in welding, broken pieces of iron rails and machine parts, जो जैसे machine हों में अगर टूट फूर्ट हो जाती है, तो maximum part उनमें लोहे का बना हुआ होता है, इसे ही तरह जो हमारी rail की पट्रिया है, लोहे के पट्रिया, अगर उनमें कहीं पे कुछ टूट फूर्ट हो जाए, तो हम welding करते हैं वहाँ पे, तो welding के अंदर हम किसे use करेंगे, तो welding में use किया जाता है, aluminum powder को किसे use करते हैं हम, aluminum powder, तो option C जो है वो यहाँ पे सही है, next question है, BOD के बारे में, BOD सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए, कि क्या है, BOD होती है, biochemical oxygen demand, तो आदे question ऐसे होते हैं, जो अगर आपको full form पता हो, तो आप उनसे उनका मतलब पता लगा सकते हैं, तो biochemical oxygen demand क्या होती है, कि पानी के अंदर, जल के अंदर जितना भी content present है, organic material जितना भी present है, उसको oxidize करने के लिए, जितनी आपको oxygen की concentration चाहिए, जितनी मात्रा में आपको चाहिए, उसका oxygen करने के लिए, उस organic material का उसे हम क्या कहेंगे, biochemical oxygen demand, BOD, तो जो अफशेश है carbonic, हम उसे यह नहीं कहेंगे, हमें उसको क्या करना है, उसका oxygen यूज़ ठीक लग रहा है, जैवरसाइनिक oxygen जो हम इसको हम इस्तेमाल कर, उसके लिए हमें कितनी oxygen की ज़रूरत है, तो correct answer कौन सा होगा, option B, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगला सवाल है, which of the following produces highest amount of energy upon oxidation, यानि आपको नेचे कुछ जो options दिये हुए, उनमें सबसे ज़ादा जो energy, सबसे ज़ादा उर्जा जो है, उसका, वो कब बनेगी उनकी oxykaran होने पे, तो protein, fat और glucose दिया हुआ है, तो ये शायद मानुशरीर की बात करी गई है, तो मानुशरीर में अगर आप देखोगे, glucose एक carbohydrate है, उसके अलावा protein है, और आपके पास वसा है, fats है, तो fats जो है, उसकी energy, वो जतनी energy produce करता है, वो almost double होती है, 8 से 9 calories produce होती है, fat से, और protein और carbohydrates से, 4 calorie के आसवास energy produce होती है, तो सबसे ज़्यादा calorie किस से produce हुई, वसा से, तो सही answer हमारा कौन सा होगा, option B, अगला सवाल है, the metals commonly used for electroplating are, electroplating के लिए हम जो metals use करते हैं, वो फिर से जो हमारे थोड़े noble metals हैं, या फिर जो कीमती precious metals हैं, उनको हम usually use करते हैं, जैसे कि copper हुआ, nickel हुआ, silver वगरा इन सब का use किया जाता है, तो अगर आप यहाँ पे options देखोगी, तो sodium का इस्तिमाल हम नहीं करते हैं, तो सही answer जो आपको मिलेगा, वो होगा chromium, copper और nickel, तो यह जो है आपका सही answer है, अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं अब, which of the following in automobile exhaust can cause cancer, automobile exhaust के बारे में हमने बात करी थी, कि अगर आपको पूछा जाए, सबसे जादा ऐसा element कौन सा निकलता है, वो होता है lead, gas अगर आपको पूछी जाए, तो वो है carbon monoxide, लेकिन अगर आपको पूछा जाए, कि ऐसा कौन सा substance निकलता है, जिससे cancer भी हो सकता है, तो वो होते हैं हमारे polycyclic hydrocarbon, यानि ऐसे carbonic पदार्थ, जिनके अंदर cycles जो हैं, जो हमारे इस तरह की benzene rings और cycles वगएरा है, उनका number बहुत जादा हो, ये cancer produce कर सकती हैं, तो सही जवाब कौन सा होगा, option D, अगला सवाल है bleaching powder के बारे में, bleaching powder जो है उसको हम पीने के जल में किस तरह से use करते हैं, उसको हम disinfectant की तरह use करते हैं, disinfectant यानी kitanu नाशक, तो सही आंसर कौन सा होगा, option A, इमें बाकी जो सवाल है, जैसे antibiotic है, antibiotic bacteria के एगेंज रूते हैं, और जैसे जो दवाईयां हम लेते हैं, streptomycin वगएरा, वो सवाती है antibiotic में, उसके लाबा antiseptic जो है, coagulant जो है, तो इनको इस तरह से बाटर में, हम इसे use नहीं करते हैं, इस सिर्फ होता है कि टार्णू नाशक, अगला सवाल है, आपको पूचा है कि, atomic weight जो क्लूरीन का है, वो 35 बताया है, तो क्लूरीन के बारे में, मैं जानती हूँ कि, क्लूरीन को हम रिप्रेजन करते हैं, 17 और 35 से, जिसमें 35 अगर उसका atomic weight हमें बताया गया, और हम जानते हैं, कि उसका atomic number है, वो 17 है, यानि कि उसके अंदर number of protons, और जो atomic number होता है, वो हमेशा same होता है, तो वो कितने हो जाएंगे, 17 और बाकि जो neutrons पूछे गएं, तो हम जानते हैं, कि यह जो atomic mass होता है, यह atomic mass किसके equal होता है, number of protons और neutrons के बराबर, तो atomic mass अगर आपको 35 बताया है, protons अगर 17 हैं, तो बचे हुए क्या होंगे, आपके पास neutrons, और neutrons के संख्या कितनी हो जाएगी, आपके पास neutrons, neutrons के संख्या हो जाएगी, आपके पास 18, यानि neutrons हैं, आपके पास 18, और protons कितने हैं, 17, तो options match कर लेते हैं, 17 protons, 17 neutrons, पहला option ही हमारा, जो है, वो क्या है, सही है, तो option A, जो है, वो correct option है, अगला सवाल है, cement जो है, का मिश्रन है, तो cement है, cement वो मिक्षर होता है, calcium silicate का, और calcium aluminate का, यानि कि इसमें, आपको जो elements मिलेंगे, वो होगा, silica, calcium और aluminium, तो correct answer कौन सा है, option A, calcium silicate, और calcium ferrit iron नहीं होता है, इसमें aluminium, जो का content वो पाया जाता है, अगला question है, वो यह है, कि which among the following, इनको quick silver किसे कहते है, तो mercury जो है, उसे quick silver नाम से जाना जाता है, यह उसका पुराना नाम है, तो correct answer कौन सा होगा, इसका option B, अगला सवाल है, कि electric bulbs जो होते हैं, उनमें कौन सी gas फिल की जाती है, तो उनमें कोई भी inert gas फिल करी जाएगी, यह बात हम पहले कर शुके है, उनका जो wire होता है, वो किसका बना हुआ होता है, नाइक्रोम का, और तो इसलिए हम यहां से, जो inert gas है, उनको छांट लेते हैं, nitrogen एक inert gas नहीं है, carbon dioxide नहीं है, argon है, oxygen भी नहीं है, इसलिए हम argon को use करेंगे, तो सही answer कौन सा होगा, option C, अगला सवाल है, which among the following are generally found in free state, free state में जो है, कौन से जो आपको elements है, किस group के elements मिलते हैं, तो usually जो हमारी elements होते हैं, gold बगएरा, silver बगएरा, वो सिर्व आपको मिलते हैं, free state में, जो के included हैं, आपके group 11 elements के अंदर, तो correct answer कौन सा होगा, option A, और वो free state में क्यों मिलते हैं, क्योंकि वो जादा reactive तो होते नहीं हैं, इसलिए बाकी elements, usually आपको compounds में मिलेंगे, और यह कैसे मिलेंगे, आपको free form में, अगला सवाल है, the gas that is used in the manufacture of वनस्पती घी, वनस्पती घी जो है, उसके अंदर हम पहले बात कर चुके हैं, यहां पर इलकीन, इलकीन और इलकाइन, saturation और अंस्पती घी जैसे, जैसे single bond है, आपके पास double bond और triple bond, तो इन में जब आप हाइडरोजेनेशन कर दोगे, unsaturated compounds के अंदर, hydrogenation करने से आपको क्या मिलेगा, single bonds मिलेंगे, और उसी के साथ ही वनस्पती घी या इस तरह के, unsaturated products जो हैं, वो बनते हैं, तो यहां पर हम क्या करते हैं, hydrogenation, hydrogen gas का addition, तो correct answer कौन सा है, इसका option C, अगला सवाल है, which among the following is popularly called hypo, यानि नीचे आपको जो options देवें, हम इसे hypo किसे कहा जाता है, तो hypo जो है, hypo हम कहते हैं, Na2S2O3 को, जिसको हम जानते हैं, जिसका दूसरा नाम जो आपको यहां दिया हुआ है, वो है sodium thiosulfate, तो सही जवाब इसका कौन सा होगा, option C, अगर आपको formula भी पता है, तो आप देख सकते हैं, कि इसमें sulphate है, तो आप phosphate, nitrate या bromide को क्यों टिक करोगे, इसे लिए आपको at least एक चीज़ और जो important है, हाइपो बगएरा, उनके बारे में तो formula और उनकी names दोनों पता होने चाहिए, अगला question जो है, अगला सवाल है कि नॉन स्टिक किचन वेर्स जो होते हैं, यानि कि रसोई के वो बड़तन जो खाना है वो चुपता नहीं है, जो थोड़े से आपने अगर कभी देखे हूं, थोड़े से ब्लाकिश कलर के होते हैं, उनका जो बेस होता है, वो थोड़ा सा अलग कलर होता है, उनमें किसके कोटिंग करी जाती है, तो उनमें कोटिंग करी जाती है टेफलॉन की, टेफलॉन एक पॉलिमर है, एक बहूलक है, अब आप पूछेंगे कि यह किसका पॉलिमर है, तो टेफलॉन जो है, वो poly tetrafluoroethene का polymer है यानि कि इसके अंदर कौन होता है poly के आगे वाली term जो कि क्या है tetrafluoroethene तो इसका आप formula भी देख सकते हैं यानि कि यहाँ पर जो repeat होने वाली unit है वो क्या होगी आप एक ethene बना लो ethene के अंदर जो दो आपको खाली bond दिख रहे हैं repeat होने के क्या बनाएगी teflon अगला सवाल है which one of the following minerals is found in monazite sand monazite sand के अंदर आपको कौन-कौन से minerals मिलेंगे तो monazite sand के अंदर आपको नीचे जो elements दिये हुए जो minerals दिये हुए हैं उनमें से आपको thorium मिलेगा तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option c अगला सवाल है कि magnesium जो है वो किस-किस का alloy होता है magnesium आप इससे नाम से ही देख सकते हैं magnesium यानि कि magnesium और aluminium यह ऐसा लग रहा है ना कि इन दो नाम को fuse करके बनाया हुआ हो तो यही एकदम सही आप अगर ऐसा सोच रहे है तो एकदम सही है सही जवाब इसका कौन सा होगा aluminium और magnesium दोनों को जोड के हमने बनाया magnesium नाम और दोनों को mix करके हमने बनाया यह alloy अगला सवाल है detergents के बारे में कि detergents क्या होते है detergents होते है sodium salt sodium salt भी किसके sulfonic acid के या benzoyic acid के तो जो soaps होते है sorry जो detergents sodium salts भी जो है वो तो होती है हमारी soaps और sodium salt जो sulfonic acids के होते हैं वो कौन होते हैं हमारे detergents तो option B जो है वो सही है अगला सवाल है कि वो neon gas आपको बताने है जो radio therapy में यूज की जाती हो तो R for radio therapy, R for redon redon जो gas है उसको हम use करते हैं radio therapy के लिए तो सही जवाब कौन सा होगा यहाँ पर option C आज का आखरी सवाल जो है the substance that is added to make natural rubber strong and bouncy यानि कि natural rubber के अंदर अगर आपको उसे strong बनाना है उसे bouncy बनाना या फिर उचलादार बनाना है उसके elasticity, plasticity या इस तरह की कोई भी properties जो है उसमें अगर आपको change करना है तो आप क्या करेंगे आप उसको उसको उसमें कौन add करेंगे आप उसमें sulfur add करेंगे और ऐसा करने से इस process को हम क्या कहेंगे vulcanization और सही रवाब जो यहाँ पर कौन सा है वो कौन सा होगा option C option of the following is used as an explosive यानि नीचे आपको जो options दिए हुए है उन में से कौन सा ऐसा option है जिसे आप vispotec की रूप में यूज कर सकते हैं phosphorus stricloride होता है pcl-d mercuric oxide है graphide जो की carbon का एक carbon का एक compound है उसके साथ ही है nitroglycerine nitroglycerine इन में से जो option है उसे हम use करते हैं vispotec की तरह तो correct answer कौन सा होगा option D और nitroglycerine को ही क्यों use किया जाता है क्योंकि इसके जो decomposition reactions होती है वो बहुत fast होती है और उनके अंदर बहुत जादा amount में energy release होती है तो ये था पहला question अगला question है the mineral containing both magnesium and calcium यानि आपको ऐसा mineral छांटना है इन में से ऐसा खनीज बताना है जिसके अंदर magnesium भी हो और calcium भी हो मतलब आपको इनके formula पता होने चाहिए तो पहला जो खनीज है magnecide magnecide का जो formula है वो है mgco3 तो अगर आप formula देखेंगे तो आपको क्या देखेगा कि magnesium तो यहां पे है लेकिन calcium नहीं है तो यह हमारे question का answer नहीं है अगला है calcide calcide का chemical formula है calcium carbonate cacu3 इसमें magnesium नहीं है लेकिन calcium है मतलब यह भी option नहीं है next is carnelite carnelite का chemical formula होता है यह एक hydrated compound है water की molecules जो इसके साथ में attach होते है इसका chemical formula है potassium जिसमें है magnesium है chloride है और 6 water की molecules है इसमें भी अगर आप देखोगी तो आपको magnesium मिलेगा लेकिन calcium नहीं है last जो आपके पास खनीज है वो है dolomite और dolomite का chemical formula जो है वो है calcium magnesium और carbonate तो अगर आप देखोगी तो यह carbonate है calcium और magnesium दोनों का यह mixed तरह का compound है क्योंकि इसमें जो oxidation state है यानि कि एनाइन अगर आप इसमें देखोगी cation और एनाइन तो एनाइन इसमें एक मिलेगा और cation जो है वो है हमारे पास दो तो यह जो है हमारे question का सही option है जो कि है dolomite next question है वो है white phosphorus जो है सफेद phosphorus phosphorus भी दो-तीन पॉम में हमें मिलता है red phosphorus होता है white phosphorus होता है उसे हम कहां store करते हैं तो white phosphorus को अगर आपको store करना हो तो हम इसे पानी के नीचे store करते हैं पानी के नीचे क्यों store करते हैं क्योंकि white phosphorus जो है उसकी chemical reactions होती है उसमें क्या होता है कि जैसे ही इसको almost 30 degree Celsius के आस्वास temperature मिलेगा जो कि room temperature से थोड़ा ही जादा होता है और जैसे ही उसको air के अंदर moisture मिलेगा moist air अगर इसको मिलती है तो ये explosive reaction शो करता है इस वज़े से हम इसको हमेशा पानी के नीचे स्टोर करते हैं करेक्ट आंसर यहां कौन सा होगा option D अगला सवाल है गैलेना के बारे में पूछा है कि गैलेना किसका mineral ore है तो गैलेना जो है वो mineral ore होता है लेड का और इसका chemical formula बहुत ही simple है PBS तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा option C अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल है कौन सी तरह का ऐसा ग्लास है विच इस यूज्वर मेकिंग ग्लास रेंफोस्ड प्लास्टिक यानि कि काच प्रबलित प्लास्टिक का निर्मान करने के लिए आपको कौन से काच का इस्तिमाल करना है अब इस सवाल से इतन प्लास्टिक को बनाने के लिए याप याद रखें तो सही आंसर इसका कौन सा है option D जो की है fiberglass अगला सवाल है कि two elements which are used to absorb neutrons to control the chain reaction during nuclear fission reaction nuclear fission के टाइम पे जो high energy neutrons release हो रहे हैं अगर आपको उनको absorb करवाना है और जो reaction है आपकी fission reaction से control करना है तो आप कौन से दो elements है उनको use कर सकते हैं तो सबसे पहरे तो वो elements जिनको हम जो high energy neutrons को absorb करने के लिए use में लेते हैं उनको हम कहते है control rods और यह control rods होती है यह usually बनी हुई होती है boron की और cadmium की वैसे तो आप silver भी use कर सकते हैं पर silver क्योंकि cost जो है वो जादा होईगी इसलिए usually आपको जो options मे मिलेंगे वो होगा कौन boron and cadmium तो correct answer यहां पर कौन सा होगा option A अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि hydrogen bomb जो है वो कौन से principle पे basis में किस तरह की fusion reaction होती है control होती है uncontrolled है या फिर fusion reaction है तो hydrogen bomb जो है वो based है हमारा uncontrolled fusion reactions के उपर और fusion reactions में क्या होता है दो या दो से ज़ादा nucleus हमें example ले लेते हैं दो का दो या दो से ज़ादा nucleus क्या करते हैं combine करते हैं इनके combine करने के बाद में यहाँ पे energy release होती है और यह nucleus जो है अलग-अलग तरह के दो या दो से ज़ादा nucleus का formation कर करते हैं यह reactions जो है यह आती है fusion reactions के अंदर यानि यह पहले fuse हुए और उसके बाद में नए nucleus का formation हुआ अगला सवाल जो है वो है supersonic jets के बारे में supersonic jets जो होते हैं वो pollution cause करते हैं और यह pollution cause करते हैं thinning से कौन सी ऐसी layer है जिसकी यह thinning कर देते हैं तो सबसे पहरे तो आपको पता मना शरी कि supersonic jets क्या है supersonic jets होते हैं जो sound की speed होती है sound की speed से भी जाब की speed है उससे कम velocity होगी एक में जादा होगी और एक में equal होगी तो supersonic jets जो होते हैं वो हमारी ozone layer जो है उसको effect करते हैं उसके thinning cause कर देते हैं इसलिए हम इसे कहेंगे कि इसकी वज़े से pollution जो होगा उसमें कौनसे layer की मोटाई जो हो जाएगी वो होगी ozone layer अगला सवाल है which of the falling metals causes itai itai disease itai itai जो विमारी है वो कौनसे metal की वज़े से होती है तो itai itai जो disease है वो होती है cadmium की वज़े से तो correct answer कौनसा है option A और इस disease में क्या होता है जो bones है हमारी जो spine है backbone है और जो bones है उनके अंदर बहुत pain रहता है next जो question है वो है glycol glycol is added to aviation gasoline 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 के अंदर हम glycol को add क्यों करते हैं क्योंकि हमने पहले भी बात करी थी anti freezing substances की anti freeze की तरह हम इसे use करते है glycol को add करने से क्या होगा जो melting point होता है ice का वो और reduce हो जाएगा इसलिए जो countries है जिनके अदर temperature जो है minus में रहता है हमेशा वहाँ पे जो है ice formation की वज़े से हमारे engine और बाकी हमारा जो automobile है उसको कोई फरक नहीं बढ़ेगा या फिर वो safe रहेगा तो यह evaporation पे कोई effect नहीं डालता है efficiency petrol prevents freezing of petrol तो यह freezing ज बात करेंगे question है कि nowadays yellow lamps are frequently used यानि yellow color के lamps रहें वो आजकल बहुत जादा यूज किये जा रहे हैं और वो भी कहां पे street lights में यानि कि सडक के उपर जो lights होती है उनमें जो भी आप light देखोगे वो आपको usually yellow color के दिखेगी तो ऐसा पूछा है कि उसके अंदर कौन सी gas जो है वो ह light को जो यह light emit करते हैं पहले यह कुछ amount में light को absorb करते हैं उसके बाद में जिस wavelength की light को emit करते हैं वो wavelength होती है yellow wavelength वाली विब्योर में जितनी yellow का जो wavelength होता है वो इसलिए इनमें यूज किया जाता है किसको sodium को तो option A जो है वो इस सवाल में सही है अगले सवाल की तरफ पढ़ते है कि which of the following is responsible for the extra strength of pyrex glass की one line question है simple कि जो हमारा pyrex glass है उसके लिए कहा गया है कि उसमें extra strength पाई जाती है अतरिक्त मजबूत होता है वो बाकी glass के comparison में तो सवाल है कि क्यों होता है तो pyrex glass के अंदर borax included होता है और वो borax जो है उसी की वज़ह से इसकी strength जो है इसकी मजबूती जो है वो जादा होती है तो सही answer कौन सा है option C अगले सबाल की तरफ बढ़ते हैं कि जो vinegar है उसका सिरकर जो है उसका chief constituent कौन है मतलब ऐसे questions में आने कि वो दो या दो से जादा substances से मिलके बना होगा होगा लेकिन उन में से आपको बताना है कि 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 परसेंटेज जो है वो सबस से जादा होती है तो correct answer कौन सा होगा option B acetic acid जो कि एक दो carbon का carboxylic acid है अगला सवाल है कि जो c weeds होते हैं समुद्री शेवाल जो होते हैं वो important source होते हैं कौन से किस mineral के या फिर किस element के होते हैं तो iodine जो है वो c weeds के अंदर भरपूर मात्रा में पाया जाता है तो सही answer इसका कौन सा होगा option D जो कि क्या है iodine next question है कि setting जो है setting of plaster of Paris यानि की plaster of Paris का जमना उसके अंदर ऐसे कौन सी chemical reaction होती है वो आपको बताना है तो setting of plaster of Paris जो plaster of Paris एक hemi hydrate होता है अगर water के molecules के हम बात रहे तो इसमें half molecule होता है water का जो कि हम बनाते हैं gypsum से gypsum का incomplete dehydration करकी अब आपको अगर setting कर नहीं है plaster of Paris की plaster of Paris के setting reaction में क्या होता है यह hemi hydrate से बापस dihydrate के form में convert हो जाता है तो इसी reaction को हम क्या कहते हैं इसी reaction को हम कहते है setting of plaster of Paris तो इस reaction में क्या हुआ water का addition हुआ है half water molecule से 2 water molecule बन चुके है dihydrate मतलब दो तो इसे हम क्या कहेंगे hydration water के add होने को हम कहते हैं hydration और अगर इसी word के पहले आप D लगा दो यानि की water का removal तो सही answer क्या है hydration to form other hydrates और hydrates बनाएंगे हम इससे और उसी process को क्या कहेंगे setting अगला question है कि the common name for the compound having formula naoh is naoh formula जिसका होगा उसका common name बताना है आपको क्या होगा तो caustic soda जो है वो common name होता है naoh का इसी तरह आपको caustic potash अग होशा जाए तो koh जो है उसका chemical formula होता है caustic potash इन दोनों में आपको confused नहीं होना है soda is naoh next question है which one of the following is found in kidney stones kidney stones जो है उनकी जब study करी जाती है उनके chemical composition की तो ऐसा पाया जाता है कि usually उनके अंदर एक जो compound है वो जादा पाया जाता है जो salt है वो जादा पाया जाता है और वो कौन सा होता है वो होता है calcium oxalate तो इसका correct answer कौन सा होगा option b calcium acetate नहीं है वो है calcium oxalate kidney stones क्या होता है जिनको आप पथरी कहते हैं वो है kidney stones और उसमें सबसे जादा कौन मिलेगा option b calcium oxalate next जो सवाल है वो है कि powerful eye irritant present in smoke is मतलब जो धुन्द होती है उसके अंदर कोई ऐसा powerful irritant है नेत्र उत्तेजक है उसका आपको नाम बताना है तो smog जो है वो usually कैसे बनता है जो fog है fog की reaction जब smoke से या फिर इसी तरह के कोई और ऐसे compound से होती है तो fog जो है वो उसका और जादा concentrated हो जाती है वो दोनों mix होने की वज़े से और उसे हम कहते है smog अब सवाल है कि smog के अंदर ऐसा कौन सा substance होता है जो हमारे नेत्रों को irritate करता है उत्तेज़त करता है तो वो compound अगर pan जिसे हम कहते हैं वो एक eye irritant होता है तो सही आंसर इसका कौन सा होगा option c अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं when water itself combines chemically with some element or mineral it is called यानि कि आप माल लीजे आपके पास कोई chemical है उसके साथ अगर आपको water का addition करना है तो जो reaction होगी उसको आप क्या कहेंगे थोड़ी तर पहली हम बात कर रहे थे water के addition को हम क्या कहते हैं hydration और इसी तर अगर आप से पूछा को क्या कहते हैं तो आपको क्या करना इस नाम के पहले सिर्फ डी लगाना है डी हाइडरेशन हाइडरेशन या जल यूजन तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसका option सी अगला सवाल है कि आपको electronic configuration बताना है किसी ऐसे atom की जिसकी प्रमाणू संख्या क्या है 20 है तो atomic configuration हम 1s 1p 1s 2p इस तरह से फिल करते हैं तो हम पहले s और p forms में बात कर लेते हैं अगर 20 किसी का electronic configuration है उसका मतलब है उसमे number of electrons कितने होंगे 20 यानि हमें 20 electrons की जो है वो filling करनी है तो हम इसे इस तरह से फिल करेंगे पहले हम 1s orbit को फिल करेंगे जिसमें maximum हम 2 electrons फेज सकते हैं फिर हमारे पास 2s orbit 2s जो है उसके अंदर हम 2 electrons फिल करेंगे फिर आता है हमारे पास 2p जिसकी maximum p की shape जो हम इस तरह से बनाते हैं और p में maximum जो है 2, 2 और 2, 6 electrons आ सकते हैं तो अभी हमारे पास electrons बचे हुए हैं तो p orbital जो हम भी पूरी तरह फिल हो जाएगा इसी तरह आगे अगर हम 3rds अगर हम से पहले S आएगा तो S की हमने complete filling कर दी फिर हमारे पास 3p आएगा जिसमे 6 electrons फिल कर देंगे हम और फिर हमारे पास शुरू हो जाएगी 4th shell जिसमें आ जाएगे 4s 2 अगर आप यह सारे electrons calculate करोगे तो आपको देखेगा कि अभी 20 electrons जो हो complete हो जोगे पर question में आपको इस तरह से configuration नहीं दिया है उसमें shells के according दिया है तो पहले हम 1st shell की बारे में देखेंगे 1st में हमारे पास कितने electrons है 2 2nd में जो आपको electrons दिये हुए हैं वो है 2nd shell की तो 2nd shell में हमारे पास कितने है 2 plus 6 यानी 8 3rd shell में इसी तरह आप अगर निकालोगे तो आपके पास कितने electrons है again 8 और 4th shell मे इसको बता सकते हैं तो इसमें जो correct answer होगा वो कौन सा होगा option C इसमें 1st shell में 2 electrons है 2nd में 8 3rd में 8 और 4 में कितने हैं 2 electrons next अगर हम question पर आते हैं तो next है कि most reactive आपको बताना है halogen के अंदर सबसे ज़्यादा reactive कौन सा होता है तो 17 group के जो elements हैं आपके पास उनको हम क्या कहते हैं उनको हम halogen कहते हैं और उनमें कौन कौन से आते हैं fluorine, chlorine, bromine, iodine यह सब आते हैं हमारे 17 group में तो आपको पूछा है कि इनमें से सबसे ज़्यादा reactive कौन है तो top to bottom जैसे जैसे हम जाते हैं वैसे वैसे जो reactivity होती है वो decrease होती रहती है और सवाल हमसे पूछा गया है maximum का यानि कि जो table के अंदर सबसे उपर होगा उसकी reactivity क्या होगी सबसे ज़्यादा होगी इसी तरह अगर आपको electronegativity पूछी जाए तो electronegativity भी पूरी periodic table में सबसे ज़्यादा किसकी होती है है फ्लोरीन की तो यह दो question है जो हमने एक साथ solve कर लिए तो इस पर correct answer कौन से बताया है मैंने फ्लोरीन तो correct answer is option A next question है के एमनो-4 की बारे भी potassium permagnate जो है उसको हम किस तरह से use कर सकते हैं तो potassium permagnate जो है उसे हम एक disinfectant एक किटानू नाशक की तरह से use करते हैं और इसके अलाबाई से हम एक कभी-कभी antibiotic या wounds को wash करने के लिए भी हम इसे use करते हैं क्योंकि बाक्टेरिया की जो growth है उसको नहीं होने देता है और same property को हम use करेंगे as a disinfectant किटानू नाशक यहाँ पे भी हमें क्या करना है बाक्टेरिया की growth को नहीं होने देना है तो correct answer क्या है option D जो की है किटानू नाशक अगला जो सवाल है वो है कि electrolysis जो है of an aqueous solution of copper sulfate using copper electrodes gives यानि यहाँ पे आपको पूरी chemical reaction पूछी है जिसके अंदर हम देखें माल लेज़े हमारे पास एक container है जिसमें हमारे पास एक anode है और दूसरा है हमारे पास cathode इसको हमने DC करन से यानि battery से join कर दिया गया है हमें बताया गया है कि जो electrodes einig already evaporate और दूनों ही electrodes copper की है electrodes में से एक आपके पास anode होगी और का इफ होतं सा être cathode Gü है तो इस तरह की जो electrolysis reactions होती है anode के अंदर क्या होगा anode के अंदर जो reaction होगी उससे क्या होगा copper जो है zero oxidation state से plus two oxidation state में आएगा और anode जो है वो धीरे-धीरे dissolve होता रहेगा यानि anode की मोटाई कम होगी और यह जो copper है यह वापस जाके deposit हो जाता है हमारे cathode के उपर तो cathode के अंदर जो reaction है उसमें क्या होगा copper का deposition तो copper हमारे पास कहां आई cathode पे और दूसरी जो rod बचे हमारे पास anode उसमें कौन release होगा oxygen तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा option a अगला जो सवाल है वो यह है कि which of the inert gases can form compounds अब हमने इन gases को inert नाम ही क्यों दिया था क्योंकि यह reactions नहीं करती है क्योंकि हमने कहा था इनके जो valence shell है वो complete है चाहिए उनमें दो electrons हो या उनमें 8 electrons हो दो है helium के लिए और वाकी सब में 8 electrons होते लेकिन फिर भी xenon जो है उसके बहुत सारे coordination compounds जो है वो हमने डिसकवर किये हैं इसलिए जो सबसे inert gases में अगर आपको किसी gas के compounds मिलेंगे तो वो कौन है xenon यानि option b अगला सवाल है वो है burning pyrites pyrite or gives out pyrite or हमने last class में discuss किया था pyrite को क्या कहते है fools gold कहते हैं और यह बताते वग मैंने आपको formula भी बताया था pyrite का जो है fe2s यहाँ पे आपको iron के साथ कौन दिख रहा है fes sorry iron के साथ आपको कौन दिख रहा है sulfur दिख रहा है तो यानि यहाँ पे sulfur से related ही कुछ gas या पूर भी compound release होगा तो आप आराम से बता सकते हैं कि यहां कौन रिलीज होगा sulfur dioxide gas तो correct answer यहाँ पे है option B next question है कि आपको बताना है नीचे जो compounds दिए हुए है उन में से oxygen की oxidation state positive जो है वो किसमे है तो अगर आप OF2 देखोगे तो fluorine जो है वो सबसे ज़्यादा electronegative element है तो हमें oxygen की oxidation state पता करनी है fluorine की होगी minus 1 दो fluorine अगर हमारे पास है तो हम उसे क्या कहेंगे minus 2 तो यहां पर oxygen की oxidation state है वो कितनी है plus 2 तो हमारे question का answer तो यहीं पर आ जाता है option है लेकिन हम बाकी options भी check कर लेते हैं H2O2 में हमारे पास क्या है दो hydrogen की oxidation state कितनी होगी plus 2 oxygen की जो है वो हमें पता नहीं और oxygen हमारे पास 2 है तो अगर आप यहां से निकालोगे तो oxygen की oxidation state कितनी आएगी minus 1 इसी तरह water में oxygen की oxidation state होती है minus 2 और N2O के अंदर भी आप oxidation state जो है वो निकाल सकते है जो positive नहीं होगी positive के लिए जो है उसमें answer होगा OF2 या फिर oxygen से जादा electronegative किसी भी element के साथ में अगर oxygen का compound है तो वो next है which one of the following elements is used in the manufacture of fertilizers यानि जो उर्वरक है fertilizers है उनके manufacture में आप किन-किन elements को use कर सकते हैं तो nitrogen, potassium और phosphorus इनकी बात हम कर चुके हैं कि यह तीनों हमारे लिए सबसे important होते हैं तो आपको पूचा है आप इनमें से किसे यूज करोगे तो हम कि से टिक करेंगे potassium को correct answer is option B अगला सवाल है जो natural rubber है natural rubber जो है वो किसका polymer होता है किसका बहूलक होता है तो natural polymer होता है आई-सू-प्रीन का polymer आप मुझसे पूछोगे तो यह होता है one three buta-diene two methyl one three buta-diene तो यह यहाँ पे आपको chemical formula वेने इपका बिता दिया है two पे methyl है one पे double bond है और three पे double bond है और यह चार carbon का यह chemical compound है तो यह जो repeating units होती है इनसे आपका बना हुआ होता है कौन natural rubber so correct answer is option a अगला सवाल है in addition to hydrogen the other abundant element present on sun's surface यानि sun के surface पे hydrogen के अलावा कौन सा abundant यानि कौन सी ऐसी gas है जो प्रचूर मात्रा में पाई जाती है कौन सा ऐसा तत्व है तो हमने पहले भी बात करी थी कि जो sun पे reactions हो रही है उसमें hydrogen जो है वो regularly helium में convert हो रही है तो एक gas अगर हम कह रहे है कि hydrogen मिल रही है तो दूसरे हम किसे कहेंगे कि helium जो है वो भी काफी मात्रा में हमें मिलेगी सूरे की उपर तो correct answer यहाँ पे कौन सा है option A अगला सवाल है ozone layer के बारे में पूछा है कि ozone layer जो है वो कहां present होती है तो ozone layer हमारे atmosphere के stratosphere layer में present होती है तो correct answer एकदम सीधा सा सवाल है कौन सा होगा option C अगला सवाल है the process of covering water pipes made of iron with zinc layer to prevent corrosion is called जो underground हमारे pipes होते है water के वो बने हुए होते है iron की अब iron के साथ में problem क्या है उसके corrosion की यानि की उसके rusting की उसको जंग लगने की क्योंकि नेचे और rusting के लिए हमारे पास जो दो चीज़े important है वो एक होता है oxygen और दूसरा जो होता है वो हो wash क्योंकि इसके अंदर पानी ही है तो पानी तो इसको मिले जाएगा इसलिए यहां पर rusting का डर जादा होता है उसे बचाने के लिए हम इसे क्या करते हैं हम इस पे एक zinc की coating जो है वो यहां पे लगा देते है इस pipe के बाहर और उस process को हम क्या कहते हैं galvanization तो हमने जो यहां प अगला जो सवाल है वो है the particle required to continue the chain process of uranium fission is uranium की जो fission reactions है उनमें मान दीजिए अगर आप चाहते हैं कि reaction जो है वो चलती रहे चलती रहे तो आपको कौन से particle की जरूरत होगी तो neutrons जो है वो एक ही particle है जो हम study करते है nuclear reaction के अंदर उसी की जरूरत आपको होगी अगर आप चाहते है कि fission reactions continue करें तो इसलिए यहां पर correct answer कौन सा होगा option c अगला सवाल है the chief source of production of nitrogenous fertilizers nitrogenous fertilizers यानि वो fertilizer जिनमें nitrogen की concentration ज्यादा हो उसके लिए आप किसे यूज़ करेंगे तो हम यूज़ करेंगे ammonia हो तो correct answer कौन सा है option a यानि nitric acid nitrogen और nitrogen और nitrogen dioxide तो जैसे gases है और nitric acid को हम directly use नहीं कर हैंगे हम use करेंगे ammonia को पूछा गया है कि which of the following is an iron ore hematite magnetite इन सबके हम काफी बाते कर शुके हैं boxide हम जानते हैं कि boxide aluminum का एक ore है nitride nitrogen का एक compound है तो हमसे पूछा है iron का ore तो वो कौन सा होगा magnetite यानि की option b अगला सवाल है which one of the following is an example of gel आपको gel का example पूछा है gel का अगर आप example बत cream होती है वो gel का एक example है तो यहां पर सही जवाब कौन सा होगा option c जो कि क्या है face cream अगले सवाल पर चलते हैं बेकलाइट के बारे में पूछा है बेकलाइट को पॉलिमर है को पॉलिमर हम कब कहेंगे जब वो दो मोनुमर यूनिट्स का बना हुआ हूँ यानि कि अगर मान ल उसको हम बनाते हैं phenol phenol is हमारा जो benzene ring है उसके उपर functional group OH और उसके साथ जब formaldehyde की reaction होती है तो जो polymer हमारा बनता है उससे हम क्या कहते है बेकलाइट तो correct answer कौन सा होगा option a अगला सवाल है कि when a spoon is to be electroplated हमें electroplating करनी है चमच है हमारे पास उसकी उसको हमें nickel से उसके electroplating करन है तो हम यह process देख लेते हैं electroplating की तो electroplating करने का मतलब है nickel के electroplating यानि वो जो spoon है उसके उपर आपको nickel का deposition करवाना है और जब हम electrolysis पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं कि जो cathode है वो electrolysis reaction के उपर जो भी deposition होता है वो cathode पे होता है और हमारी जो rods है cathode की वो मोटी होती रहती है और अनौर जो है वो time के साथ में पूरा जो है वो खर्च हो जाता है हमारी reactions के अंदर ही आगे आपको पूचा options चेक कर लेते हैं हम तो हम क्या करेंगे कि spoon को पूचा है कि dip the nickel sulfate solution और जिस चीज़ के electroplating करनी होती है उसका हम क्या बनाते है अनौर बनाते है तो आपको कहा करके deposit हो जाएगा cathode के ऊपर और जो cathode हम बनाएंगे वो बनाएंगे spoon से तो आगे देखते हैं dipped in a nickel sulfate solution nickel sulfate solution हमें नहीं लेना है निकल हमें लेना है anode में made anode तो हम spoon को anode नहीं बनाएंगे spoon को हम cathode बनाएंगे क्योंकि उस पे हमें deposition करवाना है तो हम क्या करेंगे made cathode and with a pure nickel rod जो की होगा anode तो एकदम सही option है और सही जवाब भी है जो की है answer c option c अगला सवाल है कि the gas used to dilute oxygen for breathing by deep sea divers in जो गहरे समुद्रों में जो गोता खोड़ जाते हैं वो क्या करते हैं वो शुद्ध oxygen प्यॉर oxygen कभी भी नहीं लेकर जाते हैं जबकि कुछ और reasons है उसको dilute करने के लिए हम कुछ और gases का use करते हैं जो कि आपको पोछा है कि वो gas जो है वो कौन सी होती है जो oxygen के तनुकरण के लिए इस्तेमाल करी जाती है तो helium gas जो है उसको हम use करते हैं इस process के लिए और correct answer जो क्या होगा वो होगा option D नेक्स सवाल की बात करते हैं bleaching powder के बारे में है यह कि जो bleaching powder है उसको हम किस तरह से बना सकते हैं तो bleaching powder का सबसे पहले हम अगर chemical formula देखते हैं तो bleaching powder होता है CACL oat wise और इसकी जो chemical reactions होती हैं उसमें हम क्या करते हैं जो slaked lime है calcium hydroxide जो है उसकी reaction करवाते हैं chlorine से और जो बनने वा हमारा compound है वो आपका क्या होगा bleaching powder तो यह हमारी reactions होगी हम calcium hydroxide हो हमारा क्या है slaked lime तो इसको देखते हुए इस reaction को कौन सा option जो आपको ठीक लग रहा है वो है option A जो ही है chlorine over slaked lime अगला सवाल है which of the following statements is correct about chloroform chloroform के बारे में कौन सा statement सही है chloroform जो है सबसे पहले आप chemical formula दे HCl3 तो chloroform जो हो लिक्विड तो होता है पर इसको कहीं भी हम फ्यूल की तरह इस्तिमाल नहीं करते हैं तो इसलिए पहला option सही नहीं है दूसरा है कि अनास्थरिक होता है नेचर में जितने भी movies में आप देखते हैं रुमाल के उपर कुछ एक लिक्विड डाला जाता है फि तो usually क्या है वो conscious नहीं रहते हैं उसके बार तो second option जो है वो सही है अगला है कि इसे हम phosgene को बना सकते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि phosgene क्या है phosgene होता है COCl2 जो compound है उसको हम कहते है phosgene तो क्या हम chloroform से phosgene बना सकते हैं तो हमारी reaction यह है तो जब हम chloroform की reaction oxygen से करवाते हैं तो हमें phosgene जो है वो मिलता है तो second option जो है वो भी ठीक है तो यहाँ अगर आप options को देखते हैं B सही है C भी ठीक है लेकिन A जो है वो गलत है और A जो है वो तीन options में दिया हुआ है इसे लिए आप अगर D options नहीं भी पढ़ते हो तो भी आप कौन सा टिक करोगे option C अगला सवाल है which of the following is not a method of preparing oxygen यानि कि यहां जो methods दीए हुए है और मेंसे कौन सा ऐसा method है जिससे आप oxygen नहीं बना सकते हैं तो manganese dioxide जो है उसके decomposition से आप oxygen नहीं प्रिपेल कर सकते हैं permagnate के decomposition से भी oxygen बनता है liquid air के fractional distillation से भी बनता है और electrolysis of water से भी तो यहां पूछा है not a method तो correct answer कौन सा होगा option D अगला सवाल है which one of the following is not a characteristic feature of alloys इस not वाले जितने भी question है इसमें आपको not को highlight कर लेना चाहिए अब पूछा गया है कि कौन सा जो है alloy का एक feature नहीं है तो alloy जो हम उसमें क्या करते हैं कोई भी दो हम substances लेते हैं उनको आपस में mix करते हैं जो कि कोई भी एक fixed concentration उनकी नहीं होती है अब पूछा है कि क्या वो compounds होते हैं तो compounds में क्या होते हैं दो या दो से जादा elements है उनका अगर mixture है उसे हम कहते हैं compounds तो obviously इसमें दो elements तो minimum मिले जाएंगे आपको एक alloy में तो यह जो ठीक है compounds होते है mixtures भी इसी तरह होते हैं जिनको हम अगर दो या दो से जादा compounds को आप mix कर रहे हो और उनका कोई भी fixed ratio नहीं है उनका कोई भी अनुपार्ट जो है वो fixed नहीं है तो उसे हम mixture कहेंगे तो यह भी ठीक है solutions यानि की solutions भी हो सकते हैं लेकिन जो alloy है वो कभी भी एक homogeneous system नहीं होगा A और B के proportions जितने मिले हैं उतने ही आपको मिलने चाहिए आप उस alloy का कोई भी टुकडा लो तो लेकिन ऐसा जो है वो alloy के case में सही नहीं होता है तो हमसे पूछा था कि which is not a characteristic कौन सा जो है वो विशेष्टा नहीं है alloy की मिश्रुधातों की तो सही जवाप कौन सा होगा इसका option D अगले सवाल के तरफ चलते हैं जो permanent hardness होती है hardness जो calcium और magnesium के carbonates की वज़े से होती है उससे अगर आपको remove करना है तो आप किसे add करेंगे तो hardness है water की उसको remove करने के लिए हम sodium carbonate को उसमें use करते हैं sodium carbonate को use करने से क्या होगा जो magnesium और calcium के carbonates बनेंगे वो insoluble होंगे insoluble होने का क्या मतलब है या तो वो नीचे ही कठे हो जाएंगे या फिर उनको हम separate कर सकते हैं तो इस तरह से जो water है उसकी hardness जो है हम उसको कम कर सकते हैं उससे हटा सकते हैं तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option B अगला सवाल है of the following which one pollutes the airs of a big city यानि कि जो बड़े शहर हैं उनके अंदर नीचे दिये हुए जो options हैं उनमें से कौन जो है वो सबसे ज़ादा pollution करता है तो जो बड़ी cities होती हैं उनके अंदर जो automobiles जो vehicles हैं उनका number बहुत ज़ादा होता है और जो vehicles हैं उनके अंदर जो element सबसे ज़ादा निकलता है वो होता है lead क्योंकि lead जो है वो gasoline में उसके अलावा machinery में काफी जगा use किया जाता है इसलिए यहाँ जो correct answer होगा वो कौन सा होगा option C अगला सवाल अगर हम देखी तो अगला सवाल है bone ash bone ash के अंदर क्या होता है तो bone ash जो है bone ash जो है उसके अंदर calcium phosphate जो है वो पाया जाता इसलिए यहाँ पर correct answer जो होगा वो कौन सा होगा option C अगला सवाल है कि जो acid secretion है amal का amal का जो secretion है वो किसका characteristic है तो जो हमारा stomach है stomach के अंदर जो हमारी gastric glands होती है वहां से hydrochloric acid htl जो है वो release होता है जो कि एक strong acid है इसलिए acid secretion किसका character है stomach का यानि सही answer कौन सा होगा option B अगला सवाल है which one of the following is not a fertilizer यानि मुझे जो आपको options दी हुए उन में से कौन सा जो है वो एक fertilizer नहीं है पहला है ammonium sulfate तो अगर आप ammonium देखोगे तो यहां से हमें nitrogen मिल जाएगा तो यह एक fertilizer की तरह हम इसको use कर सकते हैं calcium sulfate में calcium है और sulfur है एक बार के लिए हमारे किसी भी काम का नहीं है आगे अगर आप देखते हो calcium ammonium nitrate तो calcium हमारे का काम का नहीं भी है तो भी यहां पर ammonium है जोकि हमारे लिए important है और last में हमास है potassium nitrate जिसमें तो potassium भी है not a fertilizer उसका कौन होगा option B अगला सवाल आपसे पूचा गया है slag के बारे में slag usually जो impurities होती है उसको हम slag कहते हैं और slag जो है उसमें usually होता है molten alumina यानि पिगली हुई form में जो alumina है वो होता है अलग-अलग metallurgies में वैसे slag अलग-अलग होता है पर usually impurities होती है अगला सवाल है which one of the following is not correct आपसे पूचा है कि कौन सा सही नहीं है vulcanization अगर हमने किया है हमने natural जो rubber था उसमें sulfur अड़ कर दिया तो क्या जो नया rubber बनेगा वो soft और flexible बनेगा नहीं हम चाहते हैं कि जो rubber है उसमें हम strength अड़ करें उसे मजबूत बनाए उसे कठोर बनाए तो B option सही है उसे रसाइनों के खिलाफ प्रतिरूधी बनाए तकि ऐसा ना हो कि किसी भी chemical से react करने के बाद में उसकी जो nature है वो change हो जाए और जो उच्चता अपमान है उसके लिए भी वो सहन शी लो तो ये तीनों चीज़ें जो है इनको ध्यान में रखते हुए ही हम करते हैं vulcanization हम उसे कमजोर बनाने के लिए vulcanization नहीं करते हैं और हमारे सवाल में यही पूछा है कि कौन सा जो इन में से statement है वो सही नहीं है यानि कौन सा गलत है तो जो आंसर हमारा होगा वो कौन सा होगा option A अगला सवाल है stainless steel के बारे में stainless steel जो है is usually made by alloying the steel यानि steel को जो आप किस किस के साथ में mix करोगे जो आपको stainless steel मिले तो chromium और nickel जो है उनके साथ में जब आप जो जो मिक्स करते हो alloy बनाते हो alloy बनाते हो chromium और nickel के साथ में iron का तो उस वक्त आपको मिलता है steel यह सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा option C water is added to anhydrous white copper sulfate question यह है कि जब copper sulfate है उसके बारे में भी कैसा बताया है anhydrous anhydrous term हम कभी यूज करते है जब उसके अंदर हम मानते है कि उसमें बिल्कुई भी पानी जो वो present नहीं है वही यहाँ पर लिखा गया है nirjal सफेद तामबे sulfate copper sulfate जो anhydrous होता है उसका color white होता है लेकिन उसको water में add करने के बाद में कोई color आएगा जो आपको पता होना चाहिए जब हम anhydrous copper sulfate को water में add करेंगे तो कौन सा color आएगा जो color आएगा वो है blue तो correct answer कौन सा होगा यहाँ पर option C अगला सवाल है the group of amino silicates amino silicates के जो amino silicates sorry amino silicates के जो group minerals है उनको हम उनमें से कुछ minerals ऐसे हैं जिनको हम electrical insulators use के बनाने के लिए काम में लेते हैं जनको हम विद्यूत one s Hai Haku के रूप में इस्तेमाल करते हैं उनके निर्मान में इस्तेमाल करते हैं आपको बताना है कि वो वमॉक्साइथ है प्रोमाइथ है मैंगणी रॉया मिका है तो अब्रब जो होता है मीक का जो होता है उसको हम use करते हैं electrical insulators बनाने के लिए तो सही जवाप कौन सा होगा इसका option D अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं which one of the following is used as a sewing agent in the preparation of soft drinks, जो जतनी हमारी cold rings होती है, soft drinks होती है शीतल पेपदाट जो है उनमें sewing agent जो है soft drinks होती है, उनमें थोड़ा सा जो खटा टेस्ट होता है, वो किस वज़े से होता है, तो हमने बताया था कि वो होता है phosphoric acid की वज़े से और phosphoric acid जो हम add करते हैं वो ही जो है, असकंदक असकंदन कारक होता है तो इसलिए सही जवाब यहां कौन सा होगा option A अगला सवाल है कि आप toxicity विशाक्तता से क्या समझते हैं तो जैसे आपने पढ़ा विशाक्तता तो आपको लगा कि विश से संबंदत यहां कोई बात की जा रही है, तो यहां जो हमारे options अगर हम देखते हैं तो यहां पे soap और detergents की रेस्पेक्ट में toxicity की बात की जा रही है तो toxicity एक chemical reaction तो नहीं है detergents की manufacturing के लिए कोई process भी नहीं है toxicity toxicity है कि कोई भी substance जो है उसके जब harmful effects आने शुरू हो जाते हैं या तो किस वज़े से या तो उसकी concentration जादा हो जाए या फिर उसके manufacturing में अगर इस तरह की कोई गड़बड होती है तो और soups के manufacturing की process जो है उसको तो हमने अलग से नाम दिया था क्या नाम दिया था? saponification तो उसको भी toxicity नहीं कहते हैं तो toxicity क्या होता? यह harmful effect है soups और detergents का जो की जरूरी है जो हम कब measure करते हैं यह देखने के लिए कि हमने जिस तरह के साबून बनाए है या soups बनाए detergents बनाए है वो effective है भी या नहीं है तो सही answer कौन सा है इनका? option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं which one of the following gases has highest calorific value? उश्मियमान जो है वो इन में से सबसे ज़्यादा किसका होता है तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि उश्मियमान होता क्या है कोई भी fuel जो है उसको जब आप उसका complete combustion करोगे तो उस टाइम पर जितनी heat जो है वो release होगी उसे हम कहते हैं calorific value या फिर simple शब्दों में हम कहें तो किसी भी fuel के अदर कितनी energy जो है वो stored है उसे हम कहेंगे calorific value तो अगर हम बात करते हैं natural gas की water gas की, coal gas की या indain gas, indain gas है जो normal हम kitchen में LPG gas यूज़ करते हैं उसी को कहते हैं तो हमारी जो LPG gas है, indain gas है उसका उश्मी या मान जो है वो इन में से उच्चितम है इसलिए सही जवाब कौन सा होगा सही जवाब होगा option D अगले सवाल देते हैं which type of radiations are absorbed by the upper layer of the atmosphere जो हमारा वायू मंडल है उसके उपरी ये परत जो है वो किस तरह की विकरणों का absorption करती है तो हम सब जानते हैं कि उपरी परतों के अंदर हमारी ozone layer होती है और ozone layer कौन से करणों को absorb करती है वो absorb करती है हमारी ultra-boilet radiations को इसलिए सही जवाब कौन सा होगा option D ultra-boilet पैरा बैंगनी करणी अगला सवाल हम देखते हैं तो अगला सवाल है कि replenisable energy जो है पुनत भरनी या उर्जा का स्त्रोथ आपको बताना है कि क्या कोल इस तरह का स्त्रोथ है petroleum, lignite या biomass तो coal और lignite जो है ये दोनों ही हमारे coal का transformation होता है उसमें peat, lignite, anthracite उनमें ही आते हैं इसी तरह जो petroleum है वो भी एक natural हमारे पास source है लेकिन ये replenisable नहीं है यानि इनको बनने के लिए बहुत जादा सालों का समय चाहिए होता है लेकिन जैसे biomass है, जैसे saur और और जा है, जैसे पवन और जा है ये सब इस तरह की और जा है जो मतलब जिनको बनने के लिए बहुत जादा टाइम में चाहिए, जैसे सूरज है, sun है उसकी radiations जो है, वो रोज हमारे पास अर्थ दक पहुंशती है इसी तरह wind जो है, वो ऐसा नहीं होता है कि उसको बनने के लिए या फिर wind जो है, अगर एक बार चल रही है तो next time काफी सालों बार चलेगी, तो ये pure form, यहाँ पर आपको कुछ खनीजों के example दे हुए, आपको बताने है कि इन में से शुद्ध रूप में कौन सा पाया जाता है शुद्ध रूप में पाया जाने का मतलब ये है कि ये जो दूसरे metals हैं, या तो उनके साथ में जुड़ा हुआ नहीं मिलेगा या फिर ये आपको मिलेगा free form के अंदर, तो अगर आप examples देखते हो, iron का, copper का, bauxide का, manganese का तो bauxide जो है वो तो खुद ही क्या है एक aluminum का ore है, इसमें aluminum के साथ में और elements भी present होते हैं manganese, copper और iron में से अगर आप देखते हो तो इन में से जो copper है वो आपको शुद्ध form में मिलता है शुद्ध रूप में मिलता है, इसलिए सही जवाब कौन सा होगा, copper iron के अगर हम बात करें, तो iron की ores जो mainly होते हैं, hematite और magnetite, उन दोनों के अंदर ही हमने iron को किसके साथ में जुड़ा हुआ देखा है, oxygen के साथ में, यानि कि ये शुद्ध रूप में नहीं मिलता है ठीक है, तो यहाँ पर correct answer कौन सा हुआ option B अगला सवाल है कि जो roads होती हैं, हमारी सुदूर सडकें जो होती हैं, उनको शती ग्रस्थ होने के लिए main reason क्या होता है तो सबसे main reason जो है roads की damage होने का वो है वहाँ पानी का इकठा होजाना, पानी के इकठा होने से क्या होता है, वो पानी absorb हो जाता है roads के अंदर, उसके बाद में वहाँ पर expansion process शुरू हो जाती है expansion process के वज़े से क्या होता है, जो हमारी रोड्स हैं उनके अंदर दरारे आ जाती है और वो फटमी शुरू हो जाती है इसलिए जो ठहरा हुआ पानी है गती हीन जल जो है वो एक में वज़र होती है जो रोड्स हैं उनके डामेज की अगले क्वेशन के दरफ बढ़ते हैं हमें एक ड्रक का नाम दिया है आपको जो है मेरी जुआना मेरी जुआना गांजा जो है उसका दूसरा नाम होता है जो कि हिंदे में आपको गांजा ही दिया हुआ है आपको बताना है कि इन में से जो नीचे आपको आप्शन दिये हुए हैं इन में से कौन सी प्रॉपर्टी जो है वो मेरी जुआना की नहीं है तो अतलब है जितने भी आपके functions and neurons के या फिर mental जितने भी आपके functions ने उनको ये accelerate कर देगा उनको ये बढ़ावा देगा hallucinating भी होती है जो मेरी जुआना drugs होती है ब्रहमकारी होती है लेकिन ये जो है वो tranquilizers नहीं होती है tranquilizers से आप क्या समझते हैं tranquilizers वो ड्रग होती है जो जैसे आपको anxiety है fear है stress वगेरा है अगर इन सब को आपको दूर करने के लिए आप अगर किसी तरह की drug लेते हो और उनसे ठीक होता है तो उनको हम कहते है tranquilizer उपशामक और शदी लेकिन मेरी जुआना जो है वो एक tranquilizer नहीं है इ option B अगला सवाल है the material known is income commerce as terrylin is terrylin नाम का एक पदार्थ हमारे पास है आपको बताना है कि क्या हो कि वो किस तरह का fiber है तो terrylin जो है synthetic fiber है और synthetic भी कैसा है synthetic polyester का fiber है यह एक polyester का fiber है और अगर आप बताएंगे तो यह कैसा होगा natural fiber नहीं है यह synthetic fiber है संसलेशित रेशा है तो सही जवाब होगा इसका option A इसी के साथ अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम which is not used as an alkali नीचे आपको जो example दिये हैं उनमें से क्षार की रूप में या alkali की रूप में किसका उपयोग नहीं किया जाते है तो sodium hydroxide NaOH इसको हम इस्तेमाल करते हैं एक base क तरह potassium hydroxide को भी यूज करते हैं calcium hydroxide को भी यूज करते हैं यह सब जो है इनकी properties यह basic होते लेकि nitrogen hydroxide के आप बात करोगे तो nitrogen hydroxide जो है वह नीचर में exist ही नहीं करता है कभी-कभी जो है आपको मिलेगा कि ammonium hydroxide जो है उसको अगर कोई आपको nitrogen hydroxide बोलता है तो वह गलत है सिर्फ nitrogen ह hydroxide नहीं भूल सकते हैं ammonia जब एक H-ion कर लेता है तब हम इसको ammonium hydroxide या ammonia के साथ एक O-et जुड़ने पर कहते हैं तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option D यह basic नहीं है और यह exist भी नहीं करता है अगला सवाल है था chemical used in embalming biological materials यानि कि ऐसे बहुत सारे हमारे पास examples है जैसे आपको कुछ bodies है dead bodies preserve करनी हो human की या animal की या इस तरह का आपको कोई भी preservation करना हो कि आपको बहुत सालों तक उसे store करके रखना है तो आप वहाँ पे कुछ chemicals का use करते हैं तो आप सबने सुना होगा formalin जो है उसका हम इस्तेमाल करते हैं ऐसी चीजों को store करने के लिए और उस process को हम क्या concentration में dissolved होते हैं और आप अगर options देखोगी तो आपको ऐसा ही option मिलेगा पहला जो कि है formaldehyde in water जो कि in short क्या है formalin और उसी को हम use करते हैं श्वलेपन के लिए तो सही जवाब यहां कौन सा हो गया option A अगला सवाल है dry ice के बारे में कि dry ice से क्या समझते हैं तो dry carbon dioxide जो है उसे हम जानते है dry ice के फॉर्म में अब आपके पास carbon dioxide के भी दो option है कि क्या solid carbon dioxide को dry ice कहते हैं या dry carbon dioxide gas तो solid जो carbon dioxide है उसे हम जानते है dry ice के नाम से इसलिए सही जवाब कौन सा होगा यहां पे option D अगला सवाल है which one of the following is not the form of biocides जानी नीचे जो आपको दिया हुआ है उनमें से कौन ऐसा है जिसको आप biocide की तरह use जो है वो नहीं करते तो biocides क्या होते हैं biocides देखिए या तो कोई chemical होते हैं और अगर chemical नहीं है तो कोई microorganisms होगी और यह क्या करेंगे जैसे कोई microorganism मान लीजिए उनकी वज़े से कोई disease हो रही है या फिर उनकी concentration बहुत जादा हो रही वो किसी भी तरह से अगर नुफसान पहुँचा रहे हैं तो यह क्या करेंगे यह उनको रोक देंगे तो उन chemicals को हम कहते हैं biocides तो salt जो है और sugar जो है इनको तो हम regular हमारे kitchens में भी use करते हैं तो salt, iodine और sugar जो है इनको हम biocides की तरह use कर सकते हैं लेकिन जो bleach है bleach या bleaching powder उसे हम biocides की तरह इस्तिमाल नहीं करते हैं उसमें ऐसी कोई property नहीं है जिस वज़े स जो microorganisms हैं उनको मार सके या उनको disease करने से रोक सके तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा option D अगला सवाल है एक potato tuber यानि आपके पास एक आलू है उस आलू को आपने क्या क्या है उसको आपने दो parts में cut किया है उसके बाद में आलू की surface को उपर करके आपने उसके उपर दो drop डाले हैं iodine के और आगे क्या क्या है placed on the cut surface of one of the halves आगे पूशा गया है आपको कि कैसा color change और अगर नहीं आएगा तो क्यों नहीं आएगा तो आप बात करें potato की तो potato के अंदर starch present होता है और starch के उपर जब कभी भी आप iodine की drops डालते हैं तो वहाँ पे color change जो आता है वो होता है blue black color यानि अगर आपने जिस भी substance पे iodine डाला है और अगर उसमें starch present है तो उनका color change होंक का mixture हो जाएगा तो उसी को हम क्या कहते है iodine test तो यहाँ पर क्या होता है brown to blue black brown क्यों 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 आपने जो iodine का solution डाला है उसका actual color कैसा होता है brown तो इसलिए सही answer क्या होगा option A अगला सवाल है कि जो commercial wasteline है जो आप इस्तमाल करते हैं उसको derive कहां से किया जा रहे तो petroleum को जब हम derive करते हैं तो उसमें जो last के products होते हैं उनमें से एक product जो है वो wasteline भी होता है और सही जवाब इसका कौन सा है petroleum petroleum से हम derive करते हैं wasteline को अगला सवाल जो है color imparted to the bunsen flame by strontium salt ये एक तरह का flame है हमारा इसके उपर हम अलग-अलग तरह के salts हैं उनको रखते हैं फिर जो flame के color में change आता है उसको हम study कर दें और वो कभी-कभी आपसे questions में पूचा जा सकता है जैसे आपसे अभी पूचा गया है strontium के बारे में तो strontium जो color आपको देगा इन flame के उपर वो होगा crim crimson red तो सही जवाप कौन सा है option D और अगर आप बाकियों का भी जानना चाहें अगर इसी तरह मान लेजरे हैं strontium है आपको हलका से change करके पूच लिया जाए तो bluish green color वो आपको मिलेगा copper के salt से copper sulphate भी क्योंकि blue color का होता है aqueous copper sulphate तो उससे आप याद रख सकते हैं जो apple green color है आपका वो आपको मिलता है barium से और जो brick red color है इंट जैसा लाल या गाढ़ा लाल वो आपको मिलेगा किस से lithium से लेकिन strontium का पूचा है तो वो कौन सा है crimson red अगला सवाल है कि जो tear gas है जो आंसू gas है उसको कभी कभी police use करती है जब बहुत जादा भीड हो जाती है तो उस भी chlorine सही जबाप कौन सा होगा option B अगरे सवाल के तरफ चलते हैं ipsum salt के बारे में पूचा है कि कहां use किया जाता है सबसे पहरे जान लेते हैं ipsum salt का formula क्या है तो magnesium का sulphate अगर आपके पास है तो magnesium के sulphate को हम क्या कहेंगे ipsum salt अब इसके बहुत तरह की uses होते हैं हमारे पास जैसे इप्सम salt को हम use करते हैं हमारी body को relax करने के लिए stress को कम करने के लिए भी use कर सकते हैं इसके लावा अगर pain है cramps वगेरा है इन सब को ठीक करने के लिए यूज कर सकते हैं और इसी तरह constipation की अगर किसी को problem है कब बस कि किसी को अगर दिक्त है तो उसमें भी हम ipsum salt को use करते है इसलिए हम इसे क्या कहते हैं और जैसी मतलब ऐसा अगर कोई ड्रग है जिससे constipation की problem ठीक हो रही हो या फिर वहाँ पर stools के अगर loosening हो रही हो उसे हम कहते हैं purgative सेलिए यहाँ पर सही जवाब क्या होगा option A तो इसके जो भी users थे वो मैंने आपको बता दी और उनमें से जो option था उनमें भी एक catch था purgative आपको मालम होना चाहिए अगली सवाल के तरफ चलते हैं rodenticide क्या है? rodenticide क्या होते हैं जोतने भी जानवर होते हैं जो कुतर के खाते हैं जैसे की चूहा है और चूहे के समान जो और animals हैं उनको include करते हैं हम किसमें rodents के अंदर उनके teeth की वज़ज़े, उनमें teeth थोड़े से अलग होते हैं तो Rodent क्या है? चूहा क्या है? एक पेस्ट है तो एक कीट है जो अगर हमारे फसलों को नुकसान पहुंचा रहा है तो हम उनको बारेंगे न तो इसलिए एक Rodenticide क्या है? Rodenticide है एक Pesticide, एक कीट नाशक का एग्जामपल है. आगे है, which one of the following is a micro element? तो देखिए हमारी बॉड़ी में जितने भी आपको अलग-अलग तरह के चीज़े मिलेंगे हमारी बॉड़ी में जैसे हमारी बॉड़ी में कहा जाता है कि maximum percentage में आपको कौन मिलेगा oxygen उसके अलावा आपको hydrogen भी मिलता है, आपको carbon भी मिलता है, calcium भी मिल elements और एक होते है, micro, जो जादा amount में मिलते हैं, उन्हें हम क्या कहते है, macro elements, यानि कि और जो कम amount में मिलते हैं, उन्हें हम कहते है, micro elements या फिर सूक्ष मतत्वर, तो carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, carbon, ये सब जो है, ये तो है macro के example, लेकिन जैसे chlorine है, chlorine के लावा, phosphorus वगेरा जो है, वो macro में नहीं आत है, तो सही जवाब इसका कौन सा होगा, option A, जो है chlorine, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, brass के बारे में पूछा गया है, कि brass किस-किस का alloy है, तो brass और bronze, हमने पहले किसी एक lecture में साथ में discuss किया था, कि दोनों के अंदर copper जो है, वो तो common है, लेकिन अगर आपको अगला पता कर किस-का alloy हुआ, किस-किस का mission हुआ, copper का और zinc का, तो सही जवाब कौन सा है यहाँ पे, option B, अगला सवाल है कि जो rock salt है, rock salt एक mineral है, और इस mineral के अंदर आपको क्या मिलेगा, potassium मिलेगा, magnesium मिलेगा, sodium मिलेगा, या iron मिलेगा, तो rock salt के अंदर आपको जो element मिलेगा, वो है sodium, तो सही कि जवाब कौन सा होगा यहाँ पे, option C, rock salt मानी, same भना मिलेगा, अगला सवाल की तरफ चलते हैं, which one of the following is not correctly made, आपको बताना है कि इन में से कौन सा जो है वो गलत है, पहला आपको दिया है hematite और copper, क्या hematite और copper के बीच में कोई relation है, क्या hematite copper का और है, नहीं, hematite किसका और है, iron का और है, तो पहला सवाल, जो है, पहला option जो दिया है, वो आपको गलत है, अगला है, बॉकसाइट और aluminium, तो हम सब जानते हैं, बॉकसाइट जो है, वो aluminium का और होता है, तो ठीक है, इसी तरह मोनाजाइट, जो है, मोनाजाइट के अंदर वैसे तो दो तीन element के mixture होत करते हैं, तो A option को छोड़ करके, बाकी सारे option जो है, उसमें सही और आपको दी हुई है, और सही जो भी element हम extract करते हैं, वो दिया हुआ है, हम से पूछा गया है, गलत कौन है, तो गलत कौन है यहाँ पे, option A, next is, which one of the following is used for refrigeration, यानि, प्रशीतन के लिए नीचे में से कौन सा किया जाता है, तो freon जो है, उसको हम as a refrigeration के लिए use करते हैं, इसका formula क्या होता है, CCL2F2, यानि कि मिथेन के उपर, हमने जो चार hydrogen थे, उसको हमने डिस्प्लेस कर दिया है, दो क्लोरीन से और दो फ्लोरीन से, और ये एक क्लोरो फ्लोरो कार्बन का example है, तो सही आंसर कौन सा होगा यहाँ पर, option C, अगला सवाल है कि कौन सा जो नीचे से आपको, नीचे से जो आपको options दिये हैं, उनमें से किसका इस्तेमाल जो हम ethanol के denaturation के लिए करते हैं, ethanol का denaturation ने पहले भी बात करी थी, जैसे laboratories के अवगेरा के अंदर जो ethanol होता था, पहले वो pure ethanol होता था, उसका mis नेचर करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हम करते हैं, methyl alcohol का, तो सही जवाब क्या होगा, इसका option A, अगले सवाल है, the charcoal used to decolorize brown sugar is, अब आप पूछोगे कि brown sugar और sugar के अंदर क्या difference है, तो brown sugar जो है, उसका chemical formula जो है, वो तो sugar की जैसा ही होता है, C12H22O11, जो हमारा सुक् करेंगे, इसलिए हम उसको decolorize करेंगे, उसका जो color है, उसको निकालेंगे, और उसके लिए हम जिस charcoal का इस्तमाल करते हैं, वो होता है, हमारा animal charcoal, कौन सा होता है, animal charcoal, तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा, option C, अगला सवाल देखते हैं, the fungus which is used in alcohol industry, यह यह एक फंगस है, जिसे हम alcohol industry में use कर सकते हैं, तो वो कौन सा है, yeast जो आपका chemical है, उसमें आप क्या करते हैं, yeast में एक enzyme होता है, जिसे हम कहते हैं, zymase, zymase की वज़ा से वहाँ एक chemical reaction होती है, जिसमें finally, ethyl alcohol का formation होता, ethyl alcohol क्या है, एक तरह की alcohol, तो हम इस enzyme को और इस cover को इस्तमाल कर सकते हैं, हमारे industries के अंदर जिसे हमें alcohol का formation कर लेंगे, इसलिए आपे सही जवाब कौन सा होगा, option C, जो भी है yeast, खमीर, अगला सवाल है, गोल्ड जो है, वो किसमें dissolve होगा, तो गोल्ड ना hydrochloric acid में dissolve होगा, ना nitric acid में dissolve होगा, पर दोनों के combination में dissolve हो जाएगा, 1-3 का जो concentrated combination है, जिस सही जवाब कौन सा होगा, इसका, option C, अगला सवाल है, how will you define the process of vulcanization, vulcanization की process को आप कैसे define करोगे, तो vulcanization process जो थी, उसमें हम उसको हम करते हैं, जो natural rubber है, उसकी जो properties है, उनमें कुछ additional properties, strength वगएरा को add करने के लिए, natural rubber के अंदर जब हम sulfur को add करते हैं, और sulfur के साथ में हम एक चीज और add करते हैं, जो है letharge, अब letharge का formula भी आपको पता होना चाहिए, letharge is lead का oxide, तो यह जो पूरी process है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं, vulcanization, तो यह butane के उपर हम नहीं कर रहे हैं, हम natural rubber पे कर रहे हैं, जो butane का polymer तो नहीं है, और propane का भी नहीं है, some of plastic formed, plastic के भी कोई बात नहीं है, vulcanization अगर आपको याद है, तो आपको दो चीज़े जरूर याद होंगी, पहला rubber और दूसरा sulfur, यानि सही जब आप क्या होगा, sample of rubber, mixed with sulfur and letharge, अगर आपको letharge के बारे में नहीं भी पता है, तो भी आप यह question को आसानी से सही कर सकते हैं, अगला सवा है, among the following, the hardest metal is, sorry, तो जो hardest metal, I'm really sorry, जो hardest metal है, वो होता है, तंग स्टन, इसलिए correct answer कौन सा होगा, option D, gold, iron and platinum, जो है, ये noble metals के category में आते हैं, these are not hard, hardest तो नहीं है, at least, next question is, NBR क्या है, NBR जो हमारा N rubber, या फिर N-buna जो होता है, एक rubber का form है, N-buna, S-buna, दो हमने पढ़े हैं, उसी तरह हम उसी को एक और नाम देते हैं, जो कि N-b-r, और N-b-r क्या है, N-b-r is acrylonitrile butadiene rubber, तो इसे हम क्या कहेंगे, natural acrylonitrile butadiene rubber, ये एक natural rubber का example है, तो सही option है, यहाँ पर क्या हो गया, option B, next is the main source of naphthalene, naphthalene जो है, उसका main source होता है, कोलता, तो correct जवाब यहाँ पर क्या होगा, option C अगला सवाल है, most commonly used rodenticides, rodenticides के हमने थोड़े देर पहले भी बात करी थी, लेकिन पूछा है कि rodenticides जो है, उनमें हम कौनसी property का use करते हैं, या फिर उनका nature किस तरह का होता है, किस तरह की प्रकृती होती है उनकी, तो जो rodenticides हम use करते हैं, वो हम use करते हैं, anti-coagulant, या या जो coagulation है, उस coagulation process को नहीं होने देंगे, जिससे blood flow अगरा नहीं रुकेगा, या तो internal breeding होगी या इस तरह से हम property जो use करेंगी, वो क्या है, anti-coagulant, तो सही जवाब क्या है, इसका option C अगले सवाल की बात करते हैं, अगला सवाल है, which one of the following compounds is not ionic in nature, आपको बताना है कि कौन सा compound जो है, जिस ionic नहीं है, यानि कौन से में ionic bond नहीं है, ionic bond usually होता है, एक cation और एक anion के बीच में, लीथियम chloride अगर आप देखोगे, तो लीथियम पे positive charge है, chloride Cl minus जो हमारा anion है और इन दोनों के बीच में एक ionic bond है, ammonium chloride इसी तरह अगर आप देखोगे, ammonium chloride है, NH4 plus और chloride minus के बीच का ion, calcium chloride है, calcium plus 2 और calcium plus 2 के साथ में 2 chloride का bond, जिन पे दोनों पे negative charge है, तो ये तीनों examples जो थे, वो ये एक ionic bond का example ना होकर के covalent compound है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option D. नेक्स्ट जो question है, वो है, when lime juice is dropped on baking soda, brisk effervescence takes place biggest the gas involved is, lime juice को और आपने baking soda के अंदर जब डालते हैं, तो वहाँ पे एक तरह की gas produce होती है, gas या फिर वहाँ बुदबुदाहट होने लगती है, तो obviously वहाँ कोई gas के bubbles ही है, जो निकल रहे हैं, तो वो कौन सी gas होती है, तो carbon dioxide gas ज के अंदर, जो gas है, वो कौन है, carbon dioxide, CO2, तो सही जवाब है, हमारा option A, sorry, option C, अगला जो सवाल है, which of the following is used in clean oxidation, यानि स्वच्छ oxygen के लिए आप कौन सा जो है, नीचे जो compounds या फिर जो भी दिये हों, उनमें से use करेंगे, तो clean oxidation में क्या होता है, usually, जैसे किसी तरह का अगर आपक के कोई oxides बगरा हो, इन सब को remove करना हो, तो आप उस process को कहेंगे clean oxidation, और इसके लिए हम use करते है, hydrogen per oxide, और वो भी कैसा, aqueous form में, H2O2, तो सही जवाब क्या है, option C, which is aqueous hydrogen per oxide, solder metal पूशा गया है, अगला आपको कि solder metal जो है, वो किस-किस का alloy होता है, solder metal क्या है, जो metal के अलग- joint करना है, soldering करनी है, तो उसके लिए आप जो मिश्रधादू का इस्तमाल करते हैं, उसे हम solder metal कहते हैं, आपको उसका बताना है कि हम उनमें कौन-कौन से दो elements है, उनका mixture use करते हैं, तो हम use करते हैं, उसमें lead को और tin को, तो सही जवाब इसका कौन सा है, option A, अगला सवाल है कि आपको electroplating करनी है, gold की, तो electrolyte आप कौन सा इस्तमाल करेंगे, तो electrolyte आप इस्तमाल करोगे, gold का, क्यों? क्योंकि जो आपका anod होगा, anod के उपर आप जो impure gold लोगे, वो impure gold पहले solution में आएगा, और solution के बाद में जाकर होगे, वो cathode में deposit होगा, जिसको आप electroplating का होगे, त इसमें भी जो gold है, वो present होना चाहिए, तो हम यहाँ पर use करेंगे, gold का sulfate, agso4, तो सही answer कौन सा होगा, gold, sorry, ag is silver, हम use करेंगे gold के sulfate को, it's au, okay, so correct answer is option c, next जो question है, वो है, the acid present in red ants, जो लाजची इंटियां है, जो आपको खा जाती है, उस वक्त आपको redness होती है, swelling आ जाती है, तो उनके अंदर पूछा कहा है कि कौन सा acid present होता है, तो formic acid present होता है, ants के अंदर, h, c, o, o, h, जो की simplest carboxylic acid है, तो सही answer कौन सा है, इसका option d, अगरा जो सवाल है, पूछा है कि कौन सा metal है, जो bauxite से extract किया जाता है, तो bauxite aluminium का एक main ore है, तो हम aluminium को extract करेंगे bauxite से, तो correct answer is option d next is pH value between 6.5 to 7.5 makes the soil, तो pH की जो range होती है, वो हम शुरू करते है, 1 से 14 तक, और उसमें जो 7 value होती है, उसको हम consider करते है, neutral, 7 से पहले की जदनी भी values है, वो acidic है, और 7 की बाद की जदनी भी values है, वो कैसी है, basic, तो आपको बताया है, 0.5 आपको पहले दिया है, और 0.5 बाद में दिया गया, यानि यह range जो है, वो आपको बताई गई है, soil के pH की, तो अगर आप इसके mid value अगर आप लेना चाहा हो, तो आपको वो कितने मिलेगी, 7 मिलेगी, तो 7 को हम कौन सी category में डालेंगे, हम उसको neutral में add करेंगे, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, option B, अगला सवाल इसका है, which of the following indicator is used in determination of hardness of water, जो पानी है, पानी की कठोरता को अगर आपको देखना हो, तो हम उसके लिए EBT यूज करते है, फिनोफ्थिल, मेथाईल, और जिन सबको हम यूज करते है, जब acid और बेसल की reactions होती है, और उनमें salt formation होता है, लेकिन यहाँ पे हमें hardness का पता करना ह है, तो हम उसमें किसको use करेंगे, EBT, तो correct answer इसका क्या है, option A, अगला question है, the wire of flash bulb, flash bulb जो उसके wire हम बनाया जाते है, magnesium से, flash bulb is different, तो आप इस तरह के जो सवाल है, उसको ध्यान से पड़े, electric bulb अगर आपको पूछा जाते है, तो उसमें हम जबाब देते है, nichrome wire, तो यहाँ पे the colored discharge tubes for the advertisement mainly contained, जो colored tubes होती है, विग्यापन के अंदर जो आपको रंजित विसर्जन नलिकाओं का इस्तिमाल किया जाते है, उसमें पूछा है, कौन सी gas जो है, वो उनमें present होती है, तो neon gas जो है, उसका इस्तिमाल किया जाता है, जो हमारे advertisement वाले colored discharge tubes होते है, उनमें सही answer कौन सा होगा इसका option D, अगला सवाल है कि जो muscle fatigue है, is caused by the accumulation of muscle fatigue में क्या होता है, जो ठकान होती है, बहुत जादा exercise करते हो, बहुत जादा workout करते हो, उसके बाद में आपकी muscles में बहुत pain होता है, वो pain क्यों होता है, क्योंकि जब आप बहुत exercise करते हो, तो body में जितना भी oxygen है, उसका पूरे का consumption हो चुका है, यानि कि अब body में बिलकुल oxygen present नहीं है, जितना आप respire कर रहे हैं, वो आपकी सिर्फ normal जो demands है, उनको ही complete कर पा रहा है, तो इस time पे हमारी body में होता है, anaerobic respiration, यानि कि जो oxygen की absence में होता है, वो respiration, और इसमें जो products बनते हैं, वो होता है, lactic acid, और lactic acid की deposition से हमारी जो muscles है, वो sore हो जाती है, और उनमें pain होता है, उनमें fatigue होता है, तो correct answer कौन सा होगा, इसका option B, जो की है lactic acid, अगला सवाल है, वो है, what is the most common salt in sea water, सबसे common salt in sea water में कौन सा है, NACL, जो table salt है, वो सबसे commonly मिलता है, sea water में, तो correct answer कौन सा होगा, इसका option C, sodium chloride, अगला सवाल है कि जब quick lime को water में add करते हैं, तो क्या reaction होती है, तो quick lime सबसे पहले calcium oxide, quick lime है, उसके अंदर जब आप water add करोगे, तो बहुत vigorous reaction होती है, उसके अंदर बहुत जादा amount में heat जो है, वो release होती है, और किसका formation होता है, calcium hydroxide का, जो क्या है, slake lime, calcium oxide क्या है quick lime, और calcium hydroxide क् slake lime, अब आपका जो question था, वो उसमें बात हो रही थी, heat कीगी, या वो liberate होगी, absorb होगी, तो बहुत energetic reaction है, यहाँ पे heat जो है, वो liberate होती है, heat जो है, वो मुक्त होती है, release होती है, last question जो आज का है, वो है, the number of neutrons present in an element having mass number 226 and atomic number 88, तो मान लीज़े, आपके पास कोई element है, एक जिसका atomic number 88 आपको बताया गया है, और उसका mass number 226, तो हम neutrons का number कैसे calculate करेंगे, जिसका atomic mass है, उनमें से हम subtract करेंगे उसके atomic number को, यानि 226 को subtract करेंगे हम 88 से, तो जो answer आपका आएगा यहाँ पे वो होगा 138, और अगर इसी question में आपको number of protons पूछे जाएंगे, तो वो किसके equal ह यानि कि वो कितने होंगे, 88, तो इस question का सही answer कौन सा होगा, 138 number of neutrons, पहला सवाल जो आपकी screen पर display हो गया होगा, वो है, which among the following is a covalent compound, आपको बताना है कि आपको जो options देये हुए हैं, उनमें से कौन सा जो है, वो ही covalent compound है, तो चलिए हम one by one सारे options देख लेते हैं, सबसे प जानते हैं, यह एक ionic compound है, जिसमें calcium का charge plus two है, वो cation की तरह add करता है, और इसी तरह chlorine जो है, minus one और वो anine की तरह add करता है, तो calcium chloride जो है, वो एक covalent compound का example क्या है, नहीं है, तो पहला option गलत है, second option की तरफ चलते है, second है magnesium fluoride, फिर sodium fluoride, तो अगर यह सारे आप देखोगे, तो वो alkali और alkaline metals जो है, उन्हीं को लिया हुआ है, और उनके halides के साथ में आपको salts दिये हुए है, तो यह सारे यह ionic compounds है, लेकिन जो carbon tetra chloride है, CCL4, यह एक covalent compound है, यह एक ionic compound जो है, वो नहीं है, तो सही जवाब कौन सा होगा, option D, चलते हैं, दूसरे सवाल की तरफ, दूसरा सवा है कि gammaxane, DDT और bleaching powder जो है, यह किसके compound है, अब मान लीचे, आपको नहीं पता, आपने कभी नहीं सुना gammaxane के बारे में, DDT जो है, वो आपने सुना है, पर आपको confirm नहीं है कि वो किसका compound है, लेकिन bleaching powder के बारे में तो हम जानते हैं, कि bleaching powder किसका compound होता है, chlorine का, तो सही जवा अगला जो question है, वो है combustion of a candle, combustion यानि कि आप उसको oxygen की complete presence में यानि कि वो तो आगी की चीज है, किसी भी substance को जलाने की जो reactions होती है, अगर हम normal बात करें से हम combustion कहते हैं, तो candle का combustion क्या होगा, यह एक exothermic reaction है, अब आप पूछे में कि exothermic और endothermic या फिर ऊश्मा सोशी और ऊस्मा shape, shape C, इनमें आपको क्या difference है, तो जो exothermic reactions होती है, उनमें जो energy होती है, वो release होती है, और इसी तरह जो endothermic है, यानि कि इनको energy की जरूरत है, तो यह क्या करेंगे, यहाँ पे energy जो होगी, absorbed होगी, और जो combustion reactions है, उनमें क्या होता है, उनमें energy जो है, वो release होती है, तो यह example है क का एक्जोधर्मिक रियक्शन का तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ ऑप्शन डी अगले सवाल की तरफ चलते हैं हम विच ऑफ दे फॉलिंग प्रॉपर्टी इस नॉट ऑफ द आयनिक कंपाउंड अब आप से कुछ आपको ऑप्शन से आपको बताना है कि आयनिक योगिक जो नांपर NACL को याद कर लीजे एक वाफ तो आप यह बताइए मुझे कि NACL वाटर में वाटर में सॉलिबल होता है तो पहला जो है वो सही है दूसरा है कि इनके हाई मेल्टिंग और बॉलिंग पॉइंट होते हैं तो इनके बॉलिंग पॉइंट और मेल्टिंग भी हाई हो अगला है कि इनकी electric conductivity होती है solid state के अब दो चीज़े आते हैं जो आइने कनपाउं के बारे में आप याद रखें कि electric conductivity जो है इनकी विध्युक चालकता जो है वो इनकी कब होती है वो तभी होगी जब या तो यह मॉल्टन स्टेट में होगी मॉल्टन मतलब कि क्या पिघली हुई अवस्था के अंदर होगी या फिर क्या होगा जैसे आपने नमक को है पानी में भूल दिया है उसका तो वो क्या हुई उसके liquid state हुई तो उस state के अंदर भी उसमें चालकता होगी लेकिन ठोस अवस्था में को cast iron में, raw iron में, steel के अंदर तो अगर आप पूछेंगे मुझसे कि कितना percentage होता है cast iron में carbon का तो वो कितना होगा तेन से 5% तो सही आंसार कौन सा है इसका option D इसी तरह अगला सवाल है कि cement containing excess amount of lime cement की भी हम काफी सारे question कर चुगे हैं लेकिन अब आपको एक situation दी हुई है कि मान ली करी थी कि जब जो cement है वो फो सवस्ता में आ जाती है जब बहुत मजबूत हो जाती है तब हम उसे क्या कहते है settling और अगर जो है lime की concentration वो जादा हुई वो जादा होगी तो क्या होगा setting होने के बाद में उसमें दरारें पढ़ जाएंगे ठीक है तो सही answer का कौन सा होगा कि cracks cracks आ जाएंगे उसमें या फिर दरारें पढ़ जाएंगे वो जादा strong नहीं होगा cracks होगे मतलब कि जो हमारा aim था जो मजबूत फोस बनाने का था वो तो बीच में दरारें आ गई तो obviously कुछ explain करने की ज़रूरत ही नहीं है अगले सवार के तरफ पढ़ते हैं अगला सवार आ हमें क्या क्या बताया है तो पहला option जो है the ionized hydrogen molecule अब hydrogen की आप अगर बात करोगे तो hydrogen होता है one and one यानि इसमें तो proton का number एक ही है उसको भी अगर आपने ionize कर दिया है यानि इसमें electron भी एक है proton भी एक है तो आप बताईए ionize करने के बाद में क्या एक hydrogen molecule को हम proton कह सकते हैं या फिर जो nucleus है hydrogen atom का उसी को हम proton कहेंगे क्योंकि helium को तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि helium के अंदर जो proton का number है वो कितना है दो है हम सब चाहते है तो helium तो नहीं हो का उसे हम क्या कहेंगे proton कहेंगे तो सही answer इसमें से क्या होगा option c positive counterpart जो electron का होता है वो proton नहीं होता है वो कौन होता है positron होता है तो इसमें आपको जो है वो confused नहीं होना है सही answer हम आपको बता चुके हैं अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि the apparatus used to test acidity of aqueous solutions यानि आपके पास कोई solution है उसके आपको acidity test करने है तो आप किसे use करेंगे acidity के लिए हम कौन सा ऐसा प्रॉसर जैसे use करते हैं या फिर कौन से ऐसा चैसे हम use करते है pH को तो pH meter हम यूज़ कर लेंगे acidity को test करने के लिए अगर आप मुझसे पूछते हैं कि हम emitter किसके लिए यूज़ करेंगे तो electric current जो है उसको हम जांचने के लिए emitter यूज़ करते हैं इसी तरह हाइग्रोमेटर जो हम नमी है हमारी बातावरण में उसके लिए हम यूज़ करते ह हाइग्रोमेटर तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा सही होगा option A अगला सवाल है कि आपको washing soda जोए उसका chemical formula पूछा है यहाँ पे आपको washing soda बोलते ही washing soda वेकिंग सोडा दोनों याद आज़ना शाहिए यह मैं फिर से रिवाइस नहीं करवाऊंगे आपको washing soda का जो chemical formula है वह कि इसका सही answer भी है अगला जो question है वो है hydrochloric acid is also known as आपको बताना है कि hydrochloric acid का कोई और नाम भी है क्या तो garlic acid, picric acid, muriatic acid, chloric acid इन सब में से hydrochloric acid का जो दूसरा एक और नाम अगर आप बताओगे वह कौन सा होगा? मूरियाटिक acid, picric acid तो एक benzene के उपर अलग-अलग तीन nitrogen के groups होते हैं तब जो बनता हुसे हम कहते है, hydrochloric acid जो हो, picric acid नहीं है, तो सही जवाब यहाँ पे है, option C अगला सवाल आपको पूछा है कि जो back on light होती है, stumble light होती है, उन में कौन सी accrea gas जो है, उसका इस्तिमाल किया जाता है तो सारी आपको options में जो देवी है, वो accrea gas है, krypton है, argon है, helium है, neon है, तो अब आप मुझसे पूछेंगे कि आप बताईए हमें कि कौन सी gas यूज की जाती है, तो यहाँ पे जो हम ऐसी light या फिर ऐसी inert gas का इस्तिमाल करेंगे, जो क्या करेगी, जैसे धुन्द आती है बहुत सब में उस पर कोई भी फरक ना पड़े, तो ऐसा अगर आप मेंसे एक option पूछते हैं इन में से, तो वो कौन सा होगा, वो है हमारा neon, इसलिए सही जब आप कौन सा हो जाएगा, neon यानि की option में है, अगला सवाल है आप से पूछा है कि copper की refining कैसे करी जाती है, refining या purification जो है उसमें क्या होता है, आप उसकी impurities जो है, उसको remove करके pure copper जो हो आपको extract करता है, अब सवाल है कि refining कैसे करते हैं, तो इसके refining होती है, electrolysis से, अब electrolysis में होई, cathode होगा, anode होगा, तो cathode की उपर क्या होगा, copper का deposition होगा, तो cathode को हम क्या बनाएंगे, pure copper की बनाएंगे, इसी क्योंकि impurity सारी जो है, वो नेचे जो electrolyte है, उसमें चली जाएंगे, और जो copper है सारा वो जाके cathode पर deposit होगा, तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा है, इसका option C, अगला सवाल है, which of the following metals occur in free state, कौन से metal है, जो free state में exist करते हैं, तो वो metals जो free state में exist करते हैं, वैसे तो बहुत सारे होता है, पर हमेज़ याद रखने हैं, और जो nature में जादा amounts में मिलता है, वो कौन कौन से है, वो है copper है, silver है, gold है, और platinum है, यहाँ पर आपको कौन सा मिल रहा है options में, option A, जो कि क्या है copper, अगला सवाल है, which one of the following is used as a preservative for foodstuff, preservative जो है foodstuff के लिए, यानि कि हमारा जोबी खान का सामान है, उससे हमें अगर कई दिनों तक store करके रखना है, तो उसके अंदर हम ऐसी कौन सी चीज अड़ कर दे कि वो हमारे काम जादा सकी, तो sodium benzoid जो है, यानि आपका option A, जो है, इससे हम use करते है, एक preservative की तरह, चलते अगले question की तरह, जो है the element with highest first ionization energy, ionization energy है, कि आप तो इसको इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे कि helium है, helium के अंदर, helium का electronic configuration कितना है, 2 और 4, यानि कि अगर आप इसको helium का nucleus मानते हो, तो इसके जो first shell है, जो कौन सी होती है, 1 is, उसमें maximum कितने electron आ सकते हैं, 2 electron, तो इसमें 2 electron है, 2 maximum है, और जो पहली shell होती है, उसके nucleus से जो दूरी होत इसमें वो सबसे जादा होगा, तो यहां पर अगर आप यह electron निकालना चाहो, या फिर इसमें एक और electron add करना चाहो, तो वो बहुत ही मुश्तिल होगा, इसलिए helium जो है, उसके अंदर first ionization energy बहुत ही जादा होती है, तो correct answer कौन सा होगा, option A, जो कि क्या है, hydrogen, sorry not option A, गलती से जादिया मैंने, सही answer क्या है, option B, जो कि है helium, बाकि आप अगर hydrogen देखते हो, lithium देखते हो, sodium देखते हो, तो इनमें बाहर वाली shell में एक electron present है, तो वो तो आसानी से एक और electron का ले लेगा, अगला सवाल जो है, वो carbon dioxide के बारे में है, कि carbon dioxide का एक reducing agent की तरह आख करता है, oxidizing, dehydrating य क्या होती है, कि यह usually जो है, वैसे तो reactions पर depend करता है, लेकिन carbon dioxide जो है, reducing agent की तरह आख करता है, तो सही answer यहाँ पर कौन सा होगा, option B, अगला सवाल है, which of the following is a regenerated fiber, यानि कि पुनर निर्मित रेशे का उदाहरन कौन सा है, पुनर निर्मित रेशे क्या होते है, जैसे कि जो हमा नॉर्मल या फिर नाचुरल रेशे हमारे पास है, वो कौन सा है, cellulose, मान लेजी अब आपने क्या किया, cellulose के साथ में आपने कुछ chemicals को mix कर दिया, और उन chemicals को mix करने के बाद में, आपने कोई और रेशे बनाया, आपने कोई और fiber को फॉर्म किया है, तो उस fiber को हम क्या कहें नाइलोन और सिल्क में से रेउन जो है, एक्साम्पल किसका है, रेज इन वेटेद fiber को, अगला सवाल है, the resources which can be used continuously year after year are called, यानि कि आपको ऐसे संसाधन का नाम बताना है, जो उनका उपयोग हम हर वर्ष कर सकते हैं, यानि कि वो खतम ही नहीं होंगे, तो वो कौन से हैं, हम स यहाँ पर सही जवाब है, option D, अगले सवाल है, जो refrigerators है, आपके जो fridge है, उनके अंदर हम खाना जो रखते हैं, वो खराब क्यों नहीं होता है, मतलब fridge में जाते हैं, उसमें ऐसा क्या हो जाता है, तो fridge के बारे में एक चीज़ तो हम सब जानते हैं, कि वहाँ पर temperature जो है, व कोई particular temperature की range चाहिए होती है, काम करने के लिए, लेकिन हमने fridge में रखे क्या किया, उसका temperature कम कर दिया, तो enzymes में क्या किया, इन्होंने अपना काम करना बंद कर दिया, तो कोई भी reaction है, जैसे कि जो फल के सडने की reaction है, या फिर कोई bacteria जो है, वो अगर उन पे grow करे, वो reaction है, तो वो सारी reactions है, वो क्या है, वो नहीं हो पाती है, इसी दिये low temperature पे जो खाना है, वो खराब नहीं होगा, तो low temperature पे क्या होगा, bacteria, molds, मतलब yeast वगएरा, कवक वगएरा, यह सब inactive हो जाते हैं, क्यों, क्योंकि उनके enzymes जोंको हमने inactive कर दिया, तो सही आंसर कौन सा हो गया, इसका option A, अगला जो सवाल है, वो है, which of the following elements is not present in stainless steel, तो stainless steel में होता क्या है, stainless steel के अंदर हम क्या करते हैं, हम iron जो है, उसके साथ में chromium और जो nickel है, उसको mix कर देते हैं, इनको impurities ने, इनको हमने जान बूच कर mix किया है, क्योंकि steel जो से हमें हमें थोड़ी अलग property, जो यह iron से जो है, उसको हमें अलग बनाना है, तो कौन सा जो element है, वो उसमें नहीं है, वो कौन होगा, tungistan, अगला सबाल है, वो है, select the one which is not a mixture, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है, वो एक mixture नहीं है, जो एक mixture नहीं है, air जो है, सब जानते है, mixture है, उसमें carbon dioxide present है, nitrogen present है, water vapors present है, dust present है, बहुत सारी शीज़े present है, इसी तरह gasoline, gasoline अगरा बात करोगी, तो hydrocarbons ज सब लग जो carbon और hydrogen की compounds होते हैं, इसी तरह LPG, LPG भी hydrocarbons का mixture है, जिसमें हम कहते हैं, कि butane और जो propane है, वो बहुत जादे concentrations में मिलते हैं, लेकिन जो distilled water है, वो pure water होता है, यानि कि ये एक compound है, एक mixture नहीं है, तो सही आंसर कौन सा होगा, इसका option है, अगला सवाल है, ionic compounds are soluble in, यानि कि ionic compounds किसमें soluble होते हैं, हमने शुरू में भी बात करी थी, कि water में soluble होते हैं, water में जाने के बाद में क्या हो जाएगा, ये अपने ions में dissociate हो जाएगे, जैसे कि Na plus और Cl minus, क्योंकि अब यहाँ पे दोनों charge present है, तो हम क्या कह सकते हैं, कि ये dissolve होने के बाद में polar polarity provide कर मतलब दो अलग अलग तरह के charges provide करना, तो सही answer में क्या होगा, option D, water, अगला mercury के बारे में बताना है, mercury क्या है, एक liquid metal है, और liquid non metal कौन है, आप बता दे मुझे, यहाँ बे, comments के अंदर के liquid non metal कौन है, mercury तो मैंने बता दिया है, अगले सवाल के तरफ चलते है, आप से पूछा ह आप में आता है, यानि मान लीजे, आपने हाथ के ऊपर spirit apply किया है, तो थोड़ी देर के बाद में आपको क्या होगा, वहाँ पे cool sensation, यानि शीतल अनुफ़ होगा, अब क्या होता है, मान लीजे, आपने spirit है वो लगाई है आपके हाथ के ऊपर, तो क्या होगा, जो spirit है, वो क energy को ले लेगी, और spirit क्या होता है, volatile होता है, मतलब इसका वाशपी करण बहुत जल्दी हो जाएगा, तो खुद तो spirit क्या हो गई, उड़ गई, वेपर बन गई उसके, लेकिन क्योंकि इसने आप सतर से energy को absorb कर लिया था, तो यहाँ पे energy क्या है, अब यहाँ पे energy कम है, तो आपको कैसा अनवभव होगा, आपको थोड़ा-थोड़ा थंडा या फिर शीतल अनवभव होगा, तो सही answer इसका क्या है, यह highly volatile है, बेहत वाशपसील है, अगला सवाल है कि ताज महल जो है, आपने सुना होगा, कि जो संग मरमर पत्थर है ताज महल का, वो काला पढ़ता जा रहा है, ऐसा क्यों है कि ताज महल के किनारे जो है वो यमुना नदी है, और यमुना नदी के ऊपर, यानि की जैसे जो हमारा नदी है, उसके साइद में बहुत सारी इंडिस्ट्री सेट अप होते हैं, तो उन इंडिस्ट्री की वजह से उस एट्मोस्फेर में सलफर के और नाइट्रोजन की ऑक्साइड जो है, बहुत जादा में प्रेजेंट है, अब ऐसा होने से क्या होगा, आप सब समझ गए होगा, ऐसा होने से असिड रेंज जो है, उसके जो चांसे है, अमली ये वर्षा के वो बहुत जादा होते हैं, और नहीं की बचा से जो हमारा अगला सवाल है, वो क्या है, अगला सवाल है कि मोलारिटी की आपको यनिट बताने, तो मोलारिटी की बात हमने क्या करे थी, मोलारिटी हमने कहा था, मोल्स पर लिटर, जिसकी भी आपको मोल्स लिखने है, उसके लिटर लिखने है, तो आप इसको कैसे लिखोगे, मोल, मोल कि मैंने कोई square नहीं लगा है कोई cube नहीं लगा है तो mole की power कितनी है 1 और later क्योंकि नीचे है तो अगर आप इसको ऊपर लिखना चाहेंगे तो हम इसे कैसे लिखेंगे later minus 1 यानि कि यह denominator में है तो सही जवाब देख लिए जए कौन सा इसका सही जवाब है option c mole 1 and later की unit है minus 1 अगला सवाल है the most abundant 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 is sorry the most abundant constituent of atmosphere यानि कि सबसे प्रचूर मात्रा में पाई जाने वाले atmospheric air कौन सी है nitrogen अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि जतनी भी noble gases है क्या वो colorless होती है क्या वो orderless होती है या वो दोनों ही उनमे color भी नहीं होता है order भी नहीं होता है noble gases जो उनके बारे में हम क्या पढ़ते है कि यह किसी के साथ भी reaction नहीं दिखाती है मतलब बहुत limited reactions है अगर है तो भी क्योंकि xenon के कुछ compounds वगएर आप discover हो रहे है तो यह इनमें कोई रंग नहीं होता है यह रंग हीन होती है इनमें कोई महक नहीं होती है यह गंद हीन होती C-A-O-C-L-2 और इसको हम क्या बोलेंगे calcium hypochlorite सही answer क्या है इसका option भी अगला सवाल है कि alcoholic group है उसको अगर आपको identify करना है तो alcoholic group जो है उसको आप कैसे identify करोगे अब यहाँ पे आपके पास options दिये हो है tol and reagent test tol and reagent आपके कब कामा था जब आपको aldehyde group test करना हूँ लेकि chide के इलावा जिनमें alpha hydrogen वाले ketones हो ठीक है esterification test में ester का formation होता है जिसमें alcohol involved तो होगा उसमें क्या होगा alcohol होगा alcohol के साथ में क्या होगा carboxylic acid होगा और इनकी वज़े से एक ester बनेगा जो fruit smelling होंगे पर उनसे हमें यह नहीं पता चलेगा कि मतलब हम इसको identification के लिए use नहीं कर सकते हैं इस test में alcohol तो use हो रहा है लेकिन जो fecl3 है fecl3 test है उसको हम use करते हैं किसके लिए यहां पर थोड़ी सी typing error है अगली बार से ऐसा आपको नहीं देखने को मिलेगा यह fecl3 जो उससे हम use करते हैं alcohol group को identify करने के लिए तो सही जवाब कौन सा हो गया option number 3 यानि option number c अगला है कि pollutant from motor car exhaust that causes mental diseases आपको ऐसा pollutant बताना है ऐसा प्रदूशक बताना है जिसकी वजह से क्या होगा आपको mental disorders जो हो सकते हैं तो ऐसा pollutant मैंने आपको कौन सा बताया था ऐसा pollutant है लेड नी यानि की सी सा तो सही जवाब इसमें क्या होगा option a अगला सवाल है the total energy of revolving electron in an atom यानि हम यहाँ बात हो रही है इस electron फोटने वाले electron की और इस nucleus की total energy की तो टोटल एनेरजी के अगर आप बात करोगी तो फिए टोटल एनरजी है और उनमेंसे खूछएं, शेलेक्ट्रोण के लेक्ट्रोण के नरजी पॉजेव नहीं क्यों सकते है क्योंकि पॉजेव एनार्जी हम उस्नेु क्योंन क सविए नूट्रीई की मानते हैं तो उसके लिए electron की energy को negative ही होना पड़ेगा. कि not be negative जो है यह तो गलत होगा. अब पुछा है, can have the value above zero. अब negative है, तो negative को हम zero से कम में ही consider करते हैं, आगे है, can never be positive. पॉसिटिव कभी नहीं हो सती, यह बार ठीक है, will always be positive, यह तो गलत है. तो सही जबाब आप कौन से दोगे इसका, option C. आगे है, the credit for the discovery of transuranic elements. Transuranic elements क्या होते हैं, यानि इसमें आपको लग रहा होगा थोड़ा सा कि uranium का कुछ से करे हैं. तो uranium की बाद में जिनका discovery हुए थे, जिन elements की, उनमें भी क्या था? वो, उनका atomic number 92 से साधा होता है, जो atomic number है, और उनमें और क्या property होती है, जिसके वज़े से आप उनको transuranic बोलर कुछ तो होगा ना, uranium जैसा. क्या होता है, ये भी unstable होते हैं, और uranium की बाद में एक चीज जो आपको कभी नहीं बोल दिये हैं, वो कौन सी है, radio activity, तो ये सब भी क्या करते हैं, radio activity शो करते हैं, और sea borbs जो थे, उन्होंने इसकी discovery करी थी. अगला है, oil of vitriol जो हो किसे कहते हैं, तो oil of vitriol जो हो कहते हैं, nitric, sulfuric, hydrochloric या phosphoric, sulfuric acid जो है, उसे oil of vitriol भी कहा जाता है. आगे है कि जो domestic cooking gas है, domestic, उसमें mostly क्या होता है, तो पहले जो हमने पढ़ा था, उसमें हमने पढ़ा था कि उसमें butane और propane होता है, अब इस तरह के तो options ही नहीं हो, तो क्या करें, तो हमने जो बात करी थी butane और propane की, उसमें भी हमने पढ़ा था कि butane की concentration जाता होती है, अब आपको ये देखना है कि butane जो है, वो किस तरह से आपको मिलेगा, तो आप याद कर ये LPG, L क्या होता है उसमें, L होता है liquefied, यानि यहाँ पे जो hydrocarbons present है, वो कैसे हैं, वो liquid state में, तो ये कहना गलत तो नहीं होगा ना, कि liquefied butane और isobutane इसमें present होते हैं, तो ये जो है, यही option यहाँ पे सही है, अगर आपको में ध्यान भी देंगे, तो methane और ethane थो हमने पढ़ावे नहीं था, ethylene, hydrogen, acetylene, ये सब चीज़े थो हमने नहीं पढ़ी थी ना, तो उसे साब से भी आप देखेंगे, तो सही जवाब आप कौन सा देंगे, जो कि क्या है option B, अगले सव है, which is used for preparation of dynamite, dynamite के preparation को में आप किसको यूज करोगे, तो dynamite जो है, उसको भी हमें explosive की तरह से use करते है, जोसमें nitroglycerin तो use होता है, उसके साथ में कुछ चीज़े और use होती है, उनमें क्यों होता है, उनमें use होता है हमारा glycerol, तो सही answer यहाँ पे कौन सा हो गया, option A, आगे आपको पूछा है कि calcium sulphate कौन सा है, तो ipsum salt क्या है, magnesium का sulphate, blue vitriol क्या है, तो blue vitriol अगर आपको पूछा जाए, तो blue vitriol होगा, copper sulphate और यह भी hydrated form है, क्योंकि हमने बात करी थी, कि hydrated copper sulphate यह वो किस कलर का होता है, blue कलर का, इसके साथ में जितने water molecules attached है, वो है 5H2O, इसके साथ जिप्सम सॉल्ट है, जिप्सम सॉल्ट का हमने, जिप्लास्टर ऑफ पैरिस बगरा थे बहाँ पढ़ा था, कि CESO4.2H2 होता है, तो hydrated जो इसको कभी-कभी mention कर दिया जाता है, कभी-कभी mention नहीं किया जाता है, तो जिप्सम सॉल्ट जो ही क्या है, calcium sulphate, तो सही आंसर इसका क bicarbonate buffer, तो इस वज़े से sodium bicarbonate buffer इसके साब में एक compound or होता है, मतलो उसमें एक salt होता है, तो इस base की वज़े से जो है, यह basic है, या फिर alkaline है, सही आंसर इसका क्या होगा, option C, alkaline में आप देखोगी, तो slightly alkaline तो C ही है, अगला है कि which of the following gases is mixed with oxygen for breathing by divers and equalance, तो oxygen के साथ में कौन स gas mix करी जाती, oxygen के साथ में nitrogen mix करी जाती, ऐसा क्यों है, क्योंकि देखे कि जैसे हम breathe करते हैं, तो atmosphere में हमारी जो concentration हम चाहें है, कि almost who ही concentration उन में रहे, जो aqua, lung zaffer, जो divers हैं उनके अंदर, तो हम mainly mix करते है nitrogen और थोड़ी बहुत concentration, जो है helium की होती है, helium इसलिए आपको confuse करने के ल है, कि helium क्यों answer नहीं है, पर helium के concentration से वो क्या है, कम है, तो हम किसको tick करेंगे है, nitrogen है, अगला है, what particles move around the nucleus on an atom and are negatively charged, तो पूछा है कि मान लीजे एक nucleus है, यानि कि एक नाभिक है, आगे आपको दिया है कि ऐसे कौन से particles हैं, जो उसके बाहर भूंते भी हैं और उनमें negative charge हुई है तो यह तो बहुत भारी सवाल नहीं है, सब जानते हैं कि बाहर कौन revolve करते हैं, कौन उसके चारों तरफ ठूमते रहते हैं, वो है electrons, nucleus जो है, वो उनको लट्टू की तरफ घुमाता रहता है, तो सही answer क्या है, electrons यानि कि option A, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, आप से पूछा है कि iron salt जो है, यानि कि iron के ऐसा कौन सा लवन है, जिसको blue prints के अंदर यूज किया जाता है, तो feric oxalate जो है, feric oxalate को हम यूज करते है blue prints, क्योंकि क्या होता है, देखिए, कि यहां पर Fe plus 2 जो है, उसके कुछ reactions होते हैं, यानि कि आगे कुछ reactions होते हैं, जनकी वजह से blue color का ए feric, okay, now moving on towards the next question, next is hardest allotrop of carbon, carbon के allotrop बता दीजिये जल्दी से, कौन कौन से है, graphite है, और कौन है, diamond है, और last में कौन है, bucky balls, या फिर carbon 60, तो अगर मुझसे पूछो के तो यह सवाल समचाने की सरत ही नहीं है, diamond hardest होता है, सही answer कौन है, A, फिर भी अगर आप मुझसे पूछो के तो यहाँ पे कौन है, Hp3 hybridization है, tetrahydrous की shape है, तो इस तरह से arranged है कि जो इसको hard बनाती है, ठीक है, next question जो है, वो है कि heated sawdust, जो है, catches fire when a drop of concentrated nitric acid is added, अब यह जो sawdust की बात हो रहे है, गर्म बुरादे की, इसमें जो है carbon present होता है, सीधी सी बात ही है, अब इसके साथ में आपन कैसा है, concentrated, तो इसके बाद में, जो reaction होगी, उसमें क्या होगा, concentrated nitric acid की बज़र से, carbon dioxide जो हो जाता है, CO2 के अंदर, तो अब यहाँ देख लेज़े, आप reaction में क्या हो रहा है, तो reaction में क्या हो रहा है, carbon कि यह zero oxidation state थी, यहाँ पे होगी, यह plus 4, carbon का हुआ oxidation, तो आप क्या generation की बज़र से, carbon जो है, उसमें क्या हो गया है, यह जो भी change, जो भी fire catch करी है, वो, तो सही answer इसका कौन सा हो गया, option B, अगला सवाल है, nuclear reactors की बारे में, कि इन nuclear reactors, graphite को आप किस तरह से use करते हैं, तो graphite को हम use करते हैं, एक moderator की तरह से, यानि कि एक मंदग, मंदग किसे मंद कर होगेगा, क्योंकि बहुत high energetic neutrons बहुत जल्दी-जल्दी हैं, और इनको हमें क्या करना है, कम करना है, वरना वो uncontrolled nuclear reaction हो जाएगे, और वहाँ पे कुछ विसपोट बगारा हो सकते हैं, आगे बढ़ते हैं हम, which one amongst the following is not a greenhouse gas, अब आप देखेंगे nitrogen, carbon dioxide, अब आप बोलोगी कि carbon carbon dioxide और chlorofluorocarbons होती हैं, लेकिन अगर आप बात करो nitrogen और carbon monoxide से, तो nitrogen जेवो तो एक pollutant भी नहीं है, तो आप सादा बेटर तो यही टिक करोगे nitrogen को, क्योंकि carbon monoxide जेवो एक pollutant, थोड़ी बात amounts में हो सकता है, कि वो greenhouse effect करता हो, पर nitrogen के तो chances zero है, तो आप किसे टिक करोगी nitrogen को, क कभी-कभी ऐसा होता है कि जो questions होते हैं, उनमेंसे ऐसे दो options आपको दीए होते हैं, जिनमेंसे आप confused रहते हो, तो इस तरह से आपको दूसरी approach से सूचना होता है, आगे की तरफ चलते हैं, हम अगला सवाल है कि stranger gas जो है, वो किसे कहा जाते है, तो xenon जो है, उसे stranger gas कहा जाते are connected by a double bond, तो पहला आपको unsaturated hydrocarbon बताना है, या या तो double bond होगा, या triple bond होगा, आपको पूछा है कि उसमें double, दो carbon atoms आपस में जो चुड़े हुए हैं, double bonds है, तो triple bond तो हमने cross कर दिया, ठीक है, तो double bond वाले को आप क्या कहते हो, aim कहते हो, क्या कहते हो, क्या कहते हो, इलकीन, त तो आपको बताना है कि यानि कि ऐसा कुछ है आपके पास, जिसके अंदर energy जो है वो stored है, वो energy जो है, वो chemical energy है, अब उसको आप क्या करोगी, जैसे आपने बाद में उसको use किया, तो उससे electrical energy आती है, तो ऐसा कोई device मालूम है आपको, तो batteries जो होती है हमारे, उनमें क्या होत अगला सवाल है, the fuel that is used in modern submarines, जो पंडूबिया है आजकल वाली, उनमें हम nuclear fuel का इस्तेमाल करते हैं, तो सही answer कौन सा होगा, option ही, क्योंकि at present हम ऐसे sources की तरफ shift हो रहें, जादा से जादा, जो कि मतलब जैसे petrol है, diesel है, वो time के साथ जो है, घटता जा रहा है, वो non-renewable, तो इस है, nucleus का, वो क्या होता है, तो मैंने बहुत बारस को represent किया है, माली जी, जैसे आपके पास कोई x, कोई element है, atomic number z है, mass number a, mass number अगर आप से पूछा है, तो mass number में आप क्या करते हो, protons जो है वो, और neutrons का sum जो है, बोलता है हमारा mass number, तो आप पूछोगे कि, the sum of the number of protons and neutrons present in the nucleus, दो neuron nucleus में present है, तो option एक्दम ठीक है, में हिसाब से तो एक्दम ठीक है, बाकि अगर आपको ना लगे ठीक, तो आप से बता दें, तो यह आखरी सवाल से जिसका जवाब क्या है, option a, पहला सवाल है, the organic compound having the same molecular formula, but different structures are called, यानि कि ऐसा organic compound है, जिसका molecular formula तो से मालेशे, एका अगर molecular formula, C3, अगर एक alkane, alkane में तो आपको शायद structured isomer विलेंगे, जो 3-carbon का नहीं होगा, अगर मालेजे, उनका जो molecular formula है, जो भी है, मालेजे, CX है, HY है, अगर यह same है, लेकिन उनकी structures जो है, वो different है, यानि कि अगर उनमें कोई functional group है, या फिर उनके अंदर कोई branching है, तो वो एक्द होगा, optionally, अब आप पूछेंगे हैं कि homologus series क्या होती है, homologus series हम कहते हैं, जनके अंदर, जैसे मालेजे, अलकेन की homologus series है, तो पहले 1-carbon के alkane, फिर 2-3-4, इस तरह से जो regular sequence है, उनका होड़ा, उससे हम कहते है, homologus series, अगले सवाल के तरफ पढ़ते हैं, अगला है, the name of plastic polymer from which coms, toys, balls, etc. are made, यानि आपको plastic के उस polymer का नाम बताना है, जो से आपके जो गंगे हैं, जो खिलोने हैं, और जो plastic की कटोरिया हैं, वो सब बनाई जाती हैं, तो उस polymer का नाम है polystyrene, polystyrene को हम इस्तेमाल करते हैं, वैसे plastic के जो हम polymers पढ़ते हैं, वो mainly thene होते हैं, एक तो polythene ह आलावा हमारे पास है PVC और एक लास्ट में हमने जो भी पढ़ा है, जो कि है polystyrene, तो इन में से polystyrene के अगर हम बात करें, तो polystyrene के उपर आप paint जो है, आसानी से कर सकते हैं, थोड़ी सी जादा brittle होती है, तो ये सारी चीजे जो हम इन सब coms, toys और walls में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए हम किसे यूज़ करेंगे, polystyrene को, यानि की option B, अगला सवाल है कि vinegar जो है, वो किसका commercial name है, vinegar जो है, या तो ये सवाल आपको इस तरह से पूछा जाता है, कि vinegar के अंदर कौन से acid का component जो है, वो सबसे जादा होता है, या फिर आपको पूछा जाएगा किसका commercial name जो है, तो acetic acid जो है, दोनों का answer है, acetic acid vinegar का commercial name जो है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते है, विच मेटल डिस नौट अंडगो corrosion ड्यू तो formation of oxide layer, यानि यूज़ल हम क्या देखते हैं, जो से हम iron देखते है, iron का oxidation हो जाता है, तो उसमें rust का formation होता है, जो कि उसका corrosion है, तो आपको बतान है कि copper, iron, aluminium और zinc इनमें से किसकी ऊपर oxide layer की formation होने से उसका corrosion नहीं, तो aluminium की अगर हम बात करें, तो aluminium जो water और oxygen के साथ में react करती है, water बतलब moisture, उनके साथ react करती है, तो aluminium की oxides बनते हैं, aluminium की oxides, इनमें कुछ water के components होते हैं, इसलिए मैंने उसको complete formula नहीं लिखाया, तो aluminium oxide बनने से क्या होता है, मान लेजर ये एक aluminium का crystal है, aluminium oxide की layer जो है, वो इनकी वज़े से चारतरफ बन चुकी है, अब इससे क्या होगा, कि ये जो layer है, वो अब aluminium को protect करने का काम करेगी, ये जो है इसकी आगी reactions जो है, उसको नहीं होने देगी, तो इस वज़े से, और corrosion का मतलब क्या होता है, कि वो जो element है, ये जो metal है, वो regularly कम होता जाए, या उसका नुकसान होता रहे, तो वो तो होने लाए aluminium में, तो इसलिए question का answer क्या होगा, होगा option C, जो है aluminium, अगला सवाल है, जो submarines हो तो बाकि सारी submarines जो हैं, वो डीजल पे रन करती है, अब आप कहोगे कि कल आपने जो question करवाया था, उसमें तो आपने nuclear energy बताया था, लेकिन उसमें question अगर आप ध्यान से देखोगे, तो वो question था कि आज कल हम कौन सी चीज को जादा, या फर किस चीज के हमने शुरुबात कर अगला सवाल है, इन अपर लेयर ऑफ एट्मोस्टियर, ओजोन is formed by, यानि कि जो उपर की लेयर है, स्ट्रेटोस्टियर, उसके अंदर ओजोन का formation कैसे होता है, ओजोन का formation होता है, तो क्या होता है, अल्ट्रा वालिट रेडियेशन की help से, oxygen जो है, उसका breakdown होता है, और दो न recent oxygen क्या करेंगे, ये वापस हमारी oxygen molecule के साथ react करेंगे, और इन से किसका formation हो जाएगा, O3 molecule, यानि की ozone का, तो यहाँ पे ज़रूरत किसके पड़ी हमें, अल्ट्रा वालिट रेडियेशन की, यानि ये अल्ट्रा वालिट रेडियेशन से ही ozone का formation होता है, और अल्ट्रा कि अल्ट्रा वालिट रेडियेशन पर आग करती है, तो कौन मनता है, Ozone, अगला सवाल है, मॉलासस के बारे में, मॉलासस जो है, जब हम शुगर फॉर्मेशन होता है, हमारा उस वक्त हमारे पास उसका एक बाई प्रोड़क्ट होता है, जो गुड है, गुड चीनी को बनान है, उसके लिए इथाइल अल्कॉल का फॉर्मेशन होता है, तो गॉरेक्ट आइंसर इसका कौन सा है, ऑप्शन के, अगला सवाल है कि सिल्वर नाइट्रेट जो है, एजी एनूथ्री, उसको हम ब्राउन कलर की बॉटल्स में क्यों रखते हैं लैबोरेट्री के अंदर, क्य क्या होता है, एजी एनूथ्री के अंदर क्या होता है, एजी एनूथ्री, सिल्वर नाइट्रेट को अगर लाइट की प्रिजन्स मिल जाती है, तो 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 ल तो हमारा सिल्वर नाइट्वेट जो एस रहेगा तो गार एक आंसर यहां पर कौन सा हो गया ऑप्शन नहीं है अगला सवाल है विच अफ दीज आसे इस इस नोट ऑर्डानिक इन ओरिजन यानि आपको इन में से जो आसे दिये हुए है उन में से कौन सा ऐसा है जो ऑर्डानि की बने हुए होते हैं उनको हम और्डानीक कहते है तो लाक्टिक आसेद से फिन और सिरुण दो बताए तो का होता है 당시 इस टू भी काफी सारे से लिए तो obviously sulfuric acid जो है वो एक organic acid नहीं है लेकिन lactic acid, citric acid, oxalic acid ये तीनों organic acids के example है अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं आपको पूछा गया है equanil की बारे में तो अगर आप बढ़ते हैं in CRT books तो आपको equanil के बारे में मिलेगा कि equanil tranquilizer के अंदर इस्ट्रेंग है Tranquilizers क्या होते हैं? Tranquilizers होते हैं वो drugs या फिर वो chemicals जिनको आपका बेते हैं जैसे आपको anxiety है, stress है उन सब को treat करने के लिए और equanil के बारे में वहां पे specially एक चीज नहीं हुए है कि equanil हम use करते हैं hypertension यानि कि उत्चे रफ्त चाप को और depression को treat करने के लिए तो depression भी क्या है? Anxiety का थोड़ा increased form, anxiety यानि कि आपको थोड़ा बेचेनी सी होगी और depression आप सब जानते हैं तो equanil के बारे में हम क्या बोलेंगे कि यह एक tranquilizer है यानि कि option B जो है वो correct है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं the study of heat flow is called, heat flow जो है उसकी study को आप क्या कहते हो तो अगर आप options भी देखोगे तो energy की unit जो होती है वो calorie होती है हम calorie से energy को बताते हैं और heat जो है वो भी एक form होता है energy का और वैसे भी आप options देखोगे electrolysis आपको पता है metal जो है वो cathode पर deposit होता है तो उसमें heat flow नहीं है diffusion भी normal particles की spreading है calorie metric जो है वो correct answer है जो क्या है heat flow को हम अगर study करना चाहेंगे तो वो क्या होगा calorie metric अगला सवाल है name two elements that find wide application in transistor industry याने कि transistor उध्यों के अंदर आपको दो तत्वों के नाम बताने का बहुत ज़्यादा इस्तिमाल किया ज़्यादे तो अगर आपको भी semiconductor devices पढ़ोगे चुरकी transistor है तो silicon और germanium silicon germanium यह सभी महां आते रहते हैं और अगर यह नहीं हो आपके options में तो भी आपके से टेकर होगी जो semiconductor elements है हमारे होगे लेकिन इन में से भी सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है silicon और germanium अगला सवाल है what is the radioactive isotope of hydrogen hydrogen के कितने isotopes है proteum है deuterium है और tritium है और इन में से radioactive कौन सा है proteum जो है वो radioactive है तो यहां पर करेक्टान सा कौन सा होगा option D अगले सवाल के तरफ चलते हैं gelatin के बारे में पूछा है कि gelatin is mostly used in making ice creams in order to gelatin को आप ice cream बनाने में क्यों इस्तमाल लेते हैं तो gelatin के बारे में पहले उसकी चोटी मूटी properties की बात कर लेते हैं gelatin जो है पहली बाद तो ice cream जो उसको fresh appearance देगा और उससे जादा जो main चीज है वो यह है कि gelatin जो है वो crystallization नहीं होने देगा crystall ही करण नहीं होने देगा अब आप ice cream जो है उसमें थोड़ा बहुत amount water का भी तो होगा अब वो water जो है वो अगर crystals का formation ले लेगा तो ice cream के पूवी structure जो बिगड़ जाएगी तो पहला वो crystallization को नहीं होने देगा congelatin और दूसरा क्या है वो जो colloid है हमारा उसको stable बनाता है ठीक है तो यह दो reasons है जो आपको याद रखने हैं तो colloid को यह prevent नहीं कर रहा है अगला सवाल है how many bonds are present in methane क्या होता है एक carbon की alkaline होती है याने की CH4 तो अगर आप इसमें देखोगे carbon के साथ में चार hydrogen attached है covalent bonding है यहाँ पे क्या आपको यहाँ पे double bond दिखा नहीं क्या triple bond दिखा नहीं क्या आपको यहाँ पे चार covalent bonds दिखे हां carbon और hydrogen के वीच में चार covalent bonds हैं correct answer कौन सा होगा फ्रिंसी अगला है two elements which can form a large number of compounds अगर आप पूरी periodic table की बात करो तो carbon और hydrogen ऐसे दो elements हैं जिनकी वज़े से हम पूरा chemistry के अंदर भी अलग subject पढ़तें जो कि क्या है organic chemistry organic chemistry इस वज़े से अगर आपको पूछे कि सबसे ज़ादा अगर आपको बताना है कि दो elements ऐसा क्यों होता है क्योंकि carbon जो है अगली सवाल की तरफ चलते हैं an inert gas mixed with oxygen given to patient suffering with restricted breathing is यानि कि एक कोई person है कोई patient है जिसको सांस लेने में दिकत है अगर आपको इसको inert gas को inert gas mix करने है oxygen के साथ में तो आपको लगेगा कि ये question जो है वो जो सी डाइवर्स थे जो गहरे समुद्र में गोता खोर जो थे उस सवाल जैसा लगेगा आपको जवाब भी सेम है अगर आपसे पूछा जाता है कि गोता खोरों के लिए जो कौंसी inert gas यूज की जाती है mixture के लिए तो वो भी helium है और इसी तरह अगर आपको पूछा जाए कि अगर को पेशन है उसको breathing problem है तो कौंसी gas रवा हम mix करेंगे तो उसका answer भी कौन है helium है तो correct answer क्या है इसका option E अगले सवाल की तरफ बढ़ते है an example of major air pollutant major air pollutant का आपको example बताना है oxygen carbon monoxide helium और carbon dioxide इसमें तो confused होने कि आपको जरुरत ही नहीं oxygen helium और carbon dioxide और air pollutants नहीं है और carbon monoxide एक air pollutant और automobile से निकलता है बाकी भी अलग अलग process combustion से भी कभी कभी निकल सकता है तो इसलिए answer यहाँ पे क्या होगा option B अगला सवाल है कि conduction band की जो electrons है चालकता band की उनकी जो mobility होती है यती शीलता वो जो holes है छिद्र जो है उनसे जादा होती है ऐसा क्यों होता है तो पहले हम बात कर लेते हैं कि यह holes जो है यह बने कैसे हैं तो हमारे पास दो bands होते हैं conduction band होता है और एक valence band होता है तो जब क्या हो electron जो है free electrons का होगे penance band में तो electron जब यहां से jump करके conduction band में चला जाएगा तो पीछे आपके पास क्या बचेगा पीछे जो बचेगा वो होगा hole अब पूछा है कि यह electron जब वहां चला गया उस electron में और जो नीचे आपके पास छिद्र है उन दोनों की जालकता में अंतर क्यों ह उसका जो भार है वो कम होगा यह इसका reason है अगर जो options अगर आपके जैसे दियों की पहला की वो light होते तो सही जवाब एक दब वो light होते है इसलिए उनकी चालकता जो हो अधिक है और mass जो hole का है वो बहुत जादा होता है अगला सवाल है कि the mass number of a nucleus तो mass number को हम किस तरह से बोल atomic number और mass number उन दोनों को ही compare कर भाया है तो एक जीज़ तो शौर है कि atomic number जो है वो number of proton से कम नहीं होगा या फिर a और z को अगर आप compare कर लें तो यानि कि वो जो atomic mass है जो भार है वो प्रमाणू संख्या से तो कम कभी नहीं होने वाली है लेकिन अगर आपको याद हो एक example hydrogen में क्या होता है hydrogen में atomic mass और इसका जो atomic number है दोनों सेम है तो हम क्या कह सकते है कि या तो ऐसा हो सकता है कि जो atomic mass है वो atomic number के equal हो या उससे जादा हो कम जो है वो दिखेगा डी में कि या तो वो उससे जादा होगा या फिर equal होगा atomic number के और equal वाली में आपको याद क्या रखना है hydrogen okay next question है iodine can be separated from a mixture of iodine and potassium chloride मान लीजिए आपके पास एक mixture है iodine का और potassium chloride का उसमें से आपको iodine को निकालना है तो आप कौन सी process use करोंगे हम यहाँ पे use करेंगे sublimation process sublimation क्या होता है sublimation होता है solid से उसको सीधा gas form में convert कर देए ठीक है तो correct answer यहाँ पे क्या होगा option C अगला सवाल है identify the metal which is non-toxic in nature chromium, gold, cadmium, cobalt तो देखिए gold जा है वो non-toxic होता है initial तो इनमें से सही answer क्या है option B जो कि क्या है gold अगला सवाल है the gas that usually causes explosion in coal mines यानि कि जो हमारी कोईले की खदाने हैं उनमें से कौन से gas है जिसकी वज़े से explosion होता है तो वहाँ पे जो methane gas है हमारी उसके वज़े से जितरे भी explosions होते हैं वो कौन से वाले explosion हैं कि कोईले की खदाने वाले हैं तो सही जवाब में आपे क्या होगा option D अगला सवाल है the chemical behavior of an atom depends upon यानि कि कि किसी भी प्रमानू का जो रसाइनिक व्यवहार है वो किस पर नर्भर करता है उसके बाहर जितने electrons रहे हो चेकर लगा रहे हैं उस पर depend करता है क्योंकि जैसे oxidation reduction मानी है आप ionization energy मानी है इन सब में electrons ही होते हैं तो हम उनको उस atoms से बाहर निकाल रहे होते हैं या फिर उसके अंदर हम additional atoms जो हैं वो add कर रहे होते हैं तो किस वज़़े से होते हैं सारी properties electrons की वज़े से जो हमारा nucleus came drug जो है उसके बाहर जो नाभिक जो है उसके बाहर चक्कर लगाते हैं the number of electrons orbiting around the nucleus यानी नाभिक के चारू और घूमने वाले electrons की संख्या पर अगला सवाल है good spirit के बारे में तो जो methionol है या methyl alcohol है उसे हम क्या कहते है good spirit के नाम से जानते हैं हम उसको सही जवाब इसमें से कौन सा है option A अगला सवाल है which of the following processes is used in the formation of bio diesel अब bio diesel यान कि जिस पे चीज के आगे bio add जाता है उसका मतलब यह है कि उसका formation जो है वो किसी ना किसी तरह की living beings या उनहीं में से किसी product से associated होगा यानि कि यह जो हमारे पास normal diesel है जो nature से हमें मिल रहा है उसका form नहीं है तो bio diesel में क्या होता है जैसे हमारे पास fats है animal fats, oils वगेरा उनके अंदर भी क्या है हमारे पास esters होते हैं Fraglylustride होता है उनमें इसी ester को हमने क्या किया है reaction करकि दूसरे ester में convert कर लिया है और उस ester को हम कह रहे हैं bio diesel और यह जो process होती है एक ester को दूसरे ester में change करने की इसी को हम क्या कहते हैं इसी को हम कहते हैं trans esterification यानि ester तो था पहले उसी से हमने एक और ester बनाया है सही जवाब क्या होगा यहां पे option C अगला सवाल है one property of ammonia ammonia की एक property पूछी है कि क्या वो एक orderless gas है क्या वो एक yellow color की gas है equis solution के पारे में पूछा है और solubility in water तो ammonia जो है NH3 उसको आप water में dissolve करोगी तो क्या होगा क्योंकि ammonia खुच में वो तो किसी भी तरह के litmus paper को कोई change नहीं देगा अब ammonia को हमने water में mix कर लिया तो यहां पे formation होगा ammonium hydroxide का NH4 plus OH- अब इसमें क्या है आपके पास OH-1 present है जो कि alkaline nature प्रवाइड करेंगे इसको इसलिए क्या करेगा यह जो red litmus है उसको convert कर देगा blue litmus के अंदर तो सही जबाब क्या होगा कि इसका जो एक को solution है वो red color के litmus paper को blue convert, blue में convert कर देगा तो सही answer क्या है option T अगला है कि आपको आपको जो नीचे options दे हैं उसे odd one select करना है तो marble के अगर आप बात करोगे तो marble का chemical formula देख रहे हैं तब हमें पता नहीं है कौन से basis पर differentiate करवा रहे हूए calcium carbonate chalk का चौक का भी calcium carbonate है limestone का limestone का भी क्या है calcium carbonate लेकिन जो slaked lime में उसका chemical formula क्या है calcium hydroxide तो आपको formula से ही पता चल गया है कि इनमें से विशम कौन सा है slaked lime है तो सही जवाब कौन सा हो जाएगा सही जवाब होगा option D अगला है which of the following is the SI unit of radio activity SI unit जो है units तो हमारे पास काफी तरखी हो सकते पर SI unit 80 होती है तो बेकिरल जो है वो SI unit है radio activity गी लेकिन अगर यही सवाल आपका होता कि केवल आप unit बताएगे radio activity के क्या है तो क्योरी, बेकिरल और रदरफोर्ड तीनों ही units है radio activity तो SI unit is बेकिरल तो correct answer is option D अगरा सवाल है कि जो fire fighting clothes होते है आपने देखा होगा कि जैसे एक building में आग लग जाती है तो वहाँ पर fire extinguisher आती है fire brigade आती है fire extinguisher तो जो अलग materials होते है fire brigade के साथ में कुछ लोग भी आते है जो आपको पुछाने का काम करते है तो वह साधारन कपड़े पहन के तो साग में नहीं जा सकते है न क्योंकि उनको भी तो डर है जलने का तो उनके लिए जो clothes specially designed होते हैं उनमें किस तरह का जो आपको नीचे option देए हैं इनमें से कौनसा आपको जो substance मिलेगा तो asbestos जो है उसको use किया जाता था पहले firefighting जो people है उनके clothes के लिए लेकिन अभी थोड़ा कम कर दिया है क्योंकि यह थोड़ा carcinogenic है यानि इसमें cancer causing properties जो है वो देखी रही है तो सही जवाप कौनसा है इसका asbestos आपको यता याद रटना है कि firefighting clothes किसे बने हुए होते हैं asbestos आगे आपको पूचा है water gas किस-किस का mixture होता है अब चाहे आपको water gas पूचा हो चाहे आपको sin gas पूचा हो और चाहे आपको synthesis gas पूचा हो यह तीनों एक ही चीज है और यह mixture होता है carbon monoxide के और hydrogen के तो correct answer इसमें से कौन सा है option c option c is the right answer आगे चलते हैं what is the substance that has an unstable nucleus that can fall apart यानि आपको ऐसे पदार्थ का नाम बताना जिसका जो नाभिक है वो अस्थर होता है तो जो unstable nucleus जिनके भी होते हैं उनको हम radioactive, radio-धर्मी कहते हैं क्यों उनमें से alpha, beta और gamma जो है वो regularly निकलते रहते हैं और वो खुद unstable है इसलिए वो किसी stable compound में convert होते है ठीक है तो हम उन्हें क्या कहेंगे radioactive यानि option B जो है वो आपका इस question के लिए सही answer है अगले सवाल की तरफ चलते हैं which of the following causes rusting of iron यानि जो जंग लगने की process है उसके लिए आपको यहां चार options दिये हुए हैं इनमें से कौन सा जो है आपको बताना है वो सही है तो rusting में क्या होता है iron जो है iron के oxide यान water के जो molecules वो variable हो सकते हैं पर आपको दिख रहा होगा कि oxide बना है तो oxide बनने की process क्या होती है oxidation तो पहला oxidation जो है वो correct है reduction जो है वो option इसलिए गलत हो गया क्योंकि दोनों opposite है तो है इंग दूसरे के लिए आगे है कि यहां chemical reaction oxygen से होती है carbon dioxide से होती है तो हम बोलते हैं कि रस्टिं special चीज़े हैं हमें atmosphere से चाहिए होती है वो होती है एक होती है oxygen और दूसरा होता है moisture या water की presence तो यहां पर इसलिए reaction किस से होगी oxygen से होगी carbon dioxide से नहीं होगी तो पहला और जो तीस्रा option से हो यहां correct है तो हम नीचे देख लेते हैं कौन से में दोनों साथ में है यानी option D first or third जो बढ़ते हैं which type of fire extinguisher अगनी शामक जो है नीचे तो कुछ types देए हुए उनमें से कौन सा आप use कर सकते है petroleum fire के लिए तो एक चीज़ तो हम पहले पढ़ चुगे थे कि हम water या फिर water वाला जो fire extinguisher उसको use नहीं कर सकते हैं क्यों वो आप वजह जाते हैं यहां हमारे पास जो तरह का अगनी शामक है उसका मिस्तेमाल करेंगे petroleum से लगी हुई आग को बुछाने के लिए ठीक है क्योंकि correct हर मतलब सही तरह के अगनी शामक का इस्तेमाल करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि अगर कुछ भी use कर रहता है सभी हो सकता है वो आग बढ़ जाए ठीक है तो इ किमिंग टांक जो है उसका function है जितरे भी हमारे oils हैं, grease हैं, fatty substances हैं उन सब कुछ है हमें अलग करना है उनके साथ में कुछ होने वाला है यहां पर जो रहता है क्योंकि हम जानते हैं कि सारी चीज़े हमेशे सर्फेस पर तैरती रहेगी है तो हमारा arrangement इस तरह का होता है कि वो regularly surface पर ही present होगा नेचे से जो भी water है उसको हम नया water add होता रहेगा और जो water है वो एक तरफ से दुसरी तरफ से निखलता भी रहेगा तो correct answer यहां पर कौन सा है suspended solid, gritty substances, inorganic substances यह सब नहीं है, correct क्या है? oil and fatty substances अगला सवाल है, what is the mixing of air into a liquid or solid cause? यानि अगर आप किसी liquid के अंदर, अगर आप air के mixing करते हो, liquid या solid के अंदर, अगर आप air के mixing करते हो, उसे हम कहते है aeration, यानि की air को add करना, और ही process, c-way treatment में भी आपको एक जगह पे मिलती है, वो tank आपको याद होना चाहिए, कहां मिलती है, ठीक है? नेक्स्ट है black lung disease, black lung disease को pneumoconiosis भी कहते हैं, यह जो इसको कहते हैं, कृष्ण फुफुस रोग, sorry, अगर मैंने गलत पड़ा हो, तो black lung disease जो है, वो कौन से लोगों में होती है, तो जो coal mines के अंदर जो लोग कांग करते हैं, उनमें होती है, और उनमें भी जो वजह होती है, वो होती asbestos के जो fibers होते हैं, अगर वो inhale कर लेते हैं, अगर वो stans लेने के साथ में, वो fibers उनके lungs म नहीं किया है, यानि इस तरह के कुछ उसके खुद की habits नहीं है, वो उसकी occupation के बचा से disease है, अगला है, which of the following is known as the brown coal, अब हम coal का formation जब पढ़ते हैं, तो उसमें हम 4 stages पढ़ते हैं, lignite है, peat, lignite है, anthracite है, bitumen है, इनमें से जो lignite है, उसे हम brown coal के नाम से भी जानते हैं, तो quads is composed of sodium silicate, और calcium silicate, आपको बताना है, silicate तो सबको याद रहता है, calcium more common है, sodium जादा common, तो calcium silicate, जो है, वो सही जवाब होगा, इसका quads किसे बना हुआ होगा होता है, calcium silicate से, अगला सवाल जो आपको दिख रहा होगा, screen पे, वो है the chemical substance which is easily soluble in water, ऐसा कौन सा chemical substance है, जो पानी में असानी से खुल जाएगा, तो ammonia की बाद हमने थोड़ी देर पहले ही करी थी, अगर आपको बाखी options नहीं भी बताएं, तो एक बार ammonia discuss कर लेता, ammonia में क्या होता है, ammonium hydroxide का formation होता है, यानि क्या आराम से खुल पार रहा हो पाने के अंदर, तो सही जवाब इनमें से कौन सा है, अगर आप बात करें, तो ग्यास को अगर आपको liquid में मिक्स करना है, तो बहुत high pressure में मिक्स करना पड़ेगा, तो easily soluble कहा है वो, तो इससे better option कौन से है, ammonium, which of the following is paramagnetic substance, अर्धि चालक बदार्थ कौन है, अब paramagnetic से आप क्या समझते है, paramagnetic substance वो होता है, जिनके अंदर unpaired electrons होते हैं, unpaired electrons आने की, जोडो में अगर कोई electron नहीं है वहाँ पे, तो उस electron की वज़े से paramagnetism होगा, उस particular substance के अंदर, तो आप मुझसे पूछोगे कि iron, hydrogen, oxygen, oxygen और nitrogen, इन में से paramagnetic कौन है, तो वो कौन होगा आपका oxygen, oxygen example है, एक paramagnetic substance का, तो option C जो है, वो correct option है, अगला सवाल है, the chemical substance present in bones and teeth, यानि कि जो हमारी हड़ियां है और जो हमारे दाथ है, इन के अंदर calcium present है, यह हम सब जानते है, पर अब पूछा है कि किस फॉर्म में present है, तो यहाँ पे जो calcium present होता है, वो calcium phosphate के फॉर्म में present होता है, तो सही जवाब क्या है, option A, आगे है कि maximum permissible concentration of copper in drinking water, देख में कुछ करनी सकते हैं, तो पूछा है कि maximum pay gel जो है, उसमें अधिक्तम अनुमत मात्रा कितनी हो सकती है, तो एक miligram per later concentration जो है वो बताई गई है, maximum permissible concentration, अगला सवाल है कि if lime water is kept in air, lime water को अगर air में रखेंगे तो वो milky क्यों होगा, वो milky हो जाता है calcium carbonate की formation से, और कौन उसके साथ react करता है, जब carbon dioxide lime water के साथ react करेगा, तो किसका formation होगा, calcium carbonate का, तो यहाँ पे सही answer कौन सा होगा, सही answer है option 1, किसकी वज़र से हुआ milk की, तो carbon dioxide, और milky substance कौन है, यह पूछा जाए तो वो क्या होगा, calcium carbonate, अगला सवाल है कि जो heavy metal pollution है water का, वो किस वज़र से होता है, तो अगर हम बात करें कि paints, wood burning, acid plants, or domestic sewage, तो domestic sewage से pollution होता है, पर heavy metal pollution इतना नहीं होता है, लेकिन जो paints है हमारे, जो जैसे कि आप घर पे paints का ऐसे माल करते हो, या फिर आप लूहे के उपर paints करते हो, तो उस paints, उन paints में heavy metals present होता है, तो उस वज़र से जो है, वो एक reason हो सकता है water के pollution के लिए, भी कौन सा heavy metal pollution, तो correct answer नहीं में से कौन सा होगा, option A, अगला सवाल है, the inert gas which is substituted for nitrogen in the air used by deep sea divers, पर बड़ी दिक, अब देखे, यहाँ पे सवाल जो वो अलग-अलग तरह से आता है, लेकिन हम जानते हैं कि जो deep sea divers है, उनमें oxygen होती है, nitrogen होती होती है, और helium होती है, nitrogen, वो question पूछना ही नहीं चाहरा है, nitrogen के बारे में, लेकिन हम जानते हैं कि कौन-कौन सी gases का mixture होता है, वो oxygen का, nitrogen का, और helium का, तो question के according आपको answer देने हैं, और वो कौन सा है, option D, जो है helium, आगे आपको asbestos के बारे में पूछा, asbestos जिसके हम बात कर चुके हैं, पहले उससे कौ back lung disease, या फिर pneumoconiosis, ये किस से बना हुआ होता है, ये जो है calcium और magnesium से बना हुआ होता है, तो correct answer कौन सा है, इसका option A, इसलिके साथ चलते हैं, अगले question की तरफ, which of the following is most abundantly occurring element in earth crust, अब चाहे earth crust की बात हो, चाहे human body की बात हो, सब में कौन एक सबसे common, या सबसे abundant, यानि बहुताय पानी पाया जाने वाला कोई एक तत्व या फिर कोई भी एक element, वह कौन है हमारा oxygen, सही जवाब कौन हो जाएगा, यहाँ पर option A, अब चलते हैं, अगले question की तरफ, compounds that contain carbon are core, तो और यानिक compound हमने किसे कहा था, जिनके अदर carbon और hydrogen की compounds होते हैं, अब आप पूछों के आइनिक compound में carbon होना कोई उसकी जम्मेदारी नहीं, आइनिक compound में हम बात करते हैं, आइन्स होने चाहिए यहाँ पे, एक cation होगा यहाँ और एक क्यों होगा, अब cation क्या है, positively charge है और एनाइन negatively charge है, यानि कि यह जो bond होगा, वो इस तरह से कुछ आप represent कर सकते हैं hypothetically, अगर आप बात कर होगे, तो इलकाइन्स में क्या होता है, इलकाइन्स में triple bond होता है, molecular compound भी carbon से जरूरी नहीं कि carbon ही हो सकता है, किसी का भी हो सकता है, तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा होगा, option A, which is organic compound, last question जो है, वो है age of earth, अगर आपको earth की age estimate करनी हो, तो आप कौन सा method को use करोगी, तो जो uranium dating है, मतलब uranium जो हमारा radioactive element है, उसको use करके अगर हम earth के लिए use करते हैं, उसे हम कहते है radioactive dating, अब आप कहोगी कि carbon dating क्यों नहीं है, तो carbon dating हम इसके लिए use करते हैं, जो rocks है, चट्टानी है, उनकी age determine करने के लिए हम use करते हैं, या फिर किसी तरह का अगर आपको कोई fossil मिला है, तो उसके लिए use करते हैं, लेकिन earth के लिए किसे use करते हैं, uranium dating को, वो है which of the following compound is tetrahedral, tetrahedral जो है वो एक shape है compounds की, आपको बतानी है कि जो options आपको दिये हुए है, इनमें से कौन सा tetrahedral है, तो वो compounds जिनमें hybridization जो है, वो sp3 होता है, उनमें probability होती है कि वो tetrahedral shape के हो, अब आज जैसे ammonia देखोगे, तो ammonia में आपको क्या मिलेगा, NH3, उसे के साथ carbon tetragloride, CCL4, carbon dioxide जो है, उसके linear structure होती है, यानि यह इस तरह से arranged है, इसी तरह acetylene है, acetylene भी क्या है, एक unsaturated अपना hydrocarbon है, ammonia और carbon tetragloride में अगर आप देखोगे, तो ammonia के जो shape होती है, वो इस तरह से होती है, यह तीनों hydrogen जो है, यह 3D में arranged है, diagramatically हम दिखाने के लिए हमने इस तरह के bond बनाए है, और ammonia में दो electrons और खाले रह जाते हैं, जो कि एक lone pair के form में present होनी, लेकिन जो CCL4 हमारा बचा है, उसमें SP3 hybridization होता है, और इसके जो shape होती है, वो किस तरह की होती है, tetrahedral, यह CL है, sorry, तो यह है हमारी tet tetrahedral sheet, तो correct जवाब क्या है, option B, tetrahedral के अंदर यह 4 जो chlorine यह 4 जो बाहर वाले atoms मैंने represent करे हैं, यह एक दूसरे से 90 डिगरी पे situated होते हैं, ठीक है, अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, अगला सवाल है, the hydrogen burning process is directly associated with, यानि hydrogen की जलने की जो process है, उसे आप hydrolysis से relate करोगे, reduction से, oxidation से या hydrogenation से, जो hydrogen की removal की process है, removal की process के अब क्या बोलोगे, यानि hydrogen remove हो रहा है किसी compound से, यानि उसमें ऐसा माना जाता है कि oxygen add हो रहा हो, अगर आप oxidation reduction reactions को साथ में लेते हो, तो एक reaction में अगर एक element का oxidation हो रहा है, तो दूसरे का reduction हो रहा है, तो अगर oxygen जो है वो add हो रहा है, तो हम इसे क्या कहेंगे, oxidation, तो C option जो है, वो correct है, अगला जो question है, वो है, the group displacement law is propounded by एक law है, जिसका नाम है, समूह विस्थापनियम, ये किस ने दिया था, तो ये जो rule था, ये सोडी और फुजान ने दिया था, और इसका क्या मतलब है, कि जतने भी हमारे radioactive elements है, उनमें क्या होता ह है, उनमें alpha degradation होता है, उनमें beta particles निकलते है और इसे तरह, उनमें gamma radiations जो है, वो भी निकलते रहते है, तो सोडी और फुजान में क्या बताया था, कि मान लेज़े कोई एक element है, उसका कुछ atomic number है, उसमें से एक बार alpha, जो अगर alpha rays निकलेगी, तो उसमें क्या होगा, जो नया element मनेगा, वो ऐसा होगा, कि उसका जो atomic number है, वो तो दो कम होगा, और जो mass number है, वो कितना कम होगा, शार, यानि कि एक alpha particle helium के equal है, तो एक element से दूसरे element का formation हो जाएगा, यह लौक इसने दिया था, यह दिया था, सोडी और फजान में, तो correct answer क्या है, option A, अगला सवाल है, which of the following is the best fuel in terms of energy released per gram of fuel, यानि कि एक ग्राम अगर आपके पास में, इन में से किसी भी इंधन का आपके पास एक ग्राम है, उसको आपको जलाना है, जलाने के बाद में, जो energy release होगी, या जो heat release होगी, वो सबसे जादा किसमे है, जो ऐसा देखा जाता है, methane में, ethanol में, butane और hydrogen में, तो hydrogen एक ऐसा हमारे पास इंधन है, जो क्या करता है, जिसमें heat वो सबसे जादा amount में release होती है, तो correct answer क्या होगा, option A, अगला सवाल है कि one carat of diamond is equal to, हम diamond को जो है carats में measure करते हैं, carats में आपने सुना होगा diamond के बारे में, तो आपसे पूछा है कि एक carat के अंदर कितना gram या milligram जो है diamond का, यान कि अगला आपको इसको milligram में convert करना है, तो वो कितना हो जाएगा, 200 milligram, so correct answer is option C, now moving on towards the next question, dust particles in the air of large industrial cities are removed by, यानि कि आपने देखा है कि हमारा जो इत्मोस्फेर, इसमें कही तरह के dust particles, वो freely dispersed हैं, पूरे के अंदर, बुचे कही तरह के pollution कॉस करते हैं, कही तरह के आपक हम उने remove कर दे, तो ऐसा सबसे जादा जरूरी होता है हमारी industries के अंदर, जो बड़ी-बड़ी industries है, उनके चिमनिया है, वहाँ से बहुत dust particles भी निकलता है, smoke के अंदर भी बहुत सारी impurities होती है, तो उनको remove करने के लिए use किया जाता है, electrostatic precipitator, ESP, अब इसमें क्या होता है, है कुछ charged plates होती है इस थारी के जिनके अंदर high electricity provide करी जाती, high voltage, और जो air है, उसको यहाँ से पास करी जाती है, और यहाँ पे कुछ particles होते हैं, जहां से regular electron निकल रहे होते हैं, अब यह जो electron निकल रहे है, अब यह जो electron निकल रहे है, अब यह जह एट्रॉन पर negative charge है, और ऐस जाता है कि हमारे पास जो particles यह पार्टिकल्स है उन पर positive charge है तो यह इसे चिपक जाएंगे और इसी लिए बाद में वहीं रह जाएंगे और आगे जो है आपको यहां पर जो मिलेगी वो pure air मिलती है तो यह mechanism भी आपका होगी, electrostatic precipitator का तो इसे use करते हैं हम dust particles को remove करने के लिए अगला सवाल है which of the following imparts a blue color to the glass? Cobalt oxide, copper oxide, iron oxide और nickel oxide इन में से कौन है जो blue color प्रवाइड करता है glass को तो cobalt का जो oxide है उसे glass को blue color बिलता है तो सुकार अगला सवाल है the most common cause of pollution of air is यानि की air का जो pollution उसका सबसे common cause क्या है तो sulfur के जो dioxide है वो सबसे common cause of air के pollution की carbon dioxide तो naturally present है carbon monoxide जो है वो pollution तो करती है अबर उससे जादा वो dangerous होती है लेकिन अगर आप इनके most common अगर इन दोनों में से बताएं के वह तो वो कौन सा होगा? sulfur dioxide यानि की option C SO2 अगली सवाल के तरफ बढ़ते है नाइट्रोजन जो है it forms a variety of compounds नाइट्रोजन आपको हर जगर में लेगा बहुत तरह के compounds में होता है nitrates होते है, nitrites होते है, nitrogen, ammonia में होता है, urea में होता है उसके लाव proteins में भी nitrogen होता है, तो आपको पूछा है कि इसके जो oxidation states है, वो कहां से लेके कहां तक हो सकती है तो वैसे तो यह आपको याद करना है, पर मैं आपको example दे देते हूं जैसे आपके पास ammonia compound है, nitrogen gas खुद है फिर आपके पास nitric acid है, इस तरह से nitrous acid भी हो सकता है, फिर nitrogen की बहुत सारे आपके पास oxides है, N2 मिलेगा, N2 मिलेगा तो इन सब में आप चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको दो extremities बता देते हूं, यानि कि दोनों end सबसे कम कितनी हो सकती है, और सबसे जादा कितनी हो सकती है तो ammonia में अगर आप देखोगे, तो आपको nitrogen की oxidation state है, वो कितनी मिलेगी, वो होगी minus 3 में रिसी तरह HN3 में, जो nitrogen की oxidation state है, it is plus 5, बाकी जतने भी मैंने हाँ compounds लिखे हैं, या आपको और कोई भी मिले हों कि आप चेक कर लेगे, minus 3 से plus 5 से जादा इसकी oxidation state नहीं, यह यह इसकी range है, so correct answer is option A Moving on towards the next question, the next higher homologue of C6H14 is, यानि आपको एक compound दिया है, C6H14 उसका अगला उच्छतर बताना है, तो मैंने आपको homologus series बताईते, उसमें क्या बताए था, कि justice का next compound होता है, उसे हम क्या कहते है, homologus series, और homologus series का next compound है, उसमें अगर alkane की homologus series के आप बात कर रहे हो, तो उसमें ज यानि अगर आप इसमें एक CH2 molecule add कर दोगे, तो इसका आपको next homologus बिल जाएगा, यानि यह क्या है वो, C7H16, तो क्या यह सही है, इसको देख लेते हैं पहले, तो C6H14 में आप कोई चीज बताना चाहूंगी, एलकेन जो है, उसका जो general formula होता है, वो होता है, CnH2n plus 2, यान अगर आपने N की जगा कोई number of carbon atom लिखा है, माली जी 6 लिखा है, तो अगर आप इसमें, यह जो 6 है, उसको add करके देखोगी N की जगा, तो आपको पता चलेगा, कि C6H14, जो है, वो एक alkane है, तो कि यहाँ पे number of hydrogen, जो है, वो ही matter करते हैं, क्योंकि आपको पता है, C option तो गलब जगह है, तीन options में हैं, आपके पास, तो आपको number of hydrogen जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह एक alkane है, यह आपको पता चल गया, तो आपको क्या करना है, next homolog बताना, यानि की 6 के बाद कौन आएगा, 7, जो क्या होगा, C, 7H, 72s are 14, 14 and 2 are 16, तो यहाँ तो आप इस तरह से कर सकते हैं, या फिर ही जो CH2 वाली बात है, बो भी मैंने यहाँ पर general formula जो है, उससे प्रूफ कर दी है, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option D, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, the substrate of photorespirations, अब कुछ तरह की अलग-अलग तरह की plants होते हैं, अगर आपको भी पढ़ोगे तो एक तो होता है phosphoglyceric acid और एक होता है glycolate, तो यह दो इसके क्या होते है, substrate learning, यहां से reaction शुरू होगी, होता क्या है, plants में एक enzyme होता है, इसका नाम तो शायद आपने सुना होगा, इसका नाम है Rubisco, Rubisco की property है कि CO2 और O2 दोनों के attract कर सकता है, अगर इसने reaction O2 के साथ करी, तो होग इसके जो substrate है, वो कौन एक PGA, Phosphoglyceric acid and glycolate, अगला सवाल है, अगला सवाल है, इसके जो हमारा ओशन का वाटर है, इसके जो pH है, वो regular कम होती चाली है, और ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की वज़े से, तो अगर आपको पता होगा, तो इस प्र यानि, acidic की तरफ जा रही है, और उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे, उसे हम कहेंगे, ocean acidification, अब आपको इसके वजह बताने है, अब देखिए होता क्या है, कि वाटर की जो surface है, उसके उपर gases exchange होती रहती है, यानि, oxygen भी वहां से एंटर करती है, हमारी वाटर में, और carbon dioxide इंटर करती है, अब अंदर जाने के बाद होता क्या है, अंदर जाने के बाद होता है, carbon dioxide जो उसकी water के साथ जब reaction होती है, तो carbonic acid बनता है, जो भी क्या है, एक acid, यानि कि obviously जो pH है, उसको कम करेगा, अब global warming के वजह से क्या हो रहा है, ये जो exchange है, उसमें CO2 बहुत जादा आ सर्फ जादा बन रहा है, पर फर भी वजह क्या है, कि वो जो CO2 है, उसका exchange जो है, वो बढ़ गया है, exchange भी नहीं, अप्टेक जो ocean ले रहा था CO2 को, वो बढ़ गया है, larger uptake of CO2 by ocean water, तो A option जो है, वो correct है, अगला सवाल है, how many charges alpha ray particles consist of, तो alpha ray particles जो है, वो हमारे helium particles के equivalent होते हैं, तो अगर आपको helium का atomic weight और यह पता है, तो आप alpha का भी बता दोगे, helium is 2 और 4, अगर आपको इसका mass number पूछा जाए, तो 4, atomic number पूछा जाए, तो 2, या फिर इसमें, इस तरह से, लेकिन यहाँ आपको पूछा गया है, कि charge कितना है, तो charge यहाँ पे क्या होगा, वो होगा, द 2 unit positive charges, that is option A, क्योंकि helium अगर आपको कभी charge form में मिलेगा, तो plus 2 में ही तो मिलेगा, okay, now, अगला सवाल क्या है, वेचे मंग the following, was first human made plastic, सबसे पहले बनाया गया human द्वारा, जो plastic है, वो कौन सा है, तो सबसे पहले जो plastic बनाया गया था, वो है celluloid, और एक चांसल के आपको celluloid में, तो सबसे आंसर क्या रहा दरना आपको, celluloid, अगला सवाल है, which of the following is utilized in the form of electrolyte of a dry cell, अब dry cell जो है, उसमें C for cathode and C for carbon, यह हम पहले बता चुके हैं, एनॉड किसके बनाते हैं, जिंक की बनाते हैं, और जो electrolyte है, या तो हम ammonium chloride लेंगे, या फिर उसको कभी-कभी replace करके हम zinc chloride भी use कर सकते हैं, so the correct answer is option A, ammonium chloride and zinc chloride, अगला सवाल है, which of the following is estimated by the radiocarbon dating, radiocarbon dating से आप किस चीज का अनुमान लगाते हैं, तो या तो उससे हम fossils है हमारे, उसकी age determine करते हैं, और या फिर जैसे जो पुरान, जैसे हमें जो evolution के time पैसे कुछ रेमिनेंस मिलते हैं, कुछ बच्च इसको हम पता लगाते हैं कि कितने सालों पहले ऐसा कोई जानवर या कोई जीव जन्तु यहां था जिसका यह fossil है, और इसके लावा rocks gauge, तो दो चीज़े हम पता लगाते हैं, usually, तो correct answer यहां पे कौन सा होगा, option B, अगला सवाल है, the process of corrosion doesn't take place in which of the following metals, कौन सा metal है, जिसका corrosion नही होता है, तो यानि कोई ऐसे metal का corrosion नहीं होगा, जो बहुत कम react करता हो चीज़ों से, तो यानि कि noble metals, तो noble metals में वैसे तो हमारा gold, platinum और silver दोनों आता है, पर हम जानते हैं कि silver में तो corrosion होता है, H2S की presence से sulphide बन जाता है, EG का, और उसके वज़े से color कैसे आता है, उसका black, इसी त अगला सवाल है, in the galvanic cell, the process takes place, galvanic cell में क्या होता है, आपको किसी भी तरह के cell की process अगर कूछी ज़ाये, तो उसमें क्या होता है, हम cell में क्या लेते हैं, anode लेते हैं, एक cathode लेते हैं, दो हमारे पास rods है, उनके बीच में हमने एक electrolyte solution लिया है, तो यानि और वहां पर हम क्य यूज करोगे, यूज कोई बल्ब, छोटा बल्ब, एक सेक्टर, तो वो जो है, वहां पर आपको पता चले हो कि वो बल्ब अन होता है, यानि जो chemical energy थी वहां पर उस पूरे apparatus में, उसको आपने चेंज कर दिया, electrical energy, so that's what happens in a galvanic cell, transformation of chemical energy into electrical energy, so सही जबाप कौन सा है, इसका option B आगे पूचा गया है आपको exothermic reaction के बारे में, आपको दो चीज़े याद रखनी है, उश्माक शेप सी, जो है, शेपी, और दूसरा है endothermic, endo का मतलब होता है intake, यानि आप energy को use कर रहे हो, और exo का मतलब होता है देना, so exo means that heat is evolved there, जो heat है, जो उवजा है वहां भी, वो व pertaining to organic compounds, organic compounds आने कौन से, जो carbon और hydrogen से मिलके बने हुए है, उनके बारे में आपको incorrect statement जो है वो चूज करना है, तो पहला है that they have low melting and boiling point, जो बात एक दम ठीक है, low melting point होता है इनका, और low ही boiling point होता है, they do not dissolve in water, ये बात भी correct है, ये water में dissolve नही होता है, बाकी solvents में होश रहते हैं, they are easily combustible, यानि आसानी से जल जाते हैं, नहीं, ये आसानी से नहीं जलते हैं, जो C option है वो गलत है, और D or देख लेते हैं, they contain mainly carbon and hydrogen, ये तो organic, बोलते ही आपको बोलगा चाहिए, कि हाँ ये तो सही है, इसलिए याँ पे गलत कौन सा हुआ, incorrect पूशा था, that is option C, अगले सवाल की तरह बढ़ते हैं, weight पूशा है, आपको 6.231, sorry ये इस तरह से नहीं था, लिखने के time थोड़ी गलती हो गई, 6.023 into 10 raised to the power 23 atoms जो हैं, उनका weight पूशा है आप से, तो इतने atoms जो हैं, आपने कहीं पढ़ा होगा, कि एक mole जो है, उसके अंदर इतने atoms present होते हैं, इन्हें हम कहते है, Avogadro number, तो इतने atoms अगर प्रेजेंट हैं, तो हमें पता चलता है, कि आपको यह कहा जा रहा है, कि आपके पास एक mole carbon है, उसका आपको weight बताना है, तो simple, आपको एक carbon element का weight बताना है, जिसका atomic number कितना होता है, 6, और उसका mass number कितना होता है, 12, तो correct answer कितना होगा, 12 grams, यानि option A, तो आपको यहां से क्या याद रखना है, Avogadro number की value और वो एक mole cake बता है, यह, तो आपको किसी के बाद पूछा जाए, मतलब इसी जगह आपको अगर nitrogen दिया होता, तो आप क्या कह रहते है, 14, ठीक है, अगला सवाल है, कि in the sewage of fully oxidized, मान लिजे कि आपके पास जो sewage है, ज maximum oxidation state में present है, जो कितनी थी, plus 5, minimum कितनी थी, minus 3, और plus 5 में वो कौन से form में present था, हो था, नाइट्रेट के form में, so correct answer कौन सा होगा, option D, जोगी क्या है, नाइट्रेट, अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, suspension particles have size between, suspension particles की जो size होती है, वो किस किस के बीच में होती है, so suspension particles की size होती ह 10 raised to the power minus 2 से लेकर के 10 raised to the power minus 4 centimeters में, so correct answer will be option A, now moving on towards the next question, iodine value के लिए पूचा है कि iodine value से हम क्या पता लगाते हैं, तो iodine value से जतना unsaturation होता है oil के अदर, यानि जतने multiple bonds है, double, triple है, जतने hydrogenation के ज़रत है, इस तरह से हम बोल सकते हैं उसको, उसका पता लगाते हैं, iodine value से, अगले question के तरफ बढ़ते हैं, अगला question है, element 106 was discovered by, तो हमने last बार भी ये बात करी थी, कि जिन elements का atomic number 92 से जादा है, या uranium के जो बात में आते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, transuranic elements, और उनके discovery किस ने करी थी, seaboard में, तो correct answer कौन सा होगा, सही answer होगा, option B, अगला सवाल है, the value of gas constant, 8 से तो सब को शुरूर के आगे, 3, 1, 4 में variations करी हुए है, so the correct answer is, 8.314 into 10 raised to the power 70, क्या है, 8.314 into 10 raised to the power 7, और इसकी जो है, आपको unit भी बूची जा सकती है, ergs, kelvin inverse, mole inverse, यानि कि यह क्या होगा, ergs में है, upon में आपके पास kelvin है, और आपके पास क्या है, moles, okay, इसके साद अगला question देखते हैं, which of the following metals is used in spacecrafts to withstand high temperature, high temperature को जेले के लिए, spacecraft में कौन सा है metal उसका use किया राएगा, तो spacecraft में क्या होता है, जो अहां उसको भेशते है, earth से, आपने देखा होगा, rocket की जब भी फोटो दिखाई जाती है, नीचे बहुत सरी दूर में उसमें fire दिखाई जाती है, यान स्पेस क्राफ्ट है, उसमें कोई losses है, वो हम नहीं चाहेंगे, तो उसके यह specifically हम किसे use करते है, TI को use करते है, अब TI कौन है आपका, iron को हम नहीं उसकरते है, nickel को नहीं उसकरते है, lead को भी नहीं उसकरते है, we use TI, okay, now the next question is, brass gets colored in air due to constant exposure in presence of a brass का है, brass भी एक alloy है, zinc present है उसमें, copper present है उसमें, अब आपको बताना है कि उसका, अब उसमें क्या होगा, अब air के अंदर उसको exposure मिलेगा, तो क्या होगा, उसके अंदर उसका color हो जाता है, क्यों, क्योंकि वहाँ पे है, उसमें क्या होगा, उसके अंदर उसका corrosion होना शुरू हो जाता है, तो वो किस बज़र से हो देखते हैं हम अगला सवाल क्या है एक मिनट आप की स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा होगा अगला सवाल जो है तो fat of a common muscle, secret sticky glue that can be used to make heart implants अभी जो just muscle की बात हो रहे है यह एक mollusca का member है अब इसके जो यानि कि इसमें जो fat present है उसे एक glue यानि कि एक चिपकने जैसा कुछ substantial को release होता है उसे हम use करते हैं जो heart implants हम बनाते हैं यानि कि heart में कोई problem है उसके लिए हमने जो बनाया है प्रत्यार open के लिए आपको बताना है उस chemical compound में क्या होता है तो आप सीधा इसका नाम याद रखेंगे जो क्या होता है उसमें dihydroxy phenyl alanine यानि की option D अगला सवाल है nitrogen is an essential constituent of nitrogen किसका एक essential constituent है बहुत सारी चीज़े बताई थे मैंने nitrogen वाले question में इसमें भी बताया था कि proteins जो है उसमें भी nitrogen present होता है वैसे यहां पर options में दिया हुआ नहीं आपारा जो genetic material है DNA हो या फिर RNA अपने में genetic material नहीं है पर एक type तो है इनके अंदर भी nitrogen present होता है पर अगर आप options देखोगी तो उनमें से आपको कौन सही जवाब मिलेगा proteins यानि की options भी अगला है कि Rutherford का जो scattering experiment था उसे हम क्या कहते है Rutherford's alpha particle scattering experiment उसमें उन्होंने क्या क्या था उन्होंने gold की पतली-पतली foil ली थी उसके अपर उन्होंने alpha particles रहो थे उसको बहुत तेजी से उसके उपर bombarding करवाई थे उस पर गिराया गया था तो वो जो alpha particles से उनकी movement फेर पड़े गए थे कुछ टेड़े मेड़े चले गए तो उनमें deflection हो गए थे कुछ में कुछ नहीं हुआ सीधे चले गए थे तो उससे किस चीज की discovery हुई थी उससे discovery हुई थी nucleus की उससे discovery हुई थी किसकी केंद्रक की यानि की वहां पे केंद्रक जो है वो present है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option T अगला है Gargling जब आप जु नमक का पानी मिला कर के जब आप गरारे करते हैं जैसे आपका गुली में problem होटी है तो उसमें आप नमक जब लाते हैं अप आप मुछा है कि वह नमक मिलाने से ऐसा क्या होता है कि आपका जो गला है उसको आपको आराम मिल जाता है तो देखिए होता क्या है कि कई बार infection हो जाता है bacteria बगेरा का तो table source है नमक की property होती है आपने देखा होगा कि सर्दियों के अंदर नमक गीला हो जाता है सीले पन से पथा जम जाते हैं ऐसा क्यों होता है क्योंकि वो पानी या फिर नमी को अपनी तरफ खींच लेता है तो यही काम यह क्या करेगा हमारे गले में तो गले के अंदर जो भी जैसे कहीं पर भी जैसे सूजन हो गई आपको tonsillitis होता है तो गले के अंदर की तरफ सूजन हो जाती है ना तो यह क्या करेगा जो वो सूजन है वहां से पानी जो है उसको खेंच लेगा तो वो सूजन वारा जो इलाका था वो कम हो जाएगा तो आपको थोड़ी जए वो रिलीफ मिलेगा आपको राहत मिलेगी तो बैक्टिरिया को किल नहीं करेगा इसका और को प्रॉपर्टी नहीं यह से पानी हीश लेगा और पानी हीश लेगा हम क्या कहते हैं dehydration जो भड़का हो उत तक है उनसे पानी को निकाल लेगा उनको निर्जलित कर देगा अगला है which of the following represents a physical change physical change होता है यानि कि जिसके भी हम बात कर रहे हैं उसके chemical structure पे कोई फरक नहीं पढ़ना चाड़िये उसमें कुछ इस तरह के changes होंगे या तो उसकी shape में कोई change होगा या for solid से gas में conversion या इस तरह से कुछ तो आप देखोगे कि oxidation में क्या होगा माल लेजे हमारे पास x कोई compound है उसमें अगर oxygen add हो गया तो कुछ माल लेजे इसका oxide बना x हो तो पूरा compound ही change हो गया तो this is not a physical change इसी तरह reduction में माल लेजे इसके साथ hydrogen जुड़ गया decomposition में तो इसका breakdown ही हो जाएगा इसी तोट पूट करके कुछ और ही बना देगा और जैसे कि हमाल लेजे इसने m और n बना दिया तो x जो था वो तो बच जा ही नहीं उसके जो कुछ और बच गया लेकिन sublimation में क्या होगा x पहले solid form में था अब वो gas form में है लेकिन है तो अब भी क्या x ही okay so correct answer here will be sublimation next is which among the following were not discovered by the time Mindaliff published his periodic table तो शुरू में हमारी तो modern periodic table उससे पहले कही तरह की periodic tables आई थे आपने उनके नाम पढ़े होंगे वैसे जो Mindaliff की periodic table थी उन्होंने जिस पक्त अपनी periodic table बनाई थी तो उन्होंने noble gases जैसे किसी भी चीज की discovery जो है वो नहीं करी थी आपसे यही पूछा है कि कौन सी तब discover नहीं हुए थी तो वो कौन सी थी हमारी noble gases अगला सवाल है which among the following is known as white vitriol तो उन्हें blue vitriol की बात करे थी white vitriol की भी बात करे थी so white vitriol is zinc sulfate and blue vitriol is what copper sulfate और बो भी कैसा equis वाल है so correct answer here will be zinc sulfate that is option A next is what happens to the weight of iron when it rusts जब iron पे zinc लगता है लोहे पे तो उसके वजन पे क्या फरक परता है तो दीखिए पहले तो क्या हुआ है आपके पास क्या था iron था उसकी rusting हुई तो iron का कुछ oxide बने लिया है ठीक है iron के oxide बनने से उसमें क्या हुआ iron के अदर oxygen का weight भी जो है वो add हो गया जिनकी बज़े से जो weight है iron का वो क्या हो जाता है डिक्रीज हो जाता है तो आपको क्या बूला है कि रस्टिंग के टाइम पे जो लोहा है उसका बज़न पहले बढ़ेगा और फिर घटेगा increases and then decreases that is option C which of the following is a property of diffusion आपको बताना है कि diffusion जो है विसरन उसकी इनमे से कौन सी प्रॉपर्टी है विसरन जो है यहां पे पूला है कि it is slowest in liquids, fastest in gases and it is based on motion of particles तो यह हमने जैसे बात करे थी कि जैसे kitchen में ममें खाना बना रही होती है उसके खुश्बू हर तरफ कैसे फैल जाती diffusion से क्योंकि वो जो particles है उनका movement होता है और less concentration वाले areas में आ जाते हैं तो उन particles की motion की वज़े से क्या होगा diffusion अब पूछा है कि क्या यह gases में fast होता है तो हमारा air जो है उसके अंदर पार्टिकल्स जल्दी से आ चाते है तो fast होता है gases के अंदर पर इसी तरह अगर आप इनको liquids में या solids में देखोगे तो इन में क्या होता है यह slow होता है तो सारी options सही है तो correct answer क्या होगा option T next is which compound of mercury is used as an antiseptic mercury का पॉंसा compound है जैसे antiseptic के तरह use करेंगे mercury chloride mercury chloride is mg sorry not mg mercury chloride HgCl2 HgCl2 को हम use करते हैं as an antiseptic अगला है speed जो sound की speed है वो maximum कहा होती है तो sound की speed जो solid होता है हमारा solid liquid gas को compare करते हैं तो उनमें से solid के अंदर maximum होती है तो correct answer क्या है option A जैसे सवाल आपको इस तरह से पूछा जा सकता है कि जैसे कि लोगे के जो पत्रियां है उनके उपर माले जो train चलती हुए आरी है तो आपको वहाँ पत्रियों पे आवाज पहले सुनाई देगी या फिर आपको air में जैसे एक इंसान है जसने अपने कानों को पत्रियों के पास लगाया हुआ है और दूसरा है जो air में है तो पहले आवाज किसे सुनाई देगी इस तरह से पूछा जा सकता है तो पहले किस तो हम कौन सी गयस को यूज करते हैं, सब जानते हैं, हम यूज करते हैं हिलियम को और करेक्ट आंसर इनमे से कौन से होगा, ऑप्शन दी अगला सवाल है, other than mercury, which other metal is liquid at room temperature तो mercury तो liquid है ही है, mercury के साथ साथ gallium जो है, room temperature से अगर थोड़ा बहुत भी temperature shift हो जाता है, तो gallium जो है, वो liquid में convert हो जाता है, तो correct answer कौन होगा, इसका option C अगला सवाल है, the spreading out and mixing of substances with another substances due to motion of its particle यह आपको पूछा गया है कि एक पदार्थ है, उसके कणों की गती है, उसके वो फैल जाता है, उसे आप क्या कहोगी, उसे आप कहोगी diffusion, यानि उसके अंदर जो particles present थे, वो दूर-दूर चले गए, उसके process को नाम पूछा है, diffusion उसका नाम है, प्रसरन, so correct answer is option A आगे आपको पूछा है, antacid tablets के बारे में, antacid tablets वो होती है, जैसे आपको कभी-कभी acidity हो जाती है, या फिर आपके acid secretion में कुछ problem है, stomach के अंदर, तो उस वक्त आपको antacid tablets दे जाती है, तो शुरू में पहरे magnesium और aluminum है, उनके hydroxides जो है, उनको बहुत use किया जाता था, अब ये भी use किया जाता है, तो correct answer अगर आप देखोगे, magnesium and aluminum, so the correct answer is option B, ये use करते हैं में antacids की तरह, अपने CRT में antacids, analogiesics को सब पढ़े होंगे, वहां पे भी आपको ये मिला होगा, अगला है, the element absorbed both in catein and anine form, कौन है, जो catein और anine दोनों की form में exist करते हैं, तो हमने nitrogen में ही देखा था, minus 3 to plus 5, क्योंकि यह option में nitrogen है, इसलिए मैं आपको सबसे पहले nitrogen बता रहे हैं, हम सब को select करते हैं, और absorption की बात हो रही है, तो जैसे हमारी plants हैं, उनमें भी nitrogen ज़रूरी होता है, animals हैं, हम हैं, हम में भी nitrogen ज़रूरी है, तो यह nitrogen जो है, minus 3 में भी absorb हो सकता है, plus 5 में भी हो सकता है, तो सही जवाब कॉन होगा, इसका option B, next is, nucleons are regarded as composite substances of, इनको ऐसा कहा जाता है, कि जो quarks होते हैं, उनके composites होते हैं, तो correct answer इसका क्या होगा, option B, quark, next is, intervenial necrotic spots, यानि कि अगर आपने leaves देखे होनी, तो leaves के अंदर जो आपको यह green color से बना देती हूँ, आपके लिए, जो veins हैं, ताकि आपको असानी से समझ में आ जाएं, तो इस तरह कि आपको linings देखती हैं, leaves के अंदर, तो इनको हम कहते हैं, leaves की veins, अगर यह जो veins हैं, हमारे sulfur dioxide की injury के वज़े से, तो correct answer कौन सा है, इसका, option B, अगला सवाल है, the process by with solid substances changes into liquid, solid को आपको liquid में convert करना है, तो आप इसको क्या कहोगे, liquification कह सकते हो, diffusion तो देखे नहीं कहेंगे, melting कहेंगे, melting कहेंगे, तो सही answer क्या होगा, option C, अगला है, the process in which a liquid substance changes into gas, solid to liquid, अब आपको पूछा गया है, liquid to gas, liquid से, gas में convert हो रहा है, vapors की formation हो रही है, तो हम असे क्या खाहेंगे, vaporization, so correct answer is, option A, next is, what is the process called in which gas is changed into liquid by cooling, अब opposite पूछा है, आपको solid to gas है, liquid है, sorry, liquid से, गया है, लेकिन question मेंच आपको पूछा है, that is, gas to liquid, यहाँ पे क्या हो रहा है, condensation हो रहा है, so answer will be, option D, that is condensation, अब अपन एक साथ discuss करने थे, इनको solid से, liquid में convert हो, liquid से gas हमने पढ़ लिया, vaporization, gas से liquid हमने पढ़ लिया, condensation, इसी तरह solid से liquid हमने पढ़ लिया था, melting, और इसी तरह जो liquid से solid में conversion होगा, उसे हम क्या कहेंगे, freezing, और solid से gas या gas से solid में, जो direct conversion हम क्या कहते है, sublimation, तो यह question इनमें से, आपको कोई भी पूछा जा सकता है, काफी आसान है, आपको इनमें confused नहीं होना है, अगला जो सवाल है, आज के लिए आखरी सवाल है, और वो है, which of the following metal can be cut down with the help of a knife, अब मैंने आपको बताया था, अगर आपको आपको बोलोगे आपकी, आपने इसमें हमें sodium पढ़ाया है, तो हम answer इसमें sodium देंगे, पर मैंने आपको बताया था कि sodium के जो elements, उस ग्रुप वाले जो elements हैं, उसा बहुत soft होते हैं, तो सबको हम चाको से काट सकते हैं, पर उनमें से sodium को है सबसे असानी से काट सकते हैं, इस तरह से कुछ बताया था, यभी सबको हम काट सकते हैं, तो all of the able is a better option है, तो correct answer यहाँ पर कौन से होगा, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि साटलाइट जो है कि किस काम की होती है, देखे वैसे जब आप साटलाइट के अगर भी स्टेडी करते हैं, तो आपको पता चलेगा कि दो तरह की साटलाइट होती है, वो डिसाइड कैसे होती है, उनके और्बिट के बीसिस पे, बाकि कोई भी अगर साटलाइट हो, उसका काम होता है, जैसे एर्थ की सर्फेस है, उसके बाहर रिवॉल्व करना, जैसे कि आपके वेदर की जो आपको डीडिल्स बता होती है, उसके लिए आपके पास साटलाइट होते हैं, जो हमने अर्थ से भीचे होगी, तो वो साटलाइट क्योंकि वो रिगिलर्ली अर्थ के बाहर रिवॉल्व कर रहे हैं, तो हम उनके अंदर ऐसी कोई सोर्स ऑफ एनर्जी बहां डालेगे, ताकि वो अपने आप रिन्यू हो सकी, मतलब ऐसा ना हो कि हमें यहां से अर्थ सप्लाइट करने का, तो हमारे पास कोई सोर्स बचेगा नहीं, इसलिए हम उनमें यूज करते हैं सोलर सेल्स को, ताकि वो जो सन की लाइट है, क्योंकि सन की लाइट अर्थ के अंदर जो है, अर्थ प्लानेट जो इसके अंदर भी आ रही है, और बाहर पूरी सोलय सिस्टम में पहुंचती है, तो वहां पर क्या करेंगे, वो साटिलाइट जो है, वो सन की अनर्जी को यूज करेंगे, और उसको किस में कनवर्ट करेंगे, उसको कनवर्ट करेंगे, तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसका, ऑप्शन टी, दूसरा सवाल जो है वो देखिए, आपकी स्क्रीन पर आ गया है, विच ओफ दौवल्वेंग, इस नौट आ रेडियो आक्टिव एलिमेंट, तो रेडियो आक्टिव एलिमेंट के बारे में, दो तीन चीज़ें पढ़ चुके हैं, कि एक तो इनकी डिस्कवरी सी बॉर्ग ने करी थी, उसके अलाबा हमने पढ़ा था, कि सी बॉर्ग ने चीज़ एलिमेंट की डिस्कवरी करी थे, उनका अटॉमिक नंबर जो था 92 से जादा था, और 92 जो हमारा कॉन है, युरेनियम है, तो अगर आप ये सारे अलिमेंट जो है वह देखते हो, तो जर्कॉनियम जो है, इसका अटॉमिक नंबर जो है वह 40 है, इसलिए इन एलिमेंट में से जो जर्कॉनियम है, वह एक रेडियो आक्टिव एलिमेंट नहीं है, तो सही आंसर इसका क्या होगा? Option D, अगला सवाल देखिए, What are the different physical forms in which an element can exist? मान लीजिए आपके पास एक element है, जैसे मैंने एक्जामपल दिया, आपको मान लीजिए आपके पास carbon है, अब आपको बताना है कि कितनी physical form में exist कर सकता है, तो आप कहेंगे कि carbon जो है, diamond की form में भी हमें मिलेगा, यहाँ पे देखिए किवल physical form जो है, इसलिए हम इन्हे क्या कहेंगे, आगे और आप अगर बताएंगे तुम आप कहेंगे कि graphite हो सकता है, उसके अलावा आपके bucky balls हो सकती है, या फिर C6 टेक बार कहा देते हैं उनको, तो यह सारे जो हैं फिजिकली different different forms हैं carbon की, और इन्हें हम किस नाम से जानते हैं, इन्हें हम कहते हैं allotrops, allotrops की definition ही यही है, कि एक ही element अलग-अलग forms में exist करें, तो सही answer यहां कौन सा हो जाएगा, option D, अगला सवाल देखिए, Name the property of metal in which it can be drawn into wires, मान लीजे आपके पास कोई metal है, उसकी कौन सी ऐसी property होगी जिसकी वज़े से आप उसकी wires बना सको, अब क्या होता है आपके पास मान लीजे कोई metal का एक टुकड़ा है, अगर आप उसको stretch करते हो pressure लगा करके, तो इस stretching की वज़े से या फो जो आप pressure लगा रहे हैं उस वज़े से अगर वो wires की form में बन जाते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम कहते है ductility, इसी तरह malleability क्या कहेंगे, जब आप थोड़े से peat-peat करके उसको sheets की form में convert कर सबों, उससे आपको होगी malleability, तो इन दोनों पर आपको confused नहीं होना है, और जो conductivity है वो हम सब जानते हैं, वो हम electric current जो हो रहा है, या heat किसकी conductivity की बात कर रहे हैं, उसके basis पर depend करता है, लेकिन जो सवाल में पूछा गया है, कि जो भी धातु है, उसको पतले तारों में खीचे जाने के लिए, जो हमारे पास property है, उसे आप क्या कहेंगे, तो उसे हम कहेंगे नमनियता और ductility, याने की option B जो है वो यहां पर correct answer है, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगला सवाल है कि why aluminum is used for making cooking utensils, आपके जो खाने के बर्तन हैं उनको बनाने के लिए, अलीमिनिम का इस्तवाल क्यूं किया जाता है। तो देखिए, खाने के बर्तन जो है, मान लेजे, आपके पास कोई बर्तन है, उसके ऊपर उसας को आपने ch Wool ने के लिए इस्तवाल किया है। तो मान लेजिए, एलुमीनियम का जो रीजन है, उसे यूज करने का वो है, क्योंकि वो एक अच्छा कंड़क्टर होता है, सुचालक होता है उश्मा का, इससे क्या हेल्प मिलेगी, मान लेजिए, सीधी आग जो है, या फिर जो आँच है, वो नीचे वाली जो सतर है, उसके स इनर्जी है, ये उपर की तरफ आराम से कंड़क्ट हो जाएगी, और ऐसा होने से क्या होगा, पूरा पतीला जो है, पूरा पतीला समान रूट से गरम होता रहेगा, क्योंकि हीट नीचे से उपर ट्रैबल करती रहेगी, इसी लिए ऐलुमीनियम के बरतनों का यूज किया जाता है, इलुमीनियम को यूज किया जाता है बरतन बनाने के लिए, तो करेक्ट आंसर क्या है, कि ये हीट जो है, उश्मा उसका सुचालक होता है, अगला सवाल है कि रिंगिंग बेल्स जो होती है, टेम्पल की मंदरों में जो बड़ी बड़ी घंटिया लगाई होई होत तो ये जो घंटिया होती है, वो धातूओं की बनी होई होती है, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अनीलिंग के बारे में पूछा गया है, कि अनीलिंग जो है ग्लास की, वो किसमें करी जाते है, कार्ज को किसमें गर्म करके ठंडा गया जाता है, अनीलिंग क्या होती है, प और ऐसा ना हुआ तो उसके अंदर cracks जो है, cracks आने के chances हो सकते हैं और glass में crack आने का मतलब है कि वो glass जो है, वो usually कोई भी नहीं खरीदना चाहता है तो इसलिए जो annealing करी जाती है, वो एक open furnace, एक खुली भट्टी में करी जाती है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा? Option C अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, तो laughing gas utilized in the form of anesthesia by the doctors यानि कि पहले के time पे anesthesia यानि कि बेखोश करने वाली दवाईयों के form में laughing gas को जो हो यूज किया जाता था, ये nitrogen का एक oxide है, सबको मालूम है कौन सा oxide है? N2O, nitrous oxide जो है, उसको laughing gas कहते हैं और उसको पहले यूज किया जाता था as anesthesia तो correct answer कौन सा होगा? Option C अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, which is not an anesthetic agent in surgical operation? surgical operation के time पे कौन सा है, जिसको आप anesthetic agent की तरह use नहीं कर सकते हैं तो chloroform, ether और acetone इनको तो use किया जाता है, operation, surgical operation के time पे भी anesthetic के form में लेकिन जो nitrous oxide है, उसे हम use नहीं करते हैं तो सही answer कौन सा होगा? इसका option C क्योंकि आपको पूछा गया है कि इनमें से कौन सा जो है, वो समवेदना हारी agent के रूप में नहीं use के आ रहा था और वो भी कब जब operation का time हो अगला सवाल है कि nylon जो है, nylon किससे बना हुआ होता है, तो nylon एक polyamide है तो आप याद रखें कि जो amide functional group है, वो यहाँ पर repeat होगा, तो correct answer कौन सा है, इसका option A अगला सवाल पूछा है कि sweat जो है, पसीना जो है, उसमें पानी के अलावा क्या होता है तो पसीने में देखें, water जो है, वो maximum होता है, maximum concentration water की होगी उसके अलावा, उसके अंदर जैसे, जो sweat है, पसीना है, वो भी एक form होता है, हमारी body के लिए cooling का पसीना आने के पाद जब भी आपको हवा या फिर कोई भी cooling, cool air आपको feel होती है, तब आपको cooling feel होती है body में, तो water के साथ-साथ वहां पर ammonia भी present होती है, small amounts ना मतलब, urea भी होती है और salts present होते हैं, तो आपको अगर सवाल लेखोगी, तो आपको option में salt मिलेगा, तो sweat में water के स साथ में salts present होते हैं, तो correct answer is option C, अगला है changing of one element into another element is called, एक element से दूसरे element में convert होना, इसे हम कहते हैं, transmutation, प्रसारण, यह जो definition है, definition से आपको question सीधा पूछा गया है, फिर्जन और fusion में क्या होता है, इनके अदर या तो दो nucleus है, उनका fusion होती है, दो या दो से जादा nucleus का formation होता ह है, fusion के अदर, और fission यानि की breakdown, एक nucleus है, इसका breakdown होकर के बहुत सारे अलग-अलग nucleus बनते हैं, अलग-अलग atomic mass वाली, radioactivity क्या है, alpha, beta और gamma degradation होता है, क्योंकि वो एक unstable element है, ठीके, तो आप radioactivity और transmutation में confused ना हो, तो correct answer कौन सा है, इसका option B, अगला सवाल है, radiations which are not emitted during radioactivity, ऐसी क पर emit नहीं होती है, तो alpha rays जो है, वो emit होती है, alpha rays को हम helium particle मानते है, beta rays यानि इसका atomic number और mass, beta rays भी emit होती है, और gamma radiation जो है, यह भी emit होती है, अब यह options में जो extra दिया हुआ है, वो ही गलत होगा, वो ही नहीं होता होगा, और वो कौन है, ethore rays, यानि की option D, अगला सवाल है कि citric acid ज तो हम यह तो जानते हैं, कि जितने भी खटे fruits होते हैं, उनमें citric acid present है, और अगर आप free form में पूछोगी, तो free form में lemon जो है, नीम्भू के अंदर citric acid जो है, वो free form में आपको मिलेगा, अगला सवाल है कि अमनोफोर को आप किस तरह से use कर सकते हैं, कि अमनोफोर is potassium per magnet, इसको हम यूज कर सकते हैं, एक disinfectant की तरह कि टानु नाश्रक की तरह हम इसको use कर सकते हैं, तो correct answer क्या होगा, option D, okay, अगला सवाल है, usually the coolant which is used as domestic coolant, यानि कि आपको एक शीतलक बताना है, जो घरेलू शीतलक की रूप में उपयोग में लिया जाता है, तो ammonia जो है, उसको कभी-कभी यानि की अलग-अलग concentrations में water के साथ में mix करके, ammonia इसमें बहुत जादा purified form होता है, almost 99% pure ammonia, उसके साथ में 33 pats per milling water के, और कुछ और चीज़े मिक्स करके, हम इसको coolant की तरह हम रेफ्रिजरेटर में भी यूज कर सकते हैं, so correct answer कौन सा होगा इन में से, option B, that is ammonia, the principle of equivalence of mass and energy was established by, यानि की energy और mass के अंदर क्या आपने कोई rule पढ़ा है, कौन-कौन सा, उर्जा और द्रव्यमान, इनके तुल्यता का सद्धान किस ने दिया था, तो आपने सबने सुना होगा, यह a is equal to mc square, यह जो formula था और इसके पीछे जो law है, जो mass और energy को equivalent बताता है, कुछ यो constant को add करके by Einstein, अगला सवाल है कि जो vulcanized rubber है, उसमें sulfur के कितनी percentage होती है, तो sulfur को हम add करते हैं, उसकी strength को बढ़ाने के लिए, उसको और मजबूत बनाने के लिए, तो इसमें sulfur के कितनी concentration होती है, तो यहाँ sulfur जो होता है, वो होता है, 3-5% यानि की option B, अगला सवाल लेखिए, अगला सवाल है, which of the following is a metallic ore, जो आपको options दिये हुए, उनमें से पूछा है कि कौन सा जो है, एक metallic ore है, कौन सा धातू सक है, तो इनमें स सचे quads है, वो एक example है, metallic ore का, galena, जो है, वो लेड का ore है, PBS, mica, and felds, पार, यहीं डिफरेंट है, metallic ore is quads, that is option B, next is, बच्वन of the fallen mineral does not contain oxygen, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा mineral है, इसमें oxygen नहीं होगा, हमेटाइट, iron का एक oxide है, अगर आपको formula भी नहीं याद है, तो iron oxide तो य bauxite is again aluminium ka oxide, तो यहाँ पर भी oxygen जो है, प्रेसंट है, calcite और crinoline, crinoline के अगर आपको बात करोंगे, तो crinoline fibers होते है, जिसमें 100% है, हो cotton present होता है, तो यहाँ पर बिलकुल भी oxygen नहीं प्रेसंट है, क्योंकि अगर 100% cotton ही बोल दिया है, तो oxygen कहां से आएगा, so correct answer here will be option C, that is crinoline, next question है, which of the following will replace hydrogen from acids to form salts, यानि कि मान लीजे, आपके पास कोई acid है, उसके अंदर hydrogen है, तो H2SO4, आप भी इसके reaction करवाई किसी के साथ में, तो जो है, वो hydrogen को replace कर देगा यहाँ से, और salt का formation पर देगा, तो ऐसा usually आपको देखने को मिलेगा, sodium के साथ में, आपने मान लीजे, sodium के reaction करवाई है, तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, Na2SO4 मिलेगा, मान लीजे, आपने NaCl लिया है, और दूसरा जो आपको मिलेगा, हो मिलेगा, HCl, तो यह आपके पास यहाँ पर acid था, sulfuric acid, उससे आपको Na2SO4 है, वो salt का formation हो गया, so correct answer कौन से होगा, option B, that is sodium, अगले सवाल के तरफ चलते हैं, which of the following metals has lowest melting point, आपको बताना है कि gold, silver, mercury और copper, इन में से सबसे कम melting point किसका है, यानि कि किसको पिगलाने के लिए आपको बहुत जादा नीचे temperature में जाना पड़ेगा, तो silver जो है, silver AG उसका इन में से सबसे कम melting point होता है, so correct answer here is option B, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, the gas produced in marshy places, due to decomposition of vegetation is, यानि कि जो marshy places है, जो दलदली स्थान है, वहाँ पर क्या होता है, जो भी वनस्पती है, उसका अपगटन होता रहता है, तो वहाँ पर कुछ gases है, वो regularly release होती है, अब आपको बताना है कि वहाँ पर कौन सी gas release होत carbon monoxide, carbon dioxide, sulfur dioxide की बजाए, वहाँ पर जो gas निकलेगी, वो कौन सी होगी, methane होगी, so correct answer will be option D, that is methane, next is the heat value of combustion, gasoline के combustion की उपर कितनी heat जो हो release होगी, तो इसका सही answer होता है, 44 to 47 kilojoule per kg, sorry, kilojoule नहीं है, ये, megajoule होता है, 10 raise to the power 6 per kg, तो इसमें आपको मिलेगा, यहाँ पर क्योंकि units different है, और यहाँ kilojoule में दिया हुआ है, तो 3 additional mega, अगर आप बात करें, तो 10 raise to the power 6 होना था, तो 3 हमने इस kilo में दे दिये, ठीक है, 3 zeros and 3 zeros यहाँ पर है, तो correct answer इसका क्या होगा, 47,000 kilojoule पर कीजी, यानि कि अगर आपने 1 kg gasoline जो है, उसका combustion अगर किया है, तो आपको कितनी energy मिलेगी, 47,000 kilojoule, तो correct answer क्या है, इसका option D, अगला सवाल है कि ozone और oxygen जो है, वो क्या है, तो ozone, O2 और oxygen, O3 जो है, इनको allotrops माना जाता है, उसके अलावा oxygen की और allotrops है, वो singlet oxygen भी होता है, ठीक है, तो जो सही answer है यहाँ पर वो कौन सा होगा, allotrops, यानि कि यह physically different forms यह सिर्फ, और ozone वैसे भी हमने देखा है कि oxygen से ही form होता है, वापस breakdown होकर कि oxygen ही बना देता है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, which of the following, when passes through the alkaline solution of the pyrogalol, then ground nut colored a solution is formed, यानि कि ऐसी एक reaction से देखिए, अब आज जो questions आपको मिलेंगे, वहमें explanatory part जो है थोड़ा कम है, तो जैसे किसी में कुछ values पूछी हुई है, किसी में melting point के बारे में पूछा है, तो अगर आपको questions जो मिलते हैं, वह usually random melting point नहीं मिलेंगे, जैसे कि gold, silver, वह सारे noble metals थे आपकी, इसी तरह से यह important reaction है, जिनके अदर आपको reaction याद करने की जरुरत नहीं है, पर अगर आपको पूछा जाए, कि pyrogalol के उपर आपने ऐसी कौन सा alkaline solution पास किया और इसके उज़र से जो color है, वह change होकर के ground nut color का हो गया, तो oxygen जो है, oxygen के alkaline solution को पास किया जाता है, तो यह reaction होती है, और उप सबस्टांस बनेगा बचास ground nut color, जो correct answer यहाँ पे कौन सा है, option A, अगला सवाल देखिए, जो आपकी screen पर है, the foul order of gasoline is, gasoline जो है, उसके थोड़ी अलग सी smell होती है, कुछ लोगों को दुरगंद लगती है, कुछ लोगों को अच्छे भी लगती है, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि वह foul order जो है, वह क्यों होती है, हम chemistry पढ़ रहे हैं, तो हमें जा क्या होगा, जो इसके, जो smell है, ओर्डर जो है, वह दुरगंद यसी होती है, तो correct answer इसका क्या होगा, option B, hydrogen sulfide, next is, the heat produced in a conductor due to passage of a current, through it is proportional to, यानि कि मान लीजे, एक conductor है, उसके अंदर से electric current जो हो पास हो रहे है, अब यहां पर हमने देखा है, जैसे कि बल्ब में भी पर गरम ह हो जाता है, वहां पर heat produced होती है, इसी तर जितनी भी electric devices आप देखो कि उन सब में थोड़ी बहुत heating तो होती है, अब पूछा गया है, कि वह जो heat produced हो रही है, वह किसके proportional, inversely proportional यह सा पूछा है, आपको formula पता होना शाहिए, heat का जो formula होता है, वह होता है, i square r into t, जहां पर i जो time है, कि कितनी time के लिए वहां पर electric current पास हुआ है, तो यही पूछा गया है आप से, अब देखिए, मैं directly proportional, inversely proportional आप कैसे पहचामते है, अनुपाती, अनुपाती या फिर reverse अनुपाती, ठीक है, तो अगर वह नॉमिनेटर में है, उपर की तरफ है, तो H और A जो है, वह directly proportional हो अगर inverse में आपको मेलेगा, तो वह inversely proportional है, तो आप अगर इस formula में देखो कि तो सब directly proportional है, क्या है, square of current एकदम ठीक है, resistance of conductor, which is R, वह भी एकदम ठीक है, और बाद में, कितनी time के लिए जो current है, वहां पर flow हुआ है, सारा एकदम ठीक है, विद्दनोंने पावर बताया है, तो correct Dancer का कौन सा हो जाएगा, option D, that is all of the above, next है, mild steel contains, अब steel को देखे हमने iron की metallurgy में पढ़ा है, कि steel जो है, उसमें हम iron के साथ में, cadmium, nickel गएरे को mix करके, हम steel बनाते हैं, अब mild steel के बार में कूछा है, तो iron तो उसमें होगा ही होगा, आगे mild लगा दिया है, तो मतलब उसका क्या percentage क्या होगी, बहुत कम होगी, तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा, option A, आगे है, which of the following is the heaviest metal, osmium, mercury, iron और nickel में से सबसे भारी metal, जो हो कौन सा है, तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, mercury, जोगी क्या है, option B, अगला सवाल है, consider the following statements, आपको दो आपको options दी है, पहला है कि green chemistry, जो है, it focuses on the effects of chemical pollutants on nature, यानि कि green resigns प्रक्रती पर रसायनी प्रदूश्टों के प्रभाव पर केंड़ित है, और जो पर्यावर्नी रसायनी प्रदूश्टों को रोपने के तक में की दृष्टिकोंड पर केंड़ित है, तो green chemistry में क्या होता है, जितने भी तरह के dangerous chemicals हम release कर रहे हैं, उनके release को रोकन और उनके production को रोपना और उनको environment में आने देने से रोपना, यह जो है एम होता है green chemistry का, और environmental chemistry के अंदा क्या होता है, वो pollution जो है हमारे air को कितना effect कर रहा है, soil में उसके क्या effects आ रहे हैं, इन सब को study करना और उसको remove करना, यह है, तो अगर आप देखोगे green chemistry में chemical pollutants के effect के पर focus नहीं करता है, यह focus करता है, जो हमारे hazardous substances हैं, जो भी ऐसे रसायन है, जिनकी वज़े से environment को loss हो रहा है, उनके generation को कम करना और minimum करना, यह होता है, यह कि environmental chemistry के बारे पे जो बात की, यानि दोनों में थोड़ी थोड़ी गलते हैं, तो हम कहेंगे कि ना तो पहला सही है और नहीं दूसरा सही है, तो correct answer कौन सा होगे है, इसका option D, अगला देखिए, which one of the following received the greener reaction conditions award in 1996, 1996 में एक award दिया गया था, कौन सा, greener reaction conditions award, वो जो options दिये गये हैं, इसे किसे ही मिला था, तो जो DAO chemicals थे, उनको मिला गया था, 1996 में यह जो award था, तो आप सीता यादर्ना है, हमें य जाना नहीं है, इतना सबकुछ की, यह award क्या है, या फिर क्यों मिला, ऐसा question आपको सीधा awards पर पूछा जा सकता है, तो आप याद रेटें, इस दाव chemical, next है, green solvents are derived from, जो green solvents होते है, वो renewable sources से, carbon sources से, non-renewable से, या फिर इन सब से, तो जो हमारे renewable sources है, उनको green solvents हम कहते है, क्यों कहते है, क्योंकि एक तो क्या है, जो हमारे इत्मोस्फियर में, जो भी, sorry, जो हमारी अर्थ के पर जो भी नाचरल है, जैसे, wind है, sun की एनरजी है, फिर water है, इन सब को हम यूज़ कर रहे है, तो इनकी वजह से, जो pollution है, वो निल होता है, इसलिए हम इने कहेंगे, green solvents अगर अगर आप non-renewable sources, gasoline है, natural gas वगरा, carbon की resources, oil वगरा, इन सब से pollution होता है, तो इनको हम green solvents तो बिलकुल नहीं कह सकते, तो correct answer लहाँ पर क्या होगा, optionally that is renewable, या फिर नवी करने ये संसाथ है, अगला सवाल है, eating tobacco and throwing on road can produce, यानि कि किसी ने tobacco खाया है, और उसके बाद में को सड़क पे डाले है, तो सड़क पे डालने से हमारा ground का pollution होगा सबसे जादा, यानि की soil pollution, तो correct answer उसका क्या होगा, option B, compare to the atomic bomb, atomic bomb के comparison में जो destructive power होती है, hydrogen bomb की, वो कम होती है या जादा होती है, तो इसके रहे देखिए, आपको पता होना चाहिए कि दोनों में कौन सी process involved है, तो हमारी atomic bomb है, उसके अंदर हमारे पास fusion, fusion reaction, sorry, not fusion, fission reaction, nuclear fission reaction और वो भी कैसी uncontrollable, और जो hydrogen bomb है, उसके अंदर होती है हमारी nuclear fusion reaction, ठीक है, तो दोनों के अंदर अगर आपने कभी energy पढ़ी होगी, तो fission reaction के अंदर बहुत जादा amount में energy release होती है, तो correct answer क्या होगा, कि atomic bomb के energy hydrogen bomb से जादा है, तो correct answer is option B, अगले सवाल के तरफ चलते हैं, the phenomenon of spontaneous disintegration of certain heavy nuclei, अब जैसे आपको एक, जो definition थी हो थी, element से element का formation, वहाँ मैंने बताया था कि वहाँ आप radio activity को क्यों नहीं हो लोगी, क्योंकि radio activity जो process है, वो nucleus से related होती है, element का conversion हो रहा है, वो अलग बात है, but it is because of the nucleus, which is unstable, जो की unstable है, वो ही आपे दिया हुआ है कि वहाँ पर disintegration होते रहेंगे, heavy nucleus के, उस phenomenon को आप क्या कहोगे, उसे हम कहेंगे, radio activity, radio dharmitta, अगला सवाल लेखिए, oxygen which is vital for life is produced by photosynthesis, a photosynthesis की chemical reaction देख लेते हैं, उस chemical reaction में क्या होता है, carbon dioxide of water की reaction होती है, कौन-कौन से चीज़े यहाँ प chlorophyll के presence होने चाहिए, और chlorophyll के अलावा होना चाहिए sunlight, और जो formation होगा, वो किसका होगा, glucose का होगा, और oxygen का होगा, तो यहाँ पर पूछा कि है, की oxygen का formation हुआ है, कैई यह CO2 से हुआ है या water से हुआ है, तो oxygen का formation जो होता है, बोन होता है, जो होता है, water से, आप अंदर, पू अगला question देखिए matching pairs का है सबसे पहला है fatty acid fatty acids अगर आपको बताने है तो oil and fats जो है वो fatty acids के example है तो A match होता है four से देखिए four पा option option यह four जो है वो third में दिया हुआ है तो हम देख लेते हैं कि बाकि जो ठीक से match या नहीं है आपकी options तो आपको C ही tick करना है जाए बाकि सही हो या गलत हो अब देखते हैं potassium potassium के बारे में आपके बास options क्या के बश्चते हैं detergent, soap के बारे में और alkali potassium क्या हम alkali से match करेंगे क्योंकि alkaline होता है nature में alkaline earth metals में आता है so potassium is a better alkali so B के साथ में हम match करेंगे first को तो B के साथ भी first A की options में है यानि कि हमारा option जो सही हो गया वो है option C इसी तरह non ionic जो surfactants है surfactants का इस्तेमाल हम किस में करते हैं detergents में इस्तेमाल करते हैं तो C के साथ हम match करेंगे 2 को and finally जो neutralization reaction and neutralization reaction involved किसमें होती है soap formation में ठीक है तो यह हमने matching pairs match कर ली है जो भी milan आप करते हैं उसको इपार check कर ली कि ऐसा ना हो कि इस option वाला एक ही है question में तो आपका time बच जाएगा और आपको बाकी options जो है उसको match करने की ज़रत नहीं होगी अगला स्वाल है biocides के बारे biocides क्या हो तब इसी तरह कुछ ऐसे words आते है स्टेटिक आता है और कुछ में आता है साइट का मतलब होता है स्टेटिक का मतलब होता है ग्रोथ को stop कर देंगा इसी तरह जैसे biocides है बायो मतलब की कुछ biological कुछ इस तरह की microorganisms होता और यहां पर कॉनसे होता है उस्वाली होता है हमारे पास bacteria तो bacteria अगर है अगर आपको कंट्रोल करना है तो उसे हम यूज करते हैं पायोसाइट्स पर तो अगर आपको options देखोगी तो insects related नहीं है यह insects कुमारना प्रेक्ट आंसर कौनसा होगा प्रेक्ट्रोल बैक्टेरिया तो प्रेक्ट आंसर इस option D अग्रा सवाल है इन addition to nitric acid another acid which may render iron passive यानि nitric acid के अलाबा आपको ऐसा कोई acid बताना है जो लोहे को नश्क्रिय बना सकता है तो chromic acid एक इसका example है जिसको कैसे बनाया जाता है जो chromate है उसके साथ में sulfuric acid की जब reaction करवाई जाती है और यह reaction से हमें मिलता है chromic acid और यह कैसा acid जो लोहे को निश्क्रिय बना सकता है तो correct answer कौन सहर रहेगा option c अगला सवाल लेखे a substance which cannot be split up into two or more simpler substances यानि कि एक substance है उसको आप दो या दो से जादा simple substances में उसको break down नहीं कर सकते तो ऐसा कब होगा जो वो खुद ही एक simple substance है ठीक है यानि कि आपने उसके उपर heat apply किया light apply किया electric energy apply करी पर फिर भी आप उसको simple substances में convert नहीं कर पाए यानि वो खुदी सबसे simplest form है और कौन होती है सबसे simplest form सब जानते है वो होती है एक element तो correct answers का कौन सा हो गया option a अगला सवाल देखिए what is an element that is malleable ductile and conducts electricity तो मुझे यह metal लगता है क्यों metal कुछ है malleable होता है उसके हम wires बना सकते है sorry malleable होता है hammering से हम उनकी sheets बना सकते है ductile उसके wires बना सकते है electricity के भी good conductors होते है तो correct answer कौन सा हो गया metals यानि की option b properties पर बेसे है primary part of the liquefied petroleum gas LPG का primary part अगर आप मुझे पूछोगे that is propane so correct answer is option c next is which among the following is true about solubility of lipids lipids के solubility के बारे में आपको बताना है तो lipids जो है वो water में solubile नहीं होते है water में या फे polar solubents के लिए और non polar solubents है उनके अंदर ये solubile होते है यानि non polar में ये solubile है अब non polar हम options देख रहते हैं they are soluble in water water में तो नहीं है solubile insoluble option a और c तो गलत हो गया they are insoluble in water but soluble in organic solubents अगला सवाल है calcium magnesium silicate का common नाम क्या है तो हमने यहीं सवाल पहले दूसरे तरीके से किया था कि asbestos में आपको कौन-कौन elements मिल सकते हैं calcium magnesium silicate जो है नाम है हमारे asbestos का तो correct answer इसका कौन सा हो जाएगा option a phenophtherin के बारे में पूछा है phenophtherin को chemistry में हम किस तरह use करते है phenophtherin को हम use करते है as an indicator की तरह indicator की तरह use करते है यानि कि यह color के changes को show करेगा और dye जो होता है वो related होती है पारे colors से color changes से correct answer इसमें कौन होगा option b इसको हम catarist detergent की तरह नहीं use करते हैं हम dye की तरह use करते हैं और यह कोई भी chemical reaction में कुछ specific होने पे color change indicate करेगा next आपको कूछा है recipe के बारे में कि यह किस तरह की drug है तो यह एक tranquilizer है BP को control करने के लिए अगला सवाल देखिए an element that is neither valuable nor ductile and is not conduct electricity is called ऐसा आपको को element बताना है जो valuable भी नहीं है ductile भी नहीं है electricity भी conduct नहीं कर सकता है तो आप एक तो mixture होता है उसमें सारी properties होती है correct answer is option c that is a mixture अगला है कि जब कोई when a substance loses electrons यानि कि कोई substance है जिसमें से electrons वो चले गए बाहर निकल गए तो उसके साथ में क्या होगा उसका oxidation होगा or reduction होगा तो मैंने chemical reaction लिग लिए जहां मैंने जो x element है उसमें से 2 electrons निकाल लिए है तो अगर आप oxidation state में change देखोगी तो oxidation state 0 से plus 2 हो गई है जो कि क्या है oxidation state का बढ़ना यानि की oxidation तो गरेक्ट आंसर क्या होगा इसका option C चलते हैं आज की आखरी question की तरफ the substance made up of 2 or more elements chemistry यानि कि या तो 2 elements से बना होगा या दो से जादा से हैं मान लेते हैं 2 से बना होगा है और दोनों को fixed proportion में यूज किया गया और यहां यहीं ही बता है fixed proportion by mass by mass हो by volume हो अलग है fixed proportion पर हमें focus करना है fixed proportion में mixed है तो हम उसे क्या कहेंगे compound और इस जगह पर अगर दिया होता fixed proportion में mixed नहीं है तो इसे हम फिर alloy या फिर mixture इन में से कुछ में हम concentrate करते कि यह क्या है name a gas used in high speed photography high speed photography यानि कि ऐसी कोई चीजें है जो मतलब चलती जा रही है यानि कि इनके कुछ frames fixed होते है एक second के अंदर उससे भी कम frames होते है उनके अंदर भी इससे हम photography और वो भी अच्छी तरह की photography लिख कर सकते है उसमें कोई एक तरह की gas जो है उसका इस्तिमाल किया जाता है आपको बताना है वो gas कौन सी है तो क्रिप्टॉन जो gas है उसका इस्तिमाल हम करते हैं high speed photography के अंदर तो सही option यहां पे कौन सा होगा option B अगले सवाल के तरफ बढ़ते है the solution of one of the foreign compounds will conduct electricity and the compound is आपको बताना है कि नीचे आपको जो options दिये हुए है उन में से कोई एक solution ऐसा होगा जो electricity conduct करेगा यानि बिजली का संचालन करेगा आपको चांटना है कि वो कौन सा होगा तो अगर हम नीचे देखते हैं तो हमारे पास है calcium tetra chloride hydrochloric acid calcium chloride और last में हमारे पास है CH3CA यानि कि methane के अंगर hydrogen को substitute करके chlorine add कर दिया गया है तो अगर हम बात करें ionic compounds की और covalent compounds की तो ionic compounds जो होते हैं वो क्या करते हैं बिजली का संचालन करते हैं अगर आप देखोगी तो आपको दो देखेंगे HCl और calcium chloride तो अगर ऐसा कभी आपके पास सवाल आए या फिर माल लीजिए options में आपके पास सारे ionic compounds ही देदी जाएं तो आप क्या करेंगे आप number of ions देख लीजिएगा जिसके अंदर जो ions है उनका number जादा होगा वो उतना ही जादा संचालन करेगा पिछली का तो HCl के अंदर हमारे पास एक hydrogen होगा और एक chloride होगा और calcium chloride के अंदर अगर आप देखोगे तो आपको क्या मिलेगा आपको एक calcium मिलेगा और दो chloride यानि कि तीन ions है तो इसलिए यहाँ पे सही जवाप कौन सा होगा option C that is calcium chloride अगला सवाल है arrange the following metals in decreasing chemical reactivity series activity series या reactivity series या reactivity series जो है रसायनिक गतिविती श्रंखला उसके according आपको इन्हें arrange करना है तो देखे कोई भी इस तरह कि जितनी भी चीजे हैं chemistry में उनमें किसी भी एक चीज को reference बाना जाता है जैसे atomic weight की अगर आप बात करोगे तो उसमें हम carbon को reference मानते हैं और उसका atomic weight हम कितना मानते हैं इसी तरह reactivity series जो है उसमें हमने जो reference लिया है hydrogen को अब जब भी आप reactivity series की बात करते हम इस तरह से बात करते हैं कि hydrogen से जादा reactive है या hydrogen से कम reactive है तो यह जो metals है gold है silver है platinum वगेरा यह सारे hydrogen से reactivity series में नीचे आते हैं gold, silver वगेरा ठीक है तो यह मैंने नीचे mention कर दी या इनके reactivity कम है ठीक है और उपर अगर आप बात करो तो hydrogen से just जादा reactivity होती है iron की, zinc की aluminium वगेरा की उससे थोड़ा ऊपर और चलने पर आपको calcium, magnesium वगेरा मिलते हैं और सब की reactivity series है उसमें top पे जो element है potassium तो potassium को तो आप वैसे भी नहीं भूलोगी gold और silver मैंने बताए hydrogen के नीचे होता है तो आपको देखना क्या है कि potassium की सबसे जादा होगी और gold की जो है वो minimum होगी आपको arrange कौन से order में करना है decreasing order में यानि सबसे पहले सबसे जादा reactivity वाला आएगा तो मुझे इतना पता चला कि सबसे पहले 1st आएगा और सबसे last में आएगा option number 3 तो देखते हैं 1st के सारे शुरू होरे पर last में 3rd कि दो options में यानि कि आपको magnesium और iron का देखना पड़ेगा तो potassium के next किसकी reactivity है magnesium की आपके options जो sequence होगा वो होगा 1st, 2nd, 4th and then 3rd यानि की option C तो reactivity series की मोटा मोटा जो है वो आप याद रखें अगर पूरी नहीं याद है तो next है name a metal which is used in making airplanes airplanes को बनाने के लिए कौनसे metal का इस्तेमाल किया जाता है तो aluminium का इस्तेमाल हम करते है airplanes बनाने के लिए इसी तरह जो steel है उसका इस्तेमाल कभी-कभी aircrafts बनाने के लिए पर फिर problem यही है steel हो little heavy होता है और जितने भी हम इहीं चाहेंगे कि जो भी हम बनाएं वो heavy material से ना बनाएं बलकि वो strength और बाकी characters में ज़्यादा देखें तो यहां पर correct answer होगा option D that is aluminum अगला सवाल है aromatic hydrocarbons को और क्या कह सकते हैं? aromatic आपके परस दो चीजे होती है aliphatic होता है एक aromatic होता है aromatic कौन से होते हैं? जिन में rings होते हैं जैसे यह six-membered ring है इसी तरह आपके पास five-membered rings भी होती है तो इस तरह की rings जिन के अंदर present होती है उनको हम aromatic कहते हैं और aromatic hydrocarbons का ही दूसरा नाम जो है वो arines भी है तो सही answer कौन सा होगा इसका option C अगला सवाल देखिए in water alkanes are water के अंदर जो alkanes होते हैं वो soluble होते हैं या insoluble होते हैं तो alkanes जो है यानि कि हमारे जो saturated hydrocarbons हैं single bond वाले वो alkane वो water के अंदर soluble नहीं होते हैं तो सही जवाब क्या होगा? insoluble चीक है? और alkanes को ही हम paraffins के नाम से भी जान सकते है paraffins यानि कि wax जैसा कोई material तो उससे भी आपको अंदाज़ा लग सकता है कि क्या wax जो है यानि कि मुमबत्ती जो है मतलब एक बार अगर आप मानिये तो क्या उसको पानी के अंतर गोल सकते हैं नहीं मिलेगा ना तो उससे आप जवाब दे सकते हैं अगला सवाल है which of the following is assumed to be the most fundamental chemical in the chemical industry यानि कि जो रसाइनिक उध्योग है उसमें mollic racine किसे माना जाता है तो सबसे ज़ादा इस्तिमाल किया जाने वाला chemical है hydrochloric acid और इतना इस्तिमाल किया जाता है इससे हम किसका formation करते हैं यानि देखे बहुत सारी चीजों का formation होता है H2SO4 से लेकिन उसमें से भी अगर आपको सबसे ज़ादा पूछा जाए तो phosphoric acid है उसका बहुत जादा development होता है H2SO4 से और H2SO4 इसलिए जो है हमारी जो रसाइनिक उध्योग है उसका mollic racine है यानि सही जवाब कौन सा होगा option C अगरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं the electrolyte employed in car battery, car battery के अंदर कौन सा electrolyte होता है तो पहले बात करें हमारे car के अंदर कौन सी ऐसी battery होती है तो lead और acid की battery होती है कार्ड के अंदर उसके अंदर अगर आप देखोंगी तो इसमें जो electrolyte used होता है वो होता है Sulfuric acid कौन सा? H2SO4 होता है H2SO4 भी कितना होता है 40% concentration भी यानि 40 parts जो हैं उसमें अंदर के होंगी और बाकी सब water के होंगी तो यहां अगर आप correct answer देखोगी तो उसका answer क्या मिलेगा? Option B is Sulfuric acid अगला सवाल है through the reaction of sugar and sulfuric acid which of the following is obtained in its pure form sugar जो है जो सुक्रोज है हमारा उसका common name है सुक्रोज का formula क्या है? C12H22O11 उसके साथ में sulfuric acid की reaction करवाई गई है H2SO4 तो इस reaction में क्या होता है? H2SO4 जो है वो इक dehydrating agent होता है यानि यह water को absorb कर लेगा तो यह dehydration reaction होती है और यहां पे carbon जो है उसका formation होता है साथ में कुछ water जो है वो release हो जाएगा तो आपको पूछा है कि यहां पे pure form में कौन obtain होता है कि यहां पे obtain होता है carbon सही जवाब क्या है carbon यानि कि इसका जो substrate है product जो है वो water भी है पर हम pure form में पूछा गया है तो हम उसका answer देंगे carbon अगले सवाल की तरफ चलते हैं what does the airbag used for safety of car driver contain car driver जो है इसकी safety के लिए airbags का use किया जाता है तो airbag जो है वो किस तरह से safety provide करते हैं तो airbags में क्या होता है कि कुछ अंदर compound filled होता है जिसकी वज़ासे उसमें suddenly बलून की तरफ फूल जाएगा पूरा जिस वज़ासे क्या है जो driver है वो staring के भिढने के वज़ासे जो भी usually death होती है तो उसमें lungs और heart पे चोट लग जाती है तो इस वज़ासे हम airbags है वो provide करवाते है car drivers को और उसमें कौन सा chemical होता है उसमें chemical होता है sodium azide यानि सही जवाब आपका कौन सा है option B अगले सवाल की तरफ चलते है which of the following is correctly matched यानि आपको बताना है कौन सा सही सही match है तो बताएगे aluminium का ओर क्या hematite है नहीं hematite किसका ओर है iron का lead और galena के सही matching है एकदम सही matching है iron और bauxite ना जहीं गलत है bauxite किसका ओर है bauxite aluminium का और magnesium और malachite जो है यह भी correct नहीं है क्योंकि malachite copper क compound है तो correct answer यहाँ पर कौन सा होगा option b that is lead and galena अगरे सवाल की तरफ चलते है what is the electronic configuration of calcium iron इस तरह के सवाल जब भी आपको पूछे जाते हैं electronic configuration में भी कौन से वाले ions वाले तो आपको सबसे पहले क्या करना है जो original element है उसका electronic configuration लिख ले तो calcium जो है उसका जो atomic number है वो है 20 अगर आ configuration लिखेंगे तो हम लिखेंगे 1 is 2, 2 is 2 फिर हमारे पास 2p के अंदर 6 electrons फिल कर देंगे हम उसके बाद में हम फिल करेंगे 3 is 2, 3p 6 और अब हम फिल करेंगे 4 is 2 तो चेक कर लेते हैं कहीं 20 से ज्यादा तो नहीं हो गए हैं तो first हमारे पास orbit में 2 हैं, second में हमारे पास कितने हैं 6 and 2, 8 हैं, third के अंदर भी 8 हैं और last में हमारे पास 2 हैं यानी 8, 8, 16, 17, 18 and 19 में यानी यह हमने 20 electrons की complete filling कर दी यह जो electronic configuration आपको देख रहा हैं यह calcium का पर हमसे पूछा गया है calcium plus 2 का यानी हमने calcium से 2 electron निकाली हैं तो हमें क्या करना है? अब जो configuration आपको देख रहा है, यह configuration है calcium plus 2 का, अब क्योंगी यहां orbits के according बात करी गई है, तो first orbit के electrons अब कितने बताएंगे, second, second orbit में हमने calculate करे थे 8 और third orbit में कितने होंगे, again 8, तो सही answer यहां पर कौन सा हो जाएगा, option जो D है, अगला सवाल देखिए, नीम गयास विच इस यूज इन मेकिंग क्लोरोफोर्म, क्लोरोफोर्म का formula क्या होता है, क्लोरोफोर्म इस CHCl3, तो कौन सी ऐसी गयास है, जिसको हम क्लोरोफोर्म मनाने के लिए यूज कर सकते हैं, तो देखिए, मिथेन की जो reaction है, मिथेन की reaction, जब हाई temperature की जरुरत होती है, 400 to 500 degree Celsius, temperature अपने काम की चीज नहीं है फिल्हाल, तो इसी तरह next step में क्या होगा, एक और क्लोरीन जो है, वो रिप्रीस हो जाएगा, और finally अगर आप देखोगे, तो एक और step जो होगा, उसके अंदर आपको मिलेगा, एक hydrogen बचाएगा, और क्लोराइ यहाल है, name a gas which is used in the fermentation of sugar, आपको इक गयास बतानी है, जो sugar की fermentation में काम आती है, अब देखिए, fermentation जो नाम है, वो ही अन अरोबिक टर्म से लिया गया है, नहीं लिया गया है, तो यह दोनों चीज़े अर्मूस्ट से वी होती है, यहाँ पे क्या होता है, शुगर का break down होगा, oxygen क की absence में और oxygen की absence का क्या मतलब है कि यह reaction होगी carbon dioxide की बज़े से तो carbon dioxide जो है वो responsible उसको use किया जाता है fermentation के लिए ठीक है तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा option D अगला है कि आपको एक ऐसी tear gas का नाम बताना है जिसको जैसे कोई दंगे हो जाता है उन सब में इस्तिमाल किया जाता है जैसे कहीं भीड हो गई है कोई दंगे चल रहे हैं तो tear gas जो है उसको use किया जाता है ताकि वो सारी चीज़े वहाँ से clear हो सके तो उसके लिए हम use करते है CS gas को CS different name है इसका chemical formula अलग है वो आप देख लिए क्या है लेकिन आपको पूछा जाएगा तो CS gas जो है वो आपको याद रखना है यह हमारे काम की चीज़ है आगे चलते हैं अगला सवाल है for dryness why crystallization is a better technique than evaporation यानि कि अगर आपको सूखापन चाहिए है तो wash pee करन के तुल्द सब्सक्राइजेशन और evaporation में तो कोई भी आपके पास substance है उसका एक तो मान लीजिए उसको हमने crystals में convert किया है ठीक है और दूसरा मान लीजिए हमने उसको भाप बना दिया उसको evaporate करवा दिया तो crystallization में क्या होगा अगर किसी तरह की impurities वहाँ पे present है तो वो भी crystal form में आ और usually क्या होता है कि जो impurities है उनके crystals और जो हमारा actual element है उनके crystals different होते हैं तो हम उनको अलग-अलग technique से separate कर सकते हैं पर evaporation में क्या हो सकता है कि वो जो impurities हैं वो साथ में evaporate भी हो सकते हैं उनके साथ में ठीक है तो इसलिए यहाँ पर reason जो main होगा वो क्या होगा कि crystallization में impurities जो option B अगला सवाल लेखिए particles of matter have fallen characteristic जो matter के particle है उनके आपको कुछ characteristic दिये हुए आपको बताने तो जो matter के particle है आप जाहें आप solid ले ले लीचे liquid ले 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 तो matter के particles होते हो बहुत छोटे-छोटे होते हैं उनके बीच में space भी होता है वो एक दूसरे को attract भी करते हैं वाइल moving वो एक दूसरे से collide भी करते रहते हैं continuously क्योंकि move करते रहेंगे तो वो छोटे होते हैं तो very small तो option C सही है एक दूसरे को attract भी करते हैं सही है constantly move करते रहते हैं जिनके वजह से इनमें collision होती रहती हैं जिनके वजह से और जादा movement बढ़ जाती हैं तो तीनों ही तो हम तो इतना जानते हैं कि saturated hydrocarbons जो है कि single bond जिन hydrocarbons के अंदर होता है उन्हें हम saturated hydrocarbons कहते हैं यानि कि single bond का मतलब है यह minus नहीं है sorry this is single bond single bond का मतलब है saturated hydrocarbon वैसा क्यों है हम जा लेते हैं saturated का मतलब क्या है संत्रप्त मतलब वो त्रप्त है उससे मतलब उसने अपने जितने भी valence electrons थे उसको इस तरह से bond बनाने में इस्तमाल किया है कि अब उसके अंदर हम और कोई नई bond का formation नहीं कर सकते हैं तो इसी को हम saturated और single bonder उसको प्रूव कर कर देते हैं तो अगर आप देखेंगे तो आप यहां पर hydrogen को remove करके कोई और element तो लगा सकते हैं पर फिर भी bond आपका single ही रहेगा आप नया bond कोई भी form नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हम उन्हें क्या कहेंगे saturated और उनमें bond कैसा होगा हमेशा single यानि की option c जो है वो सही जवाब ह अगला है कि जो alkenes है उनका पुराना नाम क्या है तो मैंने alkenes का आपको पुराना नाम बर क्या बताया था उनको हम paraffin कहते थे और alkenes को हम olefin कहते हैं तो सही जवाब क्या है option a यानि पहले कहार जाता था ऐसा अगला सवाल देखिए which compound is used for making perfumes and dyes तो perfumes का और dyes को बनाने के लिए कौन से compound का इस्तिमाल किया जाता है तो हम उनका इस्तिमाल करेंगे जो volatile हो perfumes के अंदर तो जससे यानि कि आपको cooling effect जल्दी से provide हो आप देखेंगे तो सही जवाब है ethyl acetate ethyl acetate को हम इस्तिमाल करते है perfumes में और dyes के अंदर in all bio compounds the most necessary fundamental element is जतने भी हमारे bio compounds है यानि कि biologically हमारे अंदर जतने भी compounds प्रेसेंटे हों में सबसे necessary fundamental element कौन है तो हमारी body के अगर आप compounds देखते हैं तो उनके अंदर जो sulfur compound है वो बहुत necessary है क्योंकि पहले चीज़ तो sulfur कहां जरूरी होता है sulfur जरूरी होता है amino acids के formation के अंदर ठीक है तो amino acids के formation में जरूरी है यानि पहला तो इसका रोल किसमें हो गया कि proteins में आपको मिलेगा ठीक है इसी के साथ में अगर आप देखते हो तो sulfur जो है वो आपको और बी अलग अलग जगह पे body में मेल जाएगा पर amino acid का जो है वो एक important या फिर majority है तो स जलने वाली gas का आपको नाम बताना है तो कल भी हमने बात करी थी कि जो marshy areas होते होते हैं तो देखिए जो धान की खेती होती है उसमें regular आपने देखा होगा पानी में भरी हुई रखते हैं उखी तो ऐसे जगह पे methane gas जो है वो सबसे जादा प्रडियूस होती है तो correct answer कौन स होगा इसका option भी अगला सवाल लेखिए name an open chain hydrocarbon which is orderless open chain बताना है यानि कि जो आपकी rings है या आपकी जो closed chains है वो नहीं है तो closed chains वालों को हम क्या कहते हैं aromatic और open chain वालों को हम क्या कहते हैं elephatic तो सही जवाब इसका क्या होगा options यानि कि जो general terminology है उन पर questions है which of the following metal is used as an accumulator cell accumulator cell या फिर rechargeable batteries भी हम जिनको कहते हैं accumulator यानि हमने उसमें energy store कर ली है जब भी हमें जर्रत होगी हम उसका इसका इस्तेमाल करेंगे तो lead जो है उसका इसका इस्तेमाल किया जाता है इसमेर उसका एक example मैंने आज के ही lecture में बताया था जो किसमें उसके आजाता ह प्रीज आपने पढ़ी होगी तो इसलिए यहां सही जबाब कौन सा होगा option B अगले सवाल की तरफ चलते हैं the chemical formula of plaster of paris plaster of paris का chemical formula क्या था वो था c a s o 4 dot half h 2 हमने इसे hemi hydrate बोला था अब मैंने options देखी तो ऐसा कोई formula नहीं है तो हम क्या करते हैं इसको 2 से multiply कर देते हैं 2 से multiply करने पर क्या होगा यह formula आपको देखेगा 2 c a s o 4 dot h 2 okay ठीक है दोनों एक ही चीज है ठीक है अब देखें options में यह options आपको मिलता है कि तो second option जो हो यह ही है 2 c a s o 4 dot h 2 जो की plaster of paris का जो है chemical formula है अगर आपको c a s o 4 dot half h 2 दिया जाता है तो वो भी सही है यह दिया जाता है तो यह भी सही है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं the chemical utilized and employed as fixer in the photography is जो fixer की तरह हम इस्तेमाल करते हैं हमने पहले बात करी थी कि हम silver की bromides का इस्तेमाल करते हैं उसके बाद में वहाँ पे कुछ opaqueness develop हो जाती उस टाइम यह जो sheet सूती है उनको fix करना जरूरी होता है और उसको fix करने के लिए हम कौन सा chemical यूज करते हैं हम यूज करेंग और एक है periodic table तो दोनों की अगर हम बात करें तो periodic law में क्या होता है periodic law में ऐसा माना चाता है कि जितने भी physical और chemical properties है वो जो atomic mass है उसके proportion होती है यानि वो decide करेगा कि उसके physical properties और chemical properties कैसी हो ऐसा जो है वो पहले माना चाता था लेकिन हमारे जो modern periodic table है उसमें आप देखोगे कि atomic number जो है atomic number जो है उसके according सारी elements arranged है तो यह जो atomic mass वाली चीज थी यह Mendeleaf ने बताई थी सबसे पहले इसलिए modern periodic law भी किस ने दिया था Mendeleaf में तो correct answer कौन सा होगा option C अगला सवाल देखिए the gaseous mixture of carbon monoxide and nitrogen gas carbon monoxide and nitrogen और इसा ही same एक example आया था था थोड़ा साला carbon monoxide and hydrogen यह हम बात कर चुके हैं यह हमारे पास कौन सी थी syngas जो थी यह water gas इसका नाम था और इसी तरह carbon monoxide और जो nitrogen है उसका नाम क्या होगा इसका नाम है producer gas तो दोनों आप एक साथ याद रखेंगे तो कोई confusion नहीं होगा आपको तो correct answer इसका कौन सा है option C that is producer gas अगला देखिए अगला है the process of electrolysis reduction occurs जो anode है उस पर हमेशा oxidation होता है और जो cathode है उस पर reduction होता है तो आपको पूछा गया है कि reduction किस पर होता है तो आप क्या कहेंगे cathode पर अगर ऐसे भी आपको नहीं याद रहता है तो पूरी जो process explain करी है मैंने किस तरह से deposition जाकर कि finally cathode पर होता है तो पर reactions आप one by one देखेंगे तो भी आपको क्या पता चलेगा कि reduction होता है वो कहा होता है cathode पर होता है अगला सवाल देखिए the oxidation state of oxygen in OF2 अब मैंने आपको एक बार एक चीज़ बताई ते कि fluorine जो है वो सबसे जादा electronegative element है periodic table का अब ऐसा होने पर क्या होगा ऐसा हो कि अगर कभी भी आपको fluorine का कोई compound कूछा जाता है तो वहाँ पर आप fluorine की oxidation state जो से पहले consider करेंगे और दूसरे की oxidation state उसके respect में निकालेंगे जैसे fluorine अगर यहाँ पर है तो मैं मान लेती हूँ कि oxygen की oxidation state मुझे नहीं मालूम है वो x है प्लस fluorine किस फॉर्म में आता है fluorine जो oxidation state है वो कितनी है प्लस 2 लेकिन यूश्वल ही हम क्या कहते है कि oxygen तो oxygen की most common oxidation state minus 2 है न तो उसे सबसे आप minus 2 जबाब ना दे तो यहाँ correct answer कौन सा होगा option A अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं अब अगला सवाल देखिए अगला सवाल है in which of the following silver is not to be present अब देखिया आप exam अगर options देखोगे तो horn silver, german silver, ruby silver तो ऐसे case में students चुछे यूश्वली आप्शन्स टिक कर देते हैं जुनके अंदर silver नाम में ही नहीं पर first of all तो german silver जो हम पह है जिसके अंदर silver जो है वो present ही नहीं और अगर आपकी पूछते हो कि ruby silver, horn silver इन सब में कौन है तो horn silver, silver का एक हलाइड है और ruby silver जो है उसमें भी silver present होता है तो इसका जो correct answer होगा वो होगा option B, जो है german silver यानि इसमें silver present नहीं है अगला देखिए मोहर salt के बारे में आपको पहले मोहर salt का formula पता होना चाहिए जो कि मैं आपकी screen पर लिख रही हूँ देखिए ammonium twice उसके साथ में iron है और sorry dot यहानि है sulfur जो है sulfur भी अगर आप देखिए तो आपको twice मिलेगा और साथ में आपको कुछ hydrogen के molecules जो है वो attached मिलेगे तो देखिए एक इसको explain करने से पहले बात कर लेते हैं जैसे के calcium chloride है मानने चाहिए तो यहाँ पर जो katein है और जो anine है एक katein है आपके पास और एक ही anine है और जो भी सारी valences है वो उनहीं से complete हो रही है तो इसे हम कहेंगे एक simple sort ठीक है इसी तरह मानने जीए जैसे chlorine की हाँ दो valences ही तो इसको complete करने के लिए मैंने एक sodium यूज़ कर लिया एक potassium यूज़ कर लिया और fluoride यूज़ कर लिया यहाँ पे इस तरह से तो नहीं होगा ओके सॉरी ले ले लेते हैं इक बार के लिए चाहिए तो इसलफेट को balance करने के लिए हमने sodium ले लिया और potassium ले लिया तो यह कैसा होगा यहाँ पे हमने क्या किया है एक को अनाइन लिया है लेकिन उस अनाइन की वेलंसी को complete करने के लिए हमने दो कैटाइन यूज़ कर लिया यानि कि अगर आप मानो इस salt का formation अगर आप process देखोगे तो आपको पैता चलेगा कि यहाँ दो से ज़ादा salts का इस्तिमाल किया गया है तो वही same चीज यहाँ पे है ज जो coordination compounds वाले salts होते हैं जिनको हमेशे हम square brackets में represent करते हैं उन्हें हम mention कर सकते हैं complex salts के अगरा देखिए what is the shape of ethylene molecule ethylene क्या है हमारे double bond जो है इस तरह से रिप्रेजन करते हैं अब देखिए usually क्या होता है कि एक carbon के जो तीन उसके bonds है वो एक plane में रह सकते हैं तो आप इस पूरी देखोगे ethylene को यह एक planar molecule है यानि एक ही plane के अंदर यह सारे atoms को सचूरी जगे लेकिन हमें बतानी है इसकी shape तो आप देखेंगे तो मै आपको इस तरह से दूसरे color से represent कर लेती हूँ तो यह दोनों एक plane में आपने इनको जोड़ा इनके साथ में जो next carbon है वो है आगे वाला तो हमने इसको इस तरह से connect कर दिया तो यह triangle बना इसी तरह से दूसरे carbon के respect में अगर आप इनको connect करोगे तो आपको इस तरह से एक और triangle म में मिल रहे हैं तो आप उसे क्या कहेंगे co-planar triangular यानि एक plane में है और उनकी individual shape कैसी है triangular तो सही जबाब यहाँ पर कौन सा होगा option C अगला सवाल देखिए by the emission of which isomers are produced isomers बिनाने है तो आपको सब्स क्या चाहिए यहाँ पर atomic number है उसको change करना है और atomic number को change अगर करना है तो आप किसको use करोगे बीटा रेज बीटा रेज का emission जब होगा तो isomers का formation होगा अगले सवाल की तरफ चलते हैं isotones isotones क्या होता है त tone आपको किसमे equivalent मिल रहा है neutron तो कुछ को equivalent मिला तो जिनके अंदर neutrons का number same हो और हम क्या कहेंगे isotones ओके correct answer इसका क्या होगा option आगे चलिए the number of neutrons and protons पूछें आपको पास कोई element है उसका atomic number 88 है mass number 226 है अगर आपको protons पूछाए तो protons आप सीधा कितना बता दोगे 88 और इसी तरह अगर आपको neutrons पूछ रहा है तो आपको कैसे बताओगे neutrons आपको बताने है जो atomic mass है आपका 226 है वो कितना equivalent होता है neutron और proton 88 यहां से आप neutron calculate करेंगे तो आपको पैदा चलेगा कि 138 यहां neutron है और 88 जो है वो protons है तो correct answer कौन सा है option A अगली सवाल की तरफ चलते है atomic properties जो किस पर depend करती है तो atomic properties सर्फ और सर्फ depend करती है electrons the revolving electrons around the nucleus तो क्या वो nucleons पर depend करती है तो nucleons पर proton आगया neutron आगया नहीं protons से भी नहीं depend करती है neutrons पर भी नहीं करती है जवाब क्या होगा none of these तो correct answer क्या है option B और अगर options में होता कि वो electrons पर depend करती है उनके number भी depend करती है तो हमारा answer होता रही अगला देखिए the inventor of atomic theory atomic theory का inventor कौन है जैसे ही आप chemistry पढ़ना शुरू करते हो सबसे पहले सबसे पहले बढ़ते हो तो सही जवाब इसका कौन है john dalton यानी option c brother food जो थे उन्होंने आपका scattering experiment दिया था जो से nucleus की discovery हुई थी madame curie के नाम पे radio activity की curie unit है Albert Einstein जो है उन्होंने e is equal to mc square की theory दी थी इनके सबकी अलग अलग discoveries और जो सबकी नीम के उपर बहुत important है तो इनमें तो confused होने का कोई chance है नहीं है आगे देखिए as a vegetable preservative poly और कुछ आपको forms fill करने है form is used तो poly क्या वो urethanes होते हैं या urethanes होते हैं तो poly urethanes जो होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है तो directly आप याद रखिए poly urethanes form अगला देखिए the element in a group 17 of the periodic table group 17 भी कौन कौन होते है fluorine होता है chlorine होता है bromine iodine और इन सबको हम क्या कहते हैं यह हम कहते हैं halides halides क्यों कहते है halide का मतलब ही होता है salt forming और यह सब salt formation करते हैं तो correct answer क्या होगा इसका option A that is halogens next देखिए nema gas uses rocket propellant and welding also आपको एक ऐसी gas का नाम बताना है जो rocket propellant में भी उसकी जाती है और welding यानि जो metal के टुकडो को जोड़ने में भी उसकी जाती है तो cyanogen की chemical formula को आप कैसे लिखो कि cyanide cn twice तो इसको आप दों तरह से इस्तिमाल कर सकती हो तो सही answer यहां पे कौन सा होगा option अग्रे सवाल की तरफ बढ़ते हैं name an inert diatomic gas that is neither combustible nor helps in combustion आपको एक ऐसी diatomic gas बतानी है ठीक है जो diatomic form में एक्सिस्ट करती है ना तो वो combustible है ना ही वो combustion में help करती है या ना तो वो खुद दहन शेल है और ना ही दहन के जो प्रक्रिया है उसमें मदद करती है तो देखें जो nitrogen gas है वो ऐसी gas है ऐसा क्यों है इसका ए आटम जोन के बीच में एक triple bond present है nitrogen और nitrogen के बीच में और triple bond है उसकी strength बहुत जादा होते है तो और combustion के अंदर हमें क्या करना है ब्रेकडाउन करना है उसका combustion है उसका जलना तो उसके जलने के लिए nitrogen और ये जो bond zone का टूपना बहुत जरूरी है और वो नहीं हो पाता है जवाब कौन सा होगा option C आगी देखिए बें the concentration of acid is determined by neutralizing it it is quality मैंने माल लेजिए आपके पास कोई acid है उसकी कुछ concentration है पर आपको बतानी है कितनी concentration है तो आपको जानना है लेकिन की कैसी है और आपको process बता दिया है कि आपको neutralization करना है तो acid की neutralization के लिए हम किसे use करेंगे base को तो हम क्या करते हैं हम एक known base ले ले लेते हैं जिसकी concentration भी हमें पता है तो वह हम regular जो है इसमें add करते रहते हैं और इसके साथ में हम एक indicator का use करते हैं तो हमने पढ़े थे methylene red, methylene orange, penoptylene वगेरा उससे add कर देते हैं तो जैसे ही neutralization complete हो जाता है वहाँ पर आपको color change दिखाई और क्योंकि आपने जो base डाला है उसकी concentration आपको पता है, indicator की concentration हमें पता है तो कुछ chemical formula यूज करके हम जो acid है उसकी concentration भी पता लगा देते हैं और यह पूरी जो process है यह होती है titration, अनुमापत, तो सही जब आप कौनसा होगा इसका option C, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, कौनसा substance है जो chemical reaction को धीमा कर देगा, तो inhibitor एक ऐसा substance होता है, जो या तो enzyme के कहीं जाके attach हो जाएगा, या कोई substance को बनने नहीं देगा, तो उसे हम, वो क्या करेगा, chemical reaction की speed को कम कर देगा, तो सही जब आप क्या होगा, इसका option A, inhibitor, अगला देखिए, when two substances don't dissolve, दो substances है वो एक दूसरे में dissolve जो है नहीं हो रहा है, उन्हें क्या कहेंगे, ermishrania, या arghulanshial, immiscible, तो सही जबाब क्या होगा, इसका option C, आगे देखिए, a reaction that has both oxidation and reduction, कोई reaction है आपके पास, उसमें oxidation भी है और reduction भी, उससे आप क्या कहोगी, उससे हम कहेंगे, redox reaction, तो सही आंसर क्या है, option A, displacement के अंदर एक ही चीज है, उसके अंदर दो बाद displacement हो जाए या इस तरह से कुछ हो, दो displacement एक साथ हो जाए, okay, हमारा जबाब होगा, यहाँ पे, option A, अगला सवाल है, a positively and negatively charged atom और groups of atom are caught, यानि positive है या negative है, यह हमें नहीं पता, पर हमारे पास charged atom है, इतना आपको बता दिया ग जादा focus है, तो हम क्या कहेंगे, हम उने कहेंगे ions, या या positive हो, या negative हो, दोनों को हम एक group में डालेंगे, that is ions, next is, the gas utilized to fill up the tires of an aircraft, यानि कोई aircraft है, उसके tires है, उसके अदर आपको अगर कोई gas फिल करनी होगी, तो आप कौँसी gas का इस्तेमाल करेंगे, हम use करते हैं, इसके noble gas doesn't exist in here, argon gas, noble gas, वो exist नहीं करती है, यह के अंदर, तो correct answer काउन सा होगा, इसका options से, last question है, आशका, when a gas moves through an opening into a chamber, that contains no pressure, यानि इस तरह का एक आपने कभी पढ़ा होगा, यानि कि यह आपके पास एक chamber है, इसके अंदर एक opening है, यहाँ आपकी gas field है, और यहाँ आपने एक opening मन अगर यह gas, यहाँ इस opening से इस दूसरे chamber में चली जाती है, जिसमें मान लीजिए कि pressure जो है, यहाँ कोई भी pressure नहीं है, तो इस process को आप क्या कहोगे, इस process को हम कहते है, effusion, प्रयास, तो सही जवाब क्या होगा, इसका, option A, synthetic rubber is having gas weight, यानि synthetic rubber के weight के बारे में बात करी नहीं है, कि उसका जो weight होगा, वो कैसा होगा, high resistance weight या low density weight, ऐसा कुछ तो नहीं, पर अगर आप देखेंगे, तो जो synthetic rubber होता है, वो butadiene जो है, उसका polymer होता है, butadiene का, manchry butadiene या butadiene का, और उसका molecular weight होता है, वो बहुत जादा होता है, तो उसके लिए हम क्या कहेंगे, कि इसका high molecular weight होत है, हम second question देखे, second है, which of the following treatment is used for removal of biological impurities, अगर आप serious treatment plant की बात करो, आप किसी भी तरह की बात करो, अगर आप किसी भी तरह का waste है, उसका treatment कर रहे हो, और biological impurities आपको remove करने है, तो सबसे पहले तो बात करते हैं, कि आप जैविक अशुधियों से क्या समझते है, यानि कि जैसे क कोई bacteria हुआ, या फर कोई fungi हुआ, या फर कोई भी सूक्ष में जीनी है, कोई भी सूक्ष में जीनी है, उससे अगर आपको हटाना है, वो biological है, वो leaving है, और वो भी तो एक impurity है, तो उसके लिए क्या आप sedimentation यूज करोगी, sedimentation को हम यूज नहीं करेगी, क्योंकि sedimentation process में क्या ह जो धूल बगेरा है, वो सारी जाकर के आपका जो container है, उसके बेस में इकठी हो जाती है, अगर आप ये आपका tank मनाते हैं, तो sedimentation में नीचे impurities इकठी हो जाते हैं, मिट्टे वगर उसमें biological impurities के कोई बात नहीं है, बॉइलिंग से में बैक्टेरिय और फंगाई को कुछ ज Sterilization जो common term है, उसका भी एही मतलब होता है, कि जो उसे हम microbes free बना दें, जिस भी चीज के लिए आप sterilization की बात कर रहे हो, उसको अगला सवाल देखे, the radioisotope used to control the disease, like blood cancer, blood cancer को control करने के लिए किसी एक radioisotope को use किया जाता है, blood cancer का दूसरा नाम leukemia है, ruckth cancer, तो अगर आपसे isotope को यहां पर use किया जाता है, तो correct answer कौन से हो जाएगा यहां पर, option B, जो है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, in which of the following, chlorine has plus 1 oxidation number, आपको बताना है, हम यूजवली क्या देखा है, chlorine की oxidation state या तो minus 1 देखे है, या CL2 के अंदर 0 देखे है, आपको बताना है कि chlorine की oxidation state जो है, plus 1 होगी, तो हम यहां पर one by one करके सारे options देख लेते हैं, तो किसमें कौन सी oxidation state है, उसका भी पता चल जाएगा, पहला option हम जो देखते हैं, तो आपको मिलेगा hypochloris acid, hypochloris acid का formula क्या होता है, इसका formula होता है, हCLO, तो चलिए यहां पर oxidation state जो है, chlorine की calculate कर लेते है, hydrogen की oxidation state कितन होती है, plus 1 होती है, chlorine की हमें पता नहीं है, हमने एक बार के लिए X assume कर ली है, और chlorine और oxygen में से oxygen ही जादा electronegative है, और oxygen की oxidation state कितनी होती है, minus 2, तो अगर आप इसको calculate करोगी, तो आपको मिलेगा 2 minus 1, that is plus 1, तो पहली option में आपको plus 1 oxidation state मिले गई है, बाकी options में भी एक बार चेक कर रहेते हैं, hydrochloric acid HCl में chlorine की oxidation state क्या होती है, minus 1, इसी तरह zinc chloride ZnCl2, ZnCl2 में भी chlorine की होती है, minus 1, और 2 chlorine minus 2, तो ये balance हो जाएगा, और इसी तरह जो chlorine gas है, उसकी oxidation state 0 होती है, तो हमने 4 options की oxidation state और वो calculate कर ली है, तो answer जब आप टिक करोगे, तो वो कौन सा होगा, हाइपोग्लोर acid, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, hydrogen is the most abundant component of all the acids, यानि ऐसा कहा जा रहा है कि जितने भी acids हैं, उनका hydrogen जो है, वो सबसे fundamental component है, ये सबसे पहले किस ने कहा था, iranious ने कहा था, ब्रॉंस्टेर ने, देवी ने या लोरी ने, तो ये सबसे पहले, iranious ने कहा था, कि acid हम किसे कहेंगे, जो H plus ions है, उनको जो देते हैं, उनको हम H plus कहते हैं, यानि कि जो acids है, उनका fundamental compound है, hydrogen, या फिर H plus ion, तो सही आंसर यहां पे कौन सा होगा, option A, अगले सवाल को देखिए, the gaseous law of diffusion was propounded by, यानि कि जो gases के diffusion से related जो law है, वो किस ने दिया था, तो देखिए, कल हमने eff diffusion की बात करी थी, effusion क्या था, कि मान लीजिए, आपने किसी chamber में जो है, आपके पास gas है, और वहां पे आपने एक pore बना दिया है, वहां से जितनी भी gases निकल की, अगर दूसरी तरफ चाहती है, और एक बार के लिए हम अगर मान ले कि यहां पे pressure zero है, तो इस प्रोसेस का हम कह नाम भी याद है, law का को आप बता दो दे, तो correct answer कौन से होगा, optionally, वैसे boils law, charles law, यह दो-तीन laws होते हैं, यह जो होता है, temperature, pressure, और इन सब में, आपस में relations होते हैं, यहीं diffusion का जो law है, वह किस ने दिया था, ग्राहान, अगली सवाल की तरफ चलते हैं, the acid is a substance which, acid कौन सा substance है, हमने बात करी थी, जो एक H प्लस आइन जो प्रवाइड करवाता है, वो होता है, acid, और इसी तरह जो OH माइनस आइन प्रवाइड करवाता है, प्रवाइड करवाता है, प्रवाइड कहां करेगा, एक्विस solution के अंगल, यानि कि जब आप उस सब्स्टांस को, मान देजे, सबसे पहला है, accepts electron, अभी हमने electron के respect में कोई बात नहीं करिये, हम आगे देख लेते हैं कि हमारे हिसाब का कोई option है, क्या, अगला है, donates electron, तो H प्लस electron तो नहीं है, तो इसलिए option भी तो नहीं होगा, फर C option है, provides proton, तो H प्लस H अगर आप देखोगे, atomic number 1 है, तो H के अंदर से अगर आपने एक electron को हटा दिया है, तो H को हमें proton के सकते हैं, H प्लस iron को के, तो जो option C है, वो एगनम सही होगा, कि यह जो proton है, उसको donate करता है, और proton जो है, वो provide करवाता है, ठीक है, अगले सवाल के तरफ करते हैं, the first time pH value measurement is done by, pH value का measurement सबसे पहले किन होने दिया था, तो Sorenson जो थे, उन्होंने सबसे पहले pH का measurement किया था, और formula जो दिया था, वो क्या दिया था, formula was minus log of H ion concentration, चेक है, तो correct answer कान सह हो गया, इसका option D, that is Sorenson, अगला सवाल लेखिए, on what basis, Mendeleff's periodic table is classified, तो जो modern periodic table है, उसके आने से पहले हमारे पास बहुत सारी models आए थे periodic table के, लेकिन उनम इसे जो Mendeleff का periodic table था, वो कुछ जादा famous था उन सम्में से, क्योंकि उन्होंने बहुत सारी चीजी थी, वो सही भी बताई थी, कुछ ऐसे elements के discovery उन्होंने पहले ही कर दी थी, elements के नाम उन्होंने पहले ही बता दे थे, जुनको atomic number उन्होंने सही बताय थे, पर उनके discovery बाद म ही थी, तो Mendeleff का periodic table था, उसमें उन्होंने elements को arrange किया था, वो उन्होंने किया था atomic mass के basis पे, ठीक है, तो अगर आपको सीधा नहीं याद रहता है, तो एक बारा पहले periodic table का यार्द करी, modern periodic table, modern periodic table में arrangement किसके according है, atomic number की according, और उसका reverse किसमें है, Mendeleff's periodic table, तो correct answer क्यों सा होगा, atomic mass, यानि की option पे है, अगला सवाल लेखिए, the process employed to remove the magnetic impurities from the ores is called, यानि कि आपके पास कोई ores है, मान लेचे, कोई आपके पास isk है, जिसके अंदे अशुधियां है, अशुधियां भी कैसी है, चुंबकी है, यानि आप उनको magnet से remove कर सकते हो, तो obviously आप कोई ऐसी technique use करोगे, जिसके अंदे आप magnet का use करोगे, तो वैसे तो आप options देखोंगे, तो या आपको पाईदा चल जाएगा, magnetic separation process हम यूज करेंगे, इसमें क्या होता है, हमारे पास दो wheels जैसे की structures हैं, और इनके उपर हमारा conveyor belt होता है, और इनके उपर हमारा conveyor belt होता है, और इनके जो दो tires है, इनमें से किसी एक में magnet होती है, अब जैसे जैसे के conveyor belt travel करता रहेगा, तो यहां आने के बाद में क्या होगा, मान लीजिए कि यह वाला जो है, इसके अंदर magnet है, ठीक है, तो यहां आने के बाद में जो उसके impurities हैं, जो magnetic है, चुम्बकी हैं, जो है वो attract होंगी, और वो जो जो gravity separation process है, वो atomic weight से related हो है, road flirtation process जो है, वो lead के लिए के लिए किया जाता है, और physical process तो normally गो different है, अगला सवाल देखिए, the element radium was extracted, from radium कैसे extract किया गया था, pitch blend जो है, उससे radium का extraction होना था, correct answer क्या है, option B, अगला सवाल देखिए, monozoid के बारे में पूछा है, monozoid जो है, एक rarely मिलने वाला एक और है, और उसके अंदर thorium आपको मिलेगा, कौन मिलेगा, option B, that is thorium, आसे thorium के अलावा, इसमें एक वे element और भी होते हैं, तो अगर आप पूछा जाता है, monozoid के बारे में, तो आप अपस कौन से ऐसे element को mix करोगे, तो जब आपको बहुत जादा कथूर कोई चीज बनाने होती है, तो आप उसमें chromium add करते हैं, ठीके, correct answer कौन सा होगा, option D, that is chromium, इसके लिए कथूरता प्रदान करने के लिए, अगला सवाल देखिए, the coating of thin layer of zinc on the steel or iron utensils is called, अगर देखिए, आपने जिंक की layering की एक और बात पहले करी थी, जिसमें हमने layering किस पर करी थी, iron के उपर करी थी, उसको हम क्या कहते थे, उसे हम galvanization कहते थे, लेकिन steel और iron बगेरा के उपर, जो हम coating करते हैं, उसे galvanization नहीं करेंगे, उसे हम कहते हैं, lamination, इस तरह से आपके important documents के उपर, वो elastic का lamination पाते हैं, उसी तरह इसे भी हम क्या कहते हैं, lamination, direct answer इसका क्या होगा, option C, next question देखिए, the colors of the firecrackers are extracted from the elements of the salts of, यानि कि ऐसे कौन से elements हैं, जिनकी salts से, जो firecrackers हैं हमारे, उनको color मिलता है, तो strontium और barium जो हैं, उनकी वज़े से firecrackers का color होता है, और strontium और barium के भी salts की वज sun flame burner के उपर, इनके salts किस किस तरह के color देते हैं, तो उन्ही उसी property को हम use करके, इनके salts का color है, और firecrackers को भी मिलता है, अगला सवाल है, heavy water, heavy water से आप क्या समझते हैं, तो D2O, जो है, deuterium का oxide, अगर H2O में, H2O आप deuterium से replace कर दो, तो उसे हम heavy water के नाम से जानते हैं, heavy water जो है एक बहुत अच्छा moderator की तरह आप करता है, nuclear reactors के अंदर, moderator का क्या काम होता है, जो बहुत high energy neutrons होते हैं, उनकी speed को कम करना, तो heavy water जो है, moderator की तरह आप करेगा, और अगर आप water और D2O दोनों को compare करते हो, तो heavy water, जो है, it is a better moderator than normal water, ठीक है, चलते हैं, अगले question की तरफ, the ordinary and general type of coke is, जो general type का coke है, वो कौन सा होता है, तो जो bituminous है, bituminous वाले को general type कहते हैं, क्योंकि उसके अंदर, जो carbon की percentage है, और impurities, या फिर आप मानिए, other substances की concentration, अगर आप देखते हो, तो bituminous के अंदर, थोड़ा सा balanced मिलेगा, जैसे lignite, peat वागरा के अंदर, आपको organic substances जो हैं, वो ज ignite than bituminous and then anthracite, तो वही है, ये कोखां कहते हैं, bituminous को, अगला question है, the measurement of how much molecules on a liquid tend to stick to each other is called, अब देखे, liquid के properties होते हैं, कोई भी आप compound की study गर होगी, तो इसमें आपको दो तरह की forces दिखाई देते हैं, एक तो उनके जो molecules हैं, उनमें आपस में, और दूसरा मान लीजे, आपने इस liquid को किसी container में रखा हुआ है, तो liquid का जो particle है, और आपका जो बरतन है, ये utensil है, उसका particle, इन दोनों के अंदर forces, इनको cohesive और adhesive forces कहते हैं, आगे अगर आप बात करोगे कि इनमें जो आपस के forces होते हैं, इन आपस के forces की वज़र से जो liquid की सबसे उपर की layer होती हो, बहुत tensed ह होती है, वो एक stretched balloon की तरह अपया करती है, और उसे हम कहते है, surface tension, surface tension की बज़र से क्या होता है, external कोई भी force जो है, उसको neglect करने के लिए, उसको avoid करने के लिए, जो liquid की layer है, वो tensed हो जाती है, that is surface tension, और जो question में आपको पूछा है, वो surface tension ही है, जो आपको adhesive or cohesive forces से explain किया है, next question देखिए, आपको alkenes का general formula पूछा है, हम alkenes से शुरू गर देते है, alkenes का है cnh2n plus 2, इसके बाद alkenes का question में पूछा गया है, वो है cnh2n, और इसी तरह अगर आप alkyne, sorry not in, अगर आप इसी तरह alkyne का देखोगे, तो आपको मिलेगा cnh2n minus 2, इसके अंदर n क्या है, number of carbon atoms, माल लीजिए, आपको 4 number का, अगर, 4 carbons का, अगर alkenes का, अगर alkenes का बनाना है, तो आप alkenes 4 देखोगे, इसी तरह alkenes में, जितने carbon आपको चाहिए, general formula पूछा है, तो alkenes cnh2n, formula match करते हैं, तो option a, जो है, वो correct option होगा, next is, which of the following is the property of solid, solid की कौन कौन सी properties होते हैं, तो आप क्या असपास आपको, जो भी table, share, जो भी आपको देख रहे हैं, सब solids हैं, तो आप उनको एक बार धान में रखे, बाते देख सकते हैं, कि क्या आप एक solid को compress कर सकते हैं, आप उनको प्रेस करके देखे, आप क्या आसपास क्या आपके प्रेस करने से, आप उनको compress कर पाए हैं, नहीं, हम solids को compress नहीं कर पाते हैं, उनके definite shape होती है, बिल्कुल होती है, चेर जो shape की है, आपका table जो shape का, उसी shape का रहता है, ऐसा नहीं है, कि वो time to time shape बदल रहा है, ऐसा कुछ, तो definite shape वाला बात, जो है, निर्शित आका सही बात है, उनका घनत्व कम होता है, अब density क्या होता है, mass per unit volume, तो mass per unit volume से हम density calculate करते हैं, और जो solids है, उनकी density कम तो बिल्कुल नहीं होती है, फिर आगे बात करी है, intermolecular forces की, और फिर भी density के अगर आप बात करें, तो अगर हम solid, liquid और gases को compare करते हैं, तो gases की density कम होती है, solids की intermolecular force की बात करें, तो solids अपने strong, वो इसी वज़ा से है, क्योंकि दो molecules की बीच का जो force है, वो बहुत ही सादा है, इसलिए वासाने से तूप महीं पाता है, उसे पूछा है कि कौन सी solid की property है, और आपको कौन सी दिख रही है, वो है option B, कि इनका shape जो है, वो definite होता है, आगे स वेपर, उसे हम क्या कहते है, evaporation, लेकिन यहां बात हो रही है, कि आपको वहां पे कुछ heat required है, तो उसको आप क्या कहोगे, उसे हम कहेंगे latent heat of vaporization, अगर कहीं भी आपसे energy की terms में बात की जा रही हो, heat की terms में बात की जा रही हो, तो normal जो state change है, state change का जो नाम है, उसे छोड़ करके आप उसकी शुरू में latent heat use करेंगे, और normal, जो एक liquid से vapor में conversion या ग्यास में conversion को vaporization हम कहते हैं, तो आगे वो use करेंगे, माल लीज़े, इसी जगह आपको यहीं पूछा हो, heat required, और वो solid से liquid की पूछी हो, तो solid से liquid क्या होता है, melting, तो latent heat of melting या इस तरह का कुछ जो भी related name हो को यहाँ पर आ जाएगा, तो सही answer यहाँ पर होगा, कौन सा, option B, अगला सवाल देखिए, name the salt whose aqueous solution will have no effect on either red litmus or blue litmus, यानि कि litmus paper के ऊपर उस salt का कोई effect नहीं होगा, aqueous solution में डाले के, ऐसा cup होगा, जो उसके अंदर जितने H ions release होए, और जितने OH ions release होए हैं, वो दोनों तो potassium sulfate अगर आप देखोगे, potassium sulfate is K2SO4, K2SO4 में जो आप देखते हैं, तो इसको acid में, sorry, इसको water में डालते ही, अपने acid और base में convert हो जाएगा, जो कि हो जाएगा H2SO4 और KOH, और potassium हमारे पास 2 हैं, तो एक hydrogen sulfate बनने पर आपके पास 2 potassium hydroxide बनेगे, तो यानि कि आपको अगर 2H+, मिल रहे हैं, तो दो भी OH- मिल रहे हैं, तो पूरा solution जो है, पर balanced है, तो यहाँ पे जो litmus paper है, उसमें कोई भी change नहीं होगा, इसी तरह से same आप बाकी salts रहे हैं, उनके अंदर भी उनकी आप बना सकते हैं, कि उनमें acid कौन होगा, जैसे sodium chloride है, NaCl, तो NaCl की बारे में आप यह मुझे की acid कौन सा होगा, इसमें, HCl होगा, base कौन सा होगा, NaOH होगा, आगे चलते हैं, sodium carbonate, Na2CO3, इसे तरह आप सारे acid और basis calculate कर लोगा, तो correct answer इसमें कौन सा होगा, potassium sulfate, option A, जैके, आगे देखिए, name the salt, when on dissolving in water, gives an acidic solution, आपको एक ऐसे salt बताना है, ने चीसे, इसको water में dissolve करने पर आपको acidic solution मिलेगा, यानि कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, H plus ions से जादा होना चाहिए, OH minus ions से, potassium chloride है, आपके पास ammonium chloride है, ammonium chloride देखते है, NH4Cl, तो इसको जैसे ही आप water में dissolve करोगे, तो यहाँ पर NH4 plus same रहेगा, और Cl जो अपने acid में convert हो रहेगा, which is HCl, NH4 plus की acid कोई basic property नहीं है, तो HCl से आपको H ions तो में जाएंगे, तो इस वज़ए से इसको आपको overall solution मिलेगा, वो कैसा मिलेगा, ऐसे दिखा, तो correct answer यहाँ पर है, option B, which is ammonium chloride, अगला देखिए, कि atomic number आपको दिया हुआ है, 4 elements का आपके पास है, P, Q, R, और S, इनका mass number है, 8, sorry, इनका mass number है, 6 है, 8 है, 10 है, और 12 है, हम इनका electronic configuration लिख लेते हैं, एक बार तो electronic configuration अगर आप लिखेंगे, तो 6 atomic number वाले का आपको क्या मलेगा, पहली shell में आपके पास 2 electrons होगी, next shell में आपके पास बचे में 4 electrons होगी, क्योंकि second shell की capacity maximum कितनी है, 8, आपके पास अभी 8 है, तो 2 and 6, जिदर हमें पता है कि दूसरी shell की capacity 8 है, तो अब 10 atomic number में 2 shell पूरी हो चुकी है, तो ऐसा नहीं है कि 12 वाले में आप 2 और 9 या फिर 2 और 10 लिख करके उसको पूरा करें, उसमें 8 ही electron आ सकते हैं, तो 8 के बाल में 8 भर दी है, अब हमें अगली shell में जाना पड़ेगा, यानि कि 2, अब हम दे होना चाहिए, तो हम यहां बात करते हैं कि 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 के shell को पूरा करने के लिए कितने electrons की ज़रूरत है, तो यहां देखिए, इस shell की maximum capacity 8 है, तो इसको 4 electrons की ज़रूरत है, 6 वाले को कितने की ज़रूरत है, 2 की, 8 वाला complete है, यह participate नहीं करेगा इस reaction में, और इसके पास 2 electrons हैं, तो य आइनिक बॉर्ण में क्या होता है, आइनिक बॉर्ण में ऐसी बॉर्ण सफ़र्मेशन होता है, एक एटाइन होता है, तो यह अपनी 2 electrons जो है, उसकी sharing कर लेगा Q के साथ, इसलिए यहां पे Q और जो S है, यह दोनों एक आइनिक बॉर्ण बना सकते हैं, और यहां पे पूछा आइनिक बॉर्ण के ही बारे में, इनिक बॉर्ण के बारे में है, तो कर्यक्त आंसर का कौन सा होगा, और ऑप्षिंड दी, that is Q and S. अगला सवाल लेखे, वच्छा ऑफ द फॉर्ण स्टेटमेंट, इस थू अइनिक बॉर्ण के बारे में कौन सा स्टेटमेंट है, वो ठू ह इनिक compound electricity conduct करते हैं जब पानी में घुले हुए होते हैं जब एकदम सही बात है या तो पानी में घुले हुए होते हैं जब या फिर मॉल्टन स्टेट के अंदर भी यानि पिखली हुई स्टेट में इनिक compounds are not soluble in water ये तो गलत है आइनिक compounds को dissolve करवा करवा कर गई तो हम salts इनके acids बेसल अलग बना रहे थे इतनी देशी ये crystalline solids होते हैं यानि कि ये crystalline solids होते हैं ये बात जो है एकदम सही है तो आप से सही जो statement देगों सही है पहला और तीसरा तो correct options अगर हम छाटते हैं तो वो अगला आपको बताना है कि आपके पास ions बताने आपको sodium oxides में sodium oxide na2 इसका formula है तो आपको क्या देखेगा इसमें katein है na plus और anion कौन सा है o minus 2 तो यहां पे आपको sodium ions भी मिलेंगे oxide ions मिलेंगे तो सही जवाब कौन सा होगा a b है और b b है विच of the following are electrovalent compounds electrovalent compounds क्या होते हैं अब आप उयाद रखना है विद्धियोतिय यॉगिक कौन से होते हैं जो ionic compounds होते हैं उन्हीं को ही हम electrovalent विद्धियोतिय यॉगिक कहते हैं तो copper sulfate में क्या है copper plus 2 है SO4 minus 2 तो क्या यह ionic compound है जी है अगला देखें calcium nitrate फिर magnesium oxide magnesium mg plus 2 oxide O minus 2 तो यह भी एक क्या है ionic compound है calcium nitrate भी एक क्या है ionic compound है तो सारे options यहां पर सही है तो सही जब आप कौन सा देंगे हम option D that is all of the above अगला देखिए name a gas which is used in the manufacturing of वनस्पती घी वनस्पती घी हो या इसी के जगा आपको कभी-कभी डालडा घी के नाम से भी पूछा जाता है तो इन सब में क्या होता है हम जब भी unsaturated unsaturated वाले इनका जब हम hydrogenation करवा देते हैं इन पर H2 gas का addition करवा देते हैं तो यह convert हो जाते हैं हमारे किसके अंदर H2 gas का addition करवाने पर unsaturated converter हो जाते हैं saturated के अंदर saturated मतला जिनमें single bond होते हैं और वनस्पती की उसी का एक्जाम्पल है तो कौन सी gas हमने यहां पर इस्तिमाल करी hydrogen gas तो सही जवाब कौन सा है option A अगला देखिए name the particles which make up matter कौन से particles है जिनसे matter का formation होता है तो dalton के matter वाले वो पढ़े होंगे सारे उसमें atom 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 मिल करके matter का formation करता है तो सही answer क्या है option D atom तो metal non metal metal यह सब matter के types है यह सब मिलके किस से बने हैं atom से अगला देखिए अगला पूछा है कि एक neutral particle है यानि उसके उपर कोई charge नहीं है और वो nucleus में मिलता है तो nucleus के अंदर हमें कौन कौन मिलते हैं proton मिलते हैं और neutron मिलते हैं तो proton के उपर कैसा charge होता है positive हो neutral बोला है तो proton तो होगा नहीं और neutron होता है neutral उस पर कोई भी charge नहीं होता है तो सही जवाब इसका क्या होगा option D जो कि क्या है neutron अगला सवाल देखते हैं sorry 81 हाँ a small positively charged part at the center of an atom is called यानि की atom है atom का center है center में कौन है nucleus फीक है nucleus के अंदर इनोंने पूछा है कि इसके अंदर को positively charged particle है वो आपको बताना है तो positively charged particle जो nucleus के अंदर है वो कौन है proton तो सही जवाब कौन सा हो गया option D फिर पूछा है composition of soups किस से मिलकर के बनते हैं तो soups क्या होता है sodium या potassium salts होते है fatty acids की fatty acids के साथ जब आप इनकी salts बना लेते हैं उनको हम soup कहते है sodium salts of fatty acids या potassium salts of fatty acids तो उन्हीं बात एक्दम खीक है जब आप कौन सा हो जाएगा option C is both A and B चलिए अगरे सवाल की तरफ कि atom जो है वो electrically कैसा होता याने कि क्या atom positively charged है या negatively or neutral तो हम देख लेते हैं देखे atom के अंदर हम क्या करते हैं कि जैसे हमने nucleus बनाया nucleus के जैसे कोई भी element है element atom से मिलकर के बना है atom है तो वो कैसा होता है neutral होता है उस पर कोई भी charge नहीं होता है ठीक है आगे है कि आपको पूछा है कि negatively charged कौन से होते हैं जो raise आपको दीवी alpha, beta, gamma तो gamma जो है उनके उपर कोई भी charge नहीं होता है ठीक है alpha raise जो होते हैं उनको हम helium ionized helium particles के equivalent मानते हैं तो alpha raise कैसी हो गई यह है positively charged तो beta raise जो है वो दो तरगी होती है यह positive भी होती है और negative भी होती है आगे आपको बताना है कि isotopes कितने हैं hydrogen के तो hydrogen के 3 isotopes है hydrogen है deuterium है और tritium है तो रख्टान से कौन से है तीन और इन में से tritium वो है वो क्या है radioactive next है which isotope is used through the radioactive age estimation technique to obtain the age of the rocks अब rocks की age determine करनी हो या naturally किसी की भी age determine करनी हो usually तो हम यूज़ करते हैं uranium isotope को sorry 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 radioactive age estimation को करना होता है हमें rocks का उसके लिए आप कौन से isotope को use करेंगे हम use करते हैं carbon isotope को क्योंकि हम इसको carbon rating भी कहते हैं radio carbon rating भी कहते हैं इस हो वाली method की बात और uranium नहीं है sorry this cancer है carbon अगला है the element which has the same mass number but different atomic number नानी माल लेज़े आपके पास कोई दो elements है इनका आपको mass number same बता गया है mass number same है mass number same है चलिए same है लेकिन atomic number different atomic number माल लेते हैं यह different है तो हमेने क्या कहेंगे अगला है through the fused sodium chloride electric current can pass out due to the presence of यानि आपके पास sodium chloride fused state में है या diffused state में माल लेज़े तो वहाँ से पूछे है electric current क्यों पास हो रहे है sodium chloride क्या है ionic compound है fused state में आपने ions दे देगा ions free present है electric conductivity जो है वह किसके वज़े से होगी free ions की वज़े से यानि की option B next है देखिए the higher boiling point of water occurs due to water का high boiling point क्यों होता है तो देखिए एक चीज होती है hydrogen bonding नाम की जिनके अंदर hydrogen present होते है उनकी tendency होती है जैसे आपको ये question HF, ammonia वगेरा के लिए पूछा जा सकता है कि इनके अंदर जो boiling point है वो थोड़ा जादा क्यों होता है वो जादा होता है hydrogen bonding की वज़े से इसी तरह water जो है उसके भी molecules जो होते है उनमें आपस में hydrogen bonding जो हो present होती है तो ये नेक्स्ट जो hydrogen होता है oxygen sorry next water molecule के साथ में आपस में hydrogen bonding होती है तो और जितने जादा bond होंगे उतने जादा हमें energy देनी पड़ेगी उन bonds को तोगने के लिए और जब तक bonds ब्रेक नहीं होंगे तब तक state conversion जो हो नहीं होगा accept करना electron है उसको क्या होगा reduction जैसे मान लीजिए यह x है कोई element है इसने 2 electrons accept कर लिए तो x-2 में convert हो गया oxidation state देखी oxidation state चलेगी 0-2 यानि कि कम होगी है उसे हम क्या कहेंगे reduction और अगला question देखी smoke के बारे हम पूछा है smoke किसका example है तो smoke के अंदर solid के particles dispersed होते हैं air के अंदर या फिर gas के अंदर solution of solid in liquid तो सही answer क्या है option c अगला देखीए which of the following statement are true regarding aluminum Aluminium के बारे में सही बात कॉनसी है तो aluminum का जो oxide और hydroxide दोनों amphoteric nature के होते हैं यानि कि acidic और basic दोनों properties वो शो परते हैं यह बात एक्दम सही Aluminium free in nature में exist नहीं करता है गोल्ड सिलवा वगरा exist करते हैं Nitric acid does not react with aluminum Concentrated nitric acid उसके लिए हम बोल सकते हैं कि वो aluminum से react नहीं करता क्यों क्योंकि वहां पे aluminum के oxide के layer बन जाती है तो यहां पे आपको सही statement कौन सा मिला है True आपको पूचा गया है M4 तर एक hydroxide के बारे में अगली सवाल की तरफ बढ़ते हैं From which of the fallen old iron is extracted iron या hematite magnetite में से कोई मिलेगा आपको hematite options में है तो आपके से वो लेंगे hematite को चोना पत्थर आपको आपको यहां पे iron का को इसको पी नहीं है Pitch blend uranium का है अगी इसके अलावा radium बगेरा यहां से extract किये गए थे अगला सेवाल देखे अगला सेवाल देखे The sharp smell of substance which is found in the coloration or painting is यह हमारे paints होते हैं यह फिर पेंटिंग के लिए जो colors इस्तेमाल करते हैं हमें अलग तरह की smell होते है वो होते है जिंक के phosphate की वज़से आपको यही पूचा गया है तो सही answer इसका कौन सा होबा Option D एक painting के लिए हमने पहले बात करे थी कि जो वहां पे discoloration होलाता है उसके लिए हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं वो question आपको यहां याद आना शही वहां मैंने बात करे थी कि हम उसको zinc की paintings के लिए specifically use करते हैं अगला देखिए the polluted gas emitted from heavy vehicles is mainly gas की बात आती है तो carbon monoxide की बात करते हैं तो सही answer इसका कौन सा है Option D marsh yes वो है जो marsh areas जो दलदली areas में निकलते हैं उसका वहां हमारे vehicles में कोई उसका role नहीं है अगला देखिए the contribution of the invention of inert gas goes to inert gas उसका invention का जो आविश्कार का contribution ने वो जाता है Ramse को Ramse को क्यों जाता है क्योंकि उन्होंने क्या क्या थे इन्होंने gas के जो mixture थे उन्होंने gas के known components थे उन्होंने remove कर दिये थे और जो बच्चा हुआ था उसको study किया था the changing of a solid directly into vapor on heating solid का direct gas में convert हो जाना इस process को क्या कहते है sublimation सही जवाब है option D by which apparatus a mixture of immisible liquids is separated यानि दो अगुलंशी liquids आपके पास है तो उनको आप किससे separate कर सकते हो तो separating funnel होता है आपके पास separating funnel एक इस तरह की device होती है देखिए दोड़ा diagramatically explain कर देते हो उसमें यहाँ पे आपके पास एक मतलब आपको open or close करने का तो आपका इतने parts में oil present है और नीचे यह water present है तो आप क्या करेंगे पहले आप इसको खोलेंगे क्यों नीचे आपके पास tap जैसी structure है उसको तो जब तक कि यह liquid इस layer तक पहुंच जाए यानि कि आपको जैसे दिखना शुरू हो जाए कि जो water गैस वाटर के लिए खतम हो रही है और शुरू हो रही है तो ताइम पर आप इसको बंद कर लो दिए और दूसरे पीकर में आप किसे स्टोर कर लोगे और दूसरे पीकर में आपके से सही जवाब कौन सा होगा option D that is separating funnel अगला कोशन देखिए which of the following salts will give an equis solution having pH of almost 7 यानि वहीं neutral वाले बात है जो पहले बात करें थे हममें कि लिटमस पीपर के color कुछ चेंज नहीं करेंगा same example आपको यहां पे भी देए question में थोड़ा सा twist कर दिया गया है तो यहां में भी जो answer है वह कौन सा होगा answer होगा sodium carbonate, ammonium nitride, potassium, chloride यानि की option C next है bleaching powder is formed by treating chlorine chlorine को आप किससे treat करोगी chlorine को आप calcium की hydroxide से treat करोगी calcium का अगर bleaching powder का formula याद हो CAOCl2 calcium की भी जरुरत है chlorine आपने chlorine का treatment करवा ही रहे हो सही जवाप कौन सा होगा calcium hydroxide the old paint coating cannot be removed by यानि की पुराने paint जो है उनकी अगर कोई coating है उनकी कोई परत है उनमें जो options लेए होए है उनमें से किन के द्वारा नहीं हटाया जा सकता तो अगर नहीं हटाया जाने की बात है तो किन के द्वारा हटाया जा सकता अगर आपको यह मालूम है तो आप option सही कर दोगे answer तो जो alkalis है यानि की वो जो basic nature के हैं उनको हम इस्तिमाल कर सकते हैं paint की coating को remove करने के लिए तो आप देखिए alkalis कौन कौन है साबन का इस्तिमाल हम कर सकते हैं caustic soda एक base है उसको भी हम use कर सकते है trisodium phosphate को भी use कर सकते है पर sulfuric acid जो है acid nature का है तो वो हमारे किसी भी काम का नहीं होगा coatings को remove करने के लिए तो सही जवाब कौन सा होगा इसका option D चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ दूसरा सवाल है the corrosion is the reverse process of corrosion अब सब जानते हैं जंग लगना जंग लगना क्या होता है जंग लगने से जो भी आपका metal है जो भी आपकी धातू है वो सारी क्या होते है गलने लग जाती है और उसका मतलब कोई फिर use नहीं रह जाता है और इसी तरह जो धातू को हम जमीन से नकालते हैं अगर उस process को माने तो उसमें हम धातू को जो है finally pure form में बना रहे हैं तो हम मान सकते हैं कि वो जो हमारी जंग लगने की प्रक्रिया है उसके विपरीत है तो सही जवाब इसमें से कौन सा होगा धातू निशकरशन यानि की metal extraction तो सही जवाब क्या है option A metal extraction होता है जो भी हमारा ओर है जो भी खनीज है उसमें से आप सारी impurities को remove करोगे और उसमें से जितना useful metal निकलता है जितना possible pure metal हम निकाल सकते हैं वो हम extract करेंगे तो चलिए आगे चलते हैं या फिर ऐसा है कि वो planer है pyramidal है by pyramidal है किस तरह की है तो देखे आपने graphite की अगर layers पढ़ी होगी तो इस तरह से हम उनको represent करते हैं अलग-अलग layers को और जो अलग-अलग layers होती है इनके बीच में weak, wanderwalk forces जो होती है तो यह जो layers होती है यह एक ही plane में situated होती है और जो इनरिवीजवल layers है उसे हम किस नाम से जानते हैं उन्हें घ्रैफीन के नाम से जानते हैं यह आपको याद होगा graphite तो हमारा पूरा जो molecule है वह होता है। उसके जो individual layers है उन्हें हम कहते हैं graphene और यह जितनी भी layers हैं वो एक ही plane में situated है और एक ही plane में situated होगा तो हम उनसे क्या कहेंगे हम उसे कहेंगे planar यानि कि option C जो है वो सही जवाब होगा हमारे दिये वे question के लिए अगला question देखी अगला question है यह हमने पहले भी बात करी थी molality और molarity के बारे में तो molarity होगी number of moles एक liters आपका जो solvent है विलायक के मातर अगर एक liter है तो उसके अंदर moles की मातर अगर आपको पूछे रहे तो वो molarity होगी R वाली molarity और molality L वाला जो है वो आपका कौन सा होगा 1 kg के अंदर अगर आपको विलायक जो है वो 1 kg दिया गया है फिर उसके बाद आपको पूछा है कि उसमें अगर आपको moles पूछे रहे हैं तो तो आपको यहाँ kg पूछा है तो सही जवाब कौन सा होगा molality अगला सवाल देखिए when the coal is completely burnt in air माहा लीजे आपके पास कोईला है उसको आपने पूरी तरह से जला दिया है और air है यानि कि oxygen की presence है आगे जो सवाल है वो है then the maximum temperature ratio तो जो सबसे उच्चतम तापमान जहां तक हम पहुँच सकते हैं उससे हम क्या कहेंगे तो हम सारे options देख लेता है one by one बागी भी आपके doubt जो होंगी वो clear हो जाएंगे ठीक है तो पहला option देखिए पहला है calorific value of coal calorific value of coal से क्या समझते हैं जब भी आप coal को burn करेंगे तो combustion करने पर जो भी heat release होगी उसको normally हम कहेंगे calorific value of coal इन में थोड़ा थोड़ा ही डिफरेंस है तो आप सारे ध्यान से सुनगे फिर जो है gross calorific value उसमें भी क्या होगा combustion के time पर released heat को ही हम कहेंगे gross calorific value पर ऐसा कब कहेंगे जब आपके जो भी बाद में आपके चितने भी products हैं जो बच गए हैं उनकी cooling हो जानी चाहिए जैसे कि अलग-अलग तरह के आपकी products निकलेगी तो products की cooling तक हमें ये process करनी होगी और net calorific value के अंदर भी जो total amount है released heat का net हमेशा हम तभी use करते हैं जब total होता है और यहां पे जो हमारे products होगे उनको हम क्या करेंगे जैसे कोई gases वगेर है तो उनको हम escape हो जाने देंगे free हो जाने देंगे तो मैंने जया explain नहीं कि आपको कौन सा है वह option C और वही आपका जो question दिया गया है कि जब कोईले को आप कोई तरह हवा में जला दोगी तो सबसे जादा तापमान चाहां तक हम पहुँचा जा सकता है उसे हम क्या कहेंगे कोईले की calorie तीवरता यानि calorific intensity of coal मैंने आपको चारो options explain कर दी है अगर आपको वो change करके फिर पूछा जाता है तो आप फिर भी बाकी options भी दिहान रखें चेक है चलिए अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है tinning तिनिंग क्या होता है सबसे पहले तो tinning जैसे आपके पास steel है उसके बाद में हमने wrought iron के भी बात करे थी जो purest form होता है iron का इनके उपर अगर आपको tin के layering करनी होती है sorry हम बात कर रहे थे tinning की तो tinning क्या होता है तिनिंग के अंदर जो wrought iron है वो और जो steel है उसके उपर अगर आपको tin की coating करनी होती है और इनके उपर अगर आपको tin की coating करनी होती है उसे हम कहते हैं tinning और tinning जो example है वो है cathodic coatings का और गैल्बनाइजेशन की जो हम बात करते हैं, गैल्बनाइजेशन एक्जाम्पल होता है, एनॉडिक पोटिंग्स का, तो यह याद रखे आप, अगली क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, इन पिकलिंग और इचिंग, यानि नमकीन बनाने में और नका के लिए जिन एसिट का यूज किया जाता है, मैं दो तीन हैं उनको सब को मेंशन कर देती हूँ, हाइड्रोख्लॉरिक असिड को यूज किया जाता है, और नाइट्रिक असिड को भी यूज किया जाता है, तो हमें जो ऑप्शन में दिये हुए हैं, वो आपको कौन सा कहते हैं और aromatics जो है उनमें benzene ring वाली जो structures होती है उन्हें हम aromatics कहते हैं तो आपको पूचा गया है naphtanes के बारे में naphtanes क्या होंगे cycloalkanes यानि alkane तो है बस उनमें cycles are present है आगे चलिए आगे है कि thermoplastic के बारे में पूचा है कि यह इसको गरम करने पर क्या यह यह रजड हो जाएगा कठोर होगा शीतल हो जाएगा या फिर ब्रिटल हो जाएगा तो देखे थर्मो प्लास्टिक के अंदर क्या होता इसको heat करने के ऊपर और cooling के ऊपर जो effects है वो हम देखेंगे heating के साथ में क्या होगा thermoplastic जो हो soft हो जाता है और cool करने के साथ में जो है यह rigid हो जाता है अब आपको पूचा गया है कि यहाँ पे heating की बात कर रही है तो heating में यह क्या ऐसा हो जाएगा soft हो जाएगा इसको heat करने के बात में गरम करने के बात में आगे चलते हैं कि जो dried sludge होता सुखा कीचर जो है उसको उपयोग हम कैसे कर सकते हैं जो सलज है वह हमारा या to sea wave treatment plan जहां पर हम पूरे कचरे का treatment करते हैं जिसमें water भी हमारा mix होता है वहां पर आपको मिलेगा या फिर sludge आपको जो bio gas formation किया जाता है वहां पे बिलता है और यह sludge होता है यह as a fertilizer उर्वरत की तरह सबसे अच्छित से इस्तिमाल किया जा सकता है क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में सारे components जो है वो present होते हैं तो इसको खेतों में हम वापस इस्तिमाल कर सकते हैं तो सही answer इसका क्या होगा fertilizer उर्वरत की तरह अगला सवाल देखिए moles defined as mass of an element divided by moles की definition पूछे moles calculate करने के लिए हम एक simple formula पढ़ते हैं वो कैसे होता है वो होता है जस भी element के आपको moles निकालने है उसका mass लेना होगा आपको mass of element और उसको हम divide किस से करते हैं उसको हम divide करते हैं molar mass से formula आप सभी ने पढ़ा होगा वही formula की बाते हैं करी गई है जिसमें आपको moles बता दिये है mass of element बता दिया है आपको पूछा है कि इसको हम किस से divide करें से हम divide करेंगे molar mass से यहां जोसे formula पूछा है इसे में आपको values देकर कि फिर question पूछा चाह सकता है आगे देखिए कि metals जो है usually क्या बनाते है metals अगर आपको नॉर्मली अगर ध्यान ना हो तो आप किसी भी 2-4 metals के example देख लिए जैसे calcium हुआ magnesium हुआ sodium हुआ periodic table के जो left तरफ present है वो सारे metals होते है right में non-metals है और उनके बीच में आपके metalloid की series present है ठीक है यह एक overview है metals और non-metals की periodic table में position से तो आप देखिए कि calcium जो है वो आपको plus 2 form में मिलता है magnesium plus 2 में sodium plus 1 में यानि यह सारे किस form में present है यह सारे present है cations की form इंधनायन यानि इनके कैसा charge है positive जही जवाब हम कौन सा देंगी option b यहां confuse होने की कोई ज़रत नहीं है ठीक है आगे चलिए आगे है which of the following is not a chemical change यानि कि कौन सा है जो एक रसाइन परिवर्तन नहीं है तो पहला देखिए कर्डलिंग आफ मिल्क कर्डलिंग आफ मिल्क का क्या मतलब है दूद का दही में परिवर्तन तो दूद से जब दही ही बन गया है तो यह तो completely chemical change हो गया अब दूद तो आपके बचा ही नहीं आपके पास क्या है दही है तो यह chemical change का example है burning of coal आपने कोईले को जलाया को जलाने हाते उसका breakdown होता है और वो small pieces में divide हो जाता है finalist energy release होती है लेकिन melting of ice के अगर आप बात करोगी तो यह state conversion है याने कि ice जो है water solid से liquid form में convert होगी और यह एक physical conversion है तो सही हरवाब कौन सा होगा option T अगला सवाल देखिए the mineral containing both magnesium and calcium magnesium magnesium और calcium दोनों किसमें present है तो dolomide जो है उसके अंदर दोनों present है और इसका formula क्या है इसका formula है mg magnesium भी है यहाँ पे calcium भी है यहाँ और यह आप अगर बात करोगी आगे formula में आपको complete करने के लिए जो और जरूरत होगी उसमें आप देखोगी कि यहाँ पे आपको CO3 मिलेगा और twice ठीक है तो magnesium के पास plus two charge था, calcium के पास plus two था तो उसे balance करने के लिए हमने minus two का twice कर दिया तो यह होगी हम minus four तो this is a formula of dolomide और इसमें आपको दिखेगा कि magnesium और calcium दोनों है तो सही जब आप बिना कुछ सोचे आप कौन सा देंगे dolomide अगले सवाल के तरफ चलिए, how many types of absorbed impurities and water are there mainly, water के अंदर कितने तरह की absorbed impurities होती है तो अगर हम बात करें, absorbed में भी कुछ हैसी होगी जो कि उसमें dissolved होगी यानि उसमें घुली होई होगी तो घुली होई जो है, dissolved जो है, उनमें आपको gases मिल सकती हैं dissolved के अंदर और उसके अलावा आपको salts मिल सकते हैं dissolved, यानि कि जो पानी के अंदर घुले होई, उनका हम dissolved हैं, उनको अलग तरह से separate करना होगा दो तरह के तो यह होगी जो उसमें घुले होई, एक तरह के होते हैं suspended particles, जो यानि कि उसके अंदर है, यानि वो ऐसे उसके अंदर तैर रहे हैं या इस तरह कुछ मोटे, कि प्लास्टिक वेस्ट वगएरा, कागस वगएरा कि सब चीजें, उसके अलावा अगर आप बात करो तो जो bacteria वगएर है, bacterial impurities भी उसमें present होगी, यानि कि microorganisms वगएरा होई, तो mainly जो है, चार तरह की impurities होती हैं, जो कि water के अंदर absorbed होती, तो यह चार है, आपको type पूछी हैं, कौन-कौन सी, वो भी नहीं पूछी कि तो आप answer क्या देंगे, 4, अगला देखिए, the common element present in all acids, सारे acids के अंदर कौन सा acids, H plus iron देते हैं, H plus iron देते हैं, तो मतलब उनके अंदर कौन present होगा, उनमे present होगा hydrogen, तो सही जवाब क्या है, option A, अगले सवाल देखिए, अनीमिया के बारे में पूछा है, आपको अनीमिया क्या होता है, अनीमिया होता है, आप में खून की कमी, खून की कम क्लोरोफिल के भी बात करी थी, हमने क्लोरोफिल में मैंने कौन सा आपको element बताया था, मागनेशिम, इसी दिन के लिए बताया था, मैंने वो कि आपको ऐसा question भी मिल सकता है, तो अकर iron की deficiency होगी आपके, तो क्या होगा, हीमोगलोबिन की भी आप में कमी हो जाएगी, और हीम वो आपको clear water नहीं होगा, तो हम एक बार के लिए अगर यह मानें कि turbidity जो हो hardness की वज़से है, कठूरता हम पढ़ने तो है, hardness of water, उसकी वज़से है, तो उसको remove करने के लिए process बहुत जादा use करी जाती थी, पहले वो थी lime soda process, अब lime soda process क्या है, तिसे नाम में आपको दू ची CO3, इन दोनों को हम use करते थे, water में add किया जाता है, और जो calcium और magnesium की impurities थी, calcium carbonate की form में अलग हो जाता था, और magnesium hydroxide की form में, वाद में हमें clear water मिल जाता था, साफ पाने, और जिसमें hardness भी नहीं होती थी, तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा, option D, that is lime soda process, अगला सवाल देखी, catal catalytic converters की बारे में catalytic converters, अगर आपने कभी ध्यान दिया होगा, pollutions के chapter ध्यान से पड़े होगे, तो automobiles के अंदर catalytic converters जो है, वो present होते है, catalytic converters में question क्या है, वो देखे, कि वो किसके बने हुए होते है, क्या वो carbon के बने हुए है, alkili metals, transition, यह सब पूछा है, तो automobiles में आपन उनको तीन में तरह के मिलते हैं, कौन-कौन से, platinum, rubidium and rhodium, ठीक है, platinum, rubidium and rhodium तो, sorry rubidium यह पलेडियम है, कौन-कौन से तीन है, platinum है, palladium है और rhodium है, और यह तीनों ही अगर आप देखे होगे, यह सबसे साधा इस्तेमाल के जाते हैं, असानी कि आप थोड़ी दे में बता transition metals, यानि catalytic converters को बनाने के लिए हम transition metals का इस्तेमाल करते हैं, अगला सवाल देखे, lime water के अंदर क्या present होता है, तो यह दो से अब जानते है, lime water के अंदर, calcium hydroxide जो है, वो present होता है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option C, ठीक है, बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ, अगला स सवाल है, number of subatomic particles in an atom, देखे, common subatomic particles है, वो तो हमारे तीन ही होते है, proton, neutron और electron, लेकिन इनके अलावा, इनके भी आपको और particles जो है, वो मिलेंगे, तो अगर हम बताएं, तो एक atom के अंदर, सबसे पहरे तो proton, neutron और electron का number ये काफी होता है, इसलिए ये overall जो number है, वो almost 100 से आगे आपको पूचा है, पर-acetyl nitrate, pan के बारे में, कि pan क्या है, कि एक secondary pollutant है, dye है, plant hormone है, विटेमिन है, ये विटेमिन भी नहीं है, plant hormone भी नहीं और dye भी नहीं है, ये secondary pollutant है, माध्य में प्रदूशक है, माध्य में प्रदूशक का क्या मतलब होता है, जो primary pollutants, जो primary pollutants atmosphere में है, अगर वो आपस में react कर जाएं, और उनकी reactions से, जो products बनते हैं, अगर वो भी pollutant है, यानि उनकी वज़े से भी अगर production हो रहा है, तो हम उन्हें क्या कहेंगे, जो बनने वाला product है, उसे हम कहेंगे secondary pollutant, यानि कि वो था तो नहीं atmosphere में, पर दो प्रदूशकों ने आपस में reaction करके उसे बनाया है, तो इसका answer आप कौन सा दे दोगी, इसका answer हो जाएगा, option A, अगला सवाल देखिए, to calculate the net calorific value, the products are net calorific value, अगर आपको calculate करने हैं, तो आप products को क्या करोगी, ये discuss हमने आज ही किया है, तो हम इसमें क्या करेंगे, हमारी जितने भी products हैं, उनको escape करने आपके net calorific value में हमारी जो reaction है, आपकी reaction कौन सी है, reaction है, combustion reaction, और combustion reaction के बाद में maximum जो आपके products होते हैं, वो कैसे होते हैं, gases, तो अगर हम उनको escape करने देगे, तो जो complete process होगी, वो क्या होगी, net calorific value को calculate कर पाएंगे, आगे है, कि photovoltech जो term है, वो कहां से है, फोटो वाल्टेक ए ग्रीक टर्म है, जिसमें दो अलग-अलग words है, फोटो का मतलब तो light से होता है, ठीक है, और voltage, जो है, वोल्ट आपने देखा होगा, voltage unit होती है, voltage की unit होती है, आपकी अलग-अलग, ठीक है, तो ये ग्रीक word है, आपको इतना है पोचा गया था, सही जवाब इसका क्या होगा, अगला सवाल देखिए, the metallurgical process in which a metal is obtained in fused state, fused state में अगर आपको कोई metal मिल रही है, संगलित रूप के अंदर, तो उस process को आप क्या कहोगी, आपको अगर definitions जयाद हैं, तो आप answer सहीद होगी, वो process होती है, smelting, roasting और calcination के अंदर हम क्या करते हैं, और जो और है हमारे पास, उ या तो oxygen की presence में, या तो air की presence में, या air की accents के अंदर, वो होते हैं, ये दोनो, frozen rotation में हम उसको rotate करते हैं, फिर उसमें बहुत सारे ज्छाग का formation होता है, ज्छाग के साथ में और को हम अलग कर लेते हैं, question में जो पूछा है, वो क्या है, smelting, यानि की option A, अगला पूछा है आपको कि सबसे जादा electronegative element कौन है, अधिक, सबसे अधिक विद्यूती है, तत्वे कौन सा है, तो पूरी periodic table में भी अगर हम बात करें, तो सबसे जादा electronegative है fluorine, उसके बाद आता है oxygen और उसके बाद आता है nitrogen, तो अगर आप options देखोगी, तो fluorine, अग graphite जो है वो diamagnetic है, diamagnetic का मतलब यहाँ पे जो unpaired electrons, electrons भी कैसे, unpaired वाले, unpaired electrons यहाँ पे present नहीं है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option T, that is diamagnetic, अगला सवाल देखिए, dash is the purest form of water obtained by, सबसे pure form water का कौन सा है, जो बारिश से अपने पास पानी आ रहा है, वो सबसे pure form है, त अगला है, dash are surface active additives, सतह सक्रिय योजग कौन से होते हैं, तो देखिए, जो rust inhibitors होते हैं, अब rusting है कैसी process है, जग लगना जो आपकी surface से शुरूर होती है, अब मान लीजिए, आपने जो लोहे का टुकड़ा है, उसके बाहर कुछ आपने active additives लगा दिये हैं, कुछ सक्रिय य होने देगे, तो ये सही example होगा, किसके rust active additives के, तो सही जवाब इसमें क्या होगा, option B, अगला देखिए, instrument used to measure the exact atomic mass, अगर आपको atomic mass प्रमानू द्रवेमान मापना है, तो आप कौन से device को use करेगी, तो mass spectrometer का हम use करते हैं, इस काम के लिए, और जो spectrometer है, उसका हम इस्तेमा क्या होगा, mass spectrometer, आगे देखिए, आगे हैं, laundry soap के बारे में, laundry soap हो या, soap हो, soaps क्या होते हैं, soaps होते हैं, sodium salts of higher fatty acids, sodium या potassium salts, अब चाहे वो laundry soap हो, चाहे आपको bathing soap हो नहाने का साबन, कोई भी साबन पूचा गया हो, तो natural origin के जो fatty acids होते हैं, जो naturally प्राकृतिक मूल रूप में प्रेजन्ट है हमारे nature के अंदर, उनका जो mixture है sodium salts के साथ या potassium salts के साथ उन्हें हम क्या कहते हैं, soaps, यानि option B जो हो यहाँ पर सही option होगा, synthetic sulfonic acids वाला जो है, वो हम use करते हैं, detergents के लिए, soaps के लिए, नाइलाउन के अगर हम बात करें, तो नाइलाउन 66 जो है, नाइलाउन 66 का मतलब होता है, जो दोस्त, दोनों इसमें monomers involved है, दोनों में 66 units है, तो hexamethylene, diamine and arypic acid is the correct answer, option A जो है, वो सही है, अगला है, which of the following, fuel gas will have highest calorific value, highest calorific value किसकी होती है, यह बात हमने पहले भी discuss करे थी, जिसमें जतनी जादा heat produce होगी, same mass में उसे हम कहते हैं, calorific value, और natural gas जो है उसके calorific value बाकि सबके comparison में काफी जादा होती है, जेली जो है, आप का answer कौन सा होगा, option D, आगे चलते हैं, the metal used to recover copper from a solution of copper sulfate, यानि आपके पास copper sulfate का एक solution है, इससे आपको copper extract करना है, reactions पर ध्यान देते हैं हम, reaction क्या है आपको copper plus 2 से copper 0 में चाहिए, यानि कि आपको reduction करवाना है copper का, मतलब अगर आप reactivity series देखते हैं, तो आप में, आपको उसमें किसी ऐसे element की जरूरत होगी, किसी ऐसे metal की, जो की reactivity series में copper से जादा reactive हो, चाहिए, वो कोई भी हो, अब आप reactivity series को एक बाद जब ध्यान से देखोगे, तो आपको पता चलेगा, कि हम iron जो है, उसका इस इस्तिमाल कर सकते हैं, इस process के लिए काफी अच्छे तरीके से, ठीक है, तो iron का हम इस्तिमाल करेंगे copper को निकालने के लिए copper sulfate के solution से, अगला सवाल लेखिए, which of the following is the suspended impurity, suspended impurity कौन सी है, तो iron का hydroxide जैसे है, उसके अलावा जो silica है, ये सब आपके सबसे common suspended impurities होती है, निलं और एक आंसर कौन से होगा, option A होगा, which is iron hydroxide, vegetable oil are added to the lubricants to improve their, lubricants के अंदर आप vegetable oil क्यों आड करोगे, तो lubricants का हम इस्तिमाल क्यों करते हैं, तो देखे जैसे आपकी गाडियां हैं, machines हैं, उनके अंदर क्या होता है, regular उनमें जैसे अलग-अलग substances है, उनका movement होता रहता है, तो उनके बीच में आप चाहेंगे कि वो smoothly movement होता है, जैसे cycle के अंदर भी तो आप grease आड करते हैं, वो क्यों आड करते हैं, क्योंकि उनके regular movement की वज़े से friction जो है, वो ना बढ़ जाए कहीं पी, तो lubricants का रोल तो यह है, अब कई बार क्या होता है, क्योंकि हम usually fatty substances को use करते हैं, lubricants तो उनमें थोड़ी चिकनाई, चिकनापन भी होता है, तो अगर आपको वो कम करना है, तो उसके लिए आप vegetable oil जो है, वनस्पती तेलों का इस्तमाल करते हैं, तो यही आप से पूशा गया है, कि हम वनस्पती तेलों को क्यों add करते हैं, कौन सी property में सुधार करने के लिए, तो जो चिकनापन है, oiliness है उसके लिए, ठीक है, आगले सवाल की तरफ बढ़ते है, radio carbon dating है, उसको किसके लिए इस्तमाल करते हैं, या तो rocks की age determine करने के लिए या फिर fossils की, अब आपको यहाँ पे option rocks or fossils, radio carbon dating के लिए पूचा है, तो हम उसको use करेंगे, fossils की age determine करने के लिए, त अगला देखिए, the term PVC used in the plastic industry stands, PVC क्या होता है, polyvinyl chloride, ठीक है, तो सही answer इसका क्या होगा, PVC, polyvinyl chloride, carbonate वगेरा में आपको confused नहीं होना है, आगे है, the percentage of nitrogen present in ammonium sulfate, तो सबसे पहले ammonium sulfate का formula लिख लेते हैं, NH4 plus होता है, और sulfate is SO4 minus 2, तो इसको अगर आपको balance करना है, तो आप NH4 को price कर दोगी, अब आपको जब भी percentage पूछा चाहे, तो आपको क्या करना है, उपर आपको nitrogen का mass लेखना है, nitrogen का mass कितना होता है, nitrogen का mass है, 7, और यहाँ पे total nitrogen कितने है, nitrogen आपको यहाँ पर मिले, sorry, nitrogen का atomic number is 7, nitrogen का mass है 14, nitrogen आपको यहाँ पे कितने मिलेंगी, 2 nitrogen है आपके पास, तो आगया जिसका आपको percentage calculate करना था उसका mass ठीक है नीचे आपको total mass लिखना है तो nitrogen का हमने लिख दिया था 14 nitrogen कितने है 2 उसके बाद hydrogen का mass कितना है ये nitrogen का लिखाया है अगला hydrogen का 1 है और hydrogen total number देखे कितने आपके पास 4 है और 4 multiplied by 2 4 into 2 8 तो इसी तरह आप sulphate का atomic weight calculate करोगे तो sulphate का 26 के आसपास ठीक है तो जब आप इन सबको add करोगे तो आपको क्या मिलेगा 14 into 2 28 और यह जो total नीचे atomic weight होगा यह होगा आपका 132 के आसपास इससे आपको 100 से multiply करना है क्योंकि आपको answer जो पूछा है वो percentage पूछा गया आपको इसको पूरा calculate करोगे तो 21.something आपको इसका answer मिल तो जिसके आपको percentage calculate करने उसका mass आपको ऊपर लिखना है और नीचे आपको total mass लिखना है माल लीजे इसे में अगर आपको sulfur का mass पूछा हो तो ऊपर आप क्या करते हैं मास लिखेंगे केवल और केवल sulfur का और कितने sulfur की molecules है उसको आप multiply कर देंगे और नीचे आप क्या करेंग इसके अंदर water का amount नहीं है तो यह क्या करेगा इसके आप जिस भी substance के साथ reaction करवाओगे calcium chloride की माल लीजिए तो यह substance से water को extract करेगा ठीक है तो पानी को यह अपनी तरफ खींच लेगा अब मान लीजिए आपने calcium chloride की reaction करवाई है किसी substance X के साथ में तो यह क्या करेगा इससे ज निर्जली करण कर देगा ठीक है तो यह एक निर्जली करण agent है तो सही आंसर इसका क्या होगा option D जो क्या है dehydrating agent अगला सवाल देखिए अब बैलंस्ड फर्टिलाइजर फर प्लांट इस प्लांट के लिए सबसे बैलंस्ड फर्टिलाइजर होता है जो नाच्रल क्योंकि हर जगा यह available नहीं हो पाती है इसलिए best option अगर आपके पास खाद present है तो खेतों में आपको सबसे पहले बोही देनी चाहिए बाकी सब आपका secondary option होना चाहिए क्योंकि best कौन है खाद है आगे चलिए आगे है gasol यानि आपको कुछ नाम से idea लगया होगा कुछ तो compound इसमें gas का है और कुछ alcohol यानि alcohol से मिलके बना होगा अब आपको gasoline तो बता दिया है अब आपको यानि पता करना है कि यहाँ पे alcohol जो है वो कौन सा यूज किया जाता है gasol को बनाने के लिए तो वो alcohol कौन सा होगा वो होता है ethyl alcohol तो correct answer देखिए कौन सा होगा option a अगले सवाल क आपको किसी एक metal का salt है जो भी कैसा है chloride salt है और वो green color का है आपको बताना है वो metal कौन सा है वो metal होगा barium ठीक है कल भी हमने बात करी थी कि जो firework जो crackers है हमारे पठाके है पठाकों के रंग के लिए आप कौन सा strontium and barium इसी तरह जो fireworks में अगर आपको particularly green color पूछ दिया तो वो क the amount of gas dissolved in a liquid is proportional to its partial pressure यानि partial pressure जो है किसी भी gas का वो directly proportional होगा कि वो gas जो है वो कितनी dissolved है किसी भी liquid के अंदर ठीक है तो यह जो law है यह दिया था henry ने henry का law इसे कहते हैं तो correct answer आप यही पूछा गया था कि किसका law है तो यह law है option c है correct answer henry's law आगे देखिए refrigerant है आपके पास एक free on free on का आपको पूरा नाम बताना है free on होता है आपका डाइ फ्लोरो डाइक्लोरो मिथेन जो मिथेन है इसके चारो hydrogen हमने substitute कर दिये हैं और यहाँ पे दो ख्लोरो हमने यूज कर लिए और दो फ्लोरो यूज कर लिए तो इसका नाम क्या हो जाएगा डाइ फ्लोरो डाइक्लोरो मिथेन यानि option b जो है वो सही answer है अगला question देखिए cholesterol आपको पूछा गया है cholesterol आपने day to day life में अगर कभी देखा होगा तो ऐसा कहा जाता है कि जो थोड़ी जिन में obesity होते है जो obese low होते हैं जिन में मोटापा जाद होता है उनको कहा ज सबस्टेंस है cholesterol इतना तो सबको समझ आता है तो cholesterol क्या है cholesterol एक fatty alcohol है जो की animal के fats में मिलती है तो अगर आप बाकी options नहीं में देहोगी तो chloroform से डराइव नहीं होता है chlorophyll का कोई भी टाइब में यह fatty substance है ठीक है अगला सवाल देखिए आपको boric acid पूछाए boric acid का formula देखिए bor अब यह किस तरह से आड़ करता है अगर आपने पढ़ा है chemistry के ncrts जो है ध्यान से पढ़िए तो यह एक mild antiseptic है mild antiseptic के तरह हम इसे use कर सकते हैं नेक्स्ट आपके पास है CAC2 on treatment with water मालेजे आपने CAC2 को water के साथ में treatment किया है तो क्या होगा calcium जो है उसको replace करके hydrogen आ जाएंगे तो अब आपको इनके बीच में bond बनाने है एक जो bond है वो hydrogen ने complete कर दिया है तो इनके अंदर triple bond present होगा तो यह methane नहीं है दो carbon का है तो methane तो वैसे नहीं होगा ethene नहीं कि single bond नहीं है ethylene भी नहीं है क्या होगा यह होगा acetylene तो correct answer है इसका option D जिसे हम use करते हैं fruit ripening के लिए अगला सवाल देखिए DDT DDT का आपको खुद का भी full form पूछा रहा सकता है तो DDT क्या होता है DDT होता है dry chloro diphenyl tetra chloro ethene यहां पर मैं लिख देती हूँ आपको पहला डी हो गया दूसरा है diphenyl second D हो गया अब आगे आपके पास क्या होगा tetra chloro और जो compound है वो क्या है ethene यानि ethene के उपर आपके पास इतने सारे substituents present हैं इसे हम कहते हैं DDT DDT आपने पहले सुना होगा तो गाओं वागे रहा में free mist spray करने आया करते थे लोग government की तरफ से तो इसमें DDT होता था जो मच्छर और मख्यां आनने के लिए यूज किया शाता था तो DDT को हम insecticide की इतना शक की तरह यूज कर सेकते हैं ठीक है एट present इसको बंद कर दिया गया है इसको यूज करना last question देखिए petroleum की बारे में पूछा है कि petroleum किस तरह की rocks में मिलता है petroleum आपको मिलता है इग्नियस rocks के अंदर यानि option D इग्नियस rocks के अंदर या फिर इसी rock का जो दूसरा नाम है वो है magmatic rock magmatic rock के अंदर मिलेगा या इग्नियस rock के अंदर मिलेगा तो कोई भी option हो वो सही होगा और rock की तीनी types होती है तीनों आपको यहां दी हुए है sedimentary rock metamorphic and igneous चेक है fossils का अगर आपको पूछा जाए कि fossils आपको कहा मिलेंगे सबसे जादा तो fossils हमें जो मतलब पहले के जमाने जो मरे हुए जीव जन्तों है उनकी हडिया या फिर उनकी remnants वगेर वो आपको मिलते है sedimentary rock तो इस question के according जो correct answer होगा वो कौन सा होगा वोगा option D hottest part of the gas flame is known as जो gas flame है उसमें कई तरह के पार्स कड़ते है यानि कि gas flame मान जोजे या फिर हमारा जो मूम बत्ती है उसका अगर आपने कभी flame देखा होगा तो आपने उसमें देखा होगा उसमें अलग-अलग color के according भी आपको zone में देदी और जो अलग-अलग color है जैसे आपको blue भी दिखाई देता है yellow भी दिखाई देगा कुछ orange और red color का और black color के यह सारे zones आपको दिखाई अब हमारा जो सवाल है वो पूछा गया है कि gas flame का सबसे गरम भाग कौन सा होता है तो आप flame को अगर कभी ध्यान से देखेंगे तो सबसे बाहर की तरफ जो area होता है वो होता है blue color का blue color के एक बहुत पतली सी line होती है वो होता है सबसे जादा temperature वाला है सबसे गरम भाग अब उसका नाम क्या है आपको यह बताना है तो उसका नाम होता है non luminous zone अब यहां पर क्या है यह complete combustion का area होता है यानि कि यहां पर combustion जो है जो burning है वो complete हो चुकी है ठीक है तो सही जवाब यहां कौन सा हो जाएगा सही जवाब होगा non luminous zone अब आप पूछाएं कि blue zone क्यों नहीं इसे लिए correct answer यहां पर कौन सा हो जाएगा correct होगा option D अगले सवाल की तरफ चलते हैं the high reactivity of fluorine is due to fluorine की इतनी high reactivity क्यों होती है fluorine की high reactivity होने का एक reason है कि fluorine जो है पूरी periodic table का सबसे जादा electronegative element है maximum electronegativity अगर आपको किसी की पूछे जाती है तो मैंने आपको पहले भी बताया है आपको कौन सा element बताना है आपको बताना है fluorine और maximum electronegative होने की वज़े से ही उच्छे विद्युत नकारात्मक्ता होने की बज़े से ही इसकी जो reactivity है प्रतिक्रिया श्रीलता है वो सबसे अधिक होती है इसलिए सही आंतरस का कौन सा होगा option A अगले सवाल के तरफ पढ़ते हैं आपसे पूछा गया है कि polythene जो है उसका monomer क्या होता है polyethene मैंने देखिया आपको पहले भी बताया था इसमें दो word है एक है poly और दूसरा ethene और यह जो ethene word है यहाँ पर आया है ethylene से ठेक है और इससे आपको पता चलता है कि यह किसका polymer है ethylene poly यानि बहू यह चीज बहुत बार repeat हुई है तो ethylene उनके काफी बार जुड़ने से हमें क्या मिलेगा polyethene तो सही आंसर आप कौन सा बताएंगे option B चलते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है the oil used in float flotation process जो हमारा जाग flotation प्रक्रिया है उसके अदर कौन सा तेल यूज किया जाता है तो oil की वहाँ पे अलग importance होती है इस process के अदर हम अलग-अलग चीजे यूज करते हैं सारी अपने आपने इंपॉर्टेंट है और अगर आपको पूछा गया है तो हम वहाँ पे जो oil यूज करते हैं वो होता है pine oil आपको याद रखना है कौन सा oil होता है वो answer क्या होगा option B अगला सवाल देखिए identify the true statement regarding catalyst catalyst के बारे में आपको true statement बताना है कि catalyst के बारे में कौन सा statement सही है तो catalyst के बारे में पहला option दिया हुआ है that they always decrease the rate of reaction यानि ये प्रतिक्रिया की जो दर है उसे हमेशा घटाते हैं ऐसा सही नहीं है क्योंकि देखिए catalyst जो है वो positive catalyst भी होते है और negative catalyst गाते है बारे में रियाक्षन की rate को बढ़ा देंगे और उससे क्या होगा product का formation जल्दी हो जाएगा तो reaction जल्दी हो जाएगी इसाितरह हमारे पास negative catalyst भी होते हैं तो ये कहना गलत हो होगा कि हमेशा एक catalyst जो है वो rate को increase ही करता है या फिर rate को decrease ही करता है इसी तरह आप जो इसे second option देखेंगे increases the activation energy तो always की वज़े से यह option भी गलत होगा अब आप third option देखें it actually participates in the reaction तो यह बात एकदम ठीक है जो catalyst होते हैं हमारी जो chemical reaction है उसमें participate करेंगे लेकिन एक चीज़ जो सबसे important है वो यह है कि catalyst जो है वो unchanged रहते है यानि कि जैसा आप catalyst को use करोगे आपको reaction के end में भी catalyst जो है वो पैसा का वैसा ही मिलेगा तो correct answer इसका कौन सा होगा correct answer है option c next question देखें upon heating sodium nitrate it gets converted into माल लीज़े आपने sodium nitrate जो है उसको heat किया है तो क्या होगा sodium nitrate को heat करने पे जो है यह convert हो जाता है sodium nitrite के अंदर NaNo2 के अंदर और इसके साथ में हमारे पास oxygen gas को release होती है तो यह reaction क्या हुई यहां पर nitrate था आपके पास nitrate का conversion किस में हो गया nitrite में अब देखें इसके अलावा अगर आपको nitrates देजाते हैं metals के sodium nitrate के अलावा तो उनमें usually क्या होता है वहां पर जो है आपको मिलेगा NO2 gas वगरा मिलती है आपको oxygen मिलता है और जो भी metal था जिसका nitrate था उस metal का आपको oxide बिलता है यह regular reaction होती है लेकिन जो sodium nitrate है उसके साथ में reaction थोड़ी different होती है तो आपको याद रखना है यह जो reaction है वो यहां पर होगी sodium oxide है उसका formation यहां नहीं होगा nitric acid का नहीं होगा sodium nitrite का होगा फिर c option आपको पूछा गया है कि sodium hydrogen oxide तो हमने जो options देखे हैं उसके हमारी reaction को कोई भी match नहीं कर रहा है तो सही answer इसका कौन सा होगा none of the above अगला सबाल रेखिए the main chemical constituent of clay clay का main chemical constituent कौन होता है यानि कि सबसे जादा मतलब maximum proportion में कौन सा element या फिर कौन सा chemical मिलता है मिट्टी के अंदर तो aluminum silicate जो है वो clay के अंदर या मिट्टी के अंदर का मुख्य रसायन होते हैं तो सही answer इसका कौन सा होगा option d aluminum silicate अगला सबाल देखिए the compound not soluble in acetic acid acetic acid क्या है एक acid है हमारे पास एक carboxylic acid है ठीक है आपको नीचे और acids आप और compounds दिये हैं आपको calcium carbonate है calcium oxide है oxalic acid का एक salt है और last one calcium hydroxide है तो carboxylic acid का है जो salt है इसकी acidity जो है वो acetic acid से जादा होती है इसलिए यह जो है वो soluble नहीं होगा acetic acid के अंदर और जो सही जवाब होगा वो कौन सा होगा option c अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल है the conversion of acetophenon to acetynolite is best accomplished by which of the following reaction सबसे पहले तो आप देखिए आपको पता होना चाहिए कि acetophenon और acetynolite यह compounds क्या है तो acetophenon जो है वो मैं आपको यहां represent करते हूँ एक benzene ring है आपके पास benzene ring के ऊपर आपके पास functional group जो है वो है COCH3 यह compound है जो acetophenon इसको आपको acetynolite में convert करना है यानि कि एक तरह का amide है इस तरह का functional group होगा तो इस reaction में जो involved rearrangement होता है या फिर कौन से अभीक्रिया यहां पे होते है तो वो होते है और इसमें क्या होगा जब यह reaction further proceed करती है यहां पर reaction करवाई जाती है NH2OH के साथ में तो पहले यहां पर intermediate बनता है intermediate वो होते हैं जो stable नहीं होते हैं यानि कि वो final product नहीं है वो सिर्फ बीच में बने है किसी और product को बनाने के लिए तो oxym के बाद में इसकी reaction acid की presence में जब करवाई जाती है तो यह acid in a light में convert हो जाता है और यह जो complete reaction है इस तरह की जहां पर oxym का conversion जो हो जाता है amide के अंदर और presence होती है किसी acid की इस reaction में जो rearrangement involved होता है वो कौन सा होता है वो होता है backman rearrangement तो correct answer होगा option a और मैंने आपको बता दिया है कि intermediate यहां oxym है acid in a light एक तरह का amide है और यहां पर बीचे जो acid हम use करते है वो use करते है sulfuric acid तो यह एक named reaction थी आपको समझ आ गई होगी अगला question देखिए अगला question है which of the following gives benzoic acid on oxidation अब देखिए एक important reaction होती है जिसमें क्या होता है benzene ring के ऊपर आपके पास ruby compound present है जो भी functional group है उनका अंदर अगर alpha hydrogen present है तो उसकी oxidation से आपको benzoic acid मिलेगा माल लीजे आपके पास CH2OH है ठीक है तो benzene ring से attached जो carbon होता है वो alpha carbon होता है alpha carbon के उपर आपको दिखेंगे alpha hydrogen present है तो इसका अगर आप oxidation करवाओगे तो यह पूरा functional group जो है वो किसमें convert हो जाएगा वो convert हो जाएगा benzoic acid के अदर यहीं आपको use करना है इस question के अदर और आपको स सारे options में देखना है कि किसके पास alpha hydrogen present है पहला देखिए chloro phenol chloro phenol के क्या आपको structure मालूम है जल्दी से आप इसकी structure बना लीजे chloro phenol की structure जो है फहले आपको phenol बनाना है और फिर chloro का क्योंकि position नहीं दिया हुआ है तो आप para chloro phenol है तो क्या आपको इसमें कहीं पर भी alpha hydrogen दि acid travel नहीं मिलेगा इसी तरह आपके पास chloro toluene है toluene जो है पहले आपको पता होना चाहिए कि toluene क्या है toluene benzene बिंकियोंकर जब एक methyl function पर अटाश्ट होता है that is toluene और para position पर chlorine अटाश्ट कर देजिए तो यहां आपको क्या दिखेगा एक तरफ तो आपको alpha hydrogen है वो दिख करेंगे तो इसका तो COH में conversion हो जाएगा लेकि नीचे chloride function भी तो बचेगा तो यहां पर बेंजोई का formation नहीं होगा इसी तरह अगला आपके पास C जो example है वो है chloro benzene जिसमें बेंजीन के उपर directly chlorine attached है और last में आपके पास है benzyl chloride जिसमें आपके पास benzyne के ऊपर attached है CH2Cl तो benzyl chloride जो है उसका जब आप oxidation करोगे उसके oxidation से आपको मिलेगा क्या benzoic acid क्योंकि उसके पास alpha hydrogen pressing है तो सही जवाब कौन से होगा इसका option D benzyl chloride जितने भी organic chemistry की reactions है तो आपको थोरी समझ नहीं होगे इस तरह के question solve करने के लिए शायद आपको यह explanation जादा लग रहा हो पर आप direct इसको रटने की बजाए अगर आप इस जो भी यहाँ पे basics है उनको अगर आप याद रखेंगे तो अगर इन options की बजाए आपको कोई और options दिये जाएंगे तो भी आपका जो question है वो negative marking में नहीं जाएगा अगला question देखिए अगला question है which is the only alcohol that can be prepared by indirect hydration of ilkin अब indirect hydration से आपका क्या मतलब है मान लीजे आपने एक ilkin लिया indirect hydration में पहले हम ilkin की reaction acid से करवाते हैं acid for example मान लीजे sulfuric acid उसके बाद आपको जो product मिलता है उसकी reaction उसको हम hydration करवाएंगे तो इससे हम कहते हैं indirect hydration यानि हमने पहले कुछ और reaction करवाई है और उसके बाद में indirect hydration या जली करण करवाई है तो ethyl alcohol जो है वो एक मात्र ऐसी alcohol है जिसको हम इस method से बना सकते हैं और इसलिए इसका answer कौन सा हो जाएगा इसका answer होगा option A अगला सवाल देखिए on which factor the rate constant of a reaction does not depend जो rate constant है rate constant देखिए depend करता है temperature भी depend करता है activation energy भी depend करता है जो catalyst आपने यूज किया है उसके भी depend करता है जो reactant और product है उनकी nature भी depend करता है किस पे वो किस तरह के है इस पे depend करेगा लेकिन उनकी concentration क्या है उनकी सांधरता क्या है इस पर rate constant कभी भी depend नहीं करता है और आपको यहीं पूछा है कि does not depend किन पे depend नहीं करता तो answer क्या होगा यह जो सांधरता है reactant और products की इनवर अगला देखिए अगला आपको पूछा है scrubbers किस पे काम में यह ले जाते हैं तो जहां हमने electrostatic precipitator पड़ा था उसी तरह से हमारे पास scrubbers भी होते है scrubbers इस तरह के कुछ हमारे devices हैं जिसमें नीचे से हम क्या करते हैं जो भी हमारी polluted air है उसे हम यहां से pass करते हैं ऊपर हम यहां पे lime जो है वह उसमें filled होता है ठीक है हम calcium hydro hydroxide भी यूज कर सकते हैं उसमें calcium carbonate भी यूज कर सकते हैं फिर यहां से जो poisonous gases या जो भी impurities है वो बाहर निकल जाती हो pure air जो है वो आपको ऊपर मिल जाती है तो हम किस-किस को यहां पे use कर सकते हैं सही answer होगा option C both A and B calcium hydroxide और carbonate दो आगे देखिए आपको odd one बताना है तो हम सा salt NACL जो common salt है वो neutral salt है एकदम ठीक बात है आगे देखिए acidic salt क्या CUS4.5H2 एक acidic salt है 5H2 यानि इस तरह के जो आपको बड़े बड़े formula मिलेंगे जिसमें आपको पानी जोड़ा हो दिखाएगा वो होते है hydrated salts तो यह hydrated salt है यह acidic salt नहीं है फिर आपको देखिए option C basic salt अब यह जो जब भी है जब भी आप इस salt को पानी में dissolve करवा होगे तो यह अपनी components में टूट जाएगा अब आपको साफ साफ दिख रहा है कि इसमें copper का hydroxide है hydroxide कैसे होते है basic होते है nature के अंदर तो इसको आप जब भी पानी में डालोगे तो आपको solution कैसा मिलेगा solution आपको मिलेगा basic तो आपको odd one chart ना था अलग जो है वो चुनना है तो तेन सही है और एक गले थे तो आप कोई साफ चुनेंगे option option B अगले question की तरफ चली है अगला question है कि जो चांदी की चमच है आपके पास एक becomes tarnished when exposed to air उसका जो रंग है या फिर उसका जो चमक है उसकी वो मंद पढ़ने रग होता है देखिए corrosion reaction में हमने तीन ही सबसे important corrosion पढ़े है रस्टिंग पढ़ा है जिसमें से copper का पढ़ा है और silver का पढ़ा है Silver का आपको बार-बार पूछा जाता है atmosphere के अंदर hydrogen sulfide की presence की वजह से silver के sulfide का formation हो जाता है जो की black color का होगा अब आपको यहां पे tarnishing दी हुई है hydrogen sulfide आपको answer में बिलेगा या फिफ sulfur तो सही जवाब कौन सा होगा इसका option D जो आपको options में देख भी रहा है जो कि क्या है sulfur अगला सवाल लेखे अगला सवाल है कि आपको wrong choose करना है कि इनमें से गलत मिलान कौन सा है calcium carbonate और washing soda washing soda baking soda बार-बार में आपको बता चुकिए हैं शायद अब आपको confusion नहीं होगा sodium carbonate क्या है washing soda एकदम ठीक है NACL को हम common salt या table salt के नाम से जानते हैं ये भी एकदम ठीक है slaked lime आप बताएए मुझे क्या calcium carbonate होता है नहीं slaked lime होता है calcium hydroxide और caustic soda sodium hydroxide एकदम ठीक है गलत इसमें से कौन सा होगा wrong आपको भूचा है wrong कौन है option c next question the gas inside an electric bulb electric bulb का ऐसा एक पहला सवाल हमने किया था कि उसका जो wire है वो किसका बना हुआ होता है तो उसका wire किसका बना हुआ होता है wire होता है tungsten का और अगर आपको इसी तरह उसमें gas पूछी जाए तो उसमें gas होगी nitrogen gas यानि कि हमें इस तरह के gas लेनी होते हैं वहाँ पर जो high temperature पर कोई reaction ना करें और nitrogen का हमें बता है triple bond की presence की वजह से वो जो है कि आपको gas जो है उसको liquid में convert करना है इस process is called क्या कहेंगे आप इसे condensation कहेंगे simple सही जवाब इसका कौन सा होगा option c that is condensation अगला देखिए fuel cells are characterized by fuel cells के बारे में सबसे पहला जैसे आपको options पर देख रहा होगा इंधन कोशिगाएं उनकी दक्षता जो होते है वह बहुत जाता होती है अब जैसे आप batteries की बात करो chargeable batteries rechargeable batteries या फिर आपके जो electrolytic cells हैं galvanized cells हैं इन सब में से अगर आप efficiency की बात करोगे तो fuel cells के efficiency जो है वो maximum होती है यह almost 50% efficient होते हैं ठीक है और बाके जो भी galvanized या electrolytic cells बगएर होते हैं उनकी efficiency 30% के आसपास होती है तो सबसे सटी कांतरस में कौन सा होगा वो होगा option है कि इनकी दक्षता जो हो बहुत जादा होती है उच्छ होती है अगला सबाल देखिए which among the following is formed when an alcohol is dehydrated अब देखिए मैं आपको सीधा बता दूँगे शाइब आपको याद रहे ना रहे मैं आपको एग्जाम्पल लेके समझाते हूँ मान लीजिए आपके पास एक इल्कीन है और यह इस तरह से एक इल्कीन बनाई है मैंने sorry इल्कीन नहीं एक इल्कोहॉल है आपके प इसको complete कर देते हैं तो यहां पे दो हाइड्रोजन आपको मिलेंगे इसी तरह यहां पे भी दो हाइड्रोजन आपको attached मिलेंगे यहां दो हाइड्रोजन और यहां तीन हाइड्रोजन Dehydration का मतलब मैंने पहले ही बताया है निरजली करन यानि पानी को आपको निकाल लाए तो alcohol है पानी क्या होता है H2 यानि उसके अंदर आपके पास एक H molecule है और एक OH molecule है ठीक है तो मैंने आपको इस तरह से represent किया है इसको ताकि आपको दिख जाए हम H और OH को किस तरह से remove कर रहे हैं तो हमने alcohol से OH group ले लिया और उसके side वाले carbon से hydrogen ले लिए अब देखिए ऐसा नहीं है कि आप इस वाले carbon से OH ले लिए और बहुत दूर वाले carbon से hydrogen ले लिए क्योंकि ऐसा possible नहीं होता है chemistry में just side वाले carbon से हम को इस group ले सकते हैं तो इन दोनों की removal से क्या होगा है यहां पर water हट गया और यह जो bonds हैं इससे यहां पर एक और bond का formation हो जाएगा यानि अब यहां पर double bond बन जाएगा और बाकी सब azotis है तो double bond बनने को हम क्या कहेंगे यानि alcohol से जब आप water निकाल दोगे निर्जली करण उसका कर दोगे तो वहां पर आपको इल्कीन का formation होगा यानि की option C अगले सवाल की तरफ चलते हैं आपको भूशा गया है कि नीचे आपको जो statements दिये हैं कथन में से कौन सा कथन जो है वो सकते नहीं है अम एके करके सारे कथन पढ़ लेते हैं पहला है कि जो liquids होते हैं जो तरल हैं उनके अंदर जो कन होते हैं they are less regularly arranged and are free to move उनके अंदर जो कन होते हैं वो नियमित रूप से व्यवस्तत यानि की व्यवस्तत जो कन है वो कम होते हैं और वो एक से दूसरे जगा खूमते रहते आराम से freely तो यह एकदम सही बात है ठीक है अगला option देखिए boiling involves breaking up of groups of molecules in liquid boiling के अंदर हमें क्या करना है आप पानी को उबालते हैं तो पानी किस में convert हो जाता है या तो gas में convert हो जाता है या फिर temperature के बाद में तो हमें लिक्विड को अगर ग्यास में करना है तो उसके जो मॉलिक्यूल्स है उसको आपको ब्रेक करना पड़ेगा बही बात इसमें बोल रहे हैं कि हमें उन मॉलिक्यूल्स को तोड़ना पड़ेगा आगे है कि boiling में क्या होता है boiling के अंदर जो oppositely charged ions होते हैं विपरीत ढंग से आवेशित जो ions है यानी positive और negative ions को उनको साथ में लाना है तो आप एक बात बताइए कि positive और negative ions को साथ में लाने का क्या मतलब है अलग अलग जो charges होते हैं हमें attraction बहुत जादा होता है तो इस तरह से तो हम force को बढ़ा रहे हैं लेकिन हमें क्या करना है force को तोड़ना है तो हमें जो opposite ions है उनको पास नहीं लाना है हमें उनको दूर दूर लेकर के जाना है ठीक है इसलिए c option जो है वो गलत है और last option जो है thermal energy of particles overcomes cohesive that force होता है दो particles के बीच का force तो हम सारे तरह की force को तोड़ रहे हैं तो heating से क्या होगा thermal energy या फिर जो हम तापी यह उठ्जा दे रहे हैं उसके वज़ए से जितनी भी energies है जितनी भी forces है उन particles के बीच में सारे ब्रेकडाउन हो जाएगा तो D option भी सही है तो गलत यहां प Volubility से कौन सा और जो है कथन है वो मैस्ट नहीं करता है पहला structural units get separated फ्रम मान लीजे आपने एक आयनिक compound है उसको पानी में डाला है तो जितने भी structural उसके units है याने कि जो कैटाइन है एनाइन है सारे अलग-अलग हो जाते हैं एगदम ठीक बात है अगला बोला गया है कि जो दो पार्टिकल से उसके अंदर दो तरह की chargers है और साथ में एक आयन जुड़ा हुआ है तो पूचा कहा है कि क्या यह bond बहुत जादा strong होता है तो देखिए आयन और डाइपोल जो bond है वो हमारा जो आयनिक bond है उससे और जो पोविलेंट bond है दोनों से ही weak होता है तो यह कहना कि यह बहुत जादा strong bond है यह गलत होगा ठीक है क्योंकि हम क्या कहते है कि ionic bond जो है वो strong होता है तो गलत जो है वो यही है option बी आगे देखिए अगला question जो है the gas artificial ripening में हम कौन सी gas को use करते है तो ethylene को use करते है या फिर acetylene यहां दोनों options देएवें तो ethylene जो है वो natural hormone होता ह है जो plants में मिलता है plant growth regulator है तो हम किसको answer करेंगे option ए जो कि क्या है ethylene आगे है कि जब sodium hydroxide जो है NaOH को है उसको आपको reaction करवाना है hydrochloric acid से तो आपको क्या करना यहां पे भी water remove करना होता है तो आपने एक जगस से OH लेलिया दूसरी जगस से H लेलिया बचे भी compounds को एक साथ लिख लीजिए NaCl जो आपका salt है वो बन गया है और यहां पे water निकल गय कहते है उसे हम कहते है neutralization reaction ठीक है यहां किसका formation हुआ NaCl का sodium chloride का यही आपसे सवाल में पूछा गया था कि किसका formation होगा ठीक है अगली सवाल की तरफ बढ़ते हैं आपसे पूछा गया है कि zone refining जो है वो किसके purification के लिए use किया जाता है तो zone refining आपको जब भी मिले तो आपको semi conductors जो है usually उनके लिए use किया जाता है zone refining को और यहां पर क्या होता है molten state के अंदर हम थोड़ी देर के लिए maintain रखते हैं आप आसे हम impurities को remove करते रहते हैं तो आप बताईए options में से कौन सा semiconductor है germanium is a semiconductor तो correct answer कौन सा होगा इसका option भी silver gold और copper जो है यह ऐसी semiconductors नहीं है अगला question देखिया अगला question आपको पूछा है कि एक mole molecule sulfuric acid का कितना mass होगा तो formula पता होना चाहिए आपको अगर कभी भी इस तरह से mass calculate करना है तो H2SO4 आपके पास जो है वो molecule है hydrogen का mass बताईए कितना है 1 और hydrogen के आपके कितने molecules है उसको आपको multiply करना पड़ेगा इससे आपके पास 2 hydrogen है hydrogen का यहां पर फूडा हो गया फिर आपके पास आता है sulfur sulfur का atomic weight कितना होता है 32 sulfur आपके पास एक ही है तो 32 ठीक है इसी तरह oxygen का कितना होता है oxygen का होता है 16 16 into 4 आपके पास चार oxygen है तो आप इसको calculate क 98 तो 98 जो है वो H2S4 का atomic weight है यानि इस तरह से आपको किसी का भी अगर दिया हो नाम दिया हो फॉर्मिला दिया हो तो आप उनका atomic master calculate कर सकते हैं तो correct answer इसका क्या होगा option A ठीक है अगले सवाल के तरफ बढ़ी है अगला सवाल है कि law of definite proportion जो है वो कहां पे लागू होता है या अगर ये जो कानून है कहां पे इसका पालन किया जाता है तो देखिए सबसे पहले तो ये कानून क्या है ये ये कहता है कि मान लीजए आपके पास water है अब ये पानी चाहे आपने आपके घर में मटके से पानी लिया हो या फिर आपने किसी ट्यूब विल से पानी लिया हो या फिर कहीं भी आपने बरफ से आपिर हमालगे में कहीं से भी अगर आप पानी लेकर के आयें तो उसमें hydrogen का और और जो oxygen है इन दोनों का जो ratio है इनका जो अनुपात है वह हमेशा fixed होगा और वह किसके ratio में होगा वह होगा इनके घ्भार के ratio में यानि मास के ratio में माल लीजीए आप हाइड्रोजन का कितना मास है दो हाइड्रोजन है हाइड्रोजन का मास है दो ऑक्सीजन का मास है 16 तो अगर आप इसका अनुपात बताएंगे तो क्या बताएंगे एक अनुपात आठ तो इनका यह कहना है law of definite proportion का कि आप पानी कहीं से भी लियाएंगे पानी मैंने एक एक्जांपल लिया है यानि इसी तरह से आप कोई भी chemical जो है उसको कहीं से भी extract करें किसी भी आपको reaction में मिल रहा हो उसमें जो दोनों आपके पास दो या तीन जितने भी compounds हैं उनका अनुपा इन सबके हम study करते हैं तो question के according जो answer है वो कौन सा है वो है option A अगला सवाल देखिए कौन सा mass spectrometer ऐसा है जिसको आप जो isotopes हैं उनका जो solid state है उसको determine करने के लिए आप use करते हैं isodopes in solid state तो Dempster's mass spectrometer है उसका इस्तेमाल किया जाता है इस कार्रे के लिए तो सही जवाब कौन सा होगा option C Dempster's mass spectrometer अगला सवाल देखिए अगला सवाल है कि atomic mass unit है वो किसके equal होता है तो atomic mass unit equal होता है 1.661 into 10 raised to the power minus 27 तो आपको simple value पूछे गई है कि प्रमारू दर्व्रमान इकाई जो है उसको किसके equivalent है किसके equal है तो correct answer कौन सा हो जाएगा option A अगले सवाल के तरफ बढ़िए ascorbic acid vitamin C के बारे में पूछा है कि किन में present होता है तो जितने भी खटे fruits हैं चाहे वो नींगू हो चाहे नारंगी हो इन सब में present होता है ascorbic acid तो correct answer इसका कौन सा होगा option D अगे चलिए atomic mass पूछा है आपको phosphorus का तो यह आपको सीधा पता होना शड़िए phosphorus का atomic mass कितना होता है 31 सही जवाब कौन सा होगा इसका option C अगला सवाल है कि रक्त में पाया जाने वाला एक macromolecule आपको बताना है तो macromolecule जो रक्त में मिलता है वो है hemoglobin hemoglobin जो है वो रक्त में पाया जाता है सही जवाब कौन सा होगा option C अब keratin जो है keratin अगर मानी जो है किसी सवाल में आपका काम पर जाए तो आपके जो बाल है जो नाखन है उनमें keratin present होता है ठीक है अगला सवाल देखिए अगला है कि proteins जो है वो bodybuilders होते हैं हमारे शरीप ले यानि हमारे जो body है उसमें जो bodybuilding का काम है वो कौन कर रहे है प्र amino acid फिर दूसरा amino acid तीसरा इस तरह से जब ही repeat होते रहते हैं होते रहते होते रहते तो उनकी वज़र से बनता है protein यानि protein किसका बहुलक है amino acids का तो correct answer यहां क्या होगा कि protein के अंदर कौन होता है amino acids अगला पूशा है कि कौन सा thermoplastic है जो नेचे आपको options दिया हुआ है उनमें से तो thermoplastic के example हमने एक PVC पड़ा था poly बनाए ख्लोराइडिक polyethylene पड़ा था और एक और पड़ा था जिससे coms वगएरा का formation होता है तो polyethylene जो है उससे किसका formation होता है जितने भी आप polythene की थेलिया देख रहे हैं आज पास उन सबका formation polyethene से होता है तो प्लास्टिक का सबसे अच्छा example कौन हो जाएगा पॉलिथीन बैक्स तो correct answer क्या है option D अगले question की तरफ चलिए which of the following is a natural fiber आपको पूशा है natural fiber का example तो silk जो है वो एक natural fiber है polyester, nylon, rayon यह सब synthetic है natural कौन है natural है जो रेशम है वो एक प्राक्रतिक fiber का उदाहरण है अगला सवाल है आपको पूचा है कि animal charcoal जो हो कैसे बनाया जाता है तो पश्टू charcoal के बारे पूचा है तो पश्टू charcoal जो हड्डियां है पश्टू के जैसे जो मृत पश्टू है जो मर्चुके हैं उनकी हड्डियां जो ह हम एयर की absence में जलाते हैं जो एयर है हमारे आसपास हवा जो है वो नहीं होने चाहिए ठीक है तो उस टाइम पे जो आपको चार्पोल मिलेगा जो बॉर्ण चीज आपको मिलेगी उसे हम क्या कहेंगे animal charcoal तो burning of bones in contact with air नहीं हमें absence में करना है तो correct answer कौन सा होगा burning of bones of animals out of contact with air य complex grease fibers are formed by reacting to dissimilar complex to grease fibers उसका आप कैसा बनाते हैं हम क्या करते हैं दो अलग-अलग तरह के acids लेते हैं यानि मान लेजए आपने एक acid लिया दूसरा acid लिया और उसके बाद में हम एक लेते हैं alkali एक base लेते हैं हम जो कैसा भी हो सकता है तो इनकी आप आपस में reaction कर रहा होगे जब आप इनसे grease बनाओगे तो आपको complex grease fibers मिलेगे तो दो कौन है acid है और single कौन है base है चिक है तो correct answer इसमें कौन सा हो जाएगा दो acid है और एक alkali है correct answer is option B अगला आपको पूछा है कि गोबर ग्यास जो है उसमें mainly आपको कौन मिलेगा गोबर ग्यास में सबसे important जो होता है वो होता है methane यानि की CH4 तो options देखिए सही option कौन सा होगा option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल है कि जो base use कियाता है antacet के preparation में antacet tablets जो होती है आपको acidity वगरा को treat करने के लिए दी जाती है उसके अंदर जो base है जो alkali है जो प्षार है वो कौन सा use किया जाता है तो aluminium hydroxide या फिर magnesium hydroxide यह दो ही important hydroxide है जो हम यहाँ पे use करते हैं options में आपको magnesium hydroxide available है तो सही जब आप कौन सा होगा इसका option B तो जो कि क्या है magnesium hydroxide अगरा देखिए pH value आपको 12 दी हुई है the pH value of 12 is of an equis solution of 12 pH value से आप क्या समझते हैं 7 पे हम क्या कहते हैं neutral है 12 पे आप क्या कहोगे कि basic है यानि आपको यहाँ पे basic बताना है कि nature B से कौन सा है पहला है ammonium sulfate sodium chloride sodium hydroxide sodium hydroxide क्या है NaOH तो क्या यह एक base है हाँ यह एक base है तो इसके pH कितने होगी obviously साथ से जादा होगी तो सही जब आप कौन सा होगा C अगर आप आपकी options देखते भी है sodium chloride जो है वह आपको मिलेगा sodium chloride neutral salt है hydrogen chloride acid चीक है अगला सवाल देखिए the gas used in fire extinguisher जो अग्मी शामक यंत्र है उनमें कौन सी ग्यास यूज करे जाते हैं उनमें यूज करे जाने वाली ग्यास होती है calcium dioxide यानी option A अगला है the element silicon is present in silicon किस में present होता है silicon सबसे जादा मात्रा में present होता है हमारी sand के अंदर हमारी रेत में और यह किस form में present होता है silicate की form में present होता है चेक है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option B अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल है the compound dissolved in water to give a solution of pH lower than 7 यानी आपके पास कोई substance है उसका आपने पानी में घोला है पानी में घोलने के बाद में आपको कुछ ऐसा substance विलेगा जिसका pH जो हो साथ से कम होगा यानी कि यह क्या होगा यह acid होगा तो अब देखिए आपको examples क्या क्या दिए आपको ethanol दिया है sugar दिया है vinegar दिया common salt दिया है common salt नमक तो यह neutral होगा तो यह गलत है sugar चीनी है चीनी को बोलने से विए pH में कोई जादा change नहीं होगा लेकिन vinegar जो है sirka sirka के अंदर क्या होता है सबसे जादा मात्रा में होता है acetic acid यानी कि अगर आप इसे पाने में गोलोगे आपको जो pH मिलेगा वो साथ से कम मिलेगा साथ से कम यानी acid सही जवाब कौन सा होगा सही जवाब इसका होगा option c अगला सवाल देखिए यह अगला है which of the following is more acidic than alcohols जो alcohol है alcohol में हमारा functional group क्या होता है OH यह functional group की बात है और ग्यानी chemistry की बात है तो अगर आप बताओगे कि alcohol से जादा acidic कौन है तो जो carboxylic acids कारboxylic acid का functional group क्या होता है COOH यह जो COOH functional group है यह हमारे alcohol functional group से जादा ऐसे देख होता है जादा अमली होता है तो सही जवाब क्या है इसका option c अगला सवाल है कि नीचे आपको जो elements दीए हुमें से कौन है जिसका fertilizers पे यूज नहीं करोगे nitrogen potassium और phosphorus को हम यूज करते हैं chlorine को जो है है वो हम यूज नहीं करेंगे चलते हैं अगरे सवाल की तरफ तो gas that causes atmospheric pollution atmospheric pollution करने वाली ग्यास आपको बताने है nitrogen pollution नहीं करते है neon inert gas है normally present atmosphere में sulfur dioxide है वो atmospheric pollution करेगी और आपके जो pollutants है प्रदूशकों के साथ react करेगी उसके लावा acid drain का भी एक important cause होता है सही जवाब कौन होगा इसका option c भाब जो है वो तो water का यह form में तो तो वैसे ही pollutant नहीं होगी है अगला आपको पूछा है कि chloromycetin जो है यह क्या है क्या एक anti-septic, anti-depressant, anal जैसे क्या antibacterial है तो chloromycetin जो है यह antibacterial है यानि कि जो bacteria है उनकी growth को यह नहीं होने देगी उनको मार ठीक है तो सही आंसर इसका कौन सा होगा इसका होगा option d anti-bacterial अगला देखिए gunpowder में आपको पूछा है कि gunpowder किस-किस का mixture होता है तो gunpowder जो है भी mixture होता है potassium nitrate का, sulfur का और charcoal का यह direct पूछे जाने वाले सवाल है काफी बार exams में repeat हो चुके हैं बहुत बार mention कर दिया है कि जो name salts और named compounds और named reactions और इस सब आपको याद होने चाहिए तो देखिए इतमे explain करने का जाधा पार्ट नहीं होता है तो gunpowder किस-किस का example है potassium nitrate का, sulfur का और charcoal का तो सही जवाब इसका जाएगा option d अगला सवाल देखते हैं तो substance mostly used as and food preservative, food preservative के form में यानि जो खाद या संरक्षक है उसके तरह use किया जाने वाला compound आपको बताना है तो benzoic acid जो है उसको हम इस्तिमाल करते हैं इस काम के लिए, सही जवाब होगा option C, और आज का आखरी सवाल देखिए आखरी सवाल है आपको तो sulfur का charge पूछा है, तो sulfur का जो सबसे common charge होता है, वह होता है S minus 2, उसे ही जवाब आप कौन सा देंगे, option B, तो पहला question है, the smallest possible unit of a chemical compound is, यानि एक रसायनिक योगिक जो है, उसको आप, उसकी सबसे छोटी संभव एकाई आपको बतानी है, तो देखिए यही सवाल आपको पूछा है, यानि अगर आपको smallest possible unit पूछे जाती है, एक compound की, और यही सवाल आपको ऐसे भी पूछा जाता है, कि आपको smallest possible unit है, सबसे छोटी एकाई बतानी है, एक element की, तो दोनों में जो फर्क है, वो सुछ थोड़ा सा रहेगा, element की smallest possible unit होती है, वो होती है, atom, और compound के लि है, तो answer हम क्या देंगे, molecule यानि की, option C, चड़िए दूसरे प्रशन की तरफ, दूसरा प्रशन है, amount of oxygen in combustion analysis is determined by the method of, अब देखिए यह जो combustion analysis की बात करी जारी है, अब हम कब करते हैं, मान लेजे आपके पास एक कोई chemical है, कोई organic compound है, ठीक है, हमने मान लिया वो एक से, आपको पदा नहीं है कि उसका chemical formula क्या है, उसका empirical formula क्या है, तो हम usually कौन सी process use करते हैं, हम उसका combustion करवा देते हैं, यानि oxygen की presence में उसको burn करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर जो भी प्रिडिक्स का formation होता है, उनकी मदद से हम जो है, हमारा compound है, उसका empirical formula पता लगाते हैं, और अगर उसके अंदर oxygen भी presented हो, हम भी पता लगा सकते हैं, वही आप से पूछा गया है कि oxygen जो है, उसको पता लगाने के लिए आप कौन से method का use करोगे, तो हम अंतर जो method है, difference उसे use करेंगे, यानि आपके right side में जो भी products हैं, उनके अंदर oxygen जो है, वो कितना है, उसको आप subtract करेंगे लेफ्ट वाले से, तो सही answer इसका क्या होगा, option B, जो कि क्या है, difference, अगला सवाल रेखी, the main active constituent of tea and coffee, जो चाय और कॉफी है, उसका प्रमुख घटक आपको बताना है, प्रमुख सक्रिय घटक, तो caffeine जो है, वो इनका प्रमुख सक्रिय घटक होता है, और जैसा कि कहा जाता ह है कि चाय और कॉफी आपको जब को भी नीन दाती है, तो कहा जाता है कि चाय कॉफी पीए, आप जब भी पढ़ रहे होते हैं, अगर आपको नीन दाती है, तो आपको कहा जाता है कि आप चाय और कॉफी का सेवन करें, क्योंकि उनमें caffeine होता है, जो आपको जगाई रखेग कुछ समय जादा दे तर ठेक है अगला सवाल देखिए example of atom having single isotope आपको ऐसा example बताना है जो options दिये हुए है उनमें से जिसका एक ही isotope है देखिए carbon, calcium, cadmium इनका जब हम देखते हैं अगर total number of isotopes हम देखते हैं तो इनके isotopes जो है वो काफी जादा होते हैं जैसे carbon की बात करी होते हैं calcium के 27 बताया जाते हैं लेकिन जो gold है gold का एक ही stable isotope होता है तो जो हमारा question है question के according के सही option कौन सा है option C यानि कि इसका cable एक ही isotope है अगला सवाल देखिए अगला सवाल है the main chemical constituent of the oil of cardamom which is responsible for flavor of this oil जो इलाइची का तेल होता है उसमें एक ऐसा कौन सा रसाइनिक खटक है जिसकी वज़े से उसका जो स्वाद है वो इस तरह का होता है तो सिनेल जो एक compound होता है उसके अंदर आपको नाम याद रखना है सिर्फ पहरा option जो आपको दिया हो है सिनेल उसकी वज़े से जो आपके इलाइची के तेल का जो अलग स्वाद होता है उसकी वज़े होती है य या फिर हम उन्हीं कहते हैं ऐसा कोई भी substance जो आपको mean जो है वो induce करवाएं, sleep induce करवाएं तो barbituric acid जो है, barbituric acid को हम hypnotics की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है? यह जितने भी आपको questions मिल रहे हैं, antacids के hypnotics tranquilizer, सारे NCRT के examples ले हुए हैं तो अगर आपको यह सब questions अब solve नहीं कर पा रहे हो, तो मेरा suggestion है कि आप 12th class के NCRT को जाकर जरूर पढ़ें अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल है the reaction in which two compounds exchange their ions in form of, to form two new compounds यानि आपको कहा गया है कि एक आपके पास chemical reaction है, एक प्रतीक्रिया है, जिसके अंदर आपके पास दो compounds हैं, जिन्होंने कुछ exchange किया है, और बाद में फिर से दो compounds बना दिया तो देखिए, मैं आपको एक reaction का example देती हूँ, आप बताईए गए कौन सी reaction है मान लीजे, आपके पास एक ionic compound है A, B और एक ionic compound है C and D, इन्होंने क्या किया, मान लेते हैं कि A katein है B and ion, and again this is katein and ion, जिक है अब इन्होंने क्या क्या, इन्होंने अपने ions को exchange कर लिया, तो मान लीजे, जो नए compounds बने हैं, वो है A and D का, और second जो बन गया है, वो है C और B का, चिक है तो यहां पर आप मुझे reaction दे करके बताएं क्या हूँ, ions का exchange हुआ है, और दोनों तरफ से equal exchange हुआ है, तो इस reaction को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते है, double displacement reaction cable displacement नहीं कहेंगे, double displacement कहेंगे, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option C, और यही आपको सवाल में पूछा गया था अगला सवाल देखे, renicidity जो है, can be prevented by, renicidity आप कैसे prevent कर सकते हैं, renicidity क्या होता है, definition अगर आपको मालूम है, तो आप आराम से question solve कर लेंगे renicidity होता है, आपके पास कोई भी compound जो है, उसका complete या incomplete oxidation, या तो उसका oxidation हो जाए, या फर उसका hydrolysis हो जाए, ठीक है, और ऐसा कब होगा, और usually जो माल लीजाए, आपके पास जो, एक कोई भी oil का example लीजाए, आपके पास कोई oil है, जिसका oxidation हो गया, या hydrolysis हो गया, और ऐसा ह होने से क्या होता उसका स्वार जो है वो चींज हो जाएगा ठीक है और यह क्यों होता है Oxidation या Hydrolysis या तो यह होता है light की वज़े से ठीक है या फिर यह होता है air की वज़े से या फिर जो भी आपके bacterias present है environment में उसके वज़े से अब हम देखते हैं question की तरफ हमें जो है रेंसिडिटी नहीं होने देनी है तो oxidation नहीं होना है तो हम क्या करेंगे उसमें antioxidants डाल देंगे ठीक है तो पहला option इंगम ठीक है light की वज़े से क्योंकि यह हो रहा है तो हम क्या करेंगे हम उसको refrigerator में add करते हैं तो C जो है वो भी सही है तो तीनों options ठीक है तो answer क्या होगा answer होगा option D next question देखते हैं अगला question है अगला question देखिए अगला question है which among the following is an organic mineral आपको बताना है कि जो options देख हुए है उनमें से कौन सा जो है एक organic mineral है amber, hornblend, ignite, and alkin में से इन में से amber जो है वो एक organic mineral है यानि कि वो carbon और hydrogen से मिलके बना है तो option A जो है वो यहाँ पर सही answer होगा अगला सवाल है chemically rust is आपको rust का chemical formula पूशा है तो rust में क्या होता है rust का chemical formula is fe2o3.xh2o यह एक hydrated oxide है iron का और क्योंकि यहाँ पर आपको ferrous और ferric का भी difference पूछा गया है तो आपको यह पता होना चाहिए what is ferrous and what is ferric तो fe plus 2 और fe plus 3 iron की 3 common oxidation states है इन में से जो fe plus 3 है उसे हम कहते हैं ferrous और fe plus 2 यानि plus 2 oxidation state वाले को हम कहते हैं ferric अब आप जब यह जो formula है इस formula को जब आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यह iron की oxidation state plus 3 है तो हम क्या कहेंगे एकसे हो मतलब कुछ molecules यह water के भी attached होंगे यानि एक hydrated oxide है तो यह जो chemical formula है वो रिप्रेसंट करता है एक hydrated ferric oxide को यानि plus 3 oxidation state iron next आपको एक formula दिया हुआ है C3H4O3 और ही पूछा गया है कि यह कौन से vitamin का empirical formula है तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि empirical formula क्या होता है empirical formula जो है माल लीजए आपका जैसे हम सुक्रो से discuss करते हैं C12H22O11 अब यहाँ पे क्यूंकि यहाँ पे oxygen 11 है तो हम इसको और simplify नहीं कर सकते हैं और example आप माल लीजए आपके पास कोई chemical है जिसका chemical formula है C12H22O5 तो आप अगर इसको simplify करना शाह होगे तो आप इसे कैसे कर सकते हैं आपको सब में 2 दिख रहा है तो आप इनको 2 से divide कर दीजे तो हम इसे C6H11O6 कह सकते हैं इसके आगे हम इसको simplify जो है वो नहीं कर सकते हैं तो C6H11O6 जो है वो यह जो compound है जो C12H22O11 जो एक molecular formula है उसका empirical formula यानि कि आपको simplified form में convert करना है तो अगर आपको vitamin C ascorbic acid का chemical formula present है तो वो होता है C6H8O6 तो यानि कि अगर आपने इस empirical formula को 2 से multiply किया है तो आपको मिलेगा molecular formula vitamin C का तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा? option A अगला सवाल देखिए substance which neutralizes a base आपके पास एक base है आपके पास एक base है उसको आपको neutralize करना है तो आपको दूसरा पदा चलिए तो वो कौन सा होगा? acid और base एक दूसरे को neutralize करते है formation किसका होता है? salt का होता है और इस reaction को हम क्या कहते है? इसे हम कहते है neutralization reaction तो base के लिए हमें जरूरत होगी acid की तो सही answer क्या है? option A अगला देखिए what is the number of synthetic elements in the periodic table? आपको periodic table के synthetic elements बताने है कि कितने हैं तो देखिए जो atomic number अगर हम बात करें कहा से कहा तक synthetic elements है और उनके अलावा दो और हैं जो उस तरह से हमारे जो atmosphere में naturally present नहीं है हमने उन्हें पहले वाली elements जो है उनसे बनाया है तो अगर आप इनका total करते हैं तो आपको पता शलेगा कि हमारे पास synthetic elements की संख्या कितनी है? 26 अगला सवाल देखिए which among the following substances is most suitable for making compact disc? आपको compact disc बनाने हैं तो उसके लिए सबसे suitable substance कौन सा होगा? तो polycarbonates जो है वो सबसे suitable components होते हैं इसलिए यहां सही जवाब कौन सा हो जाएगा? सही जवाब होगा option D अगला सवाल देखिए acid reacts with metal carbonates to form आपके पास कोई metal carbonate है माल लेजे हमने Na2CO3 ले लिया है उसकी आपको reaction करवानी है acid के साथ HCl के साथ तो यहां पे कौन-कौन से substance बनेंगे? सबसे पहले यहां पे salt बनेगा जो कि क्या होगा? NaCl यहां carbon dioxide gas जो है वो release होगी और उसके अलावा अगर आप यहां पे देखोगे तो sodium हम utilize कर चुके है carbon dioxide chlorine भी हमने use कर लिया है क्या और कुछ बनने की यहां पे probability है यहां पे water जो है वो water release होगा तो यह एक reaction होती है जब एक metal carbonate जो है वो एक acid के साथ react होता है वहां पे salt का formation होता है ठेक है पहला NaCl होग है salt का formation, water का formation और carbon dioxide को तो हम क्या कह सकते हैं कि सारे options जो है all of these सब का formation जो reaction में होता है अगले सवाल की तरफ पढ़ते हैं अगला सवाल है which among the following basic atoms are must in an alkaloid यानी कि यहां पे आपको nitrogenous organic substances होते है nitrogenous माने की ऐसे organic substances जिन में nitrogen present हो तो यहां पे nitrogen पका present होगी तो यही आपसे पूछा है कि कौन-कौन sign मेंसे होगा तो सही answer आपको क्या हो जाएगा option जो कि क्या है nitrogen अगला सवाल देखिए which of the following alloys is used in making of magnets magnets को बनाने के लिए कौन सा आप alloy यूज करते हैं हम यूज करते हैं el nico el nico के अंदर आपको खुदी पता चल जाता है एक आप aluminium यूज करते हैं यहां पर यह alloy मतलब किस किसका है aluminium का nickel का और cobald का तो सही जवाब क्या होगा इसका options अगली सवाल के तरफ बढ़ते है when a magnesium ribbon is burnt in air मा magnesium का यह magnesium का बना हुआ है इसको आप में क्या किया है burn किया है air के अंदर ठीक है यह आप heat प्रवाइड करा रहे हैं इसको burn करने के लिए तो यहां पर क्या होगा ash का formation होगा rock का formation होगा अब यहां पर क्या होता है क्यूंकि आप इसको air provide करवा रहे हो air के अंदर oxygen भी है बाकी तरह की gases भी है तो यहां पर आपको एक oxide मिलेगा magnesium का और magnesium का जो oxide है उसी की आपको राख मिलती है और वो किस कलर की होती है वो सफेद कलर की होती है वाइट कलर की होती है अगला सवाल लेखते हैं the compound used as an anti-malarial drug anti-malarial drug की तरह use के जाने वाली सबसे important drug होती है chloroquine तो सही जवाब यहां पर कौन सा होगा option B जो कि इसका सही आंसर भी है chloroquine आगे पूछा है आपको saliva का nature क्या होता है saliva का nature लार की प्रकती आपको पूछे के लिए कि क्या वो acidic है बेसिक है या neutral है तो saliva की अगर हम बात करें तो saliva जो है वो slightly acidic होता है यानि strong acid नहीं है पर थोड़ा acidic होता है यान 05 तक होती है यानि जो neutral है उसके आसपास तक पहुन सकती है उससे थोड़ी कम तक रहेगी average अगर हम देखें तो कैसी होगी है ऐसे देखो तो यहां पर जवाब जो होगा वो कौन सा होगा option D अगला सवाल देखिए अगला सवाल है oil of mirbane oil of mirbane किसका common नीम तो जो nitro benzene है उसक उसको पहले perfumes में भी यूज किया जाता था उसको shoe polishes में भी यूज किया जाता था pain में भी और इस तरह के बहुत सारे यूजर से नाइट्रो बेंजीन को हम oil of mirbane भी कहते हैं तो सही जवाब है नाइट्रो बेंजीन नाइट्रो बेंजीन के structure अगर आप मतसे पूछोगे त gypsum को हम cement में add करते हैं ताकि उसका जो settling time है settling time कौन सा होता है वो time जितनी देर में cement हो है वो अपना strong जो nature है या फिर अपना जो कठोर nature है वो occupy कर लेती है तो settling of cement अगर हम dairy से होने देना चाहते हैं तो हम use करेंगे gypsum को settling of cement को slow करने के लिए तो सही जबाप कौन से होगा इसका option भी आगे है which of the following is not a chemical change यानि कि कौन सा जो आपको नेशे दिया हुआ वो रसाइनिक परिवर्तन नहीं है तो oxidation एक रसाइनिक परिवर्तन या oxidation state यहाँ change जाती है reduction में भी change जाता है sublimation अगर आप देखोगी तो sublimation के अंदर क्या होता है सिर्फ state conversion होता है तो sublimation जो है वो physical change का एक example है यानि कि एक chemical change नहीं है तो answer में क्या होगा option C decomposition up-gutton क्या होता है आपने कोई एक substance लिया है उसका अगर up-gutton हो रहा है ठीक है अगले सवाल की तरफ चलते है an acceptor of a pair of electron is termless तो हमने दो चीजे जो है दो definitions बहुत commonly पड़ी भी होती है जो कि है एक electrophile और एक neutrophile की तो एक electrophile और neutrophile की अगर आप बात करें तो दोनों में क्या difference है तो electrophile जो है वो electrons को attract करता है यानि उससे electron की pair की जरूरत होती है वो acceptor होता है और जो nucleophile है वो donor होता है electron की pair का तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा electrophile आगे है कि refrigerators जो है उनमें liquid कौन सा use कर सकते हैं हम refrigerant के लिए usually जो domestically भी हम use करते हैं as a refrigerant वो हम use करते हैं liquid ammonia को क्योंकि उसके अलग-अलग properties है उनके बहाफ पर तो सही जवाब कौन सा होगा यहाँ पर option भी आगे देखिए which of the following is a halogen आपको बताना है कि कौन सा halogen है तो halogen आपने कौन-कौन से होता है fluorine, chlorine, bromine, iodine अब यहाँ तक तो हमें बता होता है लेकिन यहाँ पर आपको इमेंसे कोई भी option नहीं दिया हुआ है तो astatine जो है fluorine, chlorine, bromine, iodine इनके आगे के जो elements है उनके अंदर आपको astatine भी मिलेगा जो कि एक halogen है halogen क्यों कहा जाता है इनको क्योंकि है salt forming होते है halogen का मतलब जो है वो इसी से लिए आ गया है आगे आपको पूछा है कि amalgam जो है is term used for an alloy of किसका ऐसा alloy हम बनाते हैं जिसके लिए हम amalgam term use करते हैं तो mercury का अगर alloy बनाया जाता है तो उसके लिए हम use करते हैं term amalgam अगला सवाल देखी the group reagent for the test of alcohol system मान लेज़े जो alcohol functional group है कोई आपके पास aliphatic या फिर किसी भी तरह का आपके पास hydrocarbon है जिसमें आपके पास alcohol functional group है आपको चेक करना है यानि कि इस तरह के test होते हैं क्योंकि आपको unknown compounds दे दिये जाते हैं फिर आपको चेक करना है कि इनमें से कॉन alcohol, alihide ketone ये सब तो सबके group reagents होते हैं और alcohol का group reagent है seric ammonium nitrate को हम use करेंगे और सही जवाब क्या होगा option A आपको lukas reagent भी कहीं कहीं option मिल सकता है lukas reagent जो है उसको भी हम alcohol जो है उसके लिए use करते है alcohol functional group के लिए और lukas reagent क्या होता है concentrated HCL ये भी आपको अलक्सिक question पूछा जा सकता है that what is lukas reagent and ZNCL2 ये होदा है lukas reagent जिसे भी हम use करते हैं alcohol के लिए अगला देखिए which of the following is generally presents in tonic tonics क्या होते हैं मतलब ये ऐसी दबाईया होती है जिनको लेने के बाद में आपको ऐसा feeling आती है कि आप एकदम से ठीक है आपका body का energy level भी सही या फिर आपको किसी भी तरह की कोई problem नहीं है और जो tonics होते हैं उनके अंदर generally ethanol की थोड़ी बहुत amounts रहें वो present होती है अगला सवाल पूछ अगला सवाल देखिए कि आपको यहां पर H2O और D2O इनका जो boiling point और melting point है उनको compare करवाया हुआ है तो देखिए boiling point और melting point दोनों ही heavy water जो है उसके जादा है अब आप पूछने कि क्यों जादा है अब पहले बात करते हैं boiling point कि boiling point D2O का जादा है क्योंकि hydrogen bond 15 के अंदर ही present है अब बात है कि किसके अंदर strong hydrogen bonding है तो D2O जो है उसके अंदर strong hydrogen bonding है इसलिए boiling point D2O का जादा है क्यों जादा है क्योंकि एक तरह के force होते हैं हमारे पार जब हम study करते हैं जो कि होते हैं London forces या फिर iron dipole forces वो जादा होते हैं D2O के अंदर इसलिए melting point वी जादा किसका है heavy water का अब आप options को match करिए both melting point and boiling point of heavy water are lower lower नहीं है heavy water के दोनों चीज़ें higher हैं तो पहला option जो है वो इसका correct answer होगा अगला सवाल देखिए आपको पूछा है कि transuranic elements का atomic number क्या होगा तो 92 से जादा जो भी elements है वो सारे transuranic हैं तो सही जवाब इसका क्या होगा सही जवाब को का option भी तो सीधे सीधे सवाल ने आपको periodic table जो है उस पर हुरी पकड़ होनी चाहिए अगर आपको chemistry आनी चाहिए और और इसके अलावा organic chemistry के लिए आपको basics ज़रूर आना शभी और जितने भी named reactions है वो और सारी reactions के आपको जो है mechanism बता होनी चाहिए Who among the fallen is known as the manufacturer first cyclotron cyclotron में हम क्या करते हैं जो charged particles है उनका acceleration करवाते हैं तो सबसे पहले किसने discover किया था cyclotron को तो जो Lorenz है Ernst Lorenz इन्होंने सबसे पहले cyclotron के discovery करी थी तो सही जवाब इसका कौन सा होगा सही जवाब को का option P अगला सवाल देखिए आपको पूशा गया है कि molecular formula बताना है आपको phosphorus का तो phosphorus जो है वो P4 state जो है उसमें exist करता यानि कि 4 phosphorus जो है वो एक साथ added होते हैं अगर आपको भी white phosphorus, red phosphorus इन सब की structures पढ़ोगी तो आप इस तरह से मिलेगा आपको उनकी structures जो है इस तरह से इन में bonding होती है और यह इस तरह से आपस में भी bonded होती है तो तो correct answer इसका क्या होगा option D अगला सवाल देखिए अगला सवाल है कि कौन से जो options है वो correctly matched नहीं है पहला है brass, brass copper और zinc का alloy है ठीक बात है काफी बार discuss कर चुके हैं हम नया जो यहां पर आपको मिलेगा वो है BC&D, duralumin, duralumin जो है aluminum आपको देख रहा है तो aluminum उसमें present है और उसके साथ-साथ copper present है यह भी एकनम ठीक है, constanton में आपको copper और nickel मिलेगा यह भी एकनम ठीक है, white gold जो है उसमें अगर आप बात करोगी gold, silver आपको option दिया हुआ है तो आप gold और silver जो है वो दोनों white gold में नहीं present होते हैं, तो यहां गलत matching है, option D, next question देखिए, which of the following are found in the nucleus of deuterium, deuterium का atomic number देखिए, atomic number है, इसका 1 और इसका mass है 2, तो protons का number इसमें कितना हो जाएगा, 1 और neutrons का number हम calculate करेंगे, 2-1 is equal to 1, यानि इसमें एक ही proton है और एक ही neutron है, तो सही जवा जवाब इसका कौन होगा, option A, next आपको मुझा है कि pearl जो है उसको बनाने के लिए किसको इस्तमाल क्या ज़्यादा है, pearl जो है calcium carbonate ही होता है, तो सही जवाब इसका क्या है, option B, calcium carbonate के इस्तमाल से हम pearl का formation करेंगे, आगे पूचा है कि आपको नीचे जो दीवें में से कौन सा option correct है, तो correct आपको anode और cathode पे होने वाली reactions पूची है, तो देखिए anode के उपर reduction reaction होगी और cathode पे oxidation reaction होगी, लेकिन अगर आपको एक electrochemical cell पूचा जाता है, electrochemical cell में आपको याद रखना है कि ये चीज़ें opposite होती है, ठीक है, तो electrochemical cell में आपको क्या मिलेगा, anode के उपर होता है oxidation और cathode के उपर होता है reduction, जो हमने पहले भी किसी question में इसकी बात करी है, लेकिन अगर आपको simply पूचा जाए कि यहाँ पे क्या होगा, तो anode पे आपको reduction reactions देखने को मिलेंगी और oxidation कहा होगा, cathode पी, यानि option A जो है वो आपका ठीक है, अगरा सवाल लेखिए, which among the following was the first artificially produced element पहला artificially produced element या फिर synthetic element जो है, वो है technetium, मैंने आपको 95 to 118 बताये थे, उनके लावाद दो और synthetic elements बताये थे, उनमें एक technetium भी है, और दूसरा जो element था, वो था promethium और उनमें से technetium जो है, वो सबसे पहले discover किया गया था, अगला देखिए, LSD आपने नाम सुना होगा, एक drug है, जिसका बहुत जादा misuse भी किया जाता है, lysergic acid, diethyl amide, इसको आप किस तरह से use कर सकते हैं, उसे आप hallucinogen की तरह use कर सकते हैं, और hallucinogen क्यों होता है, ब्रम कारी होगी, ये ब्रम पैदा करते हैं, मतलब कोई चीज होगी, जो आपके सामने होगी भी नहीं, फिर भी आप को लग रहा होगा कि आपके आगे ऐसी चीज कुछ है, चीक है, तो hallucinogen होती है हमारी LSD, अगला सवाल देखिए, कुबाल का oxide है, is used to impart which color to the glass, जो glass है, उसको किस तरह के color इंपार्ट करने के लिए आप कुबाल्ट oxide यूज़ करोगी, तो अगर आप चाहते हों, कि जो आपके होगा option B, अगला सवाल देखिए, which among the following does not come under the carbon group of the periodic table, तो carbon group आपके elements पता होना चाहिए, तो carbon के लिए हमारे time पे, इन सब के लिए mnemonics हुआ करते थे, हमने mnemonics से याद करी थे periodic table, क्योंकि group wise आपको इस तरह के elements पूछ लिये जाते हैं, तो हमारा mnemonic था कहे शिव जी, या सारे elements हो गए, आपके carbon, जो series है उसके, अब आप देख लीजिए, यहाँ पे कौन सा element है, जो carbon का है, does not come, कौन सा नहीं है, तो silicon, silicon second element है, ठीक है, germanium तीसरा element है, यह भी ठीक है, tin है हमारा, sn, और last में हमारा आता है, lead, और यहाँ पे हमें कौन सा बता है, selenium, selenium यहाँ का element है, वो नहीं है, किसे ही जवाब इसका कौन से हो जाएगा, option D, ठीक है, अगला सवाल लेखे, silver containing lead as an impurities removed, यानि कि जतने भी noble metals है हमारे, silver, gold, इन सबकी impurities जो हमें remove करनी होती है, तो हम एक process use करते हैं, जोने कहते हैं, cupulation, cupulation के अंदर क्या होता है, high temperature का इस्तिमाल किया जाता है, और correct answer यहाँ पर क्या होगा, option me, cupulation, अगला देखिए, अगला सवाल है, a process of very slow regulated cooling is known as, यानि आपको बहुत ही ध्यान से और एकदम regulated तरीके से cooling करनी है, यानि कोई चीज है जो high temperature पर उसको आपको low temperature पिलाना है, तो ऐसी process मैंने आपको glass में बताई थी, कि glass के अंदर पहल properties add होती है, पर उससे पहले आपको annealing करनी होती है, उसको slow maintained cooling, which is known as annealing, तो इसका सही जवाब क्या होगा, option A, धातू पर पानी चड़ाना कहते हैं, अगला है poly metallic nodules, poly metallic nodules जो आपने अगर कभी सुना हो, तो इसका दूसरा नाम ही है, manganese granules, ठीक है, तो ये manganese granules होते हैं, और आपको जो C bases हैं, वहाँ पर मिलेंगे आपको, और इसका सही answer क्या होगा, manganese, which is M, N, or magnesium नहीं है, आपको ये याद रखना है, कौन है इसका answer, manganese, अगले सवाल की तरफ चलिए, आपको पूछा है कि liquor poisoning, जो है, वो किसकी वज़ा से होती है, liquor, शराब का दूसरा नाम है, तो ये होती है, methyl alcohol की वज़र से, क्योंकि हम काफे बार पढ़ चुके हैंगे, और correct answer इसका कौन होगा, option A, अब आपको बूछा है कि crown ethers क्या होते है, देखे, crown ethers होते है, cyclic ethers होते है, यानि कि आपको बड़ी-बड़ी cycles मिलेंगे, और उनके अंदर आपको बीच-बीच मे तो cyclic ethers को हम crown ethers कहते हैं, correct answer is option A, next question is, which among the following can be used as a preservative in tomato juice, tomato juice हो कोई भी आपको किशन के पास किसी भी तरह का source of benzoic acid को हम यूज करते हैं, या तो आपको ऐसार एक form में यूज कर सकते हैं, उसका salt यूज कर सकते हैं, यहां आपको salt दिया हुआ है, तो sodium benzoid जो है, उसको हम इ preservative के लिए, अगला सवाल देखिए, at room temperature formaldehyde is, formaldehyde का है, carboxylic acid का पहला, sorry, formaldehyde is aldehyde, which is HCHO, aldehyde जो group है, उसका पहला member है, formaldehyde, और room temperature पे formaldehyde जो होती है, वो एक gas होती है, ठीक है, अगला आपको बूचाए, tolens reagent, tolens reagent हम use करते हैं, जो aldehyde और ketone function group है, इनमें ड differentiate करने के लिए, क्या अलग-अलग reactions होती है, tolens reagent के साथ में, और ammonical silver nitrate, जो solution है, यानि कि silver nitrate के solution में ammoniated अगर वो हो, तो उसे हम कहते हैं, क्या tolens reagent, तो option C, जो है, वो इसका सही जवाब होगा, आखरी सवाल की तरफ चलते हैं, आखरी सवाल है, which among the following minerals is known as horn silver, horn silver के, sorry, silver क minerals है, उनमें से एक का नाम है, horn silver, आपको रूशा है कि किसे हम horn silver के नाम से चानते हैं, तो silver chloride, जो है, A, G, C, L, उसका दूसरा नाम क्या होता है, horn silver, तो यह हुआ ली process के बारे में, kimberdy process is related to which among the following, आपको पूछा गया है, कि आपको जो options दिए हुए है, उनमें से kimberdy process किसे related ह तो kimberdy process मैं आपको बता दू, it is related with diamonds, जो diamond है, आपके हीरे जो है, उनसे related होता है, यह process, चलिए अपने दूसरे सवाल की तरफ, दूसरा सवाल है, the colors in the fine cut diamond are because of which among the following, आपको पूछा गया है, कि जो diamond है, हीरा है, वो जो है, अलग-अलग तरह के color जो है, वो देता है आपको, अब आपको पूछा गया है, कि उसकी वजह क्या होती है, अब देखिए, diamond जो है, उसके अंदर कुछ impurities present होती है, कुछ अशुधता present होती है, उसके अलावा कुछ lettuce defects होते हैं, उसके अंदर, क्या कहते हैं, उनको हम lettuce defects, यह दो चीज़ें जो है, वो main reasons होते हैं, और इनके अ लेकिन color पूछा गया है यहां को, तो color में आपको total internal reflection जो है, वो answer में नहीं देना है, color के लिए आप कहेंगे कि क्योंकि उसमें impurities present है, इस वजह से क्या होगा, उसमें जो है, अलग-अलग तरह के colors आते हैं, तो correct answer इसका क्या होगा, correct answer होगा, इसका option C, अगले सवाल की following is not correctly matched, आपको पूछा है, कि आपको जो यह options देए हुए, चार इनमें से कौन सा ऐसा है, जो सही से match नहीं किया गया है, अब पहला है, देखे sodium, sodium को natrium भी कहा जाता है, यह मतलब almost इनके different names है, जो यह तो पहले यूज के जाते थे, या फिर अब जो है, कभी-कभी इस तरह स आपको questions के पूँछे जा सकते हैं, तो sodium को natrium कहा जाता है, एकदम ठीक बात है, potassium को kalium कहा जाता है, और mercury को hydrogium भी कहा जाता है, लेकिन last job को दिया गया है arsenic, arsenic और stebium जो है, वो एक correct match नहीं है, क्योंकि antimony जो है, antimony को हम stebium के नाम से जानते हैं, और अगर आप ऐसे नहीं देखो इनको, तो हम sodium को S की इस form में represent नहीं करते हैं, N A की form में represent करते हैं, तो वो N A नाम जो है, वो हमने कहां से लिया है, उसका actual origin जो है, वो natrium से हुआ है, इसी तरह potassium का K, mercury का HG, ठीक है, तो यह सारे आप समझ जाएंगे कि अब यह जो names है, वो कहां से आ है, तो यहाँ आपे जो wrong matching है, वो कौन से है, वो है option D, जो की है, arsenic के बारे में, ठीक है, यहाँ करत क्या होना चाहिए था, यहाँ होना चाहिए था, antimony, अगला सवाल देखिए, which among the following is the most important characteristics of noble metals, जो उत्कृष्ट धातू हैं आपकी, उसकी सबसे महत्वपून विशेष्ता क्या है, तो द अब noble gases के बारे में, आप सबसे important चीज जो है, वो क्या बताएंगे, कि noble metals जो है, या noble gases जो है, हमने noble क्यों कहा है, क्योंकि reactions जो है, बहुत कम करवाती है, reactions जितनी भी है, chemical reactions उनमें participate नहीं करती, यानि हम क्या कहेंगे, कि यह जो noble compounds है, यह reactive नहीं होते है, noble metals के यहाँ बात कर जारी है, तो noble metals कौन कौन से है, आप मुझे जल्दी से बता दे, वो है gold, silver, platinum, ठीक है, तो यह कैसे होते हैं, they are non-reactive, गैर प्रतिक्रियशिल प्रकृति के होते हैं, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, कैसे टराइट किसका ओर है, तो अगर आपको कैसे टराइट का formula पता है, तो आप answer ठीक से देदेंगे, कैसे टराइट होता है, SNO2, यह होता है, tin का oxide, तो यह किसका ओर होगा, यह ओर होगा, तो सही जवाब इस पर क्या है, option B, ठीक है, अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, which among the following is not a use of graphite, graphite जो है, उसका जो आपको दिया हुआ है, वो कौ से चीज उसके बारे में गलत बताई गई है, तो पहला देखिए कि graphite जो है, उसको हम electrodes बनाने के काम में लेते हैं, तो यह बात एकदम ठीक है, जब हमें carbon की electrodes बनानी होती है, तो हम कभी-कभी graphite को भी use कर सकते हैं, बात एकदम ठीक है यह, फिर graphite को हम आज लिब्रिकेंट करते हैं, लिब्रिकेंट की तरह क्यों ही use करते हैं, क्योंकि वो smooth होता है, उसके जो layers होती है, वो slippery होती है, इसलिए वो आसानी से इक लिब्रिकेंट का काम ठीक है, वो पूरा करेगा, अगला देखिए कि इसको cubicles के manufacturing में use किया जाता है, तो यह बात भी एकदम ठीक है, ले चलते हैं अब अगले सवाल की तरफ, अगला सवाल देखिए कि graphite, carbon और diamond ये तीनों क्या है, तो सब चानते हैं, ये तो जन्होंने chemistry पड़ी है कि ये carbon के तीन allotropic forms है, तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा, सही जवाब होगा option D, कि ये क्या है allotrops है, अगला सवाल देख graphite diamond बताया था, जिनको carbon के allotrops होताए थे, उसमें तीसरा allotrop कौन होता है, third allotrop is bucky balls, इनको हम बहुत सारे carbon के atoms होते हैं, जिनकी structure होते हैं, फुट बॉल के जैसे होते हैं, इसलिए हम इनको balls कहते हैं, balls इनके end में लगाया गया है, तो सही जवाब इसमें क्या होगा, कि ये अगर आपको लिथार्ज नहीं भी मालूम है एक बार के लिए, तो गैलेना जो हम सब को मालूम होता है, गैलेना किसका ओर है, गैलेना लेड का ओर है, बी बी अ, सल्फाइड ओर है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option D, अगला सवाल देखिए, which of the following radiations carry maximum energy, यानि कि आपक या अधिकतम उर्जा वाली जो radiation है, वो कौन सी है, तो देखिए, एक specific sequence है, ultraviolet, sorry, जो radiations है उनका, किसके according, उनकी wavelength के according, तो वो आप ध्यान रखिए, वो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, radio waves आता है, radio waves के बाद में कौन सी waves आती है, microwaves आती है, उसके बाद infrared radiations आती है, उसके बाद में x rays आती है, और finally आती है, हमारी gamma rays, तो यह जो मैंने sequence लिखा है, इसमें आप उपर से नीचे की तरफ जब जाएंगे, तो आपको क्या दिखेगा, कि energy जो है, वो बढ़ रही है, उपर से नीचे जाने की तरफ, तो अब सवाल का जवाब दीजे, कि सबसे ज़ादा energy कौन सी radiation में होगी, gamma radiation में होगी, कोई भी confusion नहीं है इसमें, तो सही जवाब कौन सा होगा, सही जवाब हो जाएगा, option C, that is gamma rays, अगला सवाल देखी, अगला सवाल है, 861, adsorption जो process है, absorption जो है, it's commonly used in which of the following process, आपको नीचे जो process दी हुई है, उनमें से कौन सी ऐसी process है, जिनक कोई surface है, उसके उपर molecules की attach होने की जो process है, उसे हम कहते है, absorption, यानि एक सतर ही प्रक्रिया है, अंदर की तरफ उसमें कोई भी process नहीं होता है, अब chromatography क्या है, chromatographic ऐसा process है, जिसमें आप अलग-अलग substances को separate करते हो, जिसमें substances उनके color के according कभी कभी separate हो जाते है, जिसे chromatographic paper है तो chromatography के अंदर हम absorption जो है, उसको इसको इस्तेमाल करते हैं, तो सही जवाब क्या होगा, इसका option D, अगला सवाल देखे, which among the following sentences is true, आपको नीचे जो sentences दिये हुए है, वो पढ़ने है और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा sentence true है, तो देखे नीचे आपको जो भी options दिये ह बारे में बात कर रहे हैं, कौन-कौन सी दो चीज़े हैं वो, पहली है amorphous और दूसरी है urea, तो देखे सबसे पहले हम इनके formula की बात कर लेते है, amorphous के क्या है, दोनों ही क्या है, fertilizers है, उर्वरक है, तो अब आप बताईए कि amorphous क्या है, amorphous का formula अगर आपको नहीं पता है तो high nitrogen और potassium phosphorus content होता है इसके अंदर, और इसका जो formula है, वो है NH4, H2, PO4, यह आपका formula है कि इसका amorphous का और यूरिया का formula हम आपको पहले भी पढ़ा चुके हैं, क्या है वो, NH2, CO, NH2, तो आप देखे, अब इन दोनों compounds के बारे में आपको कुछ options दिये हुएं, तो हम एके करक options पढ़ लेते हैं, पहला option है, amorphous is an organic fertilizer, while urea is an organic, यानि कि आपको options में organic, inorganic के बार करे गई है, चारों के अंदर, तो देखे, सबसे पहले carbon और oxygen जो है, वो कौन से compound में present है, तो urea जो है, उसके अंदर मुझे carbon और hydrogen दोनों दिख रहे हैं, तो urea को हम क्या कहेंगे, urea को हम क पहेंगे organic fertilizer, organic उर्वरर कहेंगे carbonic, और जो दूसरा है, amorphous, उसको हम क्या कहेंगे, inorganic, तो बताइए क्या पहला option ठीक है, amorphous जो है, वो organic fertilizer नहीं है, तो पहला option जो है, वो गलत है, second देखे, amorphous inorganic है, और urea organic, तो second जो statement है, वो एकदम ठीक है, तो अगर आपको formula पता है, तो आप आराम से question जो है, वो solve कर सकते हैं, चलिए अगली question की तरफ, अगला question है, फ्रोत और foams के बारे में, कि फ्रोत जो है वो, जानी, यानि कि जो जाग है, ये जो है किस चीज का example है, तो जाग आपने देखा होगा, जब भी तो बाहर आपको bubbles जो है, बाहर आपको एक layer रिखती है water की, और उसके अंदर आपको gas मिलती है, ये आपको कैसे बताच चला, क्योंकि जाग जो है, वो हम सबने फोडे होगे कभी न कभी, तो जैसे ही आप air blow करते हो, किसी भी जाग के particle के उपर, तो वो बिखर जाते है, मतलब जितने भी उसमें bubbles है, वो तोट जाते है इसका मतलब क्या है, कि वहाँ पर gas जो है, वो suspended है, और gas किसके अंदर suspended है, solid में suspended है या liquid में, that is the question, तो यहाँ पर gas suspended किसमें है, आपकी liquid में suspended है, तो सही जवाब आप कौन से बताएंगे, option C, वो सही जवाब होगा, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, as per avogadros hypothesis, avogadros जो है, उन्होंने एक hypothesis दी थे, एक परीकल बना दी थी, आपको उसके कुछ statements दिये हुएं, और वो incomplete है, आपको उसे पूरा करना है, अब उन्होंने क्या कहा है, कि अगर आप equal volume की अलग-अलग gases लेते हैं, मान लीजे, आपके पास कोई gas A है, उसका volume, gas B का volume, और gas C का volume, ती इसके होंगे, तो जो हमारे aogadro है, aogadro जो जो यह कहते हैं, कि अगर आपके पास अलग-अलग gases जो है, उनका volume इक्वल है, अगर उनका, क्या है, उनका volume जो है, अगर आपके पास equal है, और temperature और pressure भी same है, तो उनके जो molecules होंगे, वो भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, अब इनोंने law दिया है, इसमें मैंने कुछ भी addition नहीं किया है, तो आपको यह law गर याद है, तो आप भी question जो है, वाराम से सही करेंगे, तो सही जवाप कौन सा होगा, इसका option B, that is molecules, number of molecules will be same, अगला question देखिए, आपको rayon के बारे में पूछा है, कि rayon किस चीज का example है, तो rayon ज जाता है, जो natural fiber है, उनमें कुछ modification करके, यानि पूरी तरह से modified नहीं है, natural का भी कुछ part है, इसलिए हम इसको बीच में रखेंगे, और इसे हम क्या कहेंगे, semi-synthetic, that is option C is the correct answer, Alloys के बारे में आपको पूछा है, कि Alloys किस किस का solution होते है, क्या उसमें दोनों solid होते हैं, solid, liquid, gas, तो देखिए, Alloys के नाम पे सबसे common example आपको मैं बता देती हूं, जैसे L-Nico है, L-Nico के अंदर आपने क्या देखा, हमारे पास mixture है, aluminum का है, nickel हमारे पास है, और cobalt हमारे पास ह तो हमने 3 elements उनको mix किया है, और ये क्या हुआ, solid का solid में mixture, यानि 3 भी हो सकते, कितने भी हो सकते आपकी पास, उनका number fix नहीं है, बर जो चीज है उनकी state के बारे में, तो solid और solid का mixture होगा हमारे पास, उस solution को हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे alloy, तो सही जवाब यहां पे क्या है option A, अगला सवाल देखिए, the container employed in the process of electrolysis is called, यानि कि जस container के अंदर आप electrolysis perform करवा रहे हैं, उसे आप क्या कहेंगे, उसे हम कहते हैं, voltameter, यानि कि उसका हम use voltmeter की तरह, voltage ना अपने के लिए भी कर सकते हैं, और emeter, यानि कि current plank में के लिए भी किया जा सकता है, तो सही जवाब इसका क्या हो गया, सही जवाब है, option C, अगला सवाल देखिए, the process of electrolysis oxidation occurs, electrolysis या फिर electrochemical जो cell है, जिनकी बात हमने कल भी करी थी, उसमें पूछा है, आपको की oxidation कहां पे होता है, तो यहां पे oxidation होगा, anod के उपर, तो same, कल जो explanation दिया है, वही question है, कल आपको जो मैंने electrochemical cell से, अलग से जो बताया था, वहीं यहां पूछा गया है, तो correct answer आप बताएगे, कौन सा होगा, option B, next question देखिए, a molecule is a smallest part of matter, ठीक है, यानि कि एक matter है, matter का सबसे छोटा part क्या होता है, molecule होता है, which possesses all properties of original matter, यानि आपके पास जो original matter, जैसे आपके पास माली जो चीनी है, बहुत सा कहा गया है, कि जो molecule है, उसमें सारा जो matter है, अनू जो है, उसके अंदर मूल पडायत के सारे गुण होंगे, तो आपको पताना है, कि जो अनू है, उसके उपर कोई चार्ज होता है, क्या यह अगर नहीं होता है, तो अनू जो है, वो neutral होता है, उसके उपर कोई भी चार्ज ह है वो नहीं होता है और सही जवाब इसका क्या होगा option d अगला सवाल है the iron container or vessel is galvanized by to galvanization process अगर आप iron के respect में बात कर रहे हो तो हम एक ही चीज़ के respect में जो है इसकी definition galvanization बोलते हैं and that is zinc तो सही जवाब इसका क्या होगा option b next question देखिए which among the following is an ionic solid आपको बताना है कि कौन सा ionic है diamond के ionic है नहीं diamond carbon का एक lot drop है three dimensional solid है इसके अंदर ionic bond नहीं होता है यहां पर होता है coval bonding hybridization sp3 okay dry ice क्या होते है dry ice is carbon dioxide carbon dioxide ionic नहीं है table salt table salt या फिर साधा नमक जो है आपका NACL होता है NACL ionic salt है एक और एक solid भी है तो सही जवाब इसका क्या होगा option c अगला सवाल देखिए which of the following has the maximum calorific value calorific value क्या होती है आपके पास जिस भी substance की बात हो रही है अगर मान लीचे आप उसको जलाते हैं उसको जलाने पर कितनी amount जो है energy की या heat की कितनी amount जो है वो liberate होगी जो उसके अंदर stored होते हैं उसे हम कहते है calorific value और यहां जो options देवे वैसे हम कहते है naturally की natural gas की calorific value high होती है लेकिन जो hydrogen gas है उसके calorific value nitrogen gas से भी जादा होती है सही जवाब इसका कौन सा होगा सही जवाब होगा option A अगले सवाल की तरफ चलते हैं अदर anti-knocking properties of any fuel exhibit जो anti-knocking properties है किसी भी आपके पास जो fuel है कोई भी इंधन आपके पास जो है उसमें क्या मिलेगा आपको octane number जो है वो भी एक importance रखता है यह दोनों चीज़े हमेशे जाए साथ साथी आती है और आप क्या कहेंगे सही जवाब होगा आपका octane number अगला सवाल देखिए which among the following acids is abundant in grapes, bananas and tamarind जो imli है केला और अंगूरन के अंदर कौन सा acid जो है वो सबसे ज़ादा मिलेगा तो अगर आपको बाकी नहीं पता तो भी आपको imli का तो पता ही होगा कि imli के अंदर tartaric acid जो है उसकी amount जादा होती है और पहीन दोनों के अंदर है तो सही जवाब कौन सा होगा हमारा option B tartaric acid next question देखिए the dash is used as an agriculture fertilizer agriculture fertilizer की तरह आप किसे यूज़ करते है तो bioethanol ethane methanol alcohol के जोए कोई भी जरूरत नहीं होती है अगर आपने देखा होगा या alkane की भी कोई जरूरत नहीं होती है agriculture में हमें चाहिए होता है वहाँ पे nitrogen phosphorus और potassium इनकी concentration और वो आपको मिलेगी digest rate के अंदर so correct answer is option d एगनाब और आपको आप सीखने को मिला है आप इसे याद रखें किया digest rate जो है उसे हम use करते हैं next question देखिए next question है fuel cell in an electrochemical device that converts chemical energy तो fuel cell के अंदर क्या होता है chemical energy किसमें convert हो जाएगी electrical energy के अंदर तो सही जवाब इसका क्या होगा option a next question है bring out the statement which is wrong यानि आपको जो statements है उन्हें से जो गलत statement है उसे चाटना है पहला option देखिए कि acetone जो है उसका आप solvent की तरह use कर सेते हैं अब देखिए कुछ substances ऐसे हैं जो water जैसे substances में soluble होते हैं यानि कि कुछ रहे हैं वो polar में soluble होते हैं और कुछ non polar solvents में soluble होते हैं तो बहुत चारे ऐसे examples भी हैं हमारे पास जो ऐसे tone में soluble हैं तो उसे हम एक solvent की तरह विलायक की तरह हम use कर सकते हैं अगला देखिए आड्रेनलिन के बारे में कहा है कि एड्रेनलिन को heart failure अगर किसी का हो जाता है या फिर वो जो process है उसमें हम use कर सकते हैं तो एड्रेनलिन एक हॉर्मोन है हमारी body का एक life saving हॉर्मोन से कहा जाता है और यह बात एकदम ठीक है कि emergency situations के अंदर आप अड्रेनलिन को जो है use कर सकते ह नेक्स देखिए graphite is an example of allotropy बिल्कुल ठीक बात है carbon के allotrops में से एक graphite भी है graphite है आपका diamond है आपके पास और तीसरा कौन सा है bucky bolster है तीनों एकदम ठीक बात है तो सारे options correct हैं तो हम answer कौन से बताएंगे option T नेक्स question देखिए which of the following is the lightest metal आपको बताने सबसे हलका metal कौन सा है तो आपको दिया है magnesium, aluminium, platinum और lithium तो आप देखिए hydrogen, helium, lithium, lithium लीथियम कौन सा number है lithium वो element है जिसका atomic number 3 है periodic table में शुरू में आ रहा है यानि की बाकी सारे बहुत दूर दूर है इससे तो इन में से सबसे हलका कौ table का knowledge है वो चेक किया जा रहा है अगरा सवाल है lightest element आपको फिर से same questions है लेकिन आपको जो है options में कुछ change कर दिया गया है यहां पे आपको lightest metal नहीं पूछा गया है last question में आपको lightest metal पूछा गया है अगर metal पूछा गया होता है तो hydrogen और helium को निकाल देते हैं because they are gases okay टेकिन यह element पूछा है तो periodic table का पहला element है hydrogen और सबसे कम atomic mass वाला element भी कौण सा है hydrogen तो सही जवाब है वो कौण सा होगा option A जो क्या है hydrogen hydrogen next देखे next which of the following is the most fundamental property of the element element की सबसे fundamental molek गुण कौण सा है उसका atomic number है उसकी प्रमानुस संख्या जो है वो उसका molek गुण है उसकी सारी properties जो है atomic number के बहाफ पे ही decide होती है तो सही जवाब होगा atomic number अगला देखे डीडीटी का full form आपको पूछा है डीडीटी के full form के हम पहले भी बात कर चुके डीडीटी के अंदर क्या होता है और दो chloro मिलेंगे तो dichloro, diphenyl, trichloro, ethane so the correct answer will be option B अगला सवाल देखे तो concentration process of sulfide ores is sulfide ores के लिए concentration process कौन सा है तो sulfide ores के लिए हम यूज करते हैं fruit flotation process जाग परवर्तन प्रक्रिया सही जवाब क्या होगा इसका option C next देखिए when we buy a jewelry of 22 karat gold this means that we are getting the purity of gold अब देखिए gold जो है वो काफी purity अलग-अलग standards आते है 22 karat, 24 karat तो ऐसा माना जाता है कि 24 karat जो gold है that is the purest form of gold यानि कि यह 100% gold होता है और इसी तरह जो 22 karat gold होता है तो में gold की अगर आप percentage कूछते है मुझ से तो वो होगी 91.67% and the correct option is option B ठीक है यानि कि 90 से ज़्यादा 91.something next देखिए आपको isotope के बारे में question पोछा है the isotope of any atomic nucleus is in which अब यहाँ पे क्योंकि बात neutrons और protons पे आ गई है लेकिन हम हमारे basic से ही चलेगे हमें क्या मालूम है isotopes के बारे में जैसे hydrogen के isotopes हैं यह hydrogen की मैंने 3 isotopes यहाँ बना दिये हमें क्या पता है कि इनका atomic number जो है वो सेम है प्रमानू संख्या इनकी सेम है लेकिन इनका जो atomic भार प्रमानू भार है इनका वो different है ठीक है तो हम क्या जानते हैं कि जो इनकी atomic संख्या है जो इनका प्रमानू संख्या है उसके बराबर इसमें कौन होते हैं protons होते हैं तो हम कह सकते हैं कि इनके अंदर protons जो है वो तो बराबर होंगे लेकिन neutron जो है वो बराबर नहीं होते हैं वो इनमें उनका difference होता मेंगी तो अब options देख लेते हैं number of protons भी same but the number of neutrons भी different तो सही जवाब क्या होगा option भी आप अगर ऐसा नहीं समझ में आ रहा है proton समझ में आ गए तो आप कोई भी तीन isotopes के example लीजिए तीन या दो जितने भी किसी के isotopes हैं उनमें calculate करके देखे कि उनमें क्या proton से में क्या neutron से में तो आपको यह सारी चीज़े समझ आएंगी okay next आपको पूछा है which among the following about ozone is incorrect आपको जोजोन है उसके बारे में incorrect statement पूछा गया है तो देखे पहला जो statement it is found in the upper atmosphere filters potentially damaging ultraviolet right from reaching the earth surface तो कहा गया है कि आपका जो atmosphere है उसकी ऊपरी जो सतर है उपर की जो layers है वहां पे मिलती है एकदम ठीक बात है और वहां पे क्या करती है कि ultraviolet जो radiations है पराबैनी की रने जो है उनको धरती या पर प्रत्वी की सतर तक आने नहीं देती है एकदम ठीक बात है कोई भी इसमेर नहीं है तो पहला option जो है वह ठीक है तो हम अगले option की तरफ बढ़ेंगे second देखिए it is lighter than oxygen that is why it is found in the upper atmosphere अब ये बात तो ठीक है कि upper atmosphere में मिलती है पर क्या ये lighter है ये बात हम चेक कर लेते हैं हम क्यों माने जोए कह रहे हैं उसकी ozone Ozone है O3 oxygen है O2 तो आप ही बताइए oxygen का molecule जब Ozone में एक जाधा atom है तो वो lighter कैसे हो सकती है वो तो obviously heavier होगी तो second question जो है उसमें lighter जो इन्होंने word बोल दिया है इसके वज़े से statement जो गलत हो गया है और C जो है it is an allotrop of oxygen एकदम ठीक बात है oxygen का allotrop होता है Ozone ठीक है सारे सही है ये next question देखें आपको chemical lane पूछा है limestone का अब तक तो सब को याद हो गया होगा limestone quick lime in सबका formula limestone is calcium carbonate and quick lime is calcium hydroxide तो सही जवाब है option C heaviest metal आपको पताना है silver copper gold और lead में से तो silver copper gold और lead में से अगर आप atomic number atomic mass अनका compare करते हैं तो gold जो है वो heaviest metal होगा सही जवाब कौन है इसका option next आपको पूछा गया है next question देख लेते हैं next question क्या है the freezing point of water on mixing edible saltwood यानि आपने खाने का नमक जो है NECL जो हो पानी में मिला दिया तो उसके freezing point पे क्या फरक पड़ेगा तो देखिए freezing point जो है उसमें depression होता है freezing point में depression होता यानि freezing point decrease होता है इसी तरह ये ही सवाल आपको boiling point के लिए भी पूछा जा सकता है तो boiling point जो है उसमें elevation होता है यानि boiling point जो है वो बढ़ता है, यह कब होता है, जब आपने जो साधा पानी है, उसके अंदर कुछ solute आड़ कर दिये हैं, तो यह process होती है, तो आपने साधा नमक उसमें आड़ किया, तो freezing point क्या होगा, decrease हो जाएगा, तो सही जवाब क्या है, इसका option C, अगला देखे, which of the following is weak base electrolyte, आपको व weak base कौन से है, तो जितने भी जो हमारे alkyl compounds है, या फिर जो हम पढ़ते हैं, हमारी organic chemistry के अंदर वो जो amides होते हैं, वो जो है weak bases होते हैं as compared to sodium hydroxide, potassium hydroxide and calcium hydroxide, तो इन में से सबसे भी कौन सा होगा, alkyl amides, यानि correct answer है, option D, अगला सवाल लेखे, अगला सवाल है, इन electrolyte ionization, मतलब आपके पास कोई electrolyte है, उसको आपने dilute कर दिया है, उसमें आपने और जो है, पानी add कर दिया है, तो आयनी करन जो process है, उसके उपर क्या फरफ पड़ेगा, तो हमेशा याद रखिए, जैसे जैसे आप dilution को बढ़ाएंगे, वैसे वैसे ionization जो है वो बढ़ेगा, तो सही अगला सवाल, the principles of green chemistry include eliminating the dash treatments, green chemistry, हरित रसायन विज्ञान जो है, उसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं, देखिए, जतने भी हरित रसायन विज्ञान mainly based है, जतने भी आपके पास harmful chemicals हैं, उनको हटाने के लिए, तो इसके लिए जतने भी हमारे पास महेंगे महेंगे treatments हैं, महेंग harmful chemicals हैं, उनका release होता है, तो अगर हमने इनको रोक दिया, तो वो जो नुकसान दाय chemicals थे, उनको भी हम कम कर देगे, और जो cost है, उसको भी कम कर देगे, सही जवाब हैं कौन सा होगा, option A, next question देखिए, आपको group 4 में lowest melting point पूछा है, group 4 के आपको examples देखिए, सबसे पहले आपको पता होना शहीए, कि सब group 4 में हैं भी या नहीं, तो आपको tin, lead, silicon और germanium दिया हुआ है, तो इन में से अगर आप melting point देखते हैं, भही आपको मैंने जो कल एक नुमोनिक बताया था, याद करने का तरीका, वो ही आपके पास आज भी आ गया है, इन में से melting point की बात हो रही है, भही शिवजी सुने पारवती, जो मैंने आपको कल भी बताया था, ठीक है, इन में से आपको बताना है कि सबसे कम melting point कौन सा होता है, तो अगर आप बताएंगे 10 और lead में से, तो tin का melting point जो है, वो सबसे कम होता है, सही जवाब है, इसका option A, और अगला आपको zwitterine पूछा गय एक्जामपल में आप सबने amino acids देखे होंगे, तो amino acids में क्या होता है, एक NH2 group होता है, तो NH2 को हम ionized form में represent कर सकते हैं, ammonium की form, इसके उपर एक carboxyl group भी होता है, carboxyl group को हम CO- की तरह represent कर सकते हैं, एक hydrogen group होता है, और माली जे चौथा group है, वो methyl है, अब ये एक ही compound है, मैंने आप आपको बता, एक ही molecule के अंदर दोनों charge का होना, तो एक molecule के अंदर आपको plus charge भी दिख रहा है, और आपको minus charge भी दिख रहा है, इससे हम कहते हैं, zwitter ion, अब आपको बताने हैं कि यहाँ पे जो options दिए, वो कौन कौन से सही हैं, तो zwitter ion, crystal ion compounds होते हैं, एकदम ठीक हैं, ये water में soluble होते हैं, क्यों, क्योंकि water के पास H plus भी है, OH minus भी है, तो जिससे H plus के requirement होगी, वो H plus ले लेगा, और जिससे OH minus के requirement होगी, वो OH minus ले लेगा, और इसी के साथ यही चीज़ explain करती हैं, कि amphoteric भी होते हैं, क्योंकि यहाँ COO minus आपको क्या दिखेगा, ये acidic दिखेगा आपको, और ammonium आपको क्या दिखेगा, basic, तो amphoteric होते हैं, ये बात भी ठीक है, तो चारों statement जो हैं, तीनों statement जो कहेगा हैं, वो एकदम ठीक है, स्विटर रायन के बारे में, तो answer हम क्या देंगे, all of them, यानि की option 8, next देखिए, position of equilibrium explains amounts of, अब equilibrium क्या होता है, कोई भी reaction हो रही है, उसक rate को हम कहते हैं, equilibrium, यानि की products और reactants की concentration जो है, वो वहाँ पे same होगा, यानि उनमें कोई भी कम जादा नहीं होगा, तो आपको यही पूछा है, कि वो किसको explain करते हैं, product की amount को, product और reactant उत्पादो, और अभिकार को, दोनों की मात्रा को हम explain कर सकते हैं, equilibrium से, तो सही जवाब इ a and b, next question पूछा है, आपको गलत statement बताना है, fizzy sweets के बारे में, fizzy sweets होते हैं, जिनका सेवन जवाब करते हो, तो आपको भोई ठंड का ऐसास होता है, या फिर जैसे आपने मान लेजे खाया, तो आपको अपनी जीब जो है, उसके उपर ठंड महसूस होगी, तो b option यही बता रह इसे उस क्यों हुई है, क्योंकि उस reaction में क्या हुआ है, उन्होंने heat आपके टंग से अबसाप कर ली है, और जिस भी reaction में heat का absorption होता है, वो कौन से reaction होती है, endothermic reaction, तो यह कहना गलत नहीं होगा, कि यह एक endothermic reaction है, और यह आपको powdered form में भी मिल सकती है, यह sweets आपको चबाने के लिए भी मिल सकती है, किसी भी तरह मिल सकती है, तो तीन statement यहां पर ठीक है, तो गलत obviously कौन सा होगा, कि इनमे sodium hydrogen acetate present होता है, तो गलत नहीं होता है, तो गलत सही option है इसका A, और जो incorrect statement है, वो भी है A, अगला सवाल लेकि, rate of a chemical reaction is increased by a substance, rate of chemical reaction अगर आपको increase करनी है, तो हम positive catalyst को use करेंगे, क्योंकि यहां positive negative जैसा कोई classification नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे, कि हम catalyst को use करेंगे, तो सही रवाब इसका कौन सा होगा, option B, अब आपको बुझा है कि side chain जो है amino acid में वो कैसी हो सकती है, side chain जो है amino acid में थोड़े दिर पहले ही, जो हमने explain, मैं आपको structure बता रही थी amino acid की, वो इस तरह की structure होती है, जिसमें एक तरफ R functional group होता है, यह होता है side chain, अब यह जो side chain है, acidic भी हो सकती है, basic भी हो सकती है, तो सही रवाब हम क्या देंगे, both of these, यानि की acidic और basic both, अगले सवाल लेखे, आपको amphoteric oxides के बारे में पूछा, amphoteric oxides के बारे में हम बात पहले ह कर चुक है, aluminum coxidic important example है, इसका, AL2O3, और जो amphoteric oxides होते हैं, वो acidic भी होते हैं, और basic भी होते हैं, यानि काम आने पर वो acidic के तरह भी behave कर सकते हैं, और basic के तरह भी, तो सही जवाब कौन सा होगा, सही जवाब होगा, option C, अगला सवाल है, energy which is reduced when one mole of ionic crystal is formed is known as, एक mole ionic crystal बनने energy, यानि कि आपके पास वहाँ पे कोई lettuce का formation हुआ है, तो हम उसे क्या कहेंगे, हम उसे कहेंगे, lettuce energy, जही जवाब क्या है, option है, ionic compounds के जो structure होते हैं, उसे हम lettuce के form में describe करते हैं, कि किस तरह एक cation, एक anion से जुड़ा हुआ है, उनके बीच का space कितना है, इस तरह से, arrangement क्या है, उसे हम lettuce कहते हैं, तो इसी दिए जो आयन का formation है, आयनि crystal का, यानि lattice का, तो energy जो निकलेगी, वो होगी, lettuce energy, आखरी सवाल देखिया है, कि hard water जो है, उसके अंदर क्या होते हैं, calcium और magnesium की वज़े से होती है, hardness सारी दुनिया जानती है, और अब गर आप option देखोगे, तो आप with increase in, rate of reaction को increase करने की बात हो रही है, कतिक्रिया की दर की बात किके जा रही है, तो आप बताइए कि अगर हम उसे increase करना चाहते हैं, तो मान ये जे आपके पास कोई reaction है, A plus B, और इसका कुछ conversion हो रहा है, C और D के अंदर, ठीक है, मान ये जे इसके दो मूल है, और C के तीन मू by 2, concentration of A, plus हम लिखेंगे, again ये minus में आएगा, concentration of B आएगा, और इसी तरह से हम C और D के respect में भी लिखेंगे, पर वहाँ पे negative sign नहीं आएगा, तो आप जब इस rate of reaction को देखेंगे, तो कि concentration जो है यहाँ पे, जो square brackets में इस तरह से हम represent करते हैं, इसके अंदर जो भी हम लिखा ज होती है, तो concentration पर depend करेगा, इसी तरह जो reaction की rate है, वो temperature पर भी depend करती है, लेकिन pressure जो है, pressure का reactant पर अलग effect होता है, और जो product है हमारे, उन पर अलग effect होता है, इसलिए pressure का कहपाना ठीक नहीं होगा, लेकिन concentration और temperature ये दोनों ऐसे factors हैं, जो reaction की rate को बढ़ाएंगे, तो सही जवा अब क्या होगा इसका, both A and B, अगला सवाल देखे, अगला सवाल आपको बूछा है, polarization के बारे में, तो वैसे तो polarization अलग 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 तरह से आपको पढ़ने को मिलेगा, लेकिन क्योंकि यहाँ पे electrolytic cell के comparison में पूछा है, तो यहाँ पे क्या होता है, polarization का हम कब बोलते हैं, जब hydrogen gas, hydrogen gas यहाँ पे cathode पे evolve होती है, और cathode यहाँ पे copper का electrode है, तो ऐसा होने पे क्या होगा कि हमारा copper का electrode है, उसके बाहर hydrogen gas यहाँ रिलीज हो रही है, इसके वज़े से वहाँ पे bubbles का formation हो गया है, इसी process को हम polarization कहते हैं, इसके कुछ further effects होते हैं, लेकिन हमें definition तक ही रहना है तो हम options देख लेते हैं, क्या-क्या बात हो रही है, rapid dissolving of magnesium, दोनों options में magnesium की बात करी गई है, लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे है, copper के respect में, क्योंकि magnesium को हमने किसी भी electrolytic cell में जाए वो use नहीं किया था, आगे देखिए copper electrode, it gets converted with bubbles of hydrogen gas, it gets covered with, जो copper के electrode है हमारी, वो hydrogen gas के बुल- जाती है और इसी को हम क्या कहते है, polarization, तो सही जवाब इसका कौन सा होगा, option C, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, reduction of nitro benzene will produce, nitro benzene का formula हम पहले भी देख चटा है, nitro benzene का formula होता है, benzene ring और benzene ring के उपर, and O2 group होता है, जिसे हम इस तरह से represent करते हैं, इसका reduction अगर आप कर होगे, तो आपको phenyl amine भी मिलेगा, और उसके साथ साथ आपको water भी मिलेगा, यानि कि जो first option है वो, और जो second option है वो, यानि कि कैसे आप इसको represent करेंगे, phenyl amine कैसे होगा, benzene ring के उपर आपको NH2 मिलेगा, और उसके साथ में क्या release हो जाएगा, water, ठीक है, तो ये हमारे ये vinegar and baking soda together produce, vinegar क्या है, vinegar हम पहले भी सिरका की बात कर चुके, vinegar है, हमारे पास acetic acid, और इसी तरह अगर आप baking soda की बात करो, baking soda हमारे पास base है, इन दोनों की जब reaction होती है, इन दोनों के reaction होने पे carbon dioxide उसका production होता है, ठीक है, baking soda is NaHCO3, तो एक acid है, एक base है, और दोनों की reaction होने पे carbon dioxide जो है, वो प्रिडियूस होगा, and the correct answer is option B, अगले सवाल की तरफ चलिए, stronger the acid, यानि आपको बोला है कि जतना मसबूत acid आपके पास है, अमल आपके पास है, उसके साथ आपको hydrogen की H plus ion कितने देगा, उसको compare करना है, तो जतना strong acid होगा, उतने ही ज़ादा hydrogen ion जो है, वो प्र साथ होगे, the more the hydrogen ions will be, covalence और hydroxyl ions से हम कुछ नहीं बता सकते, लेकिन acid अगर strong है, तो H plus ions जो है, वो साथ होगे, यानि सही जवाब है, इसका option B, अगला सवाल देखे, अगले सवाल में हमसे क्या पूछा है, state of matter with fixed volume, पहली चीज़ जो आपको बताईए, वो इन्होंने बता इसकी मात्रा होती है, वो निश्चित होती है, तो सबसे पहले तो fixed volume की बात कर लेते हैं, fixed volume में या तो आपके पास solid आएगा, या फिर liquid आएगा, अब second statement जो है, आप उसको लेखिए, उससे हम final लेखेंगे कि क्या ये एक solid है, या फिर ये एक liquid है, इससे हम थोड़ा संकूचित कर सकते हैं, तो आप बताईए क्या हम solid जर्थोस पदार्थ जो है, इसको संकूचित कर सकते हैं, नहीं, solid पदार्थ को संकूचित करना संभव नहीं है, यानि हमारा answer क्या है, liquid, option B जो है वो यहाँ पर सही जवाब होगा, अगले सवाल के तरफ चलिए, अगला आयन में आएगी, तो देखे, chloride और bromide हमारे halogen है, hydroxide आयन और sulfate आयन में से अगर आप compare करोगे, तो OH-O, hydroxide आयन है, उसको discharge करने में हमें सबसे कम कठिनाई का सामना करना पड़ेगा, तो सही जवाब यहाँ कौन सा हो जाएगा, सही जवाब होगा, option C, अगला सवाल है, anodic oxidation refers to, यानि इसमें दो चीज़ें आपको बताती है, एक anod और दूसरा oxidation, यानि जो oxy current प्रक्रिया है, वो कहा हो रही है, anod पे हो रही है, तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे, सबसे पहले oxidation में बहुत बार हमने बात करी, oxidation में क्या होता है, oxidation state जो है, वो increase हो जाती है, और उसक बोल रहे हैं कि anod पे oxidation हुआ है, तो हम क्या कहेंगे, कि anod के ऊपर हमारे पास जो electrons है, उनकी हानी हुई है, तो पहला option देखते है, loss of electrons at the anod एकदम ठीक बात है, तो anodic oxidation का मितलब भी क्या है, पहला option जो हो एकदम ठीक है, यानि कि option A जो है, वो correct option है, अगला देखिए, most commonly used polyester is known है, सबसे commonly used किया जाने वाला polyester कौन सा, इन में से, teraline, nylon, fat और protein में से, तो fat और protein जो हैंगे, polyester की category में नहीं आएंगे, बचते हैं, आपके पास teraline और nylon, और teraline जो है, उसे सबसे commonly used किया जाते है, सबसे commonly used polyester है वो, तो सही जवाब इसका कौन सा होगा, option देखिए, अगे सवाल के तरफ बढ़ते हैं, हम in the following reaction, fill in the blanks, आपको blanks जो है, वो फिल करना है, एक acid और waste के अगर आप reaction करवाते हो, तो आपके पास किसका formation होगा, और उसके साथ water का formation होगा, तो acid और waste के reaction करवाने पे salt का formation होता है, और जो reaction है, उसको हम क्या कहते है, उसे हम कहते है, neutralization reaction, ठीक है, तो ये दो चीज़ें याद रखे है, अगर reaction का नाम आपको कोई पूछे, तो आप क्या कहेंगे, neutralization, और क्या produce होगा, तो produce होगा, आपके पास salt, उसे ही जवाब है, इसका option D, अगला सवाल है, size on atom can be described with the help of, यानि आपके पास कोई एक atom है, उसके अगर आपको size बतानी है, तो आप कौनसी radius का इस्तिमाल करोगे, atomic, metallic, covalent या wonderwall, atomic radius जो है, हम उसका इस्तिमाल करेंगे, अगर आपको उस atom की size बतानी है, तो, सही जवाब इसका क्या होगा, option A, अगला सवाल है, कि lichens जो है, lichens क्या होते है, lichens एक symbiotic association होते है, algae और fungi, जो कवक है, और जो algae है, ये दोनों मिलकर के, एक साथ जब जीवन यापन करते हैं, जब एक जो है, ये अपनी जो food requirements है, जो भी इनकी जरूरते हैं, वो एक दूसरे की जरूरते को जब भी पूरा करते हैं, और एक साथ रहते हैं, तब हम इनको lichen के नाम से जानते हैं, और आपको पूछा गया है कि ये जो lichen है, ये किसका important source है, तो lichen से हम litmus को है, वो निकालते हैं, litmus paper बनाने के लिए जो हम litmus यूज करते हैं, वो lichen से मिलता है, तो सही जब आप इसका कौन सा होगा, option A, अगला सवाल है, classes of amines include, amines जो है, NH2 functional group include होता है, amines के अंदर अब आपको बुशा है, primary, secondary, secondary, tertiary, तीनों तरह की amines जो है, प्राथमिक वितिय और त्रतिय तीनों जो है, वो हम amines में ही include करेंगे, तो सही जब इसका कौन सा होगा, all of them, यानि की option D, caustic soda के बारे में आपको पूछा है, caustic soda का formula क्या वो sodium hydroxide है, potassium, calcium या ammonium, तो caustic soda होता है, sodium hydroxide, and correct answer is option A, अगे आपको पूछा है, which of the following bonds are weakest, कौन सा bond जो है, आपको options में जो दिये हुए, हमें से सबसे कमजोर bond कौन सा आपको ये बताना है, कि एक single bond, double, triple या hydrogen, तो देखिए single हो bond, या double हो या triple हो, तीनों के अंदर ही covalent bond जो है, वो present है, ठीक है, तो covalent bond जो है, वो सबसे ज़्यादा strong होता है, जितने भी bonds हैं उनके अंदर, और hydrogen bond के comparison में, single, triple, और double, तीनों ही जो है, वो ज़्यादा strong होता है, क्योंकि hydrogen bond के अंदर, पूरी भी electrons की जो है, वो sharing नहीं होती है, यानि electrons को मिल बाट के इस्तिमाल नहीं करते हैं, जो की हमारे covalent bond में होती है, सही ज़्याब इसका क्या होगा, इनमें से सबसे कमजोर प्रकृती का bond कौन सा है, बंद कौन सा है, hydrogen बंद, अगला सवाल देखी, विश्मेदर, crystals of pure substances are obtained, यानि आपको crystals मिलेंगे, किसी ऐसे, आपकी पास कोई ऐसी विथी है, उसका आपको नाम बताना है, जिससे आपको शुद्ध पदार्च जो है, उनके crystals मिलेंगे, तो crystallization है कैसी process है, crystalline current, जिससे आपको pure substances मिलते हैं, और कौन से form मिलते हैं, crystal form मिलते हैं, सही ज़्याब इसका कौन से हो जाएगा, option C, due to presence of double bonds, double bond की वज़ह से, alkenes जो है, वो क्या होती है, unsaturated या saturated, alkenes होती है, unsaturated, usaturated, अगर यही सवाल आपको पूछा जाए, due to presence of triple bond, alkenes आ, तो वो भी क्या होगा, वो भी usaturated होती है, सही ज़्याब इसका हो जाएगा, option C, अगला सवाल लेकिए, आपको glycine के बारे में पूछा है, glycine जो है, वो simplest amino acid होता है, यह सबसे सरलतम amino acid है, और आपको इसका formula भूछा गया है, तो देखिए, सरलतम amino acid के बारे में हम क्या कहेंगे, हमारा जो amino acids के general formula होते है, वो होता है, CA carbon group, जुसके उपर NH2 group होता है, COOH group होता है, एक hydrogen होता है, और एक R, यानि कि कुछ unknown function group होता है, और आपको याद क्या रखना है, कि glycine के अंदर यह जो R function group है, यह hydrogen ही होता है, यानि कि आपका, जो glycine है, उसका formula क्या हो गया, COOH, CH2 और NH2, तो यह आपके पास दो carbon के एक chain है, जिसमें आपके पास carboxyl एक acid भी है, एक amine functional group है, तो हम इसको क्या कहेंगे, हम इसको numbering दे देंगे, numbering देने पे भी दो carbon का molecule है, acid है, तो ethanoic acid है, जिसके ओपर amine functional group है, तो हम इसे बोलेंगे amineo ethanoic acid, तो option B जो है, वो इसका सही answer है, अगला सवाल देखे, the insoluble hydroxide, पूछा है, आपको कौन सा है, calcium, sodium, potassium, ferrous hydroxide, तो calcium, sodium और potassium ये सारे वो alkali और alkaline group जो है, उनके elements है और उनके hydroxides है, तो ये सारे ये water में soluble होते हैं, लेकिन जो ferrous hydroxide है, जो D block element है, एक ये जो है, आपका soluble नहीं होता है water के अंदर, इसलिए हम answer कौन सा देंगे, हम देंगे answer, option D, ferrous hydroxide, ferrous, Fe plus to charge वाला, next question देखिए, fresh sea water जो है, is referred to as impure, यानि कि समुद्री रजल है, वो ताजा समुद्री रजल को भी हम अशुद कहते हैं, क्यों कहते हैं, क्योंकि उनके अंदर अलग-अलग तरह के salts, अलग-अलग तरह के नमक की concentration जादा होते हैं, और उन्हें हम directly पीने के योगे नहीं हैं, हम उनको पीने के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते हैं, तो इसे क्यों है, वो impure, अशुद्र क्यों है, क्योंकि उनके अंदर लवन प्रिजेंट है, और लवन भी किस तरह से घुले हुए, dissolved form ले प्रिजेंट है, तो answer D जो है, वो इसका सही answer है, क्रूड आपको इनकरेक्ट बताना है, हमेटाइट आयरन का ओर है, एक दम ठीक है, पिछ पिलेंट कॉपर का ओर नहीं है, यूरानियम का ओर है, और मोनेजाइट जो है, फो थोरियम एक्स्ट्राट कर सकते हैं, मोनेजाइट से, तो थर्ड ऑप्शन भी ठीक है, तो गलत बताएंगे इसमें कि इनकरेक्ट है, और मोनेजाइट अगला सवाल लेखिए, अगला सवाल आपको भूछा है कि क्रूड आ कफ चांपं दॉक्ड नत बतानें है कि hydrocarbons का mixture है यह hydrocarbons का mixture है मतलब इसमें alkane भी हो सकता है alkane hydrocarbonate cycloalkanes भी हो सकता है यानि कि ऐसे alkanes जिन में cyclic structures present हो और aromatic compounds के अगर हम बात करें तो वो भी इनके अंदर present हो सकते हैं तो तीनों हो सकते हैं सीरे जो जवाब यहाँ पर होगा वो क्या होगा वो होगा option d that is all of them अगला सवाल है due to increase in temperature the particles vibrate with greater अब देखे जैसे जैसे आप temperature increase करते हो कोई भी particle है कोई भी matter है उसके जो particles है वो क्या करते हैं जल्दी जल्दी vibrate करने लग जाते हैं उनकी जो speed है उनकी जो गती है वो बढ़ जाती है क्यों बढ़ जाती है करते हैं उनमें collisions भी जाता होते हैं तो आपको हुचा है कि क्या उनमें कौन सी ऐसा चीज है जो जाता होगा तो speed जो है वो जाता होगा तो सही जवाब इसका कौन सा है सही जवाब है option a अगला सवाल देखे अगला सवाल है कि photo oxidation process जो है उसको शुरू कहां से किया जाता है photo oxidation process का initiation हमेशा किया जाता है light से आप photo oxidation बड़ी देखे ध्यान से photo means light और यानि की प्रकाश जो है वो ज़रूरी है photo oxidation प्रक्रिया को शुरू करने के लिए सही जवाब क्या है option इसी तरह अगर आपको photosynthesis पूछा जाता है उसमें भी light के हमें जरूरत होती है उसे शुरू करने के लिए अगरा देखे इलकेंज mostly follow reaction इलकेंज की characteristic reactions आपको पूछेंए इलकेंज जो हमारे double bond compounds होते हैं इलकेंज की characteristic reaction होती है addition reaction यानि addition reaction के बाद में यहा सही जवाब होगा इसका option a अगला है the drug against infectious diseases जो संक्रामत बिमारियां है उनके खिलाफ आपको कोई दवा बतानी है तो sulfathiazol जो है वो एक ऐसी drug है वो एक ऐसी दवा है जिसका हम इस्तिमाल करते हैं infectious diseases को खीख करने के लिए तो सही जवाब इसका हो जाएगा कौन option a अगला सवाल देखिए आपको पूछा है कि ammonia और जो amides है यह salts का formation करते है किस से react करने पर तो देखिए अगर आप देखोगे ammonia तो ammonia को भी water में dissolve करते हैं वो convert हो जाता है ammonium NH4OH और amides जो है वो है हमारे NH2 functional group बाले ठीक है तो यह दोनों ही अगर आप देखोगे तो यह basic nature के compounds ह reaction आप किसके साथ करवाओगे तो salt का formation होगा तो मेरे हिसाब से यहाँ पर neutralization reaction की बात हो रही है तो आपको किसकी जरूरत होगी आपको जरूरत होगी acids ली तो आप देखिए water diluted से रिथाइलमीन इनमें से acid कौन है it's CLE acid और चाहे वो dilute होगे concentrated form में हो उसे ही जवाब इसका क deficiency होती है तो anemia वालों में deficiency होती है hemoglobin की और hemoglobin में भी किस चीज की deficiency होती है उनमें होती है iron की deficiency उसे ही जवाब होगा यहाँ पर option C अगरा सवाल देखिए which among the following is an example of solid soul solid soul का आपको example बताना है तो milk of magnesium, foam, colored gemstones और rubber इन सब में से अगर आप देखोगे तो colored gemstones जो जो रंगीन पत्थर है वो आपको solid soul का example मिलेगा तो यहाँ सही जवाब कौन सा होगा option C, foam अगर आप foam की बात करोगे तो वो क्या होता है solid के अंदर foam जिसको हम compress करते हैं वोई sponge जैसा जो आता है that is foam and that is क्या है वहाँ पे gas present होती वहाँ पे solid particles के बीच में और इसी तरह चे उस color gemstone है it is a solid soul next question देखिए lower molar mass of hydrocarbons have increased यानि आपके पास hydrocarbons है बहुत सारे उनमें से आपको बताना है कि उनमें से कम molar mass वाले कम द्रव्यमान वाले जो hydrocarbons हैं उनके अंदर कॉंसी property जादा होती है तो volatility जो है volatility होती है और सिर्था यानि कि या तो वो gaseous form में convert हो जाएंगे वो convert हो जाएंगे vapors में तो उसे हम volatile कहेंगे तो जितने भी lower molecular weight वाले molar mass वाले जो hydrocarbons है वो कैसे होता है वो होते है volatility सही जवाब यहाँ पर होगा option भी अगला देखिए कि the ratio of different gases in the air अलग-अलग gases का जो ratio है air के अंदर यह different होता है place to place के पर क्योंकि देखें जैसे water vapor की concentration है वो भी vapor form में present है हमारे atmosphere में और उसकी concentration जो है अलग-अलग जगह पे अलग-अलग होती है उसके साथ अगर आप देखो भी जैसे dust particles हैं और भी बहुत सारे air में जो dissolved particles है उनकी concentration भी place to place जो है वो different होती है तो different from place to place रेश्यो पूछा गया आपसे तो ठीक है अगला है electron in its ground state disorder यानि आपके पास कोई electron है जो अपने निम्नतम अवस्था में है अब देखिए होता क्या है कि जब भी कोई electron अपने निम्नतम अवस्था में होता है तो वहाँ पे अगर आप उसे energy provide करते हो अगर आप उ सूर्जा को absorb कर लीता है और वो higher state में चला जाता है यानि अदे कुर्जा वाली state में चला जाएगा और वहाँ जा करके वो energy देगा जो energy उसने absorb करी है वो वो उसको वापस देगा लेकिन higher oxidation state में जाने की बाद में तो electron जो है वो spin हमेशा करता है revolve जो हमारा nucleus है उसके बाहर उसके बाद में देखिए resides in orbit जो उसकी orbit है उसके अंदर regular उसी orbit के अंदर वो revolve करता रहेगा आगे है कि वो radiate energy तो energy radiation का manager साब को बताया है कि वो जब higher oxidation state में जाएगा higher state में जाएगा सिर्फ तभी energy radiate करेगा यहां सही जवाब कौन सा होगा सही जवाब होगा option D अगले सव सवाल देखिए अगला सवाल है riboflavin के बारे में riboflavin तूचा है आपको क्या कि कोई पौधे का नाम है कोई vitamin है कोई antibiotic है या कोई coloring material है तो riboflavin vitamin का नाम है जो भी कौन सा है vitamin B2 और आपने पढ़ा होगा vitamin B2 की deficiency से कौन से disease होती है very very तो सही जवाब में आ क्या होगा कि riboflavin ए आगे देखिए small changes in volume is measured by an instrument called यानि कि अगर आपको छोटे बदलाओं के बारे में देखना है आयतन में छोटे बदलाओं जो होए है उसके लिए अगर आपको यंद्र बताएंगे तो उस यंद्र का नाम क्या होगा जिससे हम माप सकते हैं तो dilatometer जो है उसे हम use करते हैं जो volume में changes हैं उसके लिए अगला देखिए the gases used in the manufacture of ammonia ammonia की manufacture को हम habers process कहते हैं NH2 और H2 को use करके हम ammonia का formation करते हैं और इसी तरह अगर आप इसको balance करोगे तो यह reaction इस तरह से balance हुजाएगी ठेक है यह होगी habits process की reaction और देखिए कौनकान से gases यहां पे जरूरी है हमें nitrogen gas and hydrogen gas तो सही जबाब इसका हो जाएगा option B nitrogen and hydrogen अगला देखिए saliva के बारे में पूछा है saliva के अंदर salivary amylase enzyme present होता है आपको पूछा है कि यह किस starch को hydrolyze करेगा किसमें hydrolyze करेगा ऐसे इसी तरह आपको यहां पे enzyme भी पूछा जा सकता है salivary amylase जो enzyme है वो starch को convert कर देगा किसके अंदर glucose के अंदर ठेक है तो यह reaction होती है हमारे mouth के अंदर जैसे आप कोई भी food substance का intake करते हो तो यहां सही जवाब क्या होगा option A और enzyme जो है वो यहां कौन सा है salivary amylase अगला question देखिए reaction of condensation produced polymers अब आपके पास दो तरह की polymers होते हैं co-columers होते हैं condensation polymers होते हैं condensation polymers हम मिनाते हैं दो अलग-अलग तरह की units हैं उनको आपस में जोड़ करके तो proteins जो हैं वो condensation polymers के examples होते हैं तो सही जवाब कौन सा होगा सही जवाब होगा option B okay अगला question देखिए अगला question आपको पुछा है nail polish removers जो हैं के अंदर कौन सा substance present होते हैं देखिए nail polish लगाने के बाद में लड़कियों को अगर immediately remove करना होता है तो आप सब जानते है nail polish remover का use किया जाता है अब आपको पूछा है कि उसमें कौन सा substance होता है तो आपको याद रफना है कि उसके अंदर acetone जो है वो present होता है सही जवाब क्या होगा इसका option C अगला देखिए trimethyl amine आपको होचा है कि किसका example है trimethyl amine अब आप देखिए आपने amine मना लिया function group आपको बता चल गया कि amine है याप इस पर आपको तीन methyl ज्रहें वो add करने है अगर आपको बताना है कि यह किस तरह का amine है क्या primary यह secondary है अब nitrogen के उपर अगर एक alkyl group होता है यानि कि CH3 जो carbon की chain है अगर एक है तो हम उसे primary amine कहेंगे यानि अगर आपके पास सिर्फ एक CH3 यहाँ attached होता और बाकी दोनों नहीं होते तो हम इसे कहते primary amine अगर दो CH3 attached होते और एक नहीं होता तो हम इसे कहते secondary amine अब क्योंकि एक nitrogen के उपर आपके पास तीन carbon की chains attached है तो हम इसे कहेंगे tertiary amine तो सही जवाब क्या होगा इसका option C अगला सवाल देखिए अगला सवाल है कि जो double bond है आपका ethene के अंदर वो किस तरह से बनता है अगला सवाल देखिए आपको chlorination पूछा है कि chlorination क्या होता है तो हम water का chlorination करते हैं तो water के chlorination में हम क्या कहते हैं हमारे जो water के tanks हैं उनके अंदर हम chlorine add करते हैं तो impure water जो है उनके अंदर जब हम chlorine add करते हैं थोड़ी बहुत amount में small amounts में उन्हें हम क्या कहते हैं उस process को chlorination है तो सही जवाब होगा इसका option c आगे है कि जो water drops होते हैं जो पानी की बूंदे हैं उनकी spherical shape जो है इस तरह से अगर आप water droplet को एक droplet को आप जमेन पर डालते हैं तो आप देखते हैं कि वो गोलाकार हो जाती है तो गोलाकार का reason पूछा है आपको तो surface tension जो है वो reason है इस चीज़ का तो आप याद रखें यहां पर correct answer कौन होगा surface tension की वज़े से जो उसकी shape है वो spherical है अगला question है the metal that is used as the catalyst in the hydrogenation of oils जो oils है आपके उनके आपने hydrogenation किया है यानी hydrogen hydrogen आपने add करी है तो आपको बताना है कि कौन सी वो धातू है जिसको आप उप्रेरत के form में use करते हैं तो oils के उपर hydrogen add करना मतलब double bond या triple bond जो है unsaturated को unsaturated में convert करने और संत्रप्त को संत्रप्त में तो hydrogenation के time पे आप जिस metal को use करते हो as a catalyst उत्प्रेरग वो होता है निकल तो आपको क्या बताना है सही जवाब कौन सा है optional भी है अगला देखिए the absolute zero of temperature is आपको पताना है कि absolute zero temperature क्या समझते है आप absolute zero temperature देखिए जो है norm exist नहीं करता है लेकिन theoretically हमने एक assumption माना हुआ है कि इस से कम temperature जो है वो possible नहीं है तो theoretically जो सबसे कम possible temperature है वो कौन है that is absolute zero temperature है और उसे हम zero kelvin कहते है okay the lowest temperature that is theoretically possible सैधानतिक रूप से संभब न्यूंतम तापमान सही जवाब इसका है option a अगला सवाल देखिए अगला सवाल है the material which can be deformed permanently by heat and pressure अब देखिए यह बहूलक जो है उसके अलग-अलग तरह के types हो देखिए जैसे thermosetting polymer है thermoplastic polymer है यह आपको दो ही नाम दिये हुए है तो इनमें से आपको बताना है उस बहूलक का नाम जो की permanently स्थाई आई रूप से विक्रत हो जाएगा गर्मी की वज़े से यानि heat की वज़े से और दबाव की वज़े से तो यह definition ही है एक thermosetting polymer की तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा option a thermosetting polymer आगे आपको पूछा है कि metallurgy से आप क्या समझते हैं कि metallurgy क्या है मैटेलर्जी होती है कोई बी gwandelager कोई भी आपके पास धातू है उसको आपको extract करना है उसके और में से या फिर ऐसके 아्यसक में से अब क्या होता है कि और जो है वह हमेशा pure form नहीं होती है उसके साथ बहुत सारी impurities added होती है तो metallurgy में हम क्या करेंगे वो हर तरह की impurities है उनको remove करेंगे और जो pure metal है वो हमारे पास last में बच जाएगा तो सही जवाब इसमें क्या होगा? alloy का हम नहीं बनाते हैं इसके अंदर metals की जो है उनकी जो समय है उसको नहीं बढ़ाते हैं इतने समय तक वो रहेंगे हम क्या करते हैं? metals को extract करते हैं दातू को निकालने का कार्य करते हैं शुद्य फॉर्म में तो option A जो है वो यहां पर सही जवाब होगा आगे देखिए carbon monoxide gas colorless भी होती है orderless भी होती है और tasteless भी होती है तो सही जवाब क्या होगा option D और यही colorless orderless यह कौन होती है जो हमारी noble gases है वो भी colorless और orderless होती है आगे देखिए which of the following are highly compressible आपको भूचा है कि highly compressible कौन है तो solid, liquid और gas में से बताएं सबसे ज़्यादा compressible कौन है gases है उनको सबसे ज़्यादा हम जो compress कर सकते हैं उनको सबसे ज़्यादा हम volume उसका कम कर सकते हैं तो सही जवाब इसका क्या होगा option C gas आगे आपको पूचा है कि जो alkenes है alkenes को हम क्या कहते है saturated unsaturated तो सिर्फ वही बात हो रही है बार-बार अगर आपको यह मालूम है कि double bond और triple bond को हम unsaturated ही category में लेंगे तो आप बिलकुल इन questions को कभी गलत नहीं करोगे तो यह क्या होगा unsaturated hydrocarbons की category में आती है alkenes आज का आखरी सवाल देखिए process in which catalyst has a different phase to a reaction mixture यानि आपको उस process का नाम बताना उस प्रक्रिया का नाम बताना जिसमें जो उत्प्रेरक है वो और जो reaction में participate करने वाले जो substances है वो वो अलग-अलग phases में होते है यानि अगर कोई solid है तो दूसरा liquid होगा इस तरह से तो इस process को हम कहते है heterogeneous catalysis विशम उत्प्रेरक एसा क्यों heteros का मतलब होता है अलग-अलग यानि कि reactants जो है वो अलग phase में है हमारा जो उत्प्रेरक catalyst है वो अलग phase में है तो हम इसे क्या कहेंगे विशम और अगर वो सब एक ही phase में होते है तो हमने क्या कहते है है homogenous catalysis सही जवाब है वह यहां पर कौन सा होगा सही जवाब होगा option B और nitrogen को air nitrogen के जो air में concentration है हवा में जो उसकी मौजूदगी है उसके बारे में बात करी जा रही है कि nitrogen के होने से हमें क्या नुकसान है या फिर कौन सा जो भी options में से सही है तो पहलो option देखिए कि nitrogen क्या करता है यह oxygen को जो है वो dilute करता है अगर आप परसेंटेज लेखेंगे तो हम सब जानते है कि 70% से जादा nitrogen प्रेजन होती है air में तो यह बात एक्तम ठीक है कि nitrogen के प्रेजन होने के वज़े से जो oxygen है वो dilute हो गई है वरना हम सब जानते है कि oxygen के प्रेजन्स में बर्न हो जाते हैं सबस्टैंस जल जाते हैं तो इस तरह से हमारी जो सराउंडिंग्स है वो सीधे oxygen जादा होती तो जल जाती ना nitrogen यह important role play करती है इतनी जादा concentration में होकर तो पहला option जो है वो ठीक है बाकी options भी देख लेते इस essential for our body nitrogen essential नहीं हमें oxygen essential है हमारे लिए makes oxygen soluble in blood ऐसा कुछ नहीं हमें oxygen को soluble बनाने की nitrogen की जरुरत बिलकुई भी नहीं पड़ती है decreases the density of air density को यह decrease नहीं करती है बलकि nitrogen जो है वो oxygen से जादा भारी होती है sorry जादा भारी तो नहीं होती है पर फिर भी अगर आप देखें तो यह density को decrease नहीं करती है जो correct answer यहां पे है वो होगा option A अगला सवाल देखिए अगला सवाल है state of freezing in balls यानि freezing जो freezing ठंड की स्थिती है यानि कि जो solids sorry liquid से जो solid का conversion है freezing हम ice का example ले रहते हैं जो water से ice का conversion है वो freezing होती है वो process अब आपको बताना है कि इस process में क्या क्या होता है पहला है देखिए loss of kinetic energy loss of kinetic energy को आप इस तरह से समझ सकते हैं कि water के अंदर जो water की molecules है उनमें space थोड़ा जादा है तो वो regularly move करते रहते और कोई भी substance जो move कर रहा है उसमें kinetic energy जो है वो stored होती ह लेकिन ice जो है ice क्या एक solid है और solid के अंदर particles का movement नहीं होता है वोई जगर पे fixed होते हैं इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि यहां पे kinetic energy का loss होगा एकदम ठीक बात है अगला option देखते हैं अगला है increased force of attraction तो आप ही बताइए कि solid, liquid और gases में force of attraction का sequence है वो क्या है solid में सबसे जादा force of attraction होता है उसके बाद liquid में होता है और finally किसमें होता है gases में तो liquid से अगर solid की तरफ हम जा रहे हैं तो force of attraction बढ़ रहा है इसमें कोई गलत बात नहीं है तो second statement जो है वो एकदम ठीक है और third है कि liquid का solidification हो गया यह बात भी एकदम ठीक है तो तीनों options क्यूंक question के respect में एकदम सही है तो हम answer किसे बताएंगे answer होगा all of the above second अगला question देखें अगला question आपके पास crystally current के बारे में crystallization किसका example है तो crystallization एक physical change का example है जिसमें जो भी substance है जसका आपने crystally current किया है वो आपको crystals form में मिल जाएगा तो सही जबाब इसमें क्या होगा option A chemical change chemical reaction ही हम सब जानते है galvanization भी हम जानते है zinc की coating iron के उपर करना यह सब इसका answer नहीं है इसका answer है physical change अगली सवाल की तरफ बढ़ते हैं what is an endothermic reaction endothermic reaction या उश्मा सोशी पतिक्रिया क्या होती है endothermic reaction हम पहले भी बता चुकी हमें endo और exo endo जो है उसके अंदर energy absorb करी जाती है और exo का मतलब होता है energy release करना याली energy को बाहर देना विमूचत करना exo में energy जो है वो release होगी तो आप ही बताइए endothermic के लिए कौन सा option ठीक होगा energy is released नहीं energy is absorbed अवशोशित होती है energy एकदम सही बात है तो सही option कौन सा हो जाएगा इसका option भी अगले सवाल की तरफ चलिए which of the following is an ore of aluminium अब normally तो हम क्या पढ़ते है aluminium की ore अब तक हमने पढ़ी है bauxite पर आप options देखिए आपको जो है bauxite जो options में नहीं मिलेगा आपको galena है cryolite cinnabar ipsum salt तो galena के बारे में हम सब जानते हैं कि galena obviously aluminium का ore नहीं है galena sulphide ores होता है और जो भी कौन सा होता है lead का sulphide अगला बात करते हैं cryolite क् क्रायोलाइट एक aluminium का ore है aluminium का isk है तो आप बताईए मुझे cryolite का formula क्या है मैं लिख रही हूँ आप मुझे बताईएगा क्या है formula सही है NA3ALF6 यह एक formula है और यह cryolite को represent करता है और अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा किस में aluminium present है और पहले जो है bauxite के आने से प हमारे पास इसका chemical formula है HGS यानि मरकरी का एक sulphider ipsum salt जो है यह magnesium का हमारे पास sulphate है जिसके बारे में हमने काफी सारे uses भी पढ़े थे ipsum salt के तो आप सब options देखने के बाद में मुझे बताईए correct answer कौन सा होगा option B cryolite ठीक है तो बाफ साइट के साथ में एक और चीज जो आप से आप याद रखेंगे aluminum के ore में वो कौन होगी ट्रायोलाइट अगला आपको पूछा है sulfurous acid का formula तो देखे दो चीज़े आप इनको गलत नहीं पढ़ें sulfuric acid अगर आपको पूछा जाता है एक alphabet के change होने से आपका formula है जो है वो पूरा change हो जाएगा और इसे के साथ अगर आपक oxidation state वाइला R and Fe plus 3 और ferrous होता है कम oxidation state वाइला Fe plus 2 उसी तरह इन दोनों के अंदर जो difference है वो है sulfur की oxidation state के अंदर तो correct answer यहां कौन सा होगा H2SO3 अगला सवाल देखे अगला सवाल है catalytic converters के बारे में कि catalytic converters जो है उनको हम cars में किस काम के लिए यूज करते हैं अब देखे हमने प carbon monoxide gas release कर रही है ठीक है उसके साथ में हमने कहा कि वो कुछ nitrogen के oxides भी release कर रही है जो कि बाद में बाकी gases के साथ या फिर बाकी pollutants के साथ मिलकर के secondary pollutants बना रहे हैं या फिर उनकी वजह से acid rains हो रही है तो हमने क्या किया इसके लिए हमने कोई solution निकालने की सूची तो हमने वहा तो catalytic converters में हम जो हमारे transition elements हैं उनको हम use करते हैं और catalytic converters के आप बात करें तो यहां पे कौन-कौन सी reactions होगी यहां हम carbon monoxide को oxidize करके CO2 में convert कर देंगे इसी तरह nitrogen के जो भी oxides है जैसे NO2 है N2O है इन सब को oxidize करके हम convert कर देंगे nitrogen gas के अंदर और जैसे कि hydrocarbons है है हमारा petrol और diesel जो वहां burn हो रहे हैं जैसे आप car को use कर रहे हो तो petrol required होता है वहां पे hydrocarbons के जो burning हो रहे है तो कभी-कभी क्या होता है कि पूर्ण रूप से उनका oxy current नहीं हो पाता है तो उनका oxy current भी catalytic converters के अंदर हो जाएगा उत्प्रेरख converters तो यह तीनों reactions जो है वो यहां पे होती ह सही जवाब यहां पे कौन सा होगा सही जवाब होगा option d यानि की all of these आगे आपको एक formula दिया है caucl2 क्या आपने ऐसा chemical formula पहले कभी देखा है देखा है तो जल्दी से मुझे इसका नाम बता दीजे कि हम इसे किस नाम से जानते हैं हम इसे जानते है bleach and powder के नाम से किस नाम से bleach तो option कौन से सही होगा इसका option c आगे देखिए which among the following is used to treat indigestion वगर मान लीजिया आपने जो खाना खाया वो आपको ठीक से पचा नहीं है उसके इलाज के लिए आप कौन सी दवाई का यूज करोगे antacid, antiseptic, energesic तो जब भोचन पूर्ण रूप से या ठीक रूप से पचता नहीं है तो आपको acidity पगरा हो जाती है आपको indigestion होता है आपको यह मतलब gas जैसी feeling आती है तो उस टाइम पे जो दवाईयां ली जाती है उन्हें हम कहते है antacid और antacid जब भी पूछा जाए आपको दू important चीज़े हमेशा याद रखने है वो कौन-कौन सी है कि magnesium के hydroxide को औ और aluminium का जो hydroxide है इनको हम सबसे जादा इस्सिमाल करते है antacids की तरह तो सही जवाब यहां कौन सा होबा सही जवाब होगा option A अगला सवाल देखिए which of the following cannot be beaten into sheets अब आप पहले मुझे यह बताएए कि कौन सी property है क्या यह malleability की बात कर रहे है या ductility की बात कर रहे है तो मेरे according यह बात हो रहे है milleability की और उसके अंदर क्या होता है कि हमारे जो भी metal है उसको हम regular उसको हम convert करते हैं metal की sheets के यानि उसका चादर की form में हम convert करते हैं तो देखिए gold, silver, potassium और aluminium इनमें से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा element है जिनको आप sheets में convert नहीं कर सकते हैं चादर के आकार में परिवर्टित नहीं कर सकते हैं अगला सवाल लेखिए during the burning of fuels carbon and hydrogen present in fuels are आपने fuels जो है उनको burn किया है ठीक है आपके पास जो भी इंधन है उसको आप जलाएंगे उस वक्त क्या होता है इंधन के अंदर जो भी carbon present है जो भी hydrogen present है उसका क्या होता है कि क्या वो इलकेन में convert हो जाता है तो combustion reaction की बात हो रही है यह हमारे होते है carbon dioxide और water vapors तो सही जवाब क्या होगा इसमें कि जो भी उसमें carbon present था वो carbon dioxide में convert हो गया और जो भी hydrogen present था वो water में convert हो गया या water vapors में convert हो गया तो answer हुआ इसका option c आगे सवाल है कि आपको बताना है कि कौन सा base present है milk of magnesium के अंदर तो milk of magnesium के अंदर magnesium hydroxide जो है वो present होता है तो सही जवाब है इसका option a अगला देखिए metals react with sodium hydroxide to produce यानि आपके पास कोई metal है उसके अगर आपने reaction sodium hydroxide के साथ करवाईए तो कौन सी gas produce होने के chances हैं तो यहां पर gas produce होती है हो है hydrogen gas तो आप इसके reaction किसी भी metal से करवा के देख सकते हैं calcium से magnesium से यहां पर gas produce होगी कौन सी hydrogen सही जवाब है इसका option d that is hydrogen gas अगला है कि oil और water किस चीज का example है oil और water दो अग घुलंशील या फिर आप emulsion colloid बोल सकते हैं को immisible option में दिया हुआ है हम क्या बताएंगे कि यह एक immisible liquids का example है क्योंकि दोनों एक दूसरे में घुलते नहीं है separate layers में present रहते हैं जब भी आप इनको mix करोगे अगला आपको पूचा है कि calorific value की unit क्या है तो calorific value देखिए हमने बात करी थी calorific value होती है energy और energy को हम represent करते हैं joule के अंदर और इसकी unit क्या होगी किलो जूल पर कीजी उसके अलावा अगर देखोगी यह newton है यह watt है यह calorie है यह सारी unit जो है वो हम इसके लिए use नहीं करते हैं newton और watt और अलग अलग चीज़ों की unit है force की और watt अलग है अगला है कि fire extinguisher जो है वो कौन सी gas है उसको emit करता है fire extinguisher से emit होने वाली gas कौन सी होगी carbon dioxide क्योंकि हमें इनको किस चीज के लिए use करना है जो भी आग लगी है उसको बुझाने का काम करना है तो अगर आप उसको oxygen और supply कर दोगी तो वो reaction जो है वो बंद नहीं होगी तो हम कौ क्या supply करेंगे carbon dioxide नानि की option c आपको पूछा है melting point पूछा गया है ice का तो देखिए यहां पे कुछ options दिये वह हैं जो तो शायद आपको पता नहीं होए ice का melting point हमें याद है zero degree Celsius अब देखिए जो temperature उसके हमारे पास अलग-अलग scales है जैसे Celsius है fan height है आपके पास Kelvin भी है तो आप पूछाए कितने Kelvin होगा तो आपको पता होना शगिए कि zero degree Celsius कितने Kelvin के equal है तो zero degree Celsius equal होता है 273.16 Kelvin के तो सही जवाब यहां कौण सा होगा सही जवाब होगा option c next question देखिए which one of the following is a bad thermal conductor यानि जो उश्मा है उसका बूरा परिचालक कौन सा है इन में से तो glass जो aluminum, copper, glass और silver में से glass शीशा जो है वो एक बूरा परिचालक है उश्मा का तो सही जवाब इन में से होगा option c अगला सवाल देखते है तो passage of electric current through a conducting liquid causes यानि आपके पास एक liquid है माल लेजिए ठीक है और यह जो liquid है वो conducting है यानि इसके अंदर से electricity passed जो हो सकती है तो अगर आप उसमें से electricity passed करोगे तो क्या होगा तो आपको इस example के साथ में electrolysis याद आ गया होगा तो electrolysis में हम जो electrolyte यूज करते हैं वो एक conducting liquid का example होता है वहाँ पर क्या होते है वहाँ पर chemical reaction होगी तो सही जवाब क्या होता है यहाँ पर option ली क्योंकि हम देखते है न इन और पर oxidation होता है क्या कह सकते है कि वहाँ एक chemical reaction होगी अगला सवाल देखिए the rubbing surface of a match box have powdered glass and a little तो यह बात कर रहे हैं जो हमारा माचिस का डबबा है माचिस के डबबे में जो side में आपके पास इस तरह से ब्राउन कलर का जो मिलता है जिसके उपर आप माचिस की तिली को जलाते हैं आपको बताना है कि उसके उपर एक substance नोनी बता दिया है जो कि है powdered glass और उसके साथ में आपको कि कौन और present होता है तो हमने पहले बात करी थी कि red phosphorus जो है वो यहां पर present होता है तो आपको anti-money, arsenic, silicon और phosphorus में से बताना है तो कौन सा होगा red phosphorus is present आगला है कि कोई thread है जो कि आपको बताना है जो steel wire है उससे जदा ताकतवर हो उससे जदा मजबूत हो तो जो nylon का wire है वो steel के wire से जदा strong होगा ऐसा क्यों क्यों कि अगर हम बात करें, तो इलास्टिसिटी किस में जादा होती है? नाइलोन में, क्योंकि जो स्टील का वायर है, वो एक ताइम के बाद में टू जाएगा, वो और फैलेगा नहीं, लेकिन विलास्टिसिटी होने के वज़ग से नाइलोन का वायर इतने असाने से नहीं तूटेगा, तो सही जवाब इसमें होगा, option D. अगला स्वाल लेकि, the substances which have a very low ignition temperature and can easily catch fire with the flame alcohol, यानि कि आपको ऐसे पडार्त है, जिनका ज्वलन तापमान बहुत कम है, यानि कि थोड़ा सा temperature अगर आप उनको दोगे तो उनको जो हमें आग लग जाएगी और बताया गया है कि ज्वाला के साथ सरलता पूर्वा को आग पकड़ लेते हैं तो ऐसे substances को हम क्या कहते हैं उनको हम कहते हैं ज्वलंशील या inflammable सही जवाब यहाँ पर होगा option D बलंशील अगले सवाल की तरफ बढ़िये soluble bases जो है उनको बारे में पूछा है उनको आप क्या कहते हैं bases को हम alkali भी कहते हैं acids तो बिल्कुल नहीं कहेंगे salt, acid और base लोनों की reaction से बनते हैं और इसलिए सही जवाब कौन होगा इसका alkali ठीक है इसलिए जो हमारे 1st और 2nd period के elements उनको alkali metals भी कहते हैं alkaline earth metals भी कहते हैं वो सारे के सारे क्या है? bases है आगे देखिए the process of depositing a layer of any desired metal on another material by means of electricity यानि आपने यहाँ पर क्या किया है? यहाँ पर आपने विद्युत का इस्तमाल किया है और आपके पास क्या है? आपके पास यहाँ पर कोई एक metal है जिसके उपर आपने क्या किया है? जिसके उपर आपने दूसरे metal का deposition करा दिया है विद्धियुत को जह electricity pass कर गए इसे हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं electroplating तो जितना भी हमने पढ़ा था कि copper का हमने deposition किस तरह से cathode पे करवाया था सारी reaction किसकी example थी electroplating की उस process को क्या कहते हैं विद्धियुत लेपन यानि विद्धियुत की help से हम उसके उपर दूसरा element जो है वो चड़ा रहे है लाइट इमिटेड बाइफ फाय फ्लाय इस ड्यूड जो जुगनू होते हैं जिनों के अंदर light होती है हम सबने देखी है वो रात को आपको चमकता हुआ देखता है तो आपको बताना है कि उसके अंदर जो light होती हो किस वज़र से होती है क्या उसके अंदर कोई radioactive पदार्थ है क्या उसमें chemiluminescence की कोई property कोई ऐसा chemical है जो मतलब खुद से उसमें light produce होती सही जवाब इसमें क्या होगा सही जवाब होगा option B आगे देखिए आपको पूछा है which among the following is the chief compound used in pepper spray pepper spray आप सबने सुना होगा काफी सारे advertisements वगरा इनके आते रहते है आपको पूछा है कि इसके अंदर chief compound कौन होता है जैसे मान लीजे यूजवली गर्ल्स के लिए होता है को कोई जैसे परेशान कर रहा हो तो इसमें कुछ ऐसा substance होते है जिसके विज़े से आपकी आँखों में जलन होगी अगर आँखों में डाल दिया जाता है तो इसके अंदर आप यह confused ना हो पेपर यानि काली मिर्च इसमें खुद काली मिर्च को इस्तमाल नहीं किया जाता है क कि काली मिर्च आपने देखा होगा उससे आपको अगर गलती से कभी आपका आँखों पे या सकन पे हाथ टाच हो जाता है तो आपको उससे जलन होती है तो उस प्रॉपर्टी की वज़े से इसका नाम पैपर स्प्रे रखा गया है लेकिन इसमें जो क्यमिकल है वो अगर आ इसका सबस्टिटूट फूर वूल यानि आपके पास जो ऊन है उसकी जगह आपको किसी और फाइबर का इस्तमाल करना है चदmesi वह आपको सरदियों वाले कंभल बनाने के लिए, स्वेटर बनाने के लिए आप किसे यूज़ करोगा या चैयलोन को तेफलोन को और लॉन को हम यूज करते हैं aurlone को लेकिन नाइलॉन तो वैसी सिंथेटिक फाइबर है टेफलोन के अगर हम बात करें टेफलोन को हम इस्तेमाल करते हैं जितने भी हम खाने के बरतन बनाते हैं और उनमें भी जिनके उपर खाना नर शिपकता हो non sticky जितने भी utensils होते हैं उनके लिए हम teflon यूज करते हैं तो wool के substitute की तरह तो हम इसे use नहीं कर सकती हम उसके लिए use करेंगे और लोन अगला सवाल देखे which of the following is not a component of smoke आपको पूछा है कि smog जो है जो बनता है fog या फिर smoke अगर है जो दोनों का addition हो जाता है उनसे तो इनमें कौन सा substance आपको नहीं मिलेगा volatile organic compounds, nitrogen oxide, sulfur dioxide और chlorine oxide में से आपको बताना है तो यहाँ जितने भी options दिये वे हैं उनमें से chlorine oxide जो है उसके अलावा जितने भी आपको options दिये हैं यह सारे जो है वो smoke में present होते हैं volatile organic compounds भी होते हैं nitrogen की oxide भी और sulfur की oxides भी तो इसलिए कौन सा नहीं है वो है chlorine oxide अगला सवाल आपको पूछा गया है कि जो pungent smell है garlic का लहसुन की जो एक अलग सी smell होती है तीखी सी वो किस वज़े से होती है वो होती है उसमें एक sulfur का compound present होता है उस वज़े से आपको इसका formula या उसका नाम यह सब नहीं पूछा जाएगा अगर पूछा जाएगा तो इतना का compound present होता है जिसकी वज़े से उसकी जो अलग सी खुश्बू होती है या गंद होती है अगला सवाल है कि homo nuclear molecules जो है यानि कि जिनके nucleus एक जरसे हों उनके अंदर कौन सा bond आपको मिलेगा तो homo nuclear molecules जो है उनमें covalent bond मिलेगा उनमें electrons की sharing जो है वो आपको मिलेगी ठीक है और बनने वाले bond को हम क्या कहेंगे covalent bond यानि यहां पर सही answer जाओ कौन सा होगा 980 का option उपी अगला सवाल देखिए the names of scientists newlands, mandalive, mayor यह किस से associated है क्या है atomic structure से related है metallurgy से periodic table से या किस से तो देखिए आपको mayor और mandalive तो ऐसे भी याद होगा क्योंकि mandalive ने भी अपने time पे periodic table दी इसके बाद mayor ने periodic table जो अभी modern वाली है उसमें उनका योगदान था तो आप आराम से बता सकते हैं कि यह सारे जो नाम है scientist के किस से related है periodic table से ठीक है तो option C जो है 981 का correct answer होगा अगला देखिए आपको पूछा है कि जो contact lenses हैं वो किस से बने हुए होते हैं अब कुछ लोग होते हैं जिनकी आँखे eyesight जिनकी कमजोर होती हैं वो specs use करने की बज़ाए lenses यूज़ करना prefer करते हैं तो वो जो lenses होते हैं उन्हें हम कहते हैं contact lenses उनको simply जो है वो आपको अपने आ क्लोराइड क्या है विनाइल क्लोराइड का जो polymer है उसके help से यानि PVC जो है उससे बने हुए होते हैं हमारे contact lenses तो सही answer इसका क्या होगा सही answer है option A आगे देखिए what is used to avoid melting of ice यानि आपके पास ice है बर्फ है बर्फ के पिखलने से बशने के लिए आप किसका प्रेयोग करते हैं तो ऐसा ही सवाल हमने उसमें पढ़ा था कि ice creams जो है ice creams के अंदर हम और कौन-कौन से इसे substances को add करते हैं जुनकी वजह से crystallization नहीं होता है वहां जो water है उसका या फिर जो water वहां पे present है थोड़ा बहुत वह freeze हो करके ice में convert नहीं हो रहता है ठीक है तो हम वहां पे use करते है gelatin का gelatin जो है वह क्या करेगा वह बर्फ को पिखलने नहीं देगा और उसका crystallization भी नहीं हो अगला देखिए अगला है potassium per magnet, potassium per magnet का chemical formula है Kmno4, manganese का compound है ये आपको पूछा है कि इसको हम drinking water को purify करने के लिए use करते हैं ऐसा क्यों तो देखिए Kmno4 जो है इसके अगर अगर आप oxidation state निकालोगे manganese की तो potassium प्लस 1 में है, x हमें पता नहीं है oxygen का minus 8 तो x की अगर आप oxidation state निकालोगे तो आपको कितने मिलेगी यहाँ पर? 7, तो यहाँ पर manganese जो है वो plus 7 oxidation state में present है और दूसरी जो most common manganese की oxidation state होती है वो होती है plus 2 तो manganese की tendency होती है, manganese आएं चाहता है कि वो plus 7 oxidation state से plus 2 oxidation state में चला जाए तो ऐसा होने पर manganese का खुद का क्या हुआ? manganese का खुद का हुआ reduction अब देखिए आपको कभी भी oxidizing agent या reducing agent के बारे में पूछा जाता है तो आपको क्या करना है कि वो जो substance है उसके अलावा जो substance है उसको देखना है माल लेजे manganese की reaction जिस भी element के साथ हो रही है यानि कोई A element है अगर A का oxidation हो रहा है तो आप क्या कहोगे? कि KMN4 एक oxidizing agent है एक oxy current करने वाला agent है और इसी तरह अगर A का reduction हो रहा है तो हम क्या कहोगे? कि वहाँ पे KMN4 present था KMN4 की वज़े से A का reduction हो गया तो KMN4 एक reducing agent हुआ तो आपको with respect to other देखना है तो manganese का खुद का reduction हुआ है तो दूसरा इसके साथ जो present होगा उसका oxidation होगा तभी तो एक chemical reaction पूरी होगी और इससे हमें पता चलता है कि potassium per magnet KMN4 जो है वो एक oxidizing agent है तो इससे अगर आप drinking water शुद्ध पानी में इस्तिमाल अगर करोगे तो वहाँ ऐसा कोई अगर substance है तो impurity है उसका oxidation हो जाएगा जिस वज़े से आपको last में pure water जो है वो मिलेगा तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा कि यह एक oxidizing agent है अगला सवाल देखिए which of the following is an element आपको बताना है कौन सा एक element है ruby, shephyr, emerald और diamond तो diamond carbon का elotrop है और carbon क्या है carbonic element ही है ठीक है तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा होगा यहाँ सही जवाब होगा option D यह ruby, shephyr, emerald यह सब ज जो कीमती stones है वो है, अगला आपको पूछा है faraday law के बारे में, कि faraday law किससे associated है तो देखिए electrolysis जितना भी हमने पढ़ा है उसको एक बाद फिर से revise कर लेते हैं, electrolysis में हमारे पास दो हम rods का इस्तेमाल करते हैं, एक container है जिसके अंदर यह पूरी reaction हो रही है, एक हमारे पास है anode, और दूसरा हमारे पास कौन होता है, दूसरा हमारे पास होता है cathode, और यहाँ पर इन दोनों को हमने कोई एक solution होता है, जिसके अंदर हम इनको रखते हैं, और उस solution को हम कहते हैं electrolyte, चीक है, और उसके बाद में दोनों जो rods होती हैं, उनको हम battery से connect करते हैं, यानि हमने यहाँ पर एक circuit जो है, वो complete कर दिया है, अब आप सब जानते हैं कि यहाँ पर reactions होती है, कुछ anode, किसी एक पर oxidation होगा, एक पर reduction होगा, और धीरे धीरे जो है, यहाँ पर cathode जो है, उसके ऊपर deposition अगर शुरू हो जाता है, तो वो भी एक electrolysis का ही type है, और उसको हम अलग से ज calculate करना हो कि कितने time में, कितना electric current पास करने के उपर, आपके पास कितना substance जो है, वो यहाँ पर deposit होगा, तो वो कौन बताते हैं, वो उसके लिए law दिया है, एक फेराडे ने, तो फेराडे के law से हम electrolysis के अंदर होने वाली जो reactions है, उसमें कितना electric current फ्लो करने पे और कितने time तक कितना substance जो है, वो जाके cathode पे deposit होगा, यह हम पता लगा सकते हैं, तो यह किस से related है, यह related है, electrolysis से, तो सही जवाब इसमें क्या होगा, option C, अगला सवाल देखे, which of the following is an ore of iron, iron का ore आपको बताना है, dolomite, ipsum salt, siderite, galena, तो dolomite जो है, यह नहीं है, ipsum salt के अगर आप बात करो तो ipsum salt, siderite, ipsum salt अलग है, magnesium का salt है, siderite जो है, siderite is FeCO3, तो siderite जिससे false gold भी कहते हैं, तो यह क्या है, यह iron का एक ore है, तो सही exam answer कौन सा होगया, इसका option C, अगला देखे, which is the common characteristics of the elements of same group of the periodic table, यानि आपके पास एक ही group के जो elements है, periodic table में, उसमें same property क्या होगी, हम पहले group के elements ले लेते हैं, हमारे पास है, hydrogen है, lithium है, sodium है, potassium, rubedium, यह सारे है, तो आप देखे, hydrogen के पास एक electron है, lithium के पास में तीन electron है, तो इसका configuration होगा है, 2 और 1, sodium के पास 11 electrons है, अगर आप इनको भी orbits में fix करोगे, तो आपको पता चलेगा कि इसमें भी एक electron है, तो जब आप इन सारे elements क electronic configuration लिखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि जो outermost shell है, उसके अंदर number of electrons जो है, वो सब में same है, इसी तरह अगर आप fluorine, chlorine, bromine, iodine, इन सब को देखोगे, तो इन सब में भी आपको क्या पता चलेगा, कि सबसे बाहर वाली जो shell है, उसमें जितने electrons present है, वो सब में क्या होगे, तो पहला question क्या है, electrons without emotion, बिल्कुल same होगे, total number of electrons same नहीं होगे, कैसे हो सब के total number of electrons, जो का atomic number अलग है, total number of protons भी same नहीं होगे, atomic weight भी same नहीं होगा, तो यहाँ जो सही answer है, वो कौन है, वो है option A, यानि बाहतम कक्ष के जो electrons है, वो same होगे, अगला देखिए, L.U. Gel tablets है, L.U. Gel tablets आपको बता दिया, acidity कम करने काम में आते है, acidity कम करने के लिए हम किसे ही उसकरते है, antacids को, antacids में दो important examples नहीं आपको बता है, magnesium hydroxide और aluminium hydroxide, तो L.U. Gel के तो नाम से ही पता चल गया, कि obviously aluminium का compound होगा, तो कौन होगा उसमें, aluminium hydroxide, यानि की option C, last question, अगला question देखिए, कि sodium metal, जो आप kerosene के अंदर रखते हैं, क्योंकि sodium metal, जो है, वो क्या करता है, वो light और जो oxygen है, उसकी presence में reaction कर जाएगा, और बहुत ज़्यादा heat, जो है, वो release होती है, इसलिए हम उसको kerosene के नीचे रखते हैं, अगला आपको पूचा है, कि सबसे ज़्यादा soluble water में कौन है, sugar, salt, sulfur, camper, इन सब में से जो sugar है, वो पानी में सबसे अधिक घुलनशील होती है, सही जवाब इसका कौन होगा, सही जवाब होगा, option D, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, कि आपको बताया गया है, अलग-अलग allotrops, जो है, कार्बन के बार में कुछ statements है, आपको बताना है, कि कौन सा statement सही है, सबसे पहले तो कार्बन के lotrops, कौन कौन है, कार्बन है, sorry, graphite है, diamond है, और last कौन है, अपने पास bucky balls है, यहाँ बीचे-चे-चे-बुछ को की बात करीवे है, वह हम छोड़ देते हैं, एक बार हम बाकी देख लेते हैं, diamond और graphite के बार में कौन सा सही है, diamond सबसे hard है, सबसे soft है, कोई confusion नहीं है, इसमें diamond tetrahydral है, उसके पास free electrons नहीं present है, और क्योंकि सारे electrons लोने bonding में दे दिये हैं, तो diamond के जो structure बहुत ही hard है, three dimensions solid होता है, तो C option एकदम खीक है, तो correct answer होगा option C, अगला सवाल देखे कि जो iron, cobalt और nickel, यह सारे metals है, यह जहांके है, उनको हम सब बढ़िया नाम उनका क्या हो सकता है, तो alkali metals तो देखे, जो first group के metals है, उनको हम कहते है, main group metals नाम से periodic table में कोई classification नहीं है, और transition metals जो है, जो आपका S block है, side में जो 2 blocks है, और जो P block है, उनके beach के elements है, उनको हम क्या कहते है, उनको हम कहते है, transition metals, और iron, cobalt और nickel अगर आप देखो elements है, ये देखे, इस periodic table की structure को इस तरह की होती है, ठीक है, ये होते है, S block elements, जो right side में आपके पास है, P block elements और ये D block या फिर transition elements, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option A, अगला सवाल है, कि large molecules made up of small monomers, मत्दर आपके पास बड़े-बडे अनु है, जिनका formation को छोटे-छोटे monom polymers से मिलकर की बना हुआ है, तो उन्हें आप क्या कहोगे, उन्हें हम कहते है polymers, बहुलक कहा जाता है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option B polymers में, आपके बहुत सारे examples है, protein है, carbohydrate है, सब polymers के example है, अगला सवाल देखे कि कौन सा ऐसा fiber है, जिसको artificial silk के नाम से जाना जाता है, what is the process of melting also called, melting का आपको दूसरा नाम बताना है, तो melting में क्या होता है, solid जो इसका conversion liquid में होता है, यानि जो भी आपका substance है, वो पिघलना शुरूर हो गया है, तो पिघलने को हम fusion भी कहते हैं, संगलन भी कहते हैं, बाकी भी अगर आप देखोगी, तो galvanization, crystallization का कोई मतलब नही है, evaporation आपका क्या है, liquid से gas का conversion है, ठीक है, सही जवाब है, इसका option A, अगली reaction है, magnesium को oxygen से react करोगी, तो किसी वे metal को oxygen से react करने पे आपको क्या मिलता है, आपका यहाँ पे formation होता है, metal के oxide का, तो क्योंकि magnesium है, magnesium का सबसे stable oxide आपको बनाना है, तो magnesium का stable oxide है, MgO, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option D, अगला सवाल देखिए, which of the following is also known as carbolic acid, कौन सा ऐसा आपके पास compound है, जिसका दूसरा नाम carbolic acid भी है, तो phenol जो है, यानि कि benzene जुनके ऊपर OH functional group जो है, उसको हम carbolic acid के नाम से भी जानते हैं, तो सही जवाब इसका कौन हो जाएगा, सही जवाब होगा, option A, hydroxide OH है, sulfuric acid H2SO4 है, ethanol हमारे पस दो carbon का alcohol है, तो यह सब का नाम carbolic acid ने, carbolic acid कौन है, phenol, अगला सवाल देखिए, जो fog है, cloud है, mist है, यह सिब किसके example है, यह सिब aerosols के example है, ठीक है, सही जवाब इसमें क्या होगा, aerosols, last question है, which of the following is not a cation, cation क्या होता है, cation होता है, जस पर positive charge होता है, aluminium iron बताइए, aluminium plus 3 है, यह तो एक cation है, copper, copper के पास most common charge होता है, plus 2, sulfate का बताइए, sulfate के उपर होता है, SO4 minus 2, और zinc के पास पर कितना होता है, plus 2, तो इन में से आपको कौन सा ऐसा दिखा जो cation नहीं है, वो है sulfate iron, तो सही जवाब इस question का क्या होगा, option C, तो नहां खतम होती है, आपकी 1000 MCQs के जो series है, वो, chemistry के 1000 MCQs आपके पूरे हो चुके, अमीद है, आपको सारे प्रशन अचे से समझ आएँगे, और आपको आपके exams के लिए, बहुत-बहुत शुब काम ना है, all the best from my side, and this much was about chemistry, thank you, and have a nice day.